आपका पी ड़ली फाउंडिशन चानल पर मैं हूँ आपका मेंटानु रागत्यागी और आज आपका नविगेटर भी रहूंगा आज हम लोग करने वाले हैं आपके लिए आपका पूरा लिटेच्चर का रिविजन मैं और नुपर मैं मिलकर आज आपको इस पूरे सिलेबिस का रिविजन कराएंगे जिसमें आपके लिटेच्चर के प्रोस आज वलेस पूरेट्री वाले सेक्शन को हम कवर करने वाले हैं अगर आप लोग अच्छे से चल रही है अगर आप लोग चंगे हैं बढ़िया हैं मेरी आवाज अच्छे से आप तक पहुंच रही है तो एक बरी फड़ावट से मुझे कॉमें पता दीजिए थीक है फाइन इंगलिश अग्जाम है इंगलिश का थीक है अच्छे सुन पारे हैं बहुत बढ़िया मुझे एक बड़ी फड़ावट से पता दीजिए कि आप लोग कहां से बिलॉंग करते हैं ताकि है मिनों की आप किस किस जगह से हमारे साथ जुड़े हैं फड़ावट से एक बड़ी बता हिए, येस, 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 audible and visible, ठीक है, thank you so much for the confirmation, चलिए ब स्टार्ट करते हैं सेशन को, बहुत बढ़िया, I can see, मध्यपरदेश, राची, जारखन, बिहार, अत्रप्रदेश, महराश्रा, कश्मीर, nice, छत्यसगर, सिली गुडी, मध्यपरदेश, कानपूर, राजस्थान, वेस्ट बेंगॉल, क्या बात है, wonderful, करनाटका अल्सो, बहुत बढ़िया, glad to know, America भी लिखका है, किसी मापोरिजन है, okay, wonderful, wonderful, glad to know, कि आप लोग, जगा-जगा से जुड़े हैं हमारे साथ, आज हम लोग करने वाले हैं, फिर आपके, literature का पूरा syllabus, आप English team PW की, जिसमें मैं और नुपर मैं आज आपके साथ जुड़ने वाले हैं, पहले 5 गंटे लगबग 5 पे तक मैं इस सेशन लोगा, उसके बाद फिर मैं स्टार्ट करेंगी, approximately 10 गंटे का इस सेशन होने वाला है, so tighten up your seatbelts, pull up your socks, और ready हो जाईए फटावाट से आज के लिए, start करते ह चलिए बिना देरी के, आप लोग जुड़ रहे हैं, I can see that, जुड़ते रहे हैं, and then we'll begin, मैं start करूँगा, एक मिट आपको एक initial idea देता हूँ कि आज हम लोग क्या-क्या करने वाले हैं, काफी साहे लोगों के doubts आ रहे हैं कि क्या ये भी होगा, ये भी होगा क्या, तो मैं as well as moments ये book है, दोनों को हम कवर करने वाले हैं आज detail में, बी हाई book के first five, four lessons माफ करी, the fun they had, the sound of music, the little girl, a truly beautiful mind, ये चार हुमाय कवर कराने वालों, बाकी जो बच्चे, पांच lessons वो मैं हम देखेंगे, उसके बाद फिर, the lost child, जो की moments book से है, वो पहले चार chapters, lost child, the adventures of toto, ईश्व करने वाले हैं, तो पहली चार forms, which are, the road not taken, wind, the rain on the road, sorry, the rain on the roof, and the lake isle of ministry, ये चारों पोर्म्स आजम, कवर करने वाले हैं, आप मेरे साथ इनको कवर करेंगे, बचा हुआ जो portion है, beehive, moments, as well as poetry का, वो आप कवर करेंगे, नाम के साथ, ठीक है, तो एक बारी initial idea आपको देदू हैं, लेकिन हम एक detailed summary लेंगे lesson की, और फिर उसके बाद हम उसके important questions जो है, जो कि आपके exam में usually पूछे जाते हैं, वो हम कवर करेंगे, अच्छे से, ठीक है, तो start करते हैं, चलिए, PYQ's कैसे होगा, grade 10 थोड़ी है, boards में थोड़ी आता है, है ना, तो जो आपका detailed summary आपको एक थमजर दे दीजे, हम start करते हैं, जल्दी से, जल्दी बताइए, English course A B कब है marathon, ठीक है, we are planning that soon, English course A का marathon भी जल्दी से plan हम कर रहे हैं, we are coming with that very soon, अब ये, आज course B का है, by the way, जिन लोग कोई जग्या साय जानने की, आज course B हम detail में कवर कर रहे हैं, आप chapter देखके समझ भी गए ह ठीक है, question answers भी हाँ, हम discuss करेंगे, बिल्कुल, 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 ठीक है, ओके, तो start करते हैं, चोड़े से game के साथ, तब तक आप लोग और भी लोग जुड़ जाएंगे, I believe, इसलिए start करो, whatever से game के साथ, क्या game है, आपको, ये fill in the blanks भरने है, ये how to fill in these blanks, क्या करना है, इसमें, usually, जैसे brunch, ये word है, ये दो words के combination से मिलके बना है, तो आपको identify करना है, किन दो words का, बड़ा simple सा game है, I believe, आप easily answer कर देंगे, जैसे कि network और international मिलकर, बनाता है internet, जैसे network का ये वाला part, और international का inter, ये दोनों मिलके बनाते है, internet, ऐसे आपको इन चारों का words का, guess करना है कि किस-किस से मिलके बने है, फटावट से answer दीजे मुझे comments में, जल्दी से, require these answers, quickly, बिना देरी के, जल्दी से, जल्दी से, come on, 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 मुझे पहला answer मिल गया है, आप में से बहुत सारे बच्छों ने say identify कर लिया, breakfast plus lunch is brunch, जब ऐ ऐसा combination हो जाता है कि आप breakfast ना कर पाएं, आपका breakfast डिले हो जा और lunch से पहले आप कर लें, तो it is basically brunch, दूसरा आप लोगों ने बताया है, I can see, दूस्टे भी answers मुझे मिल गया है, smoke and fog का combination होता है, smoke, बिल्कुल सही, दिल्ली में आप अकसर उसको देखते हैं, जब भी पराली ज इसले identify कर पेंगे, hangry का, ठीक, I can see lyrics and video editor king, oh, has answered it, और भी कुछ बच्चे हैं, जो जब आप दे रहे हैं, hungry plus angry, ठीक है, perfect, so hangry is basically hungry plus angry, जब आप बहुत ज़्यादा भुके हों, तो naturally आपका गुस्सा आ जाता है, तो that forms the word basically, hangry, okay, आगे देखते हैं, चलिए, vlog बताये, vlog बताय जल्दी से, बहुत बढ़िया, duty, sony has answered it correctly, and she says, it is video plus blog, ठीक है, तो blog एक written description होता है, basically, जब आप एक diary entry की form में, latest form of diary entry मान सकते हैं, vlog को, जब आप एक जगा पे जाते हैं, और detail में उसके बारे में लिखते हैं, and then आप उसको video की form में अगर shoot करते हैं, तो that becomes a vlog, बिलकुल सही ह चारो answers correct हैं, यह रहे इनके answers, हम लोग ने discuss कर लिया, इनको detail में, अब चलिए शुरू करते हैं, अपना lecture, मैं आपको initially के exam का आपका idea देता हूँ, I believe आप सब लोग अच्छे से acquainted हैं उससे, लेकिन फटा वट से idea देता हूँ, फिर हम शुरू करते हैं, I can see people joining in, इसलिए हम तोड़ा सा time spend, इस पर कर रहे हैं अभी, ठीक है, ओके, तो देखिए, आपके exam, 80 marks का exam होता है, उसमें 3 portions होते हैं, सबसे पहला reading skill, जिसमें 2 passages आते हैं, 10, 10 marks के 2 passages आते हैं, एक case based होता है, एक factual passage होता है, basically, दूसरा देखिए, writing skills and grammar, writing skill और grammar, 10, 10 marks के आते हैं, अभी हम देखि आता है, 40 marks का, आप easily अच्छे से acquainted हैं, इसमें, हाँ, I'll definitely give breaks, Omegle TV, don't worry, जो भी जहुरी होगा, breaks हम देंगे, चिंता क्यों कर रहे हैं, आप लोग, तो कौन-कौन से passages आते हैं, एक तो case based आता है, जो की another form है, factual passage का, and then एक discursive passage आता है, 10 marks each, इन में से अलग-अलग combination of questions पुछ आगे देखते हैं, चलिए, आप grammar से कौन-कौन से topics आरे हैं, तो grammar से ये सारे topics आरे हैं, जिसमें, tenses है, models है, subject-up agreement है, determinants and reports पीचे, ये कल कवर होगा, जिन लोग को grammar cover करनी है, वो ready रहेगा कल, 10 marks का आता है, जिसमें 10 questions आते हैं, आपको editing की form में, usually editing and error पुछाते हैं, आपसे 120 words का, ये 5 marks का एक question बनता है, and then you have a story writing, एक story writing या diary entry, story writing जोगा, वो based on given cues होगा, या clues होगा, यानि कि ये guided story writing होता है, बड़ा simple होता है, दोनों easy हैं, ये भी हम cover करने वाले हैं, कल, 5 marks का एक question आता है, इसके बाद, last आता है, आपका literature reader, 40 marks का, जो की major portion है, जिसको आज हम cover करने वाले हैं, पूरा detail में, क्या क्या होता है, उसमें, दो question आते हैं, extract based, एक extract based question आता है, प्रॉस से, एक extract based question आता है, poetry से, 5 marks each, उसके बाद क्या होता है, इनमें MCQs पुछा सकते हैं, subjective questions पूछा सकते हैं, combination of both, आगे देखिए, 4 out of 5 short answer type questions, 40 to 50 words में आपको answer करने होते हैं, बी हा instruction miss out कर जाते हैं, I have seen a lot of kids, जो की 5ों के 5ों question का answer लिख देते हैं, essay में क्या होता है, essay में, जो भी आपके पहले 4 questions होते हैं, उनको teacher assess करके आपको marks देता है, तो ध्यान बखिए, अपना time waste नहीं करिएगा, ऐसे, आगे देखिए, 2 out of 3 questions, short answer type, पूछाते हैं, moments से, ये दोनों म moments book से जो है, उससे answer करना होता है, ये basically एक general weightage है आपके exam में, ये pattern रहने वाला है, इसको ध्यान में रखते हुए, आप exam के topics को पढ़े, कई question, कई topic ऐसे हैं, जहां से extract based question अच्छे से बनता है, और कई topic ऐसे हैं, जहां से simple short answer, long answer type जादा बनते हैं, तो वो ध्यान में रखते रेदू story का, इसमें क्या है, इस story में दो बच्चे है, पहले तो ये story जो based है, वो futuristic world में based है, ये अब आज चल रहा है 2024, लेकिन ये story जो based है, वो 2157 में based है, इस time पे story based है, जितने भी characters हैं, वो इस समय में जी रहे हैं, और उस समय में क्या है, imagine किया है writer ने, कि उस समय पे जो इस form में नहीं दिखेंगे, आपको जैसे आज आज आप पढ़ रहे हैं, जो भी books इस form में दिखती हैं, आज ऐसी नहीं होगी, क्या होगा, जो human element है, वो completely replace हो जाएगा, और technology will take over, मतलब आपके school जोंगे हो सकते हैं, आपके घर पे ही हों, और आपके जो computer systems हैं, वो teachers की जग जबर करता है, जो कि असली book होती है, उस समय में शाइट टेली books चलनी शिरू हो जाएंगी, यानि कि आपकी screen पे आप पढ़ेंगे books को देखते हुए, ऐसी वाली books उस समय होती है, लेकिन अब इस बच्चे को Tommy को एक real book मिलती है, और उस real book को मिलने के बाद ये लोग बढ़ के साथ, teachers के साथ आपका involvement होता है, bonding होती है, बहुत सारी चीज़े होती है बेसिकली आज की, जो कि आप other than education आज सीखते है, education system में आज, आपकी overall personality पे काम किया जाता है, ये शायद खतम हो जाए, अगर technology will completely take over तो, ऐसा हो सकता है, ये आपको बताया गया इसमें, चलिए स्टा तो नहीं आना, अच्छी है, नहीं केस, अगर आ रहा है, आप course, किसी और course से हैं, किसी और boards से हैं, तो हम कल एक बारी उसको address करेंगे, आज हम literature पर ध्यान देने वाले हैं, तो उस पर focus करिए, character sketch को पूछ रहा है, तो character sketch एक बारी lesson पढ़ने के बाद हम characters को देख लेंगे, क कौन-कौन से character है सा, उनकी क्या qualities आप बता सकते हो, ठीक है, ओके, ये lecture जो plan हमने किया है, approximately 10 घंटे का, approximately 10 hours का lecture होने वाला है, तो ready रही उसके लिए प्रीज, खाना विगरे का arrangement करते रहेगा, बीचिश में breaks आपको मिलेंगे, don't worry about that, तो ready रहेगा आप लोग, कि आज आज आ answer आपको नहीं आता होगा, अब expression आपका अच्छा है, तो आप जवाब दे दे होगा, अगर expression आपका थोड़ा गरबड़ है, तो शायद आप फस जाओ, but in any case, आपको answer आता होगा, आपको topic पता होगा, ठीक है, चलिए start करते हैं, तो इस lesson में क्या होता है, बच्छा पार्ट यहाँ पर नहीं लिखे हैं, मैंने सुर्फ keywords लिखे हैं, लेसन के, तो उन keywords को देखके, exam के टाइम पर भी आप फटावर्स को recall कर सकते हैं, चलिए start करते हैं, तो lesson start होता है, मार जी जो लड़की है, वो एक entry करती है, अपनी diary में, किस date पे, she makes an entry on May 17, 2157, इस दिन वो अपनी diary में एक entry करती है, और क्या लिखती है, today Tommy found a real book, आज Tommy को एक real book मिली, इन लोग के जमाने में real books का जो दौर है, जो ये वाली books हमारे पास हैं, इन paper books का दौर खतम हो चुका है, इनके जमाने में आगी है टेली books, ये tablet के अंदर books feed जो होती हैं, उस तरीके से basically पढ़ते हैं, screen books को पढ़ते हैं, तो इस जमाने में इनको बड़ा आश्चर हुआ कि Tommy को एक real book मिली, ये entry वो अपनी diary में करती है, day and पर, और फिर उसके बाद story स्टार्ट होती है, क्या होता है, फिर देखते हैं, चलिए, तो Tommy जो है, उसको एक real book मिलती है, और Margie के साथ, Margie के आज तो grandfather once told her, that her grandfather, उनके grandfather के जो grandfather थे, उनके time में real books हुआ करती थी, school वगरा हुआ करते थे, ऐसा उन्होंने बोला, तो ये दोनों discuss करने लगते हैं, real books के बारे में, जब उस books को खोलते हैं, open करते हैं, तो उसके सारे pages crinkly, जैसे आप किसी कागज को ऐसा दबा दें, अगर तो concept है, हमारे हाँ पर ऐसा नहीं होता है, बच still, attic क्या होता है, storage space होता है, जो की roof के just below होता है, अब क्या होता है, इनको जो book मिलती है, इसको open करते हैं, उसके pages turn करते हैं, देखते हैं, वो yellow और crinkly हो गये हैं, yellow मतलब पीले पढ़ गये हैं, और crinkly मतलब मुच गये हैं, क्यों ऐसा सोच रहे हैं, क्योंकि जो इनकी telly books हैं, उसमें इनको ना तो page turn करने की ज़रुत परती हैं, ना ही words एक जगा stick रहते हैं, words एक जगा still रहते हैं, क्यों, because words keep moving, जैसे आप movies अगर देखते हैं, और नीचे subtitles परते हैं, तो keep moving, right, इस तरीके से ही इनकी book जो है, उसम करते हैं, अब इस पर Tommy comment करता है, कि what a waste, ये book अगर हमने एक बारी पढ़ ली तो फिर हमको fact देनी पढ़ेगी, लेकिन हमारी telly books जाएं, उसमें तो बड़ी सारी books होती हैं, वो हमेशा relevant रहेगी, कभी waste में नहीं जाएगी, और इस बात पर मार्जी भी अपनी सहमेत्रिया कि हाँ सही बात है बिलकुल याद, ये तो बिलकुल ठीक बात है, हमारी जो telly books हैं, उनमें तो बड़ी सारी books आ सकती हैं, एक बड़ी book पढ़ने याद फैकने की ज़र्थ होती हैं, anyway, तो Tom Marji से पुछती है, तुमको मिली कहां, तो he said, मुझे attic में मिली अपने यहां पर, in the, in his house, अपने घर पे Tommy को attic में मिली, एक storage space में मिली, what is it about, मारी जी पूछती है, यह है किशीज के बारे में, तो Tommy बोलता है, स्कूल के बारे में है, अब मारी जी स्कूल सुनके बड़ा scornful सा विल करती है, कि यार स्कूल के बारे में ऐसा क्या है, जो पढ़ने वाला है, reason क क्या था, क्योंकि मारी जी जो बड़ा irritated and disappointed है, अपने स्कूल का जो उसका atmosphere चल रहा है, उसके लिए स्कूल की जो परिवाश्य है, वो बिल्कुल अलग है हम लोगों से, उसका स्कूल क्या था, उसी के घर पे एक room बनाया हुआ था, और उस bedroom के बरावर में, और उसी room में उस का स्कूल उसके घर पे था, और वहीं पर पड़ती थी, वो कहीं स्कूल वगरा नहीं जाती थी, एक special building वगरा में नहीं जाती थी, तो उसके लिए स्कूल की क्या परिवाश्य आती एक बार यह समझते है, क्यों इतना disappoint सा क्यों यह सुनके, क्यों बुक स्कूल के बारे में, तो बोलती हो, स्कूल के बारे में क्या पढ़ने के लिए, ऐसा क्यों बोलती हो, because, मारजी's hatred for school was based on a mechanical teacher, उसका जो teacher था, वो एक computerized teacher था, mechanical, जो की काफी बड़ा था, black color का था, और उसके, उसकी body पे एक screen थी, अच्छी बड़ी, उसी screen में उसको सारे homework दिखते थे, उसी screen के वो उसको test वगरा भी देता था, ये part जो था, ये फिर भी ठीक था, problemously ये थी, कि मारजी पिछले कुछ समय से, geography में बहुत जादा पीछे lag behind कर रही थी, उसका जो mechanical teacher था, वो उसको geography जो पढ़ा रहा था, वो उसको समझ नहीं आ रही थी, और वो test पे test उसको दिया रहा था बहुत irritated feel कर रही थी, ये जो experience था, उसका of hating the school was majorly because of the fact कि उसको test पे test में ले आर थे, जिनमें वो बहुत ही बेकार perform कर रही थी, अब क्या हुआ, इनकी माता जी ने, मार जी की mom, जो है Mrs. Johns, उन्होंने county inspector, county inspector क्या होता है, कैसा इंसान जो की mechanical teacher को आकर repair करता है, ये काम होता ह county inspector का, ये देखके कि उसकी बच्ची लगातार अच्छा perform नी कर रही है, उसने क्या करा, उसने county inspector को बुलाए, एक बरी mechanical teacher को examine करने के लिए, अब आपको county inspector जो है, उसकी appearance describe की गई है, कि he was a fat, round sort of man, और वहाँ पर जब वो आता है, तो वो आकर examine करता है, इस mechanical teacher को, mechanical teacher को examine करने करे थी कि यार, ये mechanical teacher कभी ठीक है, चला जाए, अच्छा है कि भाईया, क्यूंकि ऐसा क्यों सोचती है वो, क्यूंकि Tommy का भी एक महने पहले खराब होगा था, mechanical teacher, history वाला सक्टर उसका blank out हो गया था, तो ये mechanical teacher जो है, वो लेकी चला गया था, county inspector, एक महने के लिए, Tommy को करकुरा के, वापस भी ready रख दिया, मार जी वोड़ी disappoint हुई, उसने माता जी से बताया, मार जी की, Mrs. John से बताया, कि इस जो, ये जो mechanical teacher था, इसका, ये इसमें गलती जो है, वो बच्ची की नहीं है, कि अच्छा form नहीं करी थी, उसने इस बच्ची को पैट भी किया एक बार और test पे test ये दे रहा था, जिसकी वैसे अच्छा form नहीं कर रही थी, अब इसने क्या किया, कि इसने उस, जो mechanical teacher है, उसकी pace, उसकी जो speed है, पढ़ाने की, वो average 10 year old के age पे set कर दी, मार जी की age थी 11 years, और टॉमी की age थी 13 years, ये आप लोग एक बड़ी note कर ली जगा, आगे भी है, वैसे पीछे भी एक जगा बताये गया है, ये, मार जी वास 11 years old, वेरास टॉमी वास 13 year old, तो इन्होंने क्या करा, accounting inspector नहीं, इसकी जो speed है, वो average 10 year old बच्चे की age पे set कर दी, आब इसको problem नहीं आएगी, ऐसा बोल के वो चला गया, अब क्या होता है, मार जी इस बात को क्यों disappointing, क्यों disappointing, naturally होना ही था, उसको उमीद थी, एक मैने के लिए गया, teacher ही पढ़ना वनना नहीं पढ़ेगा मेर को, ठीक है, ओके, आगे चलते हैं, चलिए, अब इनका discussion शुरू हो जाता है, basically ये problem थी, जिसकी वैसे मार जी ने पूछा था, कि आरे, स्कूल में ऐसा क्या ह स्कूल के उपर, तो अब इसको टॉमी बताता है, ये वो वाले स्कूल नहीं है, जैसे हमारे स्कूल होते हैं, ये old kind of schools हैं, तो पुराने वाले स्कूल हैं, जिन में क्या होता था, ये hundreds of years, centuries पहले, loftily ऐसे बोलता है टॉमी, कि centuries पहले exist करते थे, बहुत सार, कई साल पहले ल हुआ करता था, who was a human, जो कि एक human होता था, तो महार जी सोचती है, अच्छा यार, teacher, ऐसे कैसे हो सकता है, कि एक human सबको पढ़ा रहा है, तो then she said, then Tommy said, कि वो सबको homework, सबको पहले समझाया करता था, सबको homework दिया करता था, test दिया करता था, तो महार जी बोलती है, कि एक teacher कैसे intelligent इतना हो सकता है, कि वो इतने सारे बच्चों को पढ़ा दे, Tommy हाँ पर बोलता है, कि नहीं, बिल्कुल हो सकता है, मुझे लगता है, मेरे father ही बहुत intelligent है, जितना कोई mechanical teacher होगा, इतने intelligent मेरे father भी है, इस बात को महार जी dispute नहीं करना है, तो इसलिए बोलती है, बिल्कुल सही लोग को घर पर पढ़ाने के लिए नहीं आते थे, there was a special building, जहां पर सारे बच्चे जाया करते थे, और पढ़ता पढ़ा करते थे एक साथ, तो महार जी बड़ी हरत में है कि यार, ऐसे घर में virtual rooms नहीं होगा करते थे, बलकि बच्चे school जाया करते थे, वहां पर पढ़ते थ इस इंट्रीग धर, इसकी वह से बड़ी इंट्रीग हुई, क्योंकि वह जो लाइफ जी रही थी, जिस तरीके से पढ़ रही थी, उससे बोर हो चुकी थी, तो यह वाली बात के special building, जहां पर सब लोग एक साथ जाके पढ़ते थे, बड़ी इंट्रीग लगी उसको, अब उसको बताता है, तो पूछती है टॉमी से, कि ऐसे कैसे पढ़ते हैं सब लोग, सब सारे बच्चे एक साथ एक चीज कैसे पढ़ते थे, तो टॉमी बोलता है, सारे बच्चे नहीं, सेम एज के जो बच्चे थे, वो साथ में पढ़ते थे, एक साथ, उनको सब को एक समय पे home ... आप देखें यहां बॉक को और उवडर मार जी की महम आ जाती है मार जी की महम उसक betण टाम का टाम हो गया कि तुमको पढ़ना चीहाँ है मार जी बुलते थोड़ी दिर और तो मना करें जाती है कि नहीं नहीं अभी इस टाइम आपको तुम्हें अपनी क्लास्रूम में जाना चाहिए पढ़ना चाहिए भी इन फैक्ट वह टॉमी को भी बोल देती है कि शायद तुम्हारे स्कूल का भी टाइम हो गया है तो टॉमी जो है वहां से उठता है अपनी टकिन करता है साइड में और निकल जाता है मार जी अपनी क्लास्रूम की तरह बढ़ती है और और यह बोलती है टॉमी से की हम इसको भुख्ड को बाद ने पढ़़ने कि in fact और एक slot था जिसमें वो test भी डाल दिया करती थी, homework भी डाल दिया करती थी, कोई disappointed का मतलब पूछता है, disappointed मतलब होता है, निराश हो जाना, अब क्या होता है, आज मार जी वहाँ पर जाकर बैठी, अचा एक चीज और, ये जो बच्ची है, ये हर रोज एक ही समय पर जाते हैं, वो अच्छे से सीखते हैं चीजों को, तो इसलिए हर रोज इसका एक ही समय पर वो जो है, computer जो है, mechanical teacher जो है, वो turn on हो जाता था, और इसको lecture देता था, पढ़ाता था, basically, आज जब वहाँ मार जी पहुंची, तो on था, mechanical teacher, और आज इसका lesson था, arithmetic का, maths का, basically, जिसमे edition of fractions पढ़ने वाली थी, ठीक है, arithmetic lesson था, अब इसमें वो editions of fractions पढ़ने वाली थी, लेकिन मार जी तो अलगी दुनिया में थी, उसको तो वो school जो उसने जिसके बारे में पढ़ा था, जिसमें सब बच्चे जाया करते थे, एक साथ हसते खेलते, school में पढ़ते थे, एक ही lesson thoughts, मार जी, lost in thought of all schools, and the fun they had, वो आनन्द जो बच्चे वो लिया करते थे, साथ में जाकर, साथ में आकर, साथ में पढ़ते थे, हसते खेलते थे, school के अंदर बाचीत क्या करते थे, एक interaction होता था, teachers भी होते थे, after all, वहाँ पर human teachers, actual human teachers, उसको बड़े, उसको जान के बड़ी ज primarily, दो characters हैं, एक है Margie, और एक है Tommy, ये दोनों characters हैं इसमें, इन दोनों characters के बारे में, आपको clear होगी, I hope, कहानी, एक बारी मुझे फटावट से बता दीजिए, स्कॉनफुल को ये बुच्छा, तो स्कॉनफुल usually means someone who is very arrogant, अच्छा, sorry, Margie was स्कॉनफुल, स्कॉनफुल मतलब किसी चीज़ को ऐसे देखना, condescending way में, क्यार, ये क्या है, ये तो विकार है, ऐसे स्कॉनफुल लोग देना, basically, स्कॉनफुल का मतलब ये होता है, ठीक है, clear है आप लोगों को ये वाला lesson, आप चलिए आगे देखते हैं, बरी फटावट से characters की qualities बताईए, Margie की qualities बताईए, और Tommy की बताईए, एक, जो हमको छोटा सा brief sketch अगर लिखना होनका, तो मैं आपको बताएता हूँ, ये 11 year की थी, और ये 13 year का था, इनकी क्या qualities में फटावट से बताईए, nonchalantly कोई पुछता है, तो nonchalantly मतलब होता है, बच्चे, carelessly, Tommy वहाँ से walk करके चला गया था, nonchalantly, ठीक है, nonchalantly कैसा word है, जो कि बोलने हैं बड़ी मारे लगते लिए, इसका मतलब होता है, carelessly, बड़ा interesting word लगता है, ironical word लगता है मेरे को ये, anyway, ठीक है, तो Margie की क्या qualities आप describe कर सकते हैं, Margie की आप qualities बता सकते हैं, that she is 11-year-old girl, that she is very curious, वो curious है चीजों को जानने के बारे में, वो sincere भी है, क्यों sincere बोलेंगे आप उसको, क्योंकि जब उसका लगातार अच्छा score नहीं आ रहा है, जो कि उसकी गलती नहीं थी, तो she felt very disappointed, वो disappointed भी फील करती है, क्रिंकली मीन जिस पे कोई पेपर ऐसा जो कि मुच गया हो, है ना, साई, साई मीनिंग को पुछता, साई का मतलब होता है बच्चे, आह बढ़ना यसे, गुष्टा, कई बार आप बहुत ज़्यादा कोई ऐसा काम करते हैं, जहां, माली जह आप एक रोड पे जा रहे हैं, आप बहुत एक स्वीट बजा रहे हैं, तो आप एक दम से एक साई लेंगे, शुकर है बच गया, यह जो साई होता है, बेसिकली इस, आवरना एक दम से, अब चली क्वेशन आगे बढ़ते हैं, क्यूरियस है, सिंसेर है, अब टॉमी की बात बताए, टॉमी जो है, वो भी क इसको बोलेंगे, क्योंकि उसने एक पुरानी बुक निकाली, कुछ हत तक, लेकिन ही इस वेरी अरोगेंट, वो अरोगेंट है थोड़ा सा, मार जी जब उससे कुछ चीज़ा पूछते हैं, तो एक आध बार उसको डाट डबट भी देता है, मार जी को और जब उसकी मॉम है, कि आप स्कूल का टाइम हो गया, तो किताब को लगाता, साइड मोर निकल जाता है, बिना देखें, मार जी की तरह, है ना, ये कुछ qualities आप इनकी point out कर सकते हैं, along with other things, character sketch अगर आपको पूछा जाए, तो ये सारी चीज़ा आपको describe करनी है, उसमें, अब चलिए, आगे च करेंगे, भाई, अभी question मत लिखो, answer अभी discuss करेंगे, बैच्चा को कोई मतलब पूछता है, बैच्चा is acronym for I bet you, तो उसके father की बारे में जब बात करता है, Tommy, कि मेरे father इतने ही अच्छा है, जितने एक mechanical digit होता है, तो मार जी बुलती है, I bet you, बिल्कुल, I betcha का मतलब होता है, क हाँ, बिल्कुल ऐसा होगा, I'm sure, ऐसा ही होगा, ठीक है, बैच्चा प्रनाउंस करते हैं, इसको लेकिन, it's an acronym for I bet you, पड़ावर से बताओ, sir, poetic devices कहां से आयागा, भाई, इसमें, poetic devices poem में होता है, old school are the best, अच्छा, आप ऐसा बोल रहे है, old school मतलब जो existing system है, the existing, यह existing चोड़ technology when used, along with human management, जब technology को अप humans के साथ, club करके use करेंगे, is productive, however, लेकिन उसके बिना, अगर सिर्फ technology के थ्रू ही आप पढ़ना चाहें, technology अगर take over कर लें completely, it is monotonous, monotonous मतलब होता है, boring, लेकिन अगर आप बिना human intervention के उसको use करेंगे, बिना human management के उसको use करेंगे, तो हो सकता है, boring हो जाए, आप लोग भी नहीं चाहोगे, ऐसा education system, जिसमें, क्या हो, जिसमें कोई social interaction ना हो, जिसमें teacher के साथ interaction ना हो, completely technology driven हो, that won't work, आगे चलते हैं, चलिए इस फड़ावट से, इसके एक detailed summary मैंने आप लोग के लिए attach कर दिया, आप लोग उसको देख सकते हैं, it's for your own good, आप उसको read करिया, आपको समझ में आ जाएगा, पुरो lessons in short, आप चलते हैं, इसके questions देखते हैं, question number one, how old are Margie and Tommy, फड़ावट से comments में इसका जवाब देते रहेगा, मुझे जल्दी से मुझे चाहिए इसके जवाब, तो how old are Margie and Tommy, तो Margie है 11, and Tommy है 13, आगे बढ़ते हैं, what, what did Margie write in her diary, Margie ने क्या लिखापने diary में, तो Margie ने entry की थी, 21.57, 17 में के दिन, क्या, today Tommy found a real book, next, had Margie ever seen a book before, और क्या Margie ने पहले कोई real book देखी थी, तो नहीं, she had only seen telly books, so telly books के through पड़ते थे, वो युन्होंने देखी थी, next, what things about the book, did she find strange books, के वारे में ऐसी कौन सी चीज़ थी, जो उसको अजीब लगी, अजीब उसको ये लगा, कि books में जो letters हैं, words हैं, वो move नहीं कर रहे थे, unlike, जैसे कि उनकी telly books में move करते थे, और जब उन्होंने page पिछले वाला turn करके वापस देखा, तो उस पे words stood still, words ऐसे के ऐसे ही थे उस पे, next है, what do you think a telly book is, क्या लगता है आपको एक telly book क्या होती है, तो telly book एक तरह से एक tablet होती है, जिसमें books जो है, वो digitally देखते हैं बच्चे, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, I can see a lot of comments, मुझे अच्छे जवाब आप सब लोग दे रहे हैं इसके, आगे लिखते हैं, where was Marji's school, did she have any classmates, Marji का school कहा था, क्या उसके कोई classmates थे, तो Marji का school जो था, वो was located in the room, जो की बराबर में था, उसके bedroom के, and no, she did not have any classmates, she studied virtually, with the help of a mechanical teacher at a home, with the help of a computer भी आप बूल सुकते हैं, next है, what subjects did Marji and Tommy learn, कौन कौन से subjects Marji and Tommy सीखते थे, तो Marji सीखती थी, geography and arithmetic, and Tommy सीखता था, history, यही mention किया गया, आपके book में, हो सकते हैं, और subject सीखते हों, लेकिन आपके book में जो information दी गई है, वो इतनी दी गई है, कि एक तो यह geography वाला sector गडबर था, तो geography and arithmetic याने की match, and Tommy सीखता था, history, इसका blank out हो गया था, history basically, इसकी वैसे, इसका mechanical teacher को लिजाया गया था, आगे चलते हैं, thinking about the text job के questions है, वो देखते हैं, what kind of teachers did Margie and Tommy have, Margie and Tommy के किस तरह के teachers थे, तो Margie and Tommy had mechanical teachers, basically computers, जिनके अंदर एक screen होती थी, वो इनके teachers होते थे, उसी screen पे everything was taught, उसी के अंदर, computer के अंदर एक slot होता था, जिसमें अपने test papers और homework भी डाला करते थे, यह आपको इसमें describe करना है, next है, why did Margie's mother send for the county inspector, what did he do, Margie send for का मतलब होता है, call, Margie की mother ने county inspector को क्यों बुलाया, तो Margie की mother ने county inspector को simply इसलिए बुलाया, because Margie was constantly not performing well in her geography tests, अपने geography test में वो लगातार बेकार perform कर रही थी, so worried that something might be wrong with the computer, she called out county inspector, जिसका काम होता है, उसको repair करना, next है, what did he do, क्या क्या उसने, तो उसने ही just opened up the entire mechanical teacher, उसमें जो problem थी, उसको repair किया, the problem was that, अगला question है, एक बड़ी देखते हैं उसको, why was Margie doing badly in geography, Margie badly करी थी geography, because the geography sector in the computer, was set at a pace which was much higher than her age, यह आप बोल चकते हैं, geography sector was geared a little too fast, जो कि आपकी book में है, okay, what did the county inspector do to help her, county inspector do to help her, और what did he do, इन दोनों का एक एक आंसर है, county inspector ने क्या किया, उस geography sector, उसमें काफी तेज pace पे set था, he set it, या he re-calibrated it, to an average 10-year-old child's pace, 10 साल की बच्चे का जो pace होगा, उस पे उसने set कर दिया, dispute का मतलब कोई बुच्टा है, dispute का मतलब होता है, टक्राव या basically, दो लोगों के बीच में, अगर कोई मदबेद हो, उसकी वेसे कोई जगडा हो जाएगा, तो वो टसल जो होता है, इसको आप dispute बोलते हैं, next है, what had happened once to Tommy's teacher, Tommy की teacher को क्या होता है, एक बारी, so Tommy का जो history sector था, mechanical teacher का, वो completely blank out हो गया, इसकी वेसे, उसके mechanical teacher को, एक महिने तक ले गया कोई, रिपेर करने के लिए, उसको एक महिने तक पढ़ना नहीं बढ़ा था, मज़े आ गए थे उसके, next है, did Margie have regular days and hours for school, if so, why, yes, Margie had regular days and hours for school, because her mother Mrs. Johns thought, that young girls, young kids who learnt at regular hours, learnt better, ऐसे बच्चे जो की regular समय पे पढ़ते हैं, वो better सीखते हैं, इस वज़े से, clear होगा है होप ये, इसके कुछ difficult long answer questions भी हैं, how does Tommy describe the old kind of school, Tommy old kind of school को कैसे describe करता है, तो इसमें आपको कुछ points बोलने हैं जरूरी, तो बोलता है कि old kind of schools, were not like the schools that they have, वहाँ पर एक special building होती थी, जहाँ सारे बच्चे पढ़ने जाते थे, उस school के अंदर एक human teacher होता था, unlike their mechanical teachers, जो कि सब बच्चों को बढ़ाया करता था, सारे एक group, एक age के बच्चे एक साथ पढ़ा करते थे, साथ खुशी-खुशी जाया करते थे, they happily went to school talking and interacting with each other, then they sat in the school जगा-जगा पे, and then they studied the same thing so that they could help each other, एक दूस्टे के साथ वो पढ़ा करते हैं, ताकि they could help each other with their homework, और साथ ही हसी-खुशी आया करते हैं, basically there was social interaction in older kind of schools, काफी सारे बच्चे एक साथ जाया करते थे, पहला, next, how does he describe the old kind of teachers, और पुरानी teachers को कैसे describe करते हैं, तो he tells that, जो old kind of teachers थे, वर actual humans, जो की बच्चों की help किया करते थे, और same age group के बच्चे उनके साथ पढ़ा करते थे, तो बच्चों को पढ़ाया करते थे, उनको homework दिया करते थे, उनका चीज़ें discuss किया करते थे, next है, what are the main features of the mechanical teachers in the school rooms that Margie and Tommy have in the story, mechanical teacher के क्या features थे, तो पहले आप उसको description describe कर दो, वो large and black हुआ करता था, उसके screen थी और एक slot था, जिसमें test papers डाला करते थे, तो थोड़ा सा boring जरूर डिस्क्राइब किया गया, आपको directly कहीं नहीं बोला है, लेकिन lesson में जो between the lines message है, वो यह है कि यह तरह की teacher, mechanical teacher से पढ़ना was a little boring, ऐससा आप बता सकते हैं, next है, why did Margie hate school, why did she think the old kind of school must have been fun, यह वाला question repeatedly exam में आप से पूछा जाता है, इसको अच्छे से याद रखेगा, Margie क्यों hate करती थी school, because उसका mechanical teacher, जो है एक तो उसको mechanical teacher ही नहीं पसंद था, दूसरा, वो जोग्रफी में लगातार बेकार परफॉर्म कर रहे थी, और उसको test पे test फिर भी दिये जाता है, उसका mechanical teacher, that's why she hated the idea of school basically, इस वजह से, why did she think the old kind of school must have been fun, उसको ऐसा क्यों लगा, क्योंकि old kind of schools fun होंगे, तो वो सारे reason जो आपने school में, description में भी बता है, कैसे और क्यों, because old kind of school में, there was a social interaction between learners, सारे बच्चे एक साथ जाये करते थे, real teacher होता था, human teacher, वो सब को address करता था, एक साथ पढ़ाता था, homework दिया करता था, it must have been fun, बड़ा आनन दाता होगा, ऐसा उसको लगता है, वो आनन जो कि आप सब लोग अलड़ी ले रहे हो, तो यह होगे, आपका lesson, I believe आपको बिल्कुल clear होगा, इसके सारे questions आपने discuss किये हैं, अब आगे चलते हैं, चलिए, my name is Anurag Tiyaghi, by the way, कोई मेरा नाम पूछ रहा है, आपको नाम बता दू मैं, मेरा नाम Anurag Tiyaghi है भाई, usually मैं 10th or 12th classes के साथ involved रहा हूँ, आपके साथ अच पहली बार रूबर हो रहा हूँ, तो bear with me, अगर कहीं कुछ गलती हो जाए तो please bear with me, I assure और यह बाकी, आपको कोई problem नहीं आएगे, ठीक है, अभी थोड़ी दिर बाद, 5-6 बजे के आसपास, माम भी है, और नुपर माम भी आपके साथ रूबरू होंगे, चलिए स्टार्ट करते हैं फिर अगला lesson, अगला lesson, the sound of music, यह जो lesson है, यह inspiration मुझे लगता है, अगर आप life में motivation ढूण रहे हैं तो आपको इस lesson से मिल सकता है, भर-भर के हैं इसमें, और Evelyn Glennie, जो इस lesson की protagonist है, जिनकी biography एक तरह से present की है आपको, Deborah Cowley ने, उन से आप inspiration ड्राउट करी, अगर आप कहीं भी, कहीं भी आप life में ऐसा महसूस करें, क्यार मुझे जो है, प्रॉब्लम हो रही है, मैं जून जरू हूँ, life में difficulties है, मेरे साथ इतनी साथ problems हैं, तो इनकी एक बड़ी problems सुनी, और आपको शायद संतोष हो जाएगा, यह प्रॉब्ली फील किया है, अमारे life में क्या problems है, बड़ी है, Evelyn Glennie जो है, वो एक ऐसी इंसान है, जो की सुनने नहीं पाती है, she is profoundly deaf, deaf, मतलब वो बहरी है, उनको सुनता ही नहीं है विल्कुल भी, लेकिन कमाल की बात है, यह आज एक बहुत ही बड़ी, renowned multi-percussionist है, percussionist कौन होता है, एक ऐसा इंसान, जो की drums, या sticks और ऐसे instrument प्ले करें, जहांपे sticks वगरा है, या हाथ से बजाने पढ़ा है, या तबला, ड्रम वगर ऐसे, ऐसे instruments basically, उनको बजाने वालों को, percussionist बोलते हैं, तो एक बहुत ही बड़ी, percussionist है आज, कमाल की बात है, क्या आप imagine कर सकते हैं, कै ऐसे इंसान को, जुसको सुनता ना हो, वो musical instrument प्ले कर रहा है, लेकिन this lady has achieved it, आप सब लोग, हम सब लोग के लिए, एक inspiration आप इनको मान सकते हैं, स्टोरी में क्या होता है, Evelyn Glennie without hearing, it's a biographical feature, that reveals the achievements of the multi-percussionist Evelyn Glennie, who overcome her handicap of hearing, impairment with great determination, बड़ी हिम्मत के साथ इनोने, जो इनकी impairment थी, impairment मतलब disability, इनकी disability थी कि इनको सुनता नेता, उसको बड़ी हिम्मत के साथ, इनोने overcome किया, यह आप इस lesson में देखेंगे, lesson का नाम है, Evelyn Glennie listens to sound without hearing it, बड़ा, जब मैंने lesson जब तक पढ़ा नेता हैं, और पहली बार मैं इसको पढ़ रहा था, जब मैं इसको पहली बार देखा ना, मैंने lesson को क्या, यह क्या lesson है, Evelyn Glennie listens to sound without hearing it, sound को सुनती है, listen करती है, बिना सुने, I was totally amazed, and when I got to know, my curiosity just increased, जब मैंने lesson को पढ़ भी लिया, मैंने काफी इनके बारे में research किया, and she's a person, who I'm a big fan of, आगे चलते हैं चलिए, कुछ points से इनको में elaborate करेंगे, start करते हैं सबसे पहले, तो introduction जो है story की starting यह है, कि Evelyn Glennie, जब एक teen थी तो एक railway station के, underground railway station के platform पे खड़ी थी, और train आने का wait करे थी, इस समय बहुत जा nervous भी थी और excited भी थी, क्यों, because she was, that was a first day in the Royal Academy of Music London, Royal Academy of Music London एक ऐसा institute है, जो की पूरी दुनिया में renowned है, music सिखाने के लिए, अगर वहाँ पर कोई है, तो वो top class होगा, अगर वहाँ पर कोई सीख रहा है कुछ, तो that's no doubt कि वो एक बड़ा अच्छा musician, वहाँ से बनके निकलेगा, क्योंकि ऐसे admission ही नहीं मिलता है हमाँ पर, start करते हैं चलिए lesson को, तो पहला पार्ट ये था कि जहाँ वो station पे गड़ी थे, और फिर Evelyn Glennie का basic introduction दिया गया है, जहाँ आप बताया गया है, Evelyn Glennie जो थी एक Scottish musician है, जिनको आठ साल की age में पहली बार ये पता चला, यहाँ पर मुझे कुछ बच्चे दिख रहे हैं बड़े प्यारे से, जो की spam कर रहे हैं, without a doubt, take my word, आप लोगों को एक मिनट लेगा मुझे सिर्फ ब्लॉक कराने में, तो if you want to get blocked, please continue this, but this is my last warning to you, आगे चलते हैं चलिए अब, तो क्या होता है, बच्चे जब ये आठ साल की थी, तो ये स्कूल में इनके एक प्रोग्राम होगा, शाय जहाँ पर इनको पियानो प्ले करना था, बट जब इनको आवाज कॉल करने के लिए लोगों ने बुलाया, इनको आवाज दी, इनकी मदर महीं पर घड़ी थी, उनकी मोम ने देखा कि इस बच्ची को आवाज ही नहीं आई है, ये मेरी बच्ची को किसी ने इसको आवाज दिये, तो ये जब इनको लगा उसकी मोम को कि यार कुछ तो गड़ बढ़ है, देखनेस है, थोड़ी कुछ सुनाई नहीं दिया इसको, बट ये जो देखनेस है, जो की नर्व डामेज की वज़े से हुई थी, ये धीदरे बढ़ी, और जब तक ये 11 साल की दिए, तब तक इनों ने किसी तरह उसको स्कूल में चुपाया भी अपनी डेफनेस को, लेकिन इससे आज नहीं चुपा पाई, वो 11 साल की एज में इनके स्कूल के जो रिजल्स थे, एक्जाम में जो रिजल्स थे, वो बहुत ज़्यादा गिर गए, जिसके वैसे इनकी headmistress ने इनकी mother को बुलाया, और बोला कि एक बड़ी आप specialist को दिखाओ इनको किसी, specialist को दिखाने के बाद इनको suggest किया गया, वहाँ पर एक recommendation specialist ने दी, और ये पता चला that she is profoundly deep, आपकी बुक में एक term यूज किया गया है, that she is profoundly deep, profoundly मतलब completely, इनको सुनता नहीं है और उन्हों एक recommendation दी specialist ने इनको कि इनको hearing aid लगाया जाए, hearing aid एक instrument होता है जो कि जिन लोग कम सुनता है उनको लगाने के लिए बोलाता है, और साथ-साथ इनको recommendation दिया गया कि इनको जो deaf बच्चों का special school होता है, उसमें इनको दाखिल किया जाए, यह normal बच्चों के साथ नहीं सीख सकती है, इस समय पर यह जो interview, lesson है, आपका एक तरह से एक interview है, Deborah Colley और multi-percussionist Evelyn Glennie के बीच में, तो इस interview के दुरान उनको पता सला, जो story उनको ने बताई, जब Evelyn Glennie ने story Deborah Colley को बताई, तो इस मौके पर उनने बोला कि life seemed completely black, मतलब इस time पर ऐसा लगा कि सब कुछ खतम हो गया, hope जोया बिल्कुल खतम हो गई थी, gradually मतलब धीरे-धीरे, recommendation मतलब suggestion, advice, अब क्या होता है, लेकिन यह इतनी हिम्मत वाली बच्ची थी, that she would not give up, इनके अंदर बहुत determination थी, ड्रड संकल्प था, तो इन्होंने अपना dream परसू किया, dream इनका क्या था, इनका dream, इन्होंने धे-धे realize करा कुछ समय बाद, कि ये, sorry, एक point मसी गया है आपर, अच्छा ठीक है, तो इन्होंने क्या करा, उसके बाद इन्होंने किसी को play करते हुए देखा, एक xylophone, और xylophone जब इन्होंने किसी लड़कियों को play करते देखा, तो इनको लगा, मैं भी ये करना चाहती हूँ, और इनकी potential spot करी, Ron Forbes करके एक इनसान थे, इनका आप नाम याद रखेगा, ये काफी important person है इस story में, Ron Forbes करके एक great percussionist थे, percussionist कोई पूछ रहा है मतलब, बता चुका हूँ पहली, percussionist है कैसा इनसान होता है, जो की musical instruments play करे, जिनको बजाया जाता है, जैसे drums होगे, tabla होगे, ऐसे musical instruments, उनको percussion instruments बोलाता है, और जो भी उस percussion instrument को play करता है, उनको percussionist बोला जाता है, तो Ron Forbes से एक जाने वारे percussionist थे, जिन्होंने इनकी potential spot करी, कहीं मतलब उनको ये दिखी शायद लड़की और या इनके पास अप्रोच किया, असा lesson में बताया नहीं गया, लेकिन इसकी potential evidence लेनी की, जिसके लिए उन्होंने एक experiment किया चोटा सा, क्या उन्होंने दो बड़े-बड़े drums लिए और दोनों को अलग-अलग notes पे tune कर दिया, क्या कि Ron Forbes ने क्या experiment किया था, जिसके तुरू उन्होंने train किया basically, तो experiment ये था, कि उन्होंने दो बड़े-बड़े drums लिए और उन्हों को अलग-अलग notes पे set कर दिया, और Evelyn Glennie को instruction दिया, don't listen through your ears, try to sense it some other way, ये बोला कि अपने कानों से मत सुनो, किसी और तरीके से सुनने की कोशिश करो, महसूस करने की कोशिश करो, don't listen through your ears, try to sense it some other way, याद रखिएगा, ऐसा बोला, अब इसके बाद क्या हुआ, Evelyn Glennie को actually में, ये जो experiment था, बड़ा fruitful लगा, क्योंकि, जब इन दोनों drums को अलग-अलग notes पे play किया गया, तो she could sense the upper, जो upper, जो drum था, जो कि upper note पे set था हुआ, उनकी upper body से, वो she could sense, और जो दूसरा drum था, जो कि एक different note पे tune था, वो अपनी lower body से sense कर पाई, उसको कमाल की बात है, यह मतलब, just to know this is interesting, meaning of conceal मतलब चुपाना, अब आगे दिखते हैं चलिए, अब इतना करने के बाद, शी never looked back, जैसे उसको पता से लावरीन ग्लेनी को, कि वो अपनी body के थूँ music को sense कर सकती है, तो एक बहुत बई discovery थी, उसके लिए Ron Fogg, अब इसके बाद, शी opened her mind and body to sense sounds and vibrations, उन्होंने पूरी तरीके से जोग दिया, अपने आपको music को sense करने में, अपना mind and body को music को sense करने में completely जोग दिया, यह आप याद रखेंगे, आगे देखेंगे अब, इसके बाद, उन्होंने अपनी life जो है, dedicate कर दी music को, उसके बाद, यह जो experiment किया, basically इसके बाद, क्या हुआ था, एक next incident कि, यह, यह, she went to UK, UK वो 16 साल के उमर में एक बारी गई थी, एक orchestra के साथ, orchestra क्या होता है, group of musicians, musicians के group के साथ, यह एक बारी वहाँ पर गई, UK, वहाँ पर उन्होंने परफॉर्म वगरा करा, वहाँ से उनको realize हुआ कि, मुझे तो अपनी life dedicate कर दे नहीं, music को, और उसके बाद उन्होंने पीछे मुड़ के देखा ही नहीं, वो आगे ही बढ़ती चलेगी music में, उसी को अपना उन्होंने whole soul aim बना लिया life का, और इसके बाद इन्होंने, एक बहुत ही renowned बात इनके बारे में, क्या कि इसके बाद इन्होंने जो है, Royal Academy of London, जिसके स्टार्टिंग में, अफ दे लेसन ने डिस्क्रिप्शन दिया था थोड़ा सा, Royal Academy of London के लिए, इन्होंने एक audition किया, और उस audition में, one of the highest score इनको मिले, highest नहीं बोलेंगे, लेकिन one of the highest score इनको मिले, अब ऐसा बताए गया आपको, कि इन्होंने orchestra performances से, धीरे-धीरे solo performances पे move करना शुरू कर दिया, मतलब पहले तो ये group के साथ perform करती थी, पूरे group के साथ music बजाती थी, अब इन्होंने solo performance, solo मतलब अकेले, अब इन्होंने solo performances देनी शुरू कर दिया, और 17 साल की age में, मात्र 17 years की age में, इन्होंने वो जो 3 year course परसू किया, Royal Academy of London में, उसमें इन्होंने top most awards ग्राब किये, पूरे 3 साल में इन्होंने बड़े सारे awards ग्राब किये, जॉसल का मतलब कोई पुछा है, जॉसल का मतलब होता है, मुट भेड जैसे आप मेट्रों में गुषते हैं न, कभी-कभी, तो पूरी भीड गुषती है वहाँ पर, तो सब धक्का मुक्की जो होती है, इसको जॉसल बोलते हैं इस action को, आगे देखते हैं चलिए, अब she was determined, अच्छा, इस time पे, जो writer है Deborah Collie, वह आपकी बुक में ऐसा बोलते है, कि she was very determined, उनका संकल्ब बिल्कुल rate था, she was most eminent, और इसकी वरेसे उनने बड़े सारे accolades रहन करें, बड़े सारे awards रहन करें, आज की rate में, she is the most eminent and demanded multi-percussionist, पूरी दुनिया में इनका नाम है, इनको सबसे ज़्यादा invitations आते हैं, perform करने के लिए, सबसे ज़्यादा demand में हैं, आज की time में, some thousand instruments, और कमाल की बाती है, एक हजार instrument इनको बजाने आते हैं, I can't imagine learning one, एक नहीं सीखा है था हम लोगों से, यह हजार instrument सीखे, मतलब इनोंने सीख लिए, अपिक कर लिया, और सिर्फ यह नहीं, शी कुड इंटर्व्य और जब वो इस lesson के time पर आपको बताती है, कि जब इनका डेबरा कॉली का, जो राइटर ने स्टोरी की, उनका इंटर्व्यू चल रहा था, एवलिन ग्लेनी के साथ, तो दो घंटे तक वो इंटर्व चला, और एक भी शब्द मिस्नी किया, एवलिन ग्लेनी ने, डिस्पाइट दवैक कि उनको सुनता नहीं है, जो भी डेबरा कॉली बोल रहे थी, वो पूरी बात अच्छे समझी, लेकिन उन्होंने ये बोला बीच में, क्योंकि मैं 11 साल की एश तक सब कुछ बोल पाती थी, सुन सकती थी, इस वज़े से मेरी स्पीच बिल्कुल क्लियर है, जनरली वो लोग जो कि बच्छपन से डेफ होते हैं, वो अच्छे से बोल नहीं पाते हैं, लेकिन जो लोग कुछ समय तक सुनते हैं, वो उनको एक करपबिलिटी होती है, कि वो क्लियरली बोल भी सकते हैं, तो इस वज़े से एवलिन ग्लैनी बोलती है, कि मुझे सुनता क्लियरली है, लेकिन इस लेसन की जो राइटर ने डेबर कॉली, वो इस बात पहरे जताती हैं, कि फिर ये तो समझ में मुझे आगया, कि चलो आपको क्लियर डे सुनता, लेकिन आपने दो लांग्वज और कैसे सीखी, इन्होंने दो लांग्वज फ्रेंच और जापनीज, बेसिक जापनीज और फ्रेंच, ये बिल्कुल flawlessly बोल सकती थी, अच्छे से बिल्कुल, flawlessly मतला बिना error के, without any error, ये बोल सकती थी, ये उनको समझ नहीं आया, ये तो दिखाता है कि बहुती ड्रिट संकल था, और बहुती महनती थी, अब जो कि बड़ा important part ए इस lesson का, जिससे question आता है, जिन लोगो doubt था है कि percussion क्या होता है, ये percussionist क्या होता है, तो percussion instruments ये सारे होता है, और percussion instruments को जो बजाता है, जो उसमें master होता है, उसको आप बोलते है, percussionist, approaching मतलब आती हुए, approaching train मतलब जो train आ रही है, basically, आगे बड़ी है, अब वो describe करती है, इटेल में कि वो music को sense कैसे करती है, ध्यान से देखेगा, एक्वेशन एक्जाम में पूछा, अकसर आता है, इस टेप्टर से अगर question आएगा, तो ये बनता है, okay, it pours in through every part of my body, it tinkles in the skin, my cheekbones and even in my hair, Aveline Glenny बोलते है, कि वो अपने body के हर पार्ट से लगवाख music को sense करती है, it tingles, tingles क्या होता है, बच्चे, गुदगुदी होना, it tingles in the skin, मतलब जब वो vibration सुनती है music की, तो उनकी skin में tinkling sensation होता है, थोड़ा गुदगुदी रिया सा कुछ होता है, my cheekbones and even in my hair, cheekbones यह होती है, in bones में उसको feel होता है vibration, कमाल की बात है, even बालों में भी उसको vibration feel होता है, okay, when she plays the xylophone, she can sense the sound passing up the stick into her fingertips, वो xylophone की एक master थी, और जब वो xylophone प्ले करती है, यह होता है xylophone by the way, this is xylophone, और इसको ऐसे, इस in the stick से बजाय जाता है, तो she says कि जब वो xylophone प्ले करती है न, तो उसकी जो vibrations होती है, वो sound उनकी fingertips में महसूस करती है, आते हुए, by leaning against the drum, she can feel the resonances flowing into her body, और वो जब drums, आपने देखी होंगे, drums के साथ जब खड़ी होती है, तो drum की जो vibration होती है, वो उसकी body में flow करती है, मतलब अपनी पैरों से वो vibrations को महसूस कर सकती है, उसकी, on a wooden platform, she removes her shoes, so that the vibrations pass through her bare feet and up her legs, एक wooden platform पे जब वो खड़ी होती है, तो वहाँ पर वो अपने shoes उतार देती है, क्यों, ताकि जो vibrations produce, वो drums बजाने से, वो उनकी finger-peat से, वो महसूस कर पाएं vibrations को, क्या interesting, मतलब this is a mind-boggling revelation, when I learnt it the very first time, कि वो exactly music को sense कैसे करती है, कैसे करती है, बढ़ी fat-out से recall करता हूँ, उनको अपने पूरी body के सारे parts से, vibrations महसूस कर सकती है music की, उनकी skin में tingling sensation होती है, जब वो music सुनती है, चीक-bones में होती है, इवन उनके बालों में भी महसूस कर सकती है music, वो जब वो xylophone प्ले करती है, तो जो sound produced होता है xylophone से, उसकी vibrations उनकी finger-tips में महसूस कर सकती है, by leading against the drums, drums जब वो play करती है, तो पैरों में वो vibrations महसूस करती है, resonance महसूस करती है, जब वो xylophone प्ले करती है, sorry, drums प्ले करती है, तो वो barefoot खड़ी होती है, अपने shoes निकाल देती है, जिसकी वरे से वो अपने पैरों के through vibrations को महसूस करती है, यह आपका detailed answer इसका बनेगा, यह बाला पार्ट मैंने basically cover किया अब यह आपके लिए, next है, इनको बहुत सारे accolades भी मिले हैं, awards भी मिले हैं, जिनमें एक prominent award क्या है, soloist होना चाहिए, soloist मतलब अकेले perform करने वाला जो artist होता है वो, तो soloist of the year award मिला है, 1991 में, Royal Philharmonic Society ने इनको दिया है, अब एक James Blade करके हैं, जो की एक master percussionist है, मतलब एक renowned percussion instrument, प्ले करने वाले इंसान है, James Blades, जुन्होंने बड़ी प्यारी बात बुली है, इनके बारे में, क्या बोला है, God may have taken her hearing, but He has given her back something extraordinary, what we hear, she feels, far more deeply than any of us, that is why she expresses music so beautifully, उन्होंने क्या बोला कि भगवान ने शायद इनकी hearing, जो है, वो ले ली है, इनसे सुन नहीं पाती है, बट, जो उन्होंने बापस दिया है, given back, वो extraordinary है, कुछ ऐसा दे दिया है, इनको जो कि कमाल का है, एक ऐसी capability दे दिया है, कि music को sense कर सकती है, हम लोग जो सुनते हैं, वो उसको sense करती हैं, through her body, और शायद इसी लिए, वो music को इतने खुबसूरती से play out करती है, इनके जो concerts है, वो sold out होते थे, इनका जो percussion play करने का है, जो xylophone प्ले करती है, उसको सुनने के लिए दुनिया आती थी, मतलब, कमाल की बात है, आगे बढ़ते हैं चलिए, अब इनके कुछ, she says कि इन्होंने कुछ contribution भी एनके society के लिए, बहुत ही hard working थी, determined थी अपने goal के लिए, और इनके कुछ human attributes भी है, क्या ये पूरे दुनिया में काफी सारे concerts जगा जगा जाके करती थी, लेकिन साथ साथ, she also did some free concerts for prisons and hospitals, jail में और hospital में जाके कुछ free concerts भी करते थे, एक ऐसा इनसान जिसने बहुत कुछ कर लिया अपने life में, उसको ऐसा करना चाहिए मैं मानता हूँ, और इन्होंने भी ऐसा किया, इन्होंने society को, she gave back to society कैसे, उन्होंने कुछ free concerts की, prison और hospitals में जाकर, कमाल की बात और यह है, कि यह जो young musicians थे, उनके साथ यह कुछ session करती थी, छोटे बच्चों के साथ, और उन sessions को भी prioritize करती थी, सबसे पहले रखती थी, and Richland करके, Bethawan Fund की एक manager है, एक lady है, जिन्होंने इनके बारे में ऐसा बोला है, कि यह जितने भी ऐसे बच्चे है, जिनको कोई भी प्रकार की disability है, उनके लिए एक shining inspiration है, उनके लिए एक hope है, क्या कि अगर यह कुछ कर सकती है, despite her ability, sorry, despite her disability to hear, उनकी impairment है एक ना सुनने की, इस disability के बावजूद, अगर Elvin Glennon कुछ कर सकती है, तो हम भी कर सकते हैं, यह hope वो सारे बच्चों को, जिनको कोई भी प्रकार की disability है, वो देती है, in fact, हम सब लोगों के लिए भी एक hope है यह, कि अगर आपको आजासा लगता है, कि आप किसी भी कारण से कमजोर हैं, महसूस कर रहे हैं, परेशान है अपनी लाइफ में, तो इनको देखें, जुनको सुनता ही नहीं था, एक बारी करने, यह मुश्किल है, एक बारी करना कि आपको सुने न, और आप सुने न, उसके बावजूद कुछ ऐसा अचीव कर लो, तो, उसको एक्स्टाओडिनरी बोले आता है, ठीक है, तो यह आई होप आपको क्लियर होगा, एक lesson की detailed summary मैंने आपको यहाँ पर दी है, आप देख सकते हैं, आप इसके questions करते हैं, चलिए फटावट से, क्लियर होगा, एक बारी कोई डावट दो, फटावट से बताओ, आमेनन्ट मीन्स, समवन होगा प्रोमेनन्ट परसन, एक ऐसा इंसान जो की काफी important हो, सोलो मिस्ट नहीं होना चाहिए, सोलो इस्ट होना चाहिए, सोलो इस्ट मतला बेसिकली समवन हो, जो की single performances करता हो, परफेक्ट 17, बिल्कुल सही, नेक्स्ट है, वेन वाज रीफनेश फर्स नोटिस, वेन वाज इट कनफॉर्म्ड, उनकी डेफनेश जो है, वो पहली बार कब नोटिस होई, माफ करी है, और कब कनफॉर्म होई, जल्दी से बताओ, उनकी deafness जो है पहली बार कब notice हुई और confirm कब हुई बिल्कुल सही पॉफेक्ट आठ और ग्यारा आठ साल में पहली बार notice ही और ग्यारा में confirm हो गई आठ साल में जब वो अपने स्कूल में प्यानों का वेट करें थी प्ले करने के लिए तब उनको किसे ने आवाज लगे और यह पहली बार तब डिटेक्टिवी तब महसूस हुआ उसकी मौम को एविन ग्ल तरह से inspiration दी help किया इसको mentor किया अब आप फड़ावर से बताइए कोई मुस्से एक सवाल पूछा था भी बहुत बढ़िया जॉन फॉर्ब्स ने help किया इनको to continue with music music के साथ continue करने के लिए बाकि सब लोग तो इनको निराशा इनकी उमीद तोड़ते रहते थे लेकिन जॉन फ नोट्स को उसने अलग-अलग नोट्स पर ट्यून कर दिया एक तरह से आप माझ सकते हैं अलग-अलग frequency पर ट्यून कर दिया and he asked Evelyn Glennie that he not to hear it but sense it some other way सुने ना उसको किसी और तरीके से सेंस करे जब ऐसा उसने किया Ron Forbes ने तो Evelyn Glennie जो है वो अपने अपर पार्ट से अपर बॉड़ी से she could hear one drum यह she could sense one drum rather more appropriately and जो lower body है उससे वो दूसरा drum sense कर पाई यह was the starting of a musical journey यहां से उनकी शुरुआत ही और यहां से after that she opened her mind and body to music उसके बाद उनने अपना bind और बॉड़ी music के लिए उपन कर दिया कैसे कि उन आप लोगों को पता है बहुत बड़े-बड़े singers concert करते हैं जगा-जगा जाकर एक basically event जहां पर singer आकर गाया और लोग सुने वो ठीक है enormous मतलब huge penetrate मतलब जैसे यह पहने अगर मैं इसको ऐसे हाथ में लगा और अंदर घुश जा इसको penetrate करना बोलते है ठीक है okay next time name the various places and causes for which Evelyn performs अलग-अलग causes और places जहां पर Evelyn perform करती है उनका नाम बताइए तो Evelyn performs एक तो बहुत सारे concerts करती है वो वोल्ड ओवर paid concerts जो की most sought-out multi-percussionist है है थाउजंड से ज़्यादा instrument play करती है लेकिन यहां पर क्या पूचागा है concert places or causes के लिए perform करती है तो आप बताएंगे she does free concerts for prisons and hospitals prison or hospital क के लिए वो street concerts करती है उसके साथ-साथ she also gives lessons to young children छोटे बच्चे को जो lessons है वो भी वो देती है and she prioritizes them यह आप बोल सकते हैं यह दोनों answers आपके हाँ पर बनेंगे next day how does Evelyn hear music Evelyn music सुनती कैसे है यह सबसे important सवाल में इसमें बानूंगा तो आप लोग इसमें जो answer मैंने आपको detail ना बताया था वो लिखेंगे कैसे you'll say that Evelyn senses the music through all parts of her body अपने सारे body parts से वो sense करती है music she says ऐसा वो खुद बोलती है that she that she can एक सगिंद दीजे मुझे portion open कर लेता हूं एक बड़ी फर से when she plays a xylophone she can sense the sound sorry it tingles in the skin, skin में भी tingle करता है cheekbones में even the hair, hair में भी xylophone जब भी play करती है तो वो sense कर सकती है अपनी finger ticks में और जब drums play करती है तो अपने पैरों में vibration महसूस कर सकते है in fact जब वो drum play करती है तो वो जो board पे खड़े होते हैं वहाँ पर उस पे she stands barefoot वो बिना shoes के वहाँ पर खड़े होती है क्यों ताकि जो vibration से drums की उसको sense कर पाए अपने पैरों से music penetrate करता है उन रहे हैं आप लोग करेक्ट आंसर दे रहे हैं clear होगा यह lesson अगर clear है तो चलिए अगले पर चलते हैं इसका second part which is बिस्मिल्ला खां एक ऐसे प्यारे इंसान है अगर आप लोग ने इनके बारे में नहीं पढ़ा या आप इनको नहीं जानते तो उनकी workaholic का को क्या मतलब पू काम का ही नशाहू से उसको workaholic बोलेंगे आप ठीक है ओके तो बच्चे शेहनाई बिस्मिल्ला खां की बात करते हैं बिस्मिल्ला खां एक बड़े प्यारे से इंसान मुझे लगते हैं जाव इनको इनकी कोई भी वीडियो देखेंगे तो आप इस बात से जादा रिलेट कर करते हैं कई सारे राग इन्हों इन्वेंट कर दिये इसे लाग जो की बारे में बताया गया है काई से उनकी शुरुवात्वी जीवन की धुम्राव बिहार में और बनारस में और कैसे उन्होंने म्यूजिक यह जो है शहनाई वादन सीखा क्या क्या वोज इंस्पिरेशन कैसे वह आगे बढ़के बढ़के एक बहुत बड़ा नाम उन्होंने अर्ण किया शहनाई वादन में यह स्टार्ट करते हैं चलिए फटावर से ठीक है अगयान मैं इसको कुछ एंपरर रहा है औरंग जेब ने अपने दरबार में बंद करवा दिया था क्यों क्योंकि इसकी आवाज बड़ी अनप्लेजन थी श्रिल साउंड था इसका श्रिल मतलब अनप्लेजन चुबता हो जो कान में तो श्रिल साउंड था इसलिए औरंग जेब ने इसको अपने रीड बोलेंगे, रीड क्या होता है, एक लंबा हॉलो पाइप, एक ऐसा पाइप जो की हॉलो अंदर से खोकला, उसको रीड बोलते हैं आप, तो ऐसे जितने भी रीड इंस्ट्रुमेट से इनको बंद करवा दिया था औरंगजेब ने, रॉयल पैलेसे में, तब ये बंद हो इस इनस्ट्रुमेट को वापस में जो है, किसी थोड़ा बदलाव करकर, अलग इंस्ट्रुमेंट एक बनाऊंगा, तो उसने क्या करा, उसने एक लंबा सा हॉलो पाइप लिया, लंबा सा हॉलो पाइप लिया, कुछ-कुछ ऐसा, उसके अंदर होल करे थोड़े डिस्टें तो सब बड़े इंप्रेस वर अप्रिशीट किया उसको, और यहां पर जनम हुआ शेहनाई का, यह जो इंस्ट्रुमेंट उसने प्ले किया, यह था शेहनाई, इसका नाम शेहनाई क्यों पड़ा, क्योंकि शह, क्योंकि शहा के सामने, शहा मतलब राजा, शहा के सामने एक शहनाई ने उसे प्ले किया था, जिससे मिलके बन गया शेहनाई, क्लियर होना चाहिए, आपको यह सवाल पूछे जाता है, कि शहनाई का जो नाम हो कैसे पड़ा, तो एक नाई ने एक बारबर ने, रोयल पैलेसे में, शहा के सामने, राजा के सामने उसको प्ले किया था, therefore, इन दोनों terms का combination है, शेहनाई, जो कि हमारा पहला game भी था, अगर आपको यादो, दो words से मिलके, जो बनने वाली words होते हैं, इनका एक special नाम भी होता है, अगर आप comment करके मुझे बता दो, ऐसे words जो कि दो अलग-अलग words से मिलके बने हो, उनको क्या बोलते हैं, इल भी great, मैं बड़ा खुश हो जाओंगा, एनिवे, ये थी history of शेहनाई, शेहनाई का नाम कैसे बड़ा, और basically शेहनाई coin कैसी, develop कैसे की गई, अब शेहनाई जो है, उसको over the years ऐसा माना गया है, कि बड़ा auspicious है, auspicious मतलब lucky, शुब है, शेहनाई की जो आवाज बड़ी लक्की माने जानी लगी, in fact, मंदिरों में आज भी शेहनाई जगा-जगा बजाई जाती है, और जो North Indian weddings है, जो North India में कई जगा शादी होती है, वहाँ पर भी एक instrument काफी ज़्यादा popular है, अक्सर बजा जाता है महाँ पर, लेकिन initially शेहनाई जो है नौबत में शामिल था, नौबत क्या थे, यह जो royal palace थे या royalty थी, इनके अंदर 9 instruments थे, जिनको माना जाता है, नौबत मतलब है group of 9 instruments, 9 instruments के group में यह शामिल था, यह major instrument माना जाता था उसमें, अब आगे चलते हैं, उस्ताद बिस्मिल्ला खां के बारे हैं बताया गया है आपको, उस्ताद बिस्मिल्ला खां जो है, वो 19, 16, 21, मार्च को पैदा हुए एक family of musicians में, एक ऐसी family में पैदा हुए, जहां पर पहले से बड़े-बड़े फनकार थे music में, क्यों, क्योंकि इनके जो पिताजी थे ना, रसूल बक्ष खान, वो शेहनाई नवास थे, बोजपुरी किंग्स कोर्ट, मैं, let me just cross check that quickly, शेहनाई नवास तो I'm sure थे, बट ये चेक करना चाता हूँ कि ये, इनके दादाजी थे कि पिताजी थे, ओके, रसूल बक्ष खान, जो कि इनके ग्राणड फादर थे, माफ करिये, हाँ, आयुष सिंग, हर्ष, क्या बात है, सब लोग इल्गुल करेक्ट आंसे थे, पोर्ट मैंटो बोलते हैं, ऐसे वर्ट को, ऐसे वर्ट जो की दो वर्ट के combination से मिलके बने हो, उनको पोर्ट मैंटो बोलते हैं, बहुत बढ़िया, fantastic, तो ये भी एक वर्ट जो है, जो एक तरह से पोर्ट मैंटो आप मान सकते हैं, आगे बढ़ते हैं, चलिए, रसूल बक्ष खान जो ते, जो की grandfather थे इनके, अब्दुल्ला खासाब के, वो एक शहनाई नवाज थे, भोजपुरी किंग के कोट में, शहनाई नवाज मतलब, शहनाई के head एक तरह से आप मान सकते हैं, और इनके जो पिताजी थे, पैगंबर बक्ष, उनका भी काफी नाम था, शहनाई वादन में, आप में से कोई अगर बिहार से बिलॉंग करते थे, वो अच्छे से जानते होंगे यह जगा को, यहां यह जो जगा पैदा हुए हो, जब यह तीन साल के थे, मात्र तो इनकी माता जी इनको लेके चले गई, बनारस, बनारस में इनकी मामा जी रहते थे, फैसिरेट बाइ मूजिक अंकल अली बक्ष, इनकी मामा जीनका नाम था अली बक्ष, जो की विष्णू टेंपल में शेहनाई वादन किया करते थे, विष्णू टेंपल है एक बनारस के अंदर, बड़ा मशूर, वहाँ पर वो शेहनाई वादन किया करते थे, अब जब यह शेहनाई वादन करने आते थे, तो यह अपने भाणजे को, जो की कौन थे, बिस्मिला खाँ साब, उनको ले जाया करते थे अपने साथ में, और वहाँ पर उस शेहनाई वादन को सुनके, बिस्मिला खाँ साब को बड़ा इंफाच्वेशन हुआ, सिखाए उनके मामा ने, और उनके मामा से सीखने के बाद, उन्होंने इसको प्राक्टिस भी बड़े तकड़े तरीके से करा, उन्होंने वहाँ पर जो गंगा के घाट थे, वहाँ पर एक मंदिर था, कालका जी का एक मंदिर था, दो मंदिर थे, I'm sorry, forgetting the name, कौन-कौन से दो मंदिर थे, तो बालजी और मंगला मैया के मंदिर थे, along with गंगा के घाट, इन जगा पर उन्होंने प्राक्टिस करी, खूब इसकी घंटे-घंटो, घंटे-घंटो प्राक्टिस करते रहे, और कमाल के बात यह है, कि उन्होंने कुछ इस प्राक्टिस के साथ ऐसा डेवलप कर लिया, शेनाई वादन में, जो कोई माच नहीं कर पाया, इन फाक्ट उन्होंने कुछ ऐसे राग भी सीख लिये, कुछ ऐसे राग डेवलप कर लिये, शेनाई के लिए, जो कि अभी तक उसकी रेंज से बाहर थे, एक तरह से आप मान सकते हैं कि शेनाई में कुछ नए राग इनोंने डेवलप कर लिये, जो कि बड़ी कमाल की बात है, ठीक है, तो आगे देखते हैं चलिए, जब यह 5 साल के थे, अच्छा, यह इंसिडेंट है, इनके वापस दुम्राओ का इ, यह गाया भी करते थे, जब यह 5 साल के देमातर तो बिहारी जी टेंपल में जाया करते थे, और वहाँ पर गाना गाया करते थे, He used to sing, और उसके end में ही उससे क्या गाय करते थी भौजपूरी चैता अगर कोई भौजपूरी है यह वहां से बिलॉंग करता है तो वो अच्छे समझ पाएगा चैता का देंसcoins करने दिद宮 डडू मिला करता था उस लडडू के लिए यह वहां पर जाकर रोज जब इफ़ 5 साल के थे कहां पर भिहार जी टैम्पल जाकर एक बोचपूरी चैता गाये करते थे हैं और इनको आवार्ड content था महराजा से सवा के लोग का लड़ू मिला करता था इनको आगे चलते हैं चलिए 14 अलाबाद music conference अच्छा जब ही मात्र 14 साल के थे तो इनको इनके जो गुरु यह थे अली बक्ष मामा यह लेके गए conference में जिसका नाम था अलाबाद music conference उसी music conference में एक और बहुत बड़े musician उस्ताद फईयास खान आये हुए थे और उन्होंने जब इनका शैनाई वादन सुना तो बड़े impressive और उन्होंने से बोला work hard and you shall make it इनको पैट करते बोला शाबाशी देते बोला कि मेहनत करो और तुम्हारा बहुत नाम होगा तुम बहुत आगे जाओगे music में Hindi music में especially कुछ music के स्वर या कुछ मैं इसकी डिटेल बहुत नहीं दे सकता हूं आपको बड़ music का combination आप मान सकते हैं जिसको राग बूला जाता है मतलब कुछ किसी एक तरीके से प्ले की आता है music कि वह एक राग बन जाता है सुनने बड़ा अच्छा लगता है ऐसा आप मान सकते है ठीक है अब इनका लेकिन बड़ा ब्रेक जो आया बिसमिल्ला खाह साब का वो आया 1938 मे जब यह 22 साल के थे हैं आप इनका जनम कब हुआ 1916 में तो इनका पहला बड़ा ब्रेक जिससे सारी हिंदुस्तान इनको जान गया वो कब था जब 1938 में All India Radio लखनव लॉंच हुआ उसमें यह एक ऐसा चहरा बन गए All India Radio लखनव में कि इनको सब वहां से जानने लगी रेगिल 15 अगस 147 जो हमारा Independence Day है उस दिन भी he was the first Indian to greet everyone with Chennai यह पहले इन दिन थे जिनोंने Chennai से greet करा सारे हिंदुस्तान को जिस और Red Fort से इनोंने क्या गाया इनोंने राग काफी करके एक राग होता है वो राग इनोंने वहां से Red Fort से गाया सब लोग को बड़ा अच्छा लगा इनकी जिन्होंने कुछ ही देर बाद उसके Trists with Destiny करके एक अपनी popular speech भी दी इंडिपेंड़ेकी दिनोंने जो speech दीदी इस्पीच को Trists with Destiny बोला आता है Trists with Destiny का सिंपल मतलब होता है कि Destiny के साथ एक challenge एक मोलाकात बस ऐसा मान सकते हैं एकिक सब्सेंद तांस और इनको पूरी दुनिया में जगा जगा घूमें। आप इनको नकी बताई गई है की पहली टिप थी अफगानिस्तां गया और वहां के इतने इंप्रेस होगे इतने स्पेल्बाउंड होगे इतने कैप्टिव इंस खो गए उनके शनाईवादन में कि उन्होंने इसको गिफ्ट दिये खासा आपको पर्शन कार्पेट्स और कुछ और सुविनियर क्या होता है किसी जगा अगर आप जाए और वहां से आप कोई चीज लें वहां के याद रखने के लिए उसको सुविनियर बोलते हैं मैं माले जिन कॉर्बेट गया वहां से मैंने एक टाइगर प्रेंट वो ले लिया कीचेन तो वह मेरे लिए सुविनियर है वहां का तो जब पहले ट्रिप अफगानिस्तान गए वहां के जो किंग जाकर शाह हैं उन्होंने इनको इंप्रेस हो कि बड़े सारे गिफ्ट दिये परिश साथ फिल्म बनानी है मुझे और फिल्म बना भी दी जिसका नाम था गूंजुटी शेहनाई फिल्म का नाम रखा गूंजुटी शेहनाई जिसमें गाना था दिल का खिलावना है तूट गया यह जो गाना है आगर आपके दादाजी या कोई ऐसे इंसान आपके घर में जो क श्रीनिवास ने हाला कि एक बहुत ही मशूर और बहुत ही बढ़िया musician यह थे लेकिन film industry में उन्होंने सिर्फ इन दो movies में काम किया और ऐसा बोला that I cannot अच्छा वो वाला statement मैंने लिखा नहीं है आपर बड़ी said उन्होंने यह बोलके music industry से काम करने से मना कर दिया that I cannot किस ने बोला rockstar में क्या अच्छा शेहनाई वादन किया तो इन्होंने नहीं किया उसमें लेकिन हाँ शेहनाई अगर अच्छी से सुनी जाए में मिनिट जस्के में मिनिट ठीक है ओके क्लियर है यह दोनों आई हो बिलकुल अब उसके बाद दिखते हैं इनको पुरी दुनिया में जगा-जगा परफॉर्म करने के लिए इन्विटेशन आये यह शायद इकलाते हैं सेंडियन होंगी जुन्होंने इतनी बड़ी-बड जगह पर फॉर्म किया है जैसे कहाँ पर लिंकल सेंटर हॉल है लिंकल सेंटर हॉल यूएस में वहाँ पर फॉर्म किया है वर्ड एक्सपोजिशन है मौन्ट्रियल में वहाँ पर उन्होंने परफॉर्म किया है कांस फिल्म फेस्टिवल में परफॉर्म किया है और ओसाक का trade fair में इन्होंने फ़र्म किया है, बड़ी सारी जगह इन्होंने, कोई बुस्टर ट्राइस्ट का मेनिंग क्या था, ट्राइस्ट का मतलब मीटिंग, ट्राइस्ट मतलब मीटिंग, सिंप्ली, ओके, अब इन्हें international acclaim, acclaim मतलब मशूर या शोहरत, international acclaim भी मिलिया है, क्यों, क्योंकि इन्हें सारी जगह परफॉर्म करने के बाद, तेहरान में एक जगह है, एक हॉल है, बहुत बड़ा music hall, जिसका नाम इनके उपर रख दिया गया है, सोचो ना, आप कितनी influence थी इन से दुनिया, तेहरान auditorium, जिसका नाम है तेहरार, तेहर मौसी की उस्ताद बिस्मिल्ला खा, इनके नाम के उपर जगह का नाम रख दिया गया है, तेहरान के अंदर, एक music hall का, तो इतना ज़्यादा एक लेम था, इतना ज़्यादा शौरत थी award है, जो की honor है government की तरफ से, जो की सबसे बड़ा मानाता है, वो है भारत अतन, 2001 में इनको भारत अतन मिला, और जब इनको भारत अतन मिला, उसकी speech आप एक बड़ी यूट्यूब ज़रूर करिएगा, आपको बड़ा, मतलब इनको जो आप सुनेंगे ना, तो it will give you goosebumps probably, आपक की बड़े, बहुत कम ऐसा था कि इनके चाहरे पर ऐसी smile होती थी, तो ऐसी smile इनके बच्चे जासी smile इनके चाहरे पर थी, और उन्होंने बोला, teach your children music, this is Hindustan's richest tradition, अपने बच्चों को music सिखाई, क्योंकि हिंदुस्तान का सबसे बड़ा tradition, जो है, वो music है, even the west is now coming to learn out music, हमारे पास्ट western countries से, अमेरिका, यूएस, यूरोप से भी लोग music सीखने के लिए आ रहे हैं, तो इन्होंने बारतान मिले पर पूरे देश को सिर्फे एक ये संदेश दिया, कि आपने बच्चों के आप music सिखाईए, यह हमारे हिंदुस्तान की धरूर है, भार से भी सीखने आ रह हूँ, वहाँ पर आप school के head बन जाई है, उसके जाकर, तो और उसनी यह भी offer किया, कि देखे, मैं जो उसके आसपास का पूरा महौल है ना, बनारत जैसा बना दूँगा, आप चिंता हूँ, आपको बनारत से बहुत जाए प्यार है, उसको पता था, तो इन्होंने उससे प होने का, युएस में सेटल होने का, एक school head करने का, ये बोलके कि गंगा वहाँ पर है, यहां गंगा है, वहाँ में रहूंगा, ऐसा बोला इन्होंने, ठीक है, आप इनके लिए बनारत जो है ना, और दुम्राव, दुम्राव जी जगह पैदा हुए, और बनारत जो है, वो उसका जवाब नो ने दिया, जो कि आपको बड़ी प्यारी सी बात लगेगी सुनके, सुनिये, that is why whenever I'm in a foreign country, I keep yearning to see Hindustan, yearning मतलब किसी इसकी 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 लिए, मन में इच्छा सी होते रहे है, I keep yearning for sweets, मेरा बड़ा मन करता है sweet खाते रहने का, ठीक है, तो that is why when I'm in a foreign country, I keep yearning to see Hindustan, तो बोलता है, जब भी में बाहर की country में होता हूँ, मेरा मन करता रहता है कि Hindustan में देख लूँ, Hindustan में आ जाओं किस तरह, while in Mumbai I think of only Banaras and Holy Ganga, जब मैं मुंबड में होता हूँ, तो मैं सिर्फ जो बनारस की city है, प्यारे सी, उसके और Ganga के बारे में के साथ खाते हैं, तो बोलते हैं, जब मैं वहाँ पर होता हूँ, बनारस में, तो मैं उस unique जो एक मठा है दुम्राव का उसको मिस करता हूँ, what a lovely person, कितना simple, मतलब इस simple, इनकी simplicity को दिखाता है ये statement, आप दूसरे देखे, इन से कोई पूछता है, when partition happened, didn't you and your family think of moving to Pakistan, क्योंक God forbid मतलब बगवान ऐसा ना करे बिलकुल भी, मी, लीव बनारस मैं और बनारस खोड़ दू, ऐसा नहीं हो सकता, never, I went to Pakistan once, I crossed the border, just to say I have been to Pakistan, मैं एक ही बार गया, Pakistan मैंने बस border cross करा, ये बोलने के लिए, महसूस करने के लिए, कि भाई, मैं Pakistan गया हूँ एक बारी, I was there for about an hour, मैं तो इन्हें बोला, मैं वहाँ पे पहुचा, तो मैं जब वहाँ पहुचा, तो मैं एक तो पाकिस्तान सिर्फ विसली गया था, कि मैं बस बता सकूल हो कि मैं गया हूँ पाकिस्तान, और जब वहाँ एक घंटे मैं रुका, तो मैंने पाकिस्तान को नमश्कार बोला, पाकिस चलता है, ना, तो इस्ताद बिसमिल्ला कहां जो है, एक जीत्ती जात्ती हमारी इंडियन हरिटेज, हमारा कुल्च्रल हरिटेज है, वो कितना रिच है, उसकी आपको एक मिसाल देते हैं, किस तरह किसे, कि one of the effort, one that effortlessly, sorry, is a perfect example of which in cultural heritage of India, one that effortlessly accepts that a devout Muslim like him, can very naturally play the Chennai every morning at the Kashi Vishnath temple, तो क्यों है, यह हमारे इच कल्चर की मिसाल, एक ऐसा कल्चर है, जहां पर Hindu Muslim मिलकर रहते हैं, और एक Muslim, मुस्तान बिसमिल्ला खाह साब, जैसे devout Muslim, मतलब एक ऐसे Muslim, एक ऐसे इंसान, जो कि अपने धरम के लिए बड़े अजसा जग है, मतलब वो बड़े स्ट्रोंग लिए अपने सारे इलिजन की प्रैक्टिस को फॉलो करते हैं, एक ऐसा इंसान जो कि मुस्लिम है, वो एक काशी विश्वना जैसे Hindu temple में, जो कि मश्रूर temple है, उसमें जाकर रोचेनाई वादन करते हैं, तो यह आपको दिखाते हैं कि हमारा heritage जो है, हमारा जो culture है, वो कितना rich है, उस सब लोग का स्वागत होता है, सब लोग मिल के रहते हैं यह आपर, ठीक है, yearning का meaning किसने बता है, वो भी सही है, क्लियर हो गई है, अब इसके questions करते हैं, इसका detailed summary यह रहा, correct answer टिक करिया, सबसे पहला, the dash was a read-it noisemaker, शेहनाई या पुंगी was a read-it noisemaker, जल्दी से बताओ, comments में बड़ावट से बताओ बई, बिस्मिल्ला खाँ साब को प्यार से, सिर्फ खाँ साब भी बोलते हैं, खाँ साब भी बोलते हैं प्यार से, याद इतना यह, इनके बार में थोड़ा सा research करेगा आप, जब आपके exam से आप free हो जाएं, तो जानने को इसक्ष करेगा एक बड़ी, यह learn something new, बिस्मिल्ला खाँ साब paternal ancestors were barbers, professionals या musicians, paternal मतलब ऐसे ancestors मतलब आपके मुज़र होगी, आपके पूरवज, और paternal मतलब जो पिताजी की साइड से हो, maternal मतलब जो मातरी की साइड से हो, जैसे आपके maternal अंकल आपके मामा होते हैं, लेकिन आपके paternal अंकल आपके चाचा होते हैं, ठीक है, तो musicians की family थी, इनकी बिल्कुल सही, बिस्मिल्ला खाँ, learn to play the shahnai from Alibaksh, पेगंबर बक्ष या उस्ताद फईयास खान, किस से सीखा इनोंने shahnai बजाना, जल्दी से बताओ, कमान, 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 बताईये फटावट से, पहली बार कहा गए थे, कमान, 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 कुक्ली, कुक्ली, हाँ, बहुत बढ़े, अफगानिस्तान गए थे, बिल्कुल, जहांके राजा ने, इतने खुश हुए थे, इनसे राजा, वहां के shah, कि उन्होंने इनको परिशन कार्पेट्स और कुछ सुविनियर्स गिफ्ट में दिये नेक्स्ट है इन क्वेशन का अंसर दीजे वाइड औरंगजेब बैंड प्लेंग आफ पुंगी पुंगी को बैंड क्यों किया था औरंगजेब ने अपने को रोयल कॉट्स में प्ले करना ना फटावट से बताओ जल्दी से कम आन ऐ बच्चा पाटी जल्दी से बता दो फटावट से आंसर यह वाले का ना पहले का आंसर भाई हा क्यूकि उसका श्रिल वोईस नॉइस था एक श्रिल रिडिड नॉइस में करक करके उसको बोलता है यानिकि अन प्लेजन आवाज उससे आती थी आवाज जो थी चुबती थी गानों में एक तरह से आप बोल सकते हैं नेक्स्ट है हाव इस शेहनाई डिफरेंट फ्रम पुंगी शेहनाई और पुंगी में क्या डिफरेंस एक तरह से आपसे पूछा है तो पहले तो आपको इनका साउंड डिसक्राइब कर स होता है वेराज शेहनाई जो है उसमें एक लॉंग रीड होता है बेसिकली एक लंबा सा होलो वोड होता है इसके अंदर छोड़ोड़े छेद होते हैं ऐसा आप बता दो नेक्स्ट है वेर वाज शेहनाई प्लेट ट्रडिशनली हाव डिसमिल्ला खाँ चेंज दिस अच्छ शामिल था लेकिन इस को लाने का श्रे जात यहुँ दुनिया में शेहनाई वाधन या शेहनाई को मअशूर करने का क्रेट उनि då कख़ता सेके वेरी इनुटि 38 में जब All India AIR लखनाव लॉंच हुआ उस समय इनको अपना बड़ा ब्रेक मिला और पूरी हिंदुस्तान में इनको सब लोग जानने लगे ऐसा शहनाई वादक की कच्छे शहनाई वादक की तरह 1938 है बच्छी 1838 लिखा किसने नेक्स्ट है वेर विल बिसमिल्ला खाँ प्ले शहनाई ओन 15 अगस्ट वेर दिड़ माफ करिये बिसमिल्ला खाँ शहनाई प्ले की इस दिन फ्रॉम द रेड फोर्ट पे जहां पे से बाद में जवारला नेरू ने एक पॉप्लर स्पीच भी दी उस जगह से प्ले किया है ना तो बिसमिल्ला खाँ साब ने शहनाई प्ले की इस दिन फ्रॉम द रेड फोर्ट और ये इवेंट हिस्टॉरिक क्यों था क्योंकि इसी दिन हमको आजादी मिली थी इंडिया को और उसी दिन इनके बाद जवालान लारू ने अपनी पॉप्लर speech independence देकि दिन विच वो स्टाइस टॉर्ट विट डेस्टीनी करके एक स्पीश थी वो उनोंने दी थी वाइं बिसमिल्ला खाँ रिफीस तु स्टार्ट शनाई स्कूल दे युससे उससे में क्यों मना कर दिया हुना शनाई स्टार्ट करने के लिए simply because वहाँ पर रिवर गंगा नहीं थी it was not possible to transport रिवर गंगा देयर और जहां रिवर गंगा है वहीं पर बिस्मिल्ला खां साब रहेंगे इसलिए next है find at least two instances from text which tell you बिस्मिल्ला खां loves India and बनारस इंडिया और बनारस इनको बहुत पसंदे और गंगा, होली गंगा की आद आती रहती है और जब मैं बनारस में होता हूँ तो मेरे को दमराओ के मठे की आदा आती रहती है यानि कि इनको हिंदुस्तान से बड़ा प्यार था दोस्तान में जो जगह है होली गंगा उनसे बड़ा लगा था और दूसरा इंस्टेंस आप बता सकते हैं जब उनसे शेखर कुपता ने पूछा कि आप पाकिस्तान नहीं कहें क्या उस टाइम पर पार्डिशन के डाइम पर तो उनका जो जवाब था वो भी आप उसमें बताओगे अब स्टाइट करते हैं जी नेक्स चाप्टर आपका विच इस लेसन को पटावट से करते हैं क्लियर नहीं यहां तक जल्दी बताओ पटावट से यहां तक क्लियर है क्लियर है गया जल्दी बताओ बच्चा पाटी वट इस रेलेशन्शिप एक बच्चा पिछली एक घंटे से सवाल पूछा है रेलेशन्शिप क्या था मार जी और टॉमी का आपका जवाब यह सॉरू डिसपॉइंटी यह मैं लेसन में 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 नहीं है है शायद वो नेबर्स हैं शायद वो भाई बहन है शायद वो सिर्स फ्रेंड्स है ठीक है? घ्लिर है आपकी बुक में नहीं बटाया गए इंद्गitta कि उन दोनों का डिसकॉषन होता है तो ब्रीडिंग टीमें डोस्ट अच्छे है और शायद पढोस ही है यह क đã बहुत बढ़िया क्लियर है अच्छा लगा जानके बिस्मिल्ला खांसाब के बारे में डिडियू लाइक यह दोनों लेसन मतलब बिस्मिल्ला खांसाब और एवलिन ग्लेनी इन दोनों के बार में जानके आपको तोड़ा सा पॉजटिव फील होगा आपको मोटिवेशन सुना लगबक 100 साल पहले स्टोरि में यह बसफन में अपने मावापत उनकी psychologist बहुत सारे बच्चे उनको लगता है कि या रभ यह क्या है जलाद मेरा बाप है कौन है ऐसा लगता है उनको लेकिन असल में वह आपको कुछ सिखाना चाहरे है जीवन का ज़रूरी सबक और यह आप बहुत बाद में समझते हैं कि उनका इंटेंशन गलत नहीं है आप उनके लिए प्यार जो है वह डवलप बाद में करते हो थोड़ा सा तो इस स्टोरी में भी एक छोटी सी बच्ची होती है जिसका इनिशली वह बड़ी ड़ी रहती है अपने पापा से अपने पिताजी से लेकिन खतरनाक नहीं है यह आपको स्टोरी के तुरू पता चलेगा ठीक है फीनिक्स गेमर अगर इससे तेज ज्यादा करी ना स्पीड तो समझ नहीं आएगा आपको यह सारे पॉइंट से जिनको मैं इलाबरेट करता हूँ आपको समझ में आएगा अच्छे से स्टार्ट करते है सबसे पहले तो आपको बता दिया मैंने कि 1912 में लिखी हुई है स्टोरी 1912 सो साल पहले तो इमाजन करी उस ताइम जो दौर था वो सारी स्टोरी में आप रिफलेक्ट करेंगे आपको याद आएंगी स्टोरी में तो स्टोरी जो है वो स्टार्ट होती है कुछ ऐसे एक छो और जब वो जा रहे होते हैं अपने कारेज में तो अपने कारेज में जाते हुए जब वो कैरेज की है वाज थोड़ी फेंट हो नहीं लगते है ना काम होनी लगती है तो उसको बड़ा रिलीव फ्लोता है कि अच्छा फाइनली पापा चले गए उफस वह जो बच्ची है यह जो बच्ची है जिसका नाम कीजिया है basically इसकी protagonist है story की और कीजिया जो अपने पिताई से बहुत जार डरती है ऐसा आपको कई चीजों से महसूस होगा story की starting में जिसका एक यह भी instance था जो मैंने आपको भी बताया अब इसके पिताई जब शाम का office से वापस आते थे तो वह अगर ड्रॉइंग रूम में बैठ जाते थे और वहां अपने मातई से कहते थे कि क्या नुश्पेपर आया है अगर नुश्पेपर आगया है तो यह बरी पता करो उसका साथ-साथ वह कहते थे कि मेरे लिए चाय ले किया हो जल्दी से टी ले किया हो और वह बोलते थे कि slippers लिया हो मेरे लिए ऐसे करके थोड़ा सा उनका जो एक एक अथोरिटेटिव सा एटिटूड दिखाये गया है आपको लेसन में कि थोड़ी सी अथोरिटेटिव थे वो सब लोगो को और वगरा देते रहते थे कुछ-कुछ ऐसा मान सकते हैं ठीक है तो ड्राइंग रूम में वो जो है वो स्पैम कर रहा है में इसको डिश्ट्रा कर रहा है कर रहूं मैं न herself इस से रधा बन नगा कर दूंगा नहीं होगा तो फिर नहीं उसी पेस से चलेंगे की और भी बच्चे आप अकेले नहीं हो ना दोस्त प्रोड़ागनिस्ट को ए पूझ रहा है protagonist का मतलब होता है कानी का जो central character हो कानी का जो hero हो basically जिसके अपर कहानी based हो ऐसा आप मान सकते है ठीक है ओके तो हां थोड़ा route भी भी बोल सकते है, आप उनको authoritative भी भी बोल सकते हैं, ऐसा बोल सकते हैं कि वो अपना थोड़ा सा जमागा रखते थे कंट्रोल एनिवे तो क्या होता है बच्चे ऐसा आपको बताया गया है कि कीजिया को उसकी मॉम बोलती थी कि तुम जाके पिताजी के शूज उतार दो तो वो जाती दौरते वो सरी वो उपर फर्स लोपे होती थी पहले तो बड़े आराम से स्टेर से उतारती थी फिर बड़ चीब बीन गुड गर्ल तुडए क्या तुम्हें आज एक अच्छी लड़की रही हो तो थोड़ा सा हड़ बड़ा आती थी एकदम से यहाँ पर वह स्टाइमर करने लगती यह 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 यसा करना मतलब हकलाना अब जैसी डाड़ी के सामने हकलाती थी तो कि यह सुसाइड कर लेगी ऐसा को डांट अपट से एती थे हाला कि कीजिया जो है उसने अब हकलाना बंद कर दिया था लेकिन इसके बावजूद भी वो कभी-कभी अपने पिता जी के साथ हकलाती थी क्योंकि बड़ी कोशिश करती थी उनके सामने वर्ड्स बिल्कूर बोलन के लिए बच्पन में लड़की हकलाती थी लेकिन वो इसकी ठीक हो गई थी सिर्फ इनके सामने ऐसा होता था कि यह हकलाना शुरू कर देती थी थोड़ा सा विच इस संडे आफ्टरनून का किस्सा तो संडे आफ्टरनून को क्या होता है इसकी दादी जो होती है इनकी फैमिली में कौन-कौन होता है कीजिया होती है सबसे चोटी बच्ची उसके पापा होती है उसकी मम्मी होती है और उसकी दादी बहुत प्यारी होती है मतलब उस के साथ बहुत अट्राइच्मेंट उता दादी के साथ थोड़ा स्लो करूं यार कोई तेज बोल रहा है कोई स्लो बोल रहा है ऐसे कैसे बनेगी बात भाई ठीक है ओके स्टार्ट करो देजरे समझ में आएगा आपको चिंता ना करो आप लोग इतना तो समझ में आगया ना क्या हुआ अभी तक एक पॉइंट बताया है यह वाला पॉइंट बताया यह बस अब इसकी दादी जी जो है संडे आफ्टरूंस को इसके पैरेंट्स की इसक इसकी मम्मी यह दोनों ही वहाँ पर बैटे उते ते लेकिन इसकी वोटी ठीछ अधिन लग रही होती थी और इसकी मधे नाप ले रहे होते दें और नाप ले रहे होते थे स sodium क कर दिसक्राइब के ऑच्छीए अ उनके उठने का वेट करती तो जब यह इसके पिताजी उठते पहले वो टाइम देखते और फिर इसकी तरह देखते तो वह इसको एक दम से देखके थोड़ा सा नर्वस वह वैसे सो जाते की शॉक्ट की कोई मेरे को इतने देर से घूब रहा है तो उसको बोलते है कीजिया को की लुक लाइक आउल तुम्हें एक आउल की तरह मुझे देख रही हो इतने देर से मतलब इसकी कोई गलती नहीं थी बड़ बिचारी फिर भी डाट सीखा जाती थी अब कुछ ही दिन बाद इसके पिताजी का बर्थ देता तीसरा इंसेंट बर यह था बस संड़े आफ्ट टी दिखान अपना ऐसा कुछ होता बहुसी नेचर है डिवे तो कीजिया जो है उसकी दादी उसको बताती है कि वही अब बर्थ डे अप्रोचिंगर तुम्हारे फादर का तुम उसके लिए एक पिन कुशन बनाओ पिन कुशन क्या होता था यह होता है पिन कुशन पिन कु के लिए ये कुशन का इस्तामाल किया था था एक डेकोरेटिव आइटम आप मान सकते हो बस तो उसकी डादी जी ने किजिया की दादी ने उसको सजेस्ट किया कि तुम्हें अपने पापा के लिए एक पिन कुशन बनाओ बड़ी महनत से इस बच्ची ने पिन कुशन की 3 साइ के लिए नहीं मिल रहा था इसकी दादरी बहार गार्डन में थी तो यह क्या करा इसने अपनी मम्मी के रूम में गई अपने पापा को जो बड़रूम था वहाँ पर यह गई और वहाँ पहुंचने के बाद इसने बेड टेबल पर यह बेड साइड जो समान था उसको देखा वहाँ पर देखा इसने बड़े सारे कागस रखे हुए शीट और पेपर रखे हुए तो इसको लगए इनसे स्टाफ कर लेती हूं उनको डाल देती हूं तक यह के अंदर जो चोटा सा कुशन में बना रही हूं पिन के लिए तो क्या करा है इसने उन सारे पेपर को फारा च क्यूंकि इसके पिता जी के कुछ जरूरी पेपर जो थे एक स्पीच के लिए पोर्ट अथॉरिटी पे स्पीच वो देने वाले थे उसके लिए जो स्पीच इनको चीए थी वो गायब हो गय थे जिस जगह स्पीच रिख्यू थी वो स्पीच मिल नहीं रही थी बड़ी को दोने के लिए सारे घर के नौकरों को बुलाए गया उनसे पूछतार की गई घर में ढूंडा गया सारे रूम सर्च किये गए फाइनली उसकी मम्मी कीजिया की वो कीजिया के रूम में जाती है और उससे पूछती है कि क्या तुमने पापा के वो जो शीट थे जो पीशिज में काटा मतलब बेसिकली चोड़े पीशिज में कर लिया उन शीट्स औप पेपर को और फिर मैंने इसके अंदर डाल दिया उसको पिन कुशन के अंदर जो गिफ्ट में पापा के लिए बिना रही हूं कुशन मतलब होता है तकिया पिन कुशन मतलब एक छोटा सा त बंदकर ड्राइंग रूम में ऐसे ऐसे वॉक कर रहे थे उनके पास छोटी सी बच्ची को ले जाया गया you definitely have my blessings भई आ रहे हैंि पच्वरी तो वहां पर उनको ले जाया गया इसको कीजिया को नो अब इसके पिता जिने जब उसकी माता जिने कीला है कि इसके réflag में को बताई कि अपने पादर के लिए गड benefici होौँ इस ने पादर के लिए गिफस्त बना री थी हो बिचारी गलती से उसने मैं वगद और उस neighborhoods यूज कर लिए जो कि उसको पता ही निथा कि इतने इंपॉर्टन है उसके फादर के लिए और उनको यूज कर लिया स्टफ करने के लिए अपना पिंकुशन तो यह जो हुआ उसके साथ ने डाट डबर उसको पड़ी तो उपर अपने रूम में गई और वहां पर बिचारी कि आज मैं तुमको पनिश करूँगा एक आज ही तुमको इस सिखा दूँगा जरूरी लेसन कि जो तुमारा नहीं है वर ड़स नॉट बिलॉंग टी यू तुमको उसको टच नहीं करना चाहिए यह जरूरी सबक मुझे आस्तु में देना है इसलिए आज मैं तुमारी इस से रूलर से पिटाई कर दी इसके बहुत रूई यह बच्ची फाइनली इसकी दादी वहां पर आई और इसको शांत कराने खोश करी इसकी दादी से एकदम से लिपट गई उनको ऐसे गले लगा लिया और बोला इस लीए होते हैं क्या पिता लोग पापा लोग इसलिए होते हैं कि आप वापा लोग तो बड़े प्यार में इसलिए थोड़ी होते हैं इसको परिशमन्ट दिए लिए दर दो कि ऌह तो ले कि उसकी दादे ने संथ क्छे बांद ने nam कर दे मेरी उसके जो यह थी चीक बोंज यह लाल हो जाते एक दम सेंग में ब्लेड रश कर जाता अपने पितारी के सामने बहुत डरा हुआ महसूस करती देशिकली अब इसके बाद एक और इंसरेंट बताया गया है कि कीजिया के नेबर थे कीजिया जहां रहती थी उसमें एक मिकडॉनल्ड करके फैमिली के हैड थे पिताजी थे उनके और उनके पांच बच्चे थे यह अपने पांचों बच्चों के साथ बहुत जादा खेला करते थे एक चोटी सी बच्ची थी इसको कंदे पे रखते थे इनकी दो लड़किया इनको अकसर बराबर वाले गार्डन मतलब बड़ा खेल खलार करते थे अपने बच्चों के साथ मिस्टर मैक डॉनल्स अनलाइक कीजिया के पिताजी जो की बड़े स्ट्रिक्ट से थे और मिस्टर मैक डॉनल्स जो है उनके लड़के भी उनको पर ऐसे होस पाइप जो होता ना पाइप होता है बिसीकली डिफेंट सॉट्स ऑफ फादर अलग अलग तरह के फादर होते हैं दुनिया में सारे फादर एक जैसे नहीं होते हैं तो बहुत स्ट्रिक्ट थे उसके साथ वेरास जो बाकी पैरेंट्स थे मिस्टर मैक डॉनल्स जैसे वो बड़े अपने बच्चों के साथ खेलते विलते थे हैं ना कोई बोल रहा है कन रिलेट अरे भाई रिलेट करें तो इस लेसन का एंडिंग जो है वो भी ज़रू सुनना आपको शायद कुछ और भी रिलाइज हो ठीक है ओके फिर क्या होता है बच्चे एक दिन ऐसा आता है जब कीजिया की दादी की तबहत खराब हो जाती एक दिन क्या होता है कीजिया की मंअझा मतslık की दादी को उनके साथ जाना पड़ता है अब घर में कीजिया जो है वो अपने फादर के साथ और उनकी कुक थी आलिस उनके साथ रह जाती है दिन तो बड़ी आसे कडिगा इसको लेकिन रात में जब यह सूती थी बच्ची त इसको रात की बढ़ी चिंता थी कि अगर इसको नाइट मेर के टुकडे। उनको Scrap बोल सकते हैं विसिकली पर ठीक है ओके तो क्या होता है फिर इसके जब क्या होता है इसको रात को सुला रही थी तो एलस इससे इसने बोला कि दादी तो है नहीं आ जाकर मैं कोई नाइट मैर आए तो क्या होगा तो एलिस बोलती है कि नाइट मैर आए चाहे नाए बाई तुम शोरोर मत मचाना जाए कहीं तुमारे पिताजी उठना जा और कुछ नहीं होगा don't worry राम से इसको दिलासा देके सुलाय वो जो नाइट मेरता है, इसको बड़ा डरामना लगता था, उस नाइट मेर मेर में एकदम से डर जाती थी, आज रात भी इसको ऐसा ही एक नाइट मेर आया, लेकिन उसके बाद क्या हुआ, ये देखिए, उसके बाद ये हुआ, ओ, अब बुच और नाइफ, I want ग्रानी, एक COT, और उनके हाथ में कैंडल थी, उसके बाद उन्होंने क्या रेक्शन दिया, उन्होंने कैंडल ब्लॉट कर दी, इसके पिताजी ने जुके, and caught up the child in his arms, carrying her along the passage to the big bedroom, इसको उठाया, और passage से लेते हुए, बड़े बेडरूम में, जहां वो सोया करते थे, वहाँ पर इसको गए, newspaper was on the bed, उनके बेड़ पे एक newspaper बिचा हुआ था, he put away the paper, then carefully tucked up the child, उन्होंने paper को side किया, और बच्चे को वहाँ पे लिटाया, और उसके पर bedsheet, जो भी कंबल बगरा था, वो उड़ा दिया उसको, he lay down beside her, उसके बरावर में, लेट भी गए बड़े प्यार से, half asleep still, still with butcher smile all about her, it seemed she crept close to him, snuggled her head under his arm, held tightly to his shirt, अब क्या बोला इन्होंने, इन्होंने बोला कि वो लगबग आधी नीन में थी, और वो जो अपना उसने देखा था, उसका असर भी अभी तक महसूस करे थी, still with butcher smile all about her, वो जो butcher की smile थी, वो अभी उसको ध्यान थी, शान थी उसकी वैसे, she crept close to him, वो थोड़ा सा पिताजी के करीब, creep कर गई, मतलब पहुंच गई पिताजी के पास में, डर लग रहा था उसको, और snuggled her head under his arm, और अपना सिर उनकी आम के नीचे ऐसे रख लिया, ऐसे रख लिया, है न, and held tightly to his shirt, और tightly उनकी shirt को पकड़ लिया, then the dark did not matter, she lay still, फिर अ legs and get them warm, said father, अब पिताजी जाया, अभी तक तो डाट रहते हैं, आप देखो, पहली बार ऐसा instance आएगा, जब उसको थोड़ा सा लगाव प्यार महसूस होगा, तो बोलती है, rub your feet against my legs, sorry, उसके पिताजी बोलते है, rub your feet against my legs and get them warm, उसके पिताजी बोलते हैं, कि आपनी पैर जो पहली सोगें, क्योंकि बहुत ठके हुए थे, काम माम करके आये थे, बहुत, a funny feeling came over her, poor father, not so big after all, and with no one to look after him, तो इसको एक funny feeling आई, कि पिताजी जो है, वो ऐसा सोचा करती थी पहले, कि बहुत बड़े है, उनका सिर बहुत बड़ा है, उनकी गर्दन, उनकी हाथ बहुत बड नहीं है, with no one to look after him, और उनका कोई ध्यान रखने वाला भी नहीं है, आज तो, ये मेरा ध्यान रखने है, उल्टा, he was harder than grandmother, but it was nice hardness, तो दादी जी को जबी गले लगाती थी, तो दादी जी बुजूर गेज की होगी थी, इसको थोड़ा soft महसूस होता था, इसके पिताजी थो Mr. McDonald, हर रोज उनको बहुत काम करना पड़ता था, इतना काम करना पड़ता था कि थक जाते थे, इसलिए Mr. McDonald की तरह अपने बच्चों के साथ ऐसे कूद कूद के खेल नहीं सकते थे, इसको अब रिलाइज होता है कि इसने पिताजी की इतनी अच्छी सी राइटिंग में लिखे वी स्पीच जाओ फार दी थी पूरी, शी स्टेर्ड सड़नली एंड साइड, अब एक दम से बच्ची थोड़ा डर हिली और इसने एक अहां सी बरी, जैसी इसने ऐसा करा, इसके पिताजी बूछते हैं, वट्स ते माटर, आस्टर फादे, इसके पिताजी बड़े प्यार से इसको बूछते हैं, कि क्या बात हुए बच्चे, क्या बात हुआ बिटा, अनदर ड्रीम, एक और ड्रीम देख लिया कर तुमने ऐसा, अब इसका जो वह नेच्रल एक अवर्जन था हitely अपने पिताजी, जो प्यार में बदल गया, इसको पहली बार, इसके पिताजी, ने बढ़े एक से सरु टीट करा, प्यार सरु इट करा, इसको यह समझ में आया, कि मेरे पिताजी मुस्सेर नफरत नहीं करते हैं, वो तो मेरी care करते हैं और ये इतना थोड़ा सा कठोर हो गया है क्योंकि ये पूरी दिन मेहनत करते हैं तो एंड में क्या बोलती है बड़ी प्यारी लाइन बोलती है Oh said the little girl, छोटी से little girl ने क्या बोला Oh my head's on your heart मेरा सर तो आपके दिल जहां पर आपका दिल है वहां रखा हुआ है I can hear it going on मैं आपकी heartbeats सुन सकती हूँ What a big heart you have got father dear आपका बहुत बड़ा दिल है चोटी सी बच्ची खुश होगे Basically ये आपको story का ending है I hope आपको story प्यारी लगी हो, मुझे बड़ी प्यारी लगी है story और ये जो assumption होता है चोटे बच्चों का कि यार हमारे पापा कुछ लोग strict होते है तो उनको लगते है यार पापा बड़े strict है क्या करूं मैं मेरे तो जिन्दी की कराब करक किया बहुत ज़्यादा पिटाई करते हैं, बहुत ज़्यादा डाटते हैं, ऐसा ऐसा महसूस होता है तो वो महसूस होना शायद over time काम हो जाता है फिर आप realize करते हैं कि पापाम्मी का intention आपके लिए अच्छा है तो characters कौन कौन है? कीजिया है कीजिया के father है और grandmother भी आप बोल सकते है grandmother भी एक primary main character की तरह निकल के आती है तो आपको क्या-क्या quality बता सकते हैं कीजिया जो है वो एक छोटी सी बच्ची है जो कि थोड़ी sami हुई रहती है she is very scared, वो थोड़ी डरी हुई रहती है अपने father से ठीक है? she is very sincere, वो बड़ी sincere भी है क्योंकि उसने पिताजी के लिए एक pin question बनाया है she is very sincere and thoughtful भी बोल सकते हो आप thoughtful मतलब एक ऐसा इंसान जो कि दूसरों के लिए सोच के कुछ करे thoughtful भी है and I can say that she is crafty also she knows craft उसको थोड़ा craft वगरा आता है यह आप बता सकते हैं इसमें क्योंकि उसने अपने पिताजी के लिए pin question बनाया initially उसका अपने पिताजी के लिए थोड़ा सा hatred या डर रहता है लेकिन बाद में प्यार में बजलता है यह भी आप इसके character sketch में लिख सकते हो गर आ जाये तो next देखिए किजिया के फिताजी जब वो किस तरह के इंसान थे तो थोड़ा सा strict जरूर दिखाया गया उनको initially थोड़ा strict है authoritative भी आप बोल सकते हैं authoritative एक ऐसा इंसान जो की थोड़ी authority दिखाए अपनी उसको अप authoritative बोलते हैं तो ऐसा ही बोल सकते हैं बहुत अच्छा किसने इनसेंट भी बोला तो इनसेंट तो बिलकुल है वह बच्ची भोली भाली बैसिकली शरीफ सी authoritative बोला है अब इसके फिताजी के लिए और क्या बोल सकते हैं और क्या बोल सकते हैं बाद में towards end of the story आपको बदलता है that he is very caring वह caring है भाई अपनी बच्चे के लिए बड़ा ध्यान रखते हैं वह है ना शिराद में लगता है कि वह strict authoritative लेकिन एंड में आप रिलेस करता है that he is caring and he is very he is a loving father अपने बच्चे के से बड़ा अच्छे से वह प्यार करते हैं ट्रीट करते हैं उसको प्यार से उसको डर नहीं लगने देते राग को है ना next grand mother के लिए आप क्या बोलेंगे तो grand mother जो है इसकी बहुत ही प्यारी है she is very caring polite सी है उसको हमेशा pacify करती रहती है शान्त करती रहती है उसको सही सला देती है कि तुम आज अपने आज तुम्हारे पापा का जैसे बहतरे आने वाला है तुम वह बना लो pincushion आज Sunday है तुम उनसे मिलने चले जाओ बातचीत कर लो तो she is a very good console she is a very good mentor also in a way I can say mentor बोल सकते हो confident बोल सकते हो एक ऐसा इंसान जिस पर भरोसा करो है ना और काफी caring है basically यह सारी qualities के basis पर आप पता सकते हैं उनको noble woman भी बोल सकते हैं बहुत बढ़िया किसने noble woman बोला है तो यह सारी qualities उनकी है wonderful soft corner for her father has a soft corner for यह भी बोल सकते हैं perfect responsible है उसके पता जी हाँ यह भी बोल सकते हो बि स्टोरी आये हो पापको समझ में आये होगी बड़ी प्यारी से मुझे स्टोरी लगती है every time I read it मुझे तब भी बड़ा अच्छा लगता है क्या message मिलता है आपको story से क्या सीखते है आप story से बताई इस story से क्या सीखते है जल्दी से बताओ इस story से क्या सीखते हो क्या message draw out करते हो I am single Doraemon बोल रहे हैं सा good Doraemon he'll stay single it looks like that क्या message लेते है जल्दी से बताओ पापा always हो पी self-dependent loving loving to kezia aray bhai message बताओ message don't judge a person ठीक है that जो दिखता है वो होता नहीं है बहुत बड़ी आपरदा अच्छा message है father teaches us to walk on right path your parents always support and care for you देखो क्या बता सक्ते हैं यहापर हम बता सक्ते हैं यहापर हम बता सक्ते हैं यहापर parents parents are always supportive and caring for their kids अपने बच्चों के लिए parents हमेशा supportive और caring होते हैं हो सकता हो रेलाइज ना करें यह आपको message से मिलता है parents should not be indifferent to the children ठीक है अच्छा यह जो मेन message है इससे अलग दो छोड़ोड़े messages और है जो कि आपने भी पॉइंट आउट भी किया वो यह में treat करना चाहिए कई दफा आप उनको एक lesson सिखाना चाहते हैं that is completely understandable लेकिन कई दफा ऐसा होता है कि वह बहुत डरा हुआ है पहली उसको उस time जो है handle them friendly friendly तरीके handle them in a friendly way उस समय पर उनके साथ एक friendly तरीके से बाक्चीत करिए हो सकता है bonding आप friendly develop कर ले तो आपकी बात सारी anyway मा why was Kezia afraid of a father? Kezia अपने father से डरती क्यों थी भाई? Kezia अपने father से डरती क्यों थी? because उसके father का जो overall behavior था घर में वो थोड़ा सा authoritative था जिसके वैसे Kezia को हमेशा डर लगा रहता था और end में especially उसके साथ एक incident ऐसा हुआ था जहां पर उसके पताजी ने उसकी बिटाई कर दी थी तो उसका डर और ज़ादा बढ़ गया था next है who are the people in Kezia's family? Kezia की family में कौन-कौन लोग थे? तो Kezia की family में उसके father mother Kezia और उसके grandma थी इनकी cook भी इनके साथ रहते थी but family में तो यह चार लोग थे what was Kezia's father's routine before going to his office? गर ऑफिस आने से पहले क्या रूटीन था? तो he would come to his Kezia's room वो Kezia की रूम आया करते थे और उसको casual किस किया करते थे चोड़े सी किस करके उसको चले जाया करते थे next है after coming back from his office अपने office से आने के बाद तो office से आने के बाद वो drawing room में बैठा करते थे and he would ask for newspaper tea and slippers अपने slippers newspaper और tea के लिए मांग किया करते थे next है उन संडे संडेस को क्या क्या करते थे तो drawing room में वो soya करते थे तो special अलगी तरीके से क्या तरीका था? that he would cover his face with handkerchief और पैरों के नीचे cushion लगा लेते थे ऐसे वो soya करते थे next है in what ways did Kezia's grandmother encourage her to get to know her father better? कौन-कौन से तरीके से कीजिया के grandmother ने अपने पिता उनको कीजिया के grandmother ने encourage किया था कीजिया को कि वो बहतर जान पाए अपने मामी पापा को तो सबसे पहले आप तरीका बताओगे कि जब भी Sunday afternoons को उसके पिता जी घर पे हुआ करते थे drawing room में होते थे उसके मन पापा दोनों तो कीजिया's grandmother वो send her to the drawing room and ask her to have a chat with her, have a conversation with her इस जगापर इस टाइम पर वो दोनों शाथ busy होते थे थे लिए बाट स्चिल इस तरीके से उनने कोशिश करे grandmother ने थोड़ा सा इनके बीच में बातचीत कराने की वन दूसरा कीजिया के grandmother ने उसको यह भी suggest किया था that your father has an upcoming birthday आपके पिताजी का birthday जो हो आने वाला है therefore you can make a pin cushion for her for him उसके लिए आप एक pin cushion बना सकते हो अच्छे से कपड़े से तो यह कुछ आप तरीके मान सकते हैं in fact जब इनका जगड़ा हुआ मतलब इनके पिताजी का पिताजी ने इनके साथ इनकी पिटाई कर दी थोड़े सी टूलर से तो उस टाइम भी उसकी दादी ने आके pacify किया कीजिया को कि भई अभी तुमारे पिताजी मैं इनको समझाने कोश करी कि तुमारे इनका जो है डिस्टेंस ना बड़े दोनों का एक दूसरे से इसके लिए काफी कोशिश करी नहीं नेक्स्ट है कीजिया के कई efforts थे कि उसने पादर को अपने प्लीज करना चाहा खुश करना चाहा लेकिन उससे उल्टा हो गया हो वह तो कीजिया ने कोशिश करी थी कि अपकमिंग बहतरे के फादर के लिए उन्होंने क्या करा उन्होंने एक pin cushion बनाया कीजिया ने उस pin cushion में गलती से उसने वह कुछ पेपर्स के स्क्राप डाल दिया जो की पिदाजी की स्पीश थी जिसके वज़े से क्या हुआ जैसे ही पिदाजी को अब ये पूरा पिदाजी के खुश करने के लिए गिफ्ट देने के लिए लेकिन वट हापने एस रिजल्ट आप वह कि उन्होंने जब पिदाजी के पता चला कि उसके पेपर को फार के उन्होंने स्टफ कर दिया कीजिया ने इस pin और ये बताना है कि उनके पड़ोसी थे वह अपने बच्चों के साथ कैसे खेलते रहते हैं वड़ी खुशी-खुशी तो उसको लगा कि यार अलग लग तरह के पिताजी होते हैं क्योंकि उसके पिताजी जो है वह बड़े बिजी थे उसके साथ जब भी बिएव करते थे थोड़ा सा strict तरीके से behave करते थे इन दोनों बातों के वह से आप बता सकते हैं she decides that there are different kind of fathers पहला दूसरा आप ये बताईए कि उसके पिताजी जो थे बड़े strict authoritative थोड़ा सा और hard working type of इंसान थे वेरास Mr. McDonald जो थे वो बड़ा easy going and friendly behavior था उनका उनके बच्चों के साथ वो हमे कीजिया begin to see her father as a human being who needs her sympathy कीजिया ने finally ये कब realize करा कि उसके पिताजी भी एक human being है जिनको उसकी दया उसकी sympathy की जरूत है तो ये उसने realize करा उस रात जब उसकी मम्मे की तवित खराब होगी थी और उसकी grandma उनको hospital लेगी गए थी उस रात उसने असर रेलेस करा क्यों क्योंकि जब उसको एक बुरा ड्रीम आया तो उसके पिताजी एकदम से उसके पास आ गए उसको वहां से उठा कर अपने रूम मिलेगे वहां पर उसको अच्छे से टक इन किया जैसी कीजिया को थोड़ा comfortable मैसूस हुआ उनकी करीब होगी उनका अपना सर उसकी उनके shoulder के नीचे लि भी नहीं है क्यों क्योंकि उसके पिताजी उससे पहले सो गए कीजिया सो तीस से पहले उसके पिताजी सो गए क्योंकि वह बहुत ठके हुए थे पूरे दिन की महनत के बाद तो इस टाइम पर उसको रिलेज हुआ कि पिताजी तो बहुत महनत करते हैं और मैंने इनकी speech फार तरस आया आपने बिदाए जिए को पर कि आज इनका कोई ध्यान अखने के लिए नहीं है और यह इतने थक्या है फिर भी मेरी क्यार कर रहे हैं फटावर से चौथा लेसन रपकरते हैं आपको क्या एक तीनों लेसन से बता दो फिर हम आगे चलेंगे क्या तीनों लेसन क्लियर है सर क्या पूछ रहा है कि पैरेंट्स और बच्चों के विच में यंगेश पर थोड़ा डिस्टेंस होता है क्या यह सही है तो देखो बच्चों को थोड़ा सा सारी चीजर नहीं बताई जाती है कुछ जगा थोड़ा सा ओर ओपन एटमस्फर होता है लेकिन सबका अपने अपना तरीका होता है इसमें आपको बुरा मानना नहीं चीए अगर आपकी फैमिली में या कहीं आप ऐसा देखते हैं कि फैमिली में बच्चों के साथ सारी और यह भी हो सकता है कि अगर कुछ जगा पैरेंट्स वोड़ा सा गलत तरीके से जादे स्टिक्ट बहेव कर रहे हैं तो उनको यही नॉलेज हो मतलब उनको गलती ना उन्होंने यह सीखा अपने पैरेंट्स से भी तो उनका तरीका उनकी इंटेंशन बिल्कुल गलत नहीं मैंड जो है वह अलबर्ट आइंस्टाइन साब के लिए इस्तेमाल किया गया गया जीनियस तो यह थे ही थे उसके साथ साथ यह बड़े अच्छे इंसान भी थे इन्होंने पूरी दुनिया में शांती स्थापितों इसके लिए बड़ा ज्यादा एड़ोकेट किया इसलिए इनको एक खुबसुरत दिमाग जिए, beautiful mind जिए जीनियस को मतलब होता है उन्होंने क्वेंटम मेकानिक्स में theoretical physics में कुछ ऐसे 3-4 papers publish करे कई हजारो papers में जिनसे पूरी दुनिया हिल गई उसका फाइदा में आज तक उठा रहे हैं आप यह जो light देखते हैं यह नहीं की देन है electricity आप देख रहे हैं न अपनी rooms में यह नहीं की देन है आप solar panels मतलब यह मानी की science में बहुत बड़ा foundation एक तरह से इन्होंने ले कर दिया जो invention इन्होंने किया जो theories उन्होंने दी उससे और इसी के लिए इनको Nobel Prize भी मिला था जो कि एक बहुत बड़ी बात होती तो अभी तक के सबसे बड़े genius माने जाते हैं theory of relativity special theory and general theory इसकी foundation कुछ अलग तरीके से नहीं होती है उसकी जीवन की शुरुआत भी आपके मेरे जैसे हम शुरुआत कि जीवन ऐसे ही होगी शायद कोई अलग ऐसा नहीं है कि अलग कुछ उतर के आगे हैं दुनिया से इनकी लाइफ में भी प्रॉब्लमस आई जो हमारी लाइफ में प्रॉब्लमस आती है स्टार्टिंग में यह भी थोड़े वीक थे अजीब से लगते थे बोलना थोड़ा लेट शुरू किया था इनकी मम्मी को भी डाउट था कि यह पता नहीं बोल पाएगा नहीं बोल पाएगा थोड़ा फ्रीक सा है मेरा बच्चा है ना तो इनकी इस लेसन के दुरू आपको सिर्फ इतना बताया गया है कि साइन्टेस्ट यह एक्स्ट्रेमली टैलेंटेड लोग जो है जीनिस लोग जो है वो भी हमारे आपकी तरह ही होते हैं और ऐसी आगे बढ़ते हैं ठीक है तो देखते हैं चलिए इस लेसन को बाइग्राफी एक तरफ से उनकी स्टार्ट करते हैं उसको अल्ली लाइफ आइंस्टाइन सबसे बहले शुरूआ कि आइंस्टाइन की लाइफ के बारें ब पता नहीं लगाता वह एक नॉमल बच्चा जैसे होता है उसके बाद जैसे नॉमल बिहेव करते हैं ऐसा था इनका बच्चे बिलकुल बच्चपन जब यह था चोटा इनका उसके बाद इनकी मदर इंफाक्ट ऐसा और बोलती हैं डाट आलबर्ट वज़ा फ्रीक फ्रीक ब इनको यह भी लगता था कि अलबर्ट आंस्टीन का सर जोग बहुत ही बढ़ा है एक मा को ऐसा लगना सही में एक्चली में बढ़ा होगा फिर इनका क्योंकि मा को तो अपना बच्चा प्यारा सा भी ना हो तो भी प्यारा लगता है तो इसकी मोम को अगर यह फ्रीक लगते है और इनका सिर बहुत ही बड़ा लगता है और आक्चली में शायद होगा इसा इस सिर्फ बड़ाई हो इनका फिर उसके आप बताया गया कि धाई साल की यह तक अलबर्ट आइंस्टाइन ने बोलना शुरू ही नहीं किया फाइनली ही अटर्ट एवर्टिंग ट्वाइस औ क्या इनस्ट्ण दिया गया है किस्सा दिया इंस्ट्ण की क्या होता है एक बारी यह बोलते नहीं इते उस टाइम बच्वन में इनकी मम्मी पापा जो है वेट कर दे कि बोले फटा हड़ा एक दिन यह एपनी टेबले बैटा खाना खारते सब तो एकदम से इन ने वहां पे जो है सूप खाया और सूप खाके बोले इस टू हॉट यह बहुत ज़्यादा गरम है ऐसा कुछ बोले यह तो एकदम से इनके पैरेंट्स बड़े शौक हुए कि आज तक यह बोला नहीं था आज एकदम से बोला तो जो पैरेंट्स नहीं से पूछा कि भाई तुम आज तक ब मन रहा हूं लेकिन यह बड़ा अजीव लगती है वात सुनने में कि एक बच्चा जो कि आज तक कुछ न बोलाओ वो पूरा सेंटेंस बोल दे एक बारी में उसको बोलना आता है बस बोल नहीं दाता है मतलब और है एनिवे अलबर्ट इड नॉट लाइक कंपनी और फ्रें थे उनको मेकैनिकल टॉइस बड़े पसंतें मेकैनिकल टॉइस मतलब ऐसे बचुमण में ट्योंगे रहतो कि चावी बड़ा भड़ते हों बड़े नूब नई गया व Patienten को जो सिस्टर वह पैदा हुई नूबॉर्ण जागो बिल्कुल फैदा हुए थी तो उसको देखailed और but where are her wheels ठीक है लेकिन इसके wheels काया उनको ऐसा लगा कि यह कोई वेहिकल है कोई कार वार रहा है जिसके wheels नहीं चीह थे कोई टॉय है तो इनके इनके इसके wheels कहां पर है इसके वह कहां पर है पहिए तो इनके headmaster इनके बारे में कुछ positive view नहीं रखते थे बच्वने में क्यों क्यों कि उन्होंने ऐसा बोला but Einstein chose as a profession wouldn't matter because he'll never make a success at anything इनके headmaster सामने बड़ा negative view दिया थे इनके बारे में बोला कि Einstein चाहिए कुछ भी करे कोई फरक नहीं पड़ता है इस बात से क्योंकि किसी भी चीज में successful नहीं होगा कोई बोल रहा है he's like me आप भी ऐसी करते हो आप भी अपनी बहन वगरा को बड़ा परिशान करते हो ऐसा कुछ बोल के चड़ा के ठीक है अब इन्होंने अपनी माता जी के कहने पर Albert Einstein की मौम को वाइलन पसंद था तो शी ही लेंट वाइलन एट सिक्स जब यह छे साल के थे तो उन्हें ने वाइलन सीख लिया था इनकी मदर चाहते थी कि यह अच्छे से वाइलनिस्ट बने एक मतलब इनको मुजिकल इंस्ट्रूमेंट वाइलन बजाना आए तो उन्हें सीख लिया मातर छे साल की एज में और उस शौक को पूरे इस लाइफ कैरी आउट किया इनोंने यह बहुत ही अच्छे वाइलन मान लीजे जब 11-12 में होते हैं तो आप हाई स्कूल माना आता है तो उन्होंने म्यूनिक जर्मनी में करी अपनी हाई स्कूलिंग हाई स्कूल में जब पहुंचे तब कुछ तसल हो देखे क्या तसल होता है बहुत अच्छे स्कूलिंट थे लगबख हर सब्जेक्ट में इन्होंने बड़े अच्छे मार्क स्कूर करे थे अगर किसी स्कूल में इतना ज़्यादा डिसिप्लिन है कि वह ऐसा लगया आपको कि आपको उससे ढम घुट रहा है आपका क्या इतना ज़्यूदि करना चाहिए तो ऐसा रेजिमेंटेशन या एक्स्ट्रीम डिसिब्लिन था इनके स्कूल से जिसकी वज़ए से इनके टीचर्स के साथ क्लाश होता रहता था इसी वज़े से इनके साल की चोड़ दिया और इनके पैरेंस जो है मुव किया था मिलान लगबग इसी इंसिदेंस से चोड़ा उससे कुछ त्राइम पहले इनके पैरेंस मिलान इटली एक जगह है इटली के अंदर मिलान वहां पर मुव कर गए थे आइंस्टाइन विश्टू दू सम्स्कूलिंग इन जर्मन स्पीकिंग स्विच जिलेंड ग्रांड़ आइंस्टाइन ने इन से गुहार लगय रिक्वेस्ट करी कि मुझे जो है मेरी बच्चीवी स्कूलिंग पूरी करने दिया जाए कहां पर स्विच जिलेंड के अंदर जहां पर एक जर्मन स्पीकिंग पोर्शन है जर्मन स्पीकिंग कम्यूनिटी है तो इनकी जो रिक्वेस्ट थी यह इनके घरवालों ने मान लिया और इनको अलाव कर दिया कि ठीक है तुम स्विच जलेंड में जाकर अपनी बच्चीवी स्कूलिंग कर लो अब यूनिवर अपना स्कूल खतम किया और यूनिवर्सिटी इन जूरिक एक जगा है स्विच्जिलन के अंदर वहां पर उन्होंने एक यूनिवर्सिटी में एडमिशन ले लिया science wasn't the only thing that appealed to Einstein आप ऐसा बोल गया आपके लेसन में कि science ऐसी लौती चीज नहीं थी जो आइंस्टाइन साब को अपील करती थी आइंस्टाइन साब जिसमें इंट्रस्टेट थे उनको इंट्रस्ट था उनकी एक साथी दोस्त में भी उन्हीं के साथी कलीग थी जो की सर्विय कैसे बिलॉंग करती थी इसका नाम था मिलेवा मैरिच मिलेवा मैरिच में भी उनको बड़ा इंट्रस्ट था मिलेवा मैरिच के साथ उनका बड़ा मन लगता था जिसको एक क्लेवर क्रियेचर बोलते थे एक चाला क्रियेचर इन हर मिलेवा मैरिच के राजब इनकी दोस्त होते हैं जिनको art and music पसंद ना उनको philisthines बोल लगया है तो philisthines 21, 21 साल की एज में, जिस साल येर था 1900, उन्होंने अपनी graduation पूरी कर ली, इनके स्पास इस समय job नहीं थी, इसलिए इन्होंने teaching assistant की तरह काम करा, as a teaching assistant काम करा, private lessons लिये, यहने की tutions लिये, got job in 1902, इनको finally एक job मिली, 1902 में, अपनी graduation करने के, दो साल बाद इनको एक job मिली, क्या job थी, technical expert बने ये, patent office burn में, patent office क्या होता है, तो जब भी आप कोई नय invention करते हैं, या को invention देखते हैं होते हुए, 10th boards के लिए, केशवत उमर 9th की चल दी है अभी class, 10th boards का lecture तो हो चुका है हमारा grammar वाला, पापस आते हैं चलिए, ओके, तो technical expert की job इनको लगी इनकी patent office burn में, burn भी बच्चे, Switzerland में ही है, और ये जो patent office ये क्या होता है, आप जब भी कोई नय invention करते हैं, तो आप अपने invention को patent कराते हैं, कि वो कोई और use ना कर सके, किसी और का right अना रहे, तो patent है, हाँ, एक idea, एक invention पे आपका right है, ये exclusive right आपको patent कराने के बाद मिलता है, तो patent office में, एक technical expert की job इनको मिल गई, he was supposed to be assessing other people's inventions, but he was developing his own idea secretly, अब Einstein साब जो थे ना, वो physics में चीज़ पे काम करते हैं, एक theory पे, जो की revolution लेके नहीं करे थे, ये तो काम कर रहे थे, अपने ideas को develop करने का, ये तो खोदी अपने आप कुछ चीज़े develop कर रहे थे, और अपने office को, जहां पर ये बैठते थे desk को, उसको ये मजाक में बोलते थे Bureau of theoretical physics, क्योंकि theoretical physics के कुछ ideas ये develop करें थे, उन्हीं पर research कर रहे थे अब इनकी एक special theory of relativity publish हुई in 1905 में, इन्होंने एक research paper develop करा जिसमें क्या था topic, special theory of relativity उन्होंने उसको बोला 1905 में, जब ये आई theory, इसने हिला दिया पुरा physics का world एक गम से shake कर दिया सब, क्यों? because उन्होंने बताया कि time and distance are not absolute, time or distance absolute नहीं होते fixed नहीं होते, वो बदलते हैं कैसे उन्होंने example आप भी बताऊंगा उसका और ये world's most famous formula इजात हुआ इससे e is equal to mc square ये जो e is equal to mc square का formula है ये special theory of relativity के base पे उन्होंने बनाया है और उन्होंने समझाया है उस बात को थोड़ा सा कैसे इसको आप I think physics teacher के हल्ग से बेटर समझ सकते लेगिन छोड़ी सी कोशिश करता हूँ इसको बताने की ऐसा नहीं बोला, two perfectly accurate clocks will not continue to show the same time if they come together again after a journey, if one of them has been moving very fast related to the other ऐसा मान लीजे कि दो accurate clocks हैं, मेरी घड़ी है और दूसरी घड़ी मैंने अपने हाथ में पहनी जिसमें time बिल्कुल exact same है और मैं, sorry, एक घड़ी जो थी मेरे हाथ में left में वो मैंने पहनी रखी, दूसरी घड़ी मैंने किसी और को पहना दी, और हम दोनों अलग-अलग train से इसको थोड़ा सा और research करना basically, ठीक है, आपको समझ में आएगा यही तो relativity है, इसलिए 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 हिल गया सबका sir, जैसे आपका हिला होगा अगर आपको भी समझ में यह बात तो, anyway, तो इन्होंने इस बात को समझाने के लिए एक simple language में इन्होंने, when you sit with a nice girl for two hours, it seems like two minutes when you sit on a hot stove for two minutes, it seems like two hours that's relativity इन्होंने क्या बोला, जब आप किसी nice girl के साथ 2 घंटे के लिए बैठते हैं तो आपको ऐसा लगता है, दो मिनटे के लिए आप बैठे हो बस time ऐसी निकल जाता है, और जब आप एक गरम स्टोव पे, बैठे हो दो मिनटे के लिए लगता है, भाहिया, दो घंटे होगे चल गया मैं पूरा, तो यही relativity है, एक चीज का दूसरे साथ, चीज के साथ in relation to that, जब आप देखते हैं, तो कुछ different observe करते हैं, आप, यह है Albert Einstein के relativity, इसको इक बड़ी डिटेल में research करेगा, अभी के लिए सिर्फ इतना समझ लिए कि इन्होंने special theory of relativity, 1905 में release कि थे papers, जिससे e is equal to mc square वाला formula निकल के आया, और जिसमें उन्होंने बताया, time और distance absolute नहीं होते, बदलते हैं यह okay, Einstein marriage, अब Einstein साहाब को यह बड़ी कमाल की बात लगी हो जिए इनके बारे में कि एक ऐसा इंसान जिसने पुरी दुनिया की बहुत सारी scientific गुत्या सुलजा दी उसकी personal life एक mess थी विलकुल वो अपनी personal life को सौटे नहीं कर पाए कैसे देखिए, मिलेवा marriage इनकी शादी जो थी, वो मिलेवा marriage के आद यह प्लान कर रहे थे, वो ही serving लड़की जो उनके साथ college में थी, यह बहुत intelligent लड़की थी, Einstein wanted to marry her, Einstein उनसे शादी करना जाते थे लेकिन उनकी mother जो थी, वो इस बात के खिलाफ थी, she thought that मिलेवा was too old for Einstein, मिलेवा जो थी, उनसे तीन साल बड़ी थी, इस वज़े से इनकी mother को, Einstein साब की mother को ऐसा लगता था, कि मिलेवा marriage तो इससे काफी बड़ी है, और वो intelligent भी थी, पढ़ाको भी थी, तो इस बात से भी इनको problem थी, however, Einstein married her in 1903, लेकिन Einstein साब ने कुछ टाइम तक को marriage पोस्टपोन करके, finally, 1903 में उनसे शादी कर ली, they had two sons, but their marriage failed, and they finally got divorced in 1919, इनकी दो बेटे हुए, लेकिन इनकी शादी में काफी problems आई, उसी समय जब Einstein साब research करे थे, अपनी इस theory पे, relativity पे काफी ज़्यादा काम करे थे, उसी समय इनकी personal life में बड़ा सारा उथल पुथल आया, और finally, काफी ज़्यादा लड़ाए के बाद, काफी ज़्यादा मत्वेदों के बाद, 1919 में इन्होंने divorce ले लिया, मिलेवा marriage से, Einstein साब ने कमाल की बात है, उसी साल में शादी कर ली अपनी cousin Elsa से, ठीक है, Elsa से same year में उन्होंने शादी कर ली, अब इसी समय के आसपास, 1915 में इन्होंने general theory of relativity दी, और अगर आप Einstein साब को जानते हैं, या उनको Nobel Prize confer किया गया, तो इसी theory के लिए किया गया, ठीक है, उन्होंने पुब्लिश की general theory of relativity, इट गेव आ new interpretation of gravity, इस theory में क्या बताया उन्होंने, कि gravity के बारे में बताया, gravity की एक नई interpretation दुनिया को दी, और यह जो उन्होंने interpretation दी, जो theory उन्होंने रखी, वो proof भी हो गई, एक eclipse से, eclipse of the sun in 1919, सूर्य ग्रहन पढ़ा था है, 1919 में, जिसमें उन्होंकी जो theory उन्होंने दीती नहीं, यहाँ पर वो proof भी होगी, थाबित भी हो गई, उनको इस काम के लिए, बड़े शौरत मिली, मशूर हो गए वो, newspapers proclaimed his work as a scientific revolution, उनका जो काम था ना, उसको revolution बताया, मतलब कुछ ऐसा ढूंड दिया है नोंने, कुछ ऐसा ढूंड लिया है नोंने, या कुछ ऐसा दे दिया है पुरी दुनिया को, जिससे पुरी दुनिया की physics, या science बदल जाएगी, यह basically, ऐसा निस विपर से प्रोक्लेम करा, इनका revolution बताया इसको, जो थी हो रही थी, और इसी के लिए इनको Nobel Prize मिला, physics में 1921 में, 1921 में इनको physics में Nobel Prize मिला, बहुत बड़ी बात होती है Nobel Prize मिला, especially, मतलब किसी फील्ड में, तो इनको तो physics में मिला है, जो की काफी बड़ी बात थी, ठीक है, अब Einstein सहाब जो है, emigrate कर गई US, ठीक है, ये इस समय तक रह रहे थे जर्मनी में, पहले अपनी पढ़ेवड़े करी सुजलेंड में, वहाँ से आने के बाद ये जर्मनी आ गए, जर्मनी में रहते हुए, जब fascism ज़ादा बढ़ गया, fascism क्या होता है, हिटलर का जो फॉलो करते थे लोग, वो इसमें बिलीफ करते थे, कि हमारी कंट्री रहा हमारी रे सबसे सुपरीम है, तो इस बिलीफ से जो है, ये परेशान थे, अलबर्ट आइंस्टाइन कोई बिलीफ इसमें बहरुसा नहीं करते थे, इसलिए वहाँ से आ गए कहाँ पर, United States में आ कर ये बस गए, लेकिन नाजी जो है, Hitler जो है पावर में आ है 1933 में, और 1938 में उन्होंने nuclear fission develop कर लिया, अब nuclear fission क्या होता है, अभी हाँ बता दिया, fascism क्या होता है, fission क्या होता है, nuclear fission मतलब, nuclear एक होता है, fission और एक होता है, fission क्या होता है, nuclear के अंदर जो छोड़े पार्टिकल्स हैं, पहले ऐसा बोले गया था न, atom is indivisible, उसमें neutrons, protons, electrons, यह सब होते हैं, उनको अलग नहीं किया सकता, तो fission में basically आप इनको, एक atom को तोड़ देते हो, atom is indivisible जो है, यह एक तरह से incorrect प्रूव हो गया, जब fission का concept है, fission मतलब तूटना, और fusion मतलब जुडना, तो इन लोगों ने, Hitler, basically, Germany under Hitler, उसमें जो scientist हैं, उन्हें research करके, nuclear fission develop कर लिया, discover कर लिया, कि यह हो सकता है, nuclear fission का concept ही होता है, atom bomb में, तो इन लोगों को, जो अमेरिका में scientist हैं, उनको यह डर लगा, कि भई, यह बड़ी जल्दी, atom bomb बना लेंगे, क्योंकि nuclear fission discover कर लिया है, एक concept जिससे atom bomb बनता है, वो pick कर लिया है, अब दूर नहीं कि atom bomb बन जाए, तो American physicists जो थे, Albert Einstein ने, 1939, 2nd August को, एक letter लिखा, किसको, letter लिखा, उन्होंने American President Franklin D. Roosevelt को, उनको यह convince करने के लिए, कि nuclear bomb नहीं बना राची है, किसी को भी, किसी दरा Germany को भी रोखो, उनका goal यह था वैसे, उन्होंने क्या लिखा, about the massive destruction that can be caused by a single atom bomb, एक single atom bomb से, कितना बड़ा destruction हो सकता है, यह बताने के लिए, उन्होंने एक letter लिखा, जिसमें उन्होंने बताया, कि एक atom bomb, एक port को, और उसके आसपास के सारी area को, बड़े आसानी से उड़ा सकता है, बंदर गहा को, बड़े आसानी से उड़ा सकता है, खतम कर देगा, बड़े इसलिए थी कि, Roosevelt को इस समझ में आए, कि atom bomb किसी को भी develop नहीं करना चाहिए, लेकिन इस बात का result क्या हुआ, इस बात का result यह हुआ, the Americans developed the atom bomb secretly, and robbed it on Japanese cities of Hiroshima and Nagasaki, in August 1945, during the World War II, इस बात का, कि Albert Einstein ने letter लिखा, American President को, American President ने यह मतलब निकाला, कि दुनिया का इतना बड़ा genius, इतना बड़ा scientist अगर ही कह रहा है, कि atom bomb का impact हो सकता है, उसका उसे बनाने से नहीं रोका, American President ने, Germany को, उन्होंने क्या करा, अपने हाँ पर एक secret project launch कर दिया, open IMR नाम सी, जिसकी movie भी अभी आई है, वो जो secret project था, वो atom bomb बनाने के लिए, उसमें अपने यहाँ पर set up कर दिया, उसमें open IMR करके, जो main scientist थे, उन्होंने, उनकी help से, वहाँ पर एक bomb डेवलप कर लिया, उन्होंने atom bomb, और कमाल की बात यह है, कि उसको इस्तेमाल भी कर लिया, atom bomb, जिससे इतनी destruction हो सकती है, कि कुछ कहां नहीं जाए, उतनी destruction हो सकती है, उसको use भी कर लिया, उन्होंने जापान के उपर, Hiroshima और Nagasaki cities के उपर गिरा दिया, उसको 1945 में, जब इनका world war चल रहा था, उनसे, कमाल की बात है, इन्होंने जो warning दी, उसको president ने कुछ और ही समझा, उसके action क्या लिया, इन्होंने मना किया था, bomb बनाने के लिए, उन्होंने खोदी bomb बना लिया, anyway, अब Einstein साब, ये last part is lesson का, अब Einstein साब जो है, इस huge destruction से, जो atom bomb की वैसी, उससे बड़े upset थे, तो उन्होंने एक letter लिखा, official missive, आपकी बोला गया, official missive मतलब है, एक long and elaborate formal letter, इन्होंने वो लिखा UN को, United Nations को, जिसमें उन्होंने क्या बोला, इसमें उन्होंने बोला, कि propose the formation of a world government, इन्होंने बोला, कि पूरी दुनिया की एक ही सरकार होनी चीए, अगर अलग-अलग सरकार होंगी, तो सब का आपसे मद्वेद होगा, सब एक दूसरे से लड़ेंगे, सब government एक दूसरे पर control करना चाहेंगी, पाना चाहेंगी दूसरी countries को, लेकिन ऐसा ना हो, इसलिए पूरी दुनिया में एक ही सरकार होनी चीए, UN सरकार बना ले, वो government बना ले, लेकिन unlike the previous letter that he wrote, जिस पे एक action हुआ, इस पे कोई action नहीं हुआ, ठीक है, इस पे कोई action नहीं हुआ, इस पे एग्नोर कर दी गई, लेकिन इसके बाद इन्हों ने अपने आपको, बहुत सारे political events में involved करना शुरू करा, और पूरी दुनिया में ये जो arms है, ये जो हतियार लोग बना रहे हैं, countries बना रहे हैं, अपने पास setup करी हैं, atom bomb बना रहे हैं, इसके खिलाफ उन्होंने advocate करा, और शान्ती पूरी दुनिया में स्थापी, तो ऐसे उन्होंने पूरी दुनिया को उमीद जताई, मतलब atom bomb आइंस्टाइन का invention हैं, नहीं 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 नहीं, आइंस्टाइन ने जो letter लिखा, उससे push होकर, Roosevelt ने एक team setup करी, जिसने atom bomb invent करा, इनका invention नहीं है यह, ओके, फाइनली 1955 में 76 साल की age में, he died, he passed away, वो गुजर गए, और उनको पूरी दुनिया आज भी एक visionary के नाम से, एक world citizen के नाम से, और एक scientific genius के नाम से जानती है, scientific genius क्यों, क्योंकि उन्हों यह theory of relativity दी, genius है अपने आप में वो, visionary के ऐसा इंसान जो की, एक ऐसा दुनिया का आगे आने वाला समय देख ले, समझ ले और उसके according steps ले, तो visionary थे, दुनिया में क्या होने वाला आगे, वो इन्हेंने कम से कम सो साल पहले उसके लिए theory बगर दे दी, और आज हम उन चीजों का avail कर पा रहे है, आप light वगर आपने चार तरफ जो देख रहे हैं, वो एक result है उसका, clear होगा, this is the end of the lesson, फटावट से इसके questions करते हैं, चलिए, आइस्टाइन लेविंग दे स्कूल इन के रिजन बताईए, आइस्टाइन लेविंग दे स्कूल इन म्यूनिक for good, आइस्टाइन ने स्कूल क्यों छोड़ दिया म्यूनिक में, जल्दी से आंसर बताईए बटावट से, जल्दी से बताईए बचा बाटी, जी हाँ, स्वपनिल पूछ रही है कि क्या आइसा मान सकते हैं, कि आइस्टाइन साइन्स को सिर्फ यूमन्स की एड्वांटेज के लिए, उनकी भलाई के लिए उस करना चाहते थे, तो जी हाँ, बिल्कुल सही, ये वाला कदम कर लो, इसके बाद देता हूँ 5-10 मिट का ब्रेक, ये वाला लेसन कदम करते हैं, क्वेशन बताओ बढ़ावट से, हाँ, सिर्फ डिसिपलिन बोलो, एक्स्ट्रीम डिसिपलिन बोलो, next है, स्विजलेंट में पढ़ना चाहते थे, म्यूनिक की जगा, क्यों? वह रजिमेंटेशन वाला ही प्रोग्मा यहाँ रबीट कर दोगे, next है, Aynstein seeing in Miliva an ally. Aynstein को Miliva में एक ally मिला? क्यों? क्या reason एसका? उसको strange क्रियेचर करके बोलते थे और एक ally क्यों? किसके खिलाफ एक ally था वो? मतलब क्यों ऐसा हुआ कि इन दोनों की दोस्ती भी basically? regimen नहीं more liberal क्योंकि वो best थी? नहीं, सिर्फ इसलिए नहीं हाँ, they were an ally against the philistines, ऐसा बोला न, ऐसे लोग जिनको arts और music पसंद नहीं था, लेकिन इन दोनों को पसंद था, तो इनकी दोस्ती हो गए आपस में, एक ally हो गई है against those people, यह philistines जिनको art और music में interest नहीं था, ठीक है? तो यह reason आप इसका देंगे, कि दोनों को ही interest जो था, music में था, और art में था, और ऐसे लोगों खिलाफ जिनको इसमें बिल्कुल interest नहीं था, philistines करके आपको उनको बताएगे आपके lesson में, उनके खिलाफ ही एक ally की तरह behave करें इनोंने, what do these tell you about Einstein? यह सारी चीज़ा आपको Einstein की बारे में क्या बताती है? तो Einstein की बारे में बताती है कि वो अपने दिमाख मतलब बरे क्लियर थे अपने थाट में, he had a clarity of thought उनको स्कूल में अच्छा परफॉर्म करे थे लेकिन अगर स्कूल में ऐसा environment था जहां पर उनको बहुत जादा regimentation दिखा तो उन्हें तुरण छोड़ दिया स्कूल किसी और स्कूल में अडमिशन लिया, किसी और country में जाके पड़े दोस्ती भी करी तो चाहे मिरे को जो शौक हैं वो लोगों की वेसे change नहीं करे, he was he did everything on he did everything that he wanted जो भी उनको पसंता जो भी उनको था उसको clearly करते थे, दमदार बन दे थे next है, what did Einstein call his desk drawer at the patent office and why Einstein अपने patent office पे desk था उसको क्या बोलते थे तो Bureau of theoretical physics बोलते थे, क्यों, because वहाँ पर theoretical physics की कुछ theories पे काम करे थे research कर रहे थे, इसलिए उसको Bureau of theoretical physics बोलते थे ठीक है, Bureau का मतलब कोई पुछा थे, Department बोल सकते हो, Department of theoretical physics, ओके, why did Einstein write a letter to Franklin Roosevelt Franklin Roosevelt को क्यों लेटर लिखा था, तो Franklin Roosevelt को ये बताने के लेटर लिखा था कि Atom Bomb कितने destruction create कर सकता है, therefore it should be stopped from being created, उसको बनाने से रोक देना चाहिए, जो भी countries पर काम करें, कुछ करो आपकी वो भी रोक जाए, लिसका impact क्या हुआ, लेकिन इसका impact क्या हुआ, इसका impact ये हुआ कि Roosevelt ने अपने ही secret team setup कर दी Atom Bomb बनाने के लिए, कि कहीं ये जो Russians हैं पहले ना बना ले इन से, sorry, Russians नी, Germans कहीं Nazi Germany, पहले bomb ना develop कर ले, हम से अगर develop कर ले तो हमारे पर डाल देगी, इसलिए हम पहले develop कर ले उनको मारेंगे हम, how did Einstein react to the bombing of Hiroshima and Nagasaki, Hiroshima and Nagasaki bombing पे कैसे react करा, he was very upset, he was utterly upset, so much so that he wrote a letter, एक public letter उनने लिख दिया, UN को for the formation of world government, इसमें पूरी दुनिया की एक सरकार बने, next है, why does the world remember Einstein as a world citizen, पूरी दुनिया Einstein को एक world citizen क्यों मानती है, simply because he thought of the world as one, और उनने पूरी दुनिया में एक single government formation का प्रपोज, प्रपोजल किया था, प्रपोजल दिया था, और यह माना था कि पूरी दुनिया में पीस स्थापित होना चाहिए, शान्ती स्थापित होना चाहिए, और आम्स जो हैं, वो हमको कम से कम, हमको नहीं बनाने चाहिए, ठीक है, तो इस वज़िए सुनको एक world citizen माना गया है, क्योंकि पूरी दुनिया को as a whole मानके, एक single entity मानकर, उसके साथ, humanity के लिए वो अच्छा करना चाहते थे, इसलिए simply आप ऐसा बोल सकते हैं, ठीक है, clear होगा, I believe ये, I think, ठीक है, तो यहाँ पर हम जो है, पहुँच गए है, अपना जो first आपकी book है, which is beehive, उसके चारो lectures, topics हमने cover कर लिए हैं अभी, बाकी चारो topics जो इसके हैं, वो आप माम के साथ cover करेंगे in due course, थोड़े से time बाद, इसके बाद हम लोग करेंगे आपकी जो दूसरी book है, moments, supplement reader, उसके chapters, और बची poems, poems भी डिसकस करेंगे, पर चिंता ना करिए, इतने में आप ले लिजे एक छोटा सा break, एक फटावट से आ जाईए मेरे पास, let's have a quick break, एक छोटा सा break ले लेते हैं, क्योंकि आप लोग को break भी चाहिए होगा, मुझे भी चाहिए break एक छोटा सा, timer लगा देते हैं याँ पर हम लोग, क्या है, एक 5 मिनिट का break आप लोग ले लो, 10 मिनिट का ले लो चलो, कुछ अपना जो भी आप खाना पिना है वो खाईए, और break के बाद फटावट से वापस आ जाईए, I'll be back, मैं आता हूँ वापस, ठीक है? कि अपना जब लो, झाल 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 आल राइट, हाइऑ, आई अप ब्रेक लेलिया, छले चुरू करते हैं फिर से, मेरी ऑडियो खेंच है एक बरी, ठीक है, बन्दरफुल, तो स्टार्ट करते हैं, ब्रेक लेल लिया आप लोगोने, start करे, sir my name please विपिन, अच्छा विपिन, हाई ठीक है करे करे, फटावट से thumbs up दो अगर आगे हो, जल्दी से आजो जो लोग नहीं आए हो भई, फटावट से आओ, start करना हमको 4 chapter हो गए है actually 5 हो गए हैं वैसे, बढ़ 4 हो गए हैं आपके beehive book से first four lessons हमने cover कर लिए हैं, अब चलिए आगे चलते हैं फटावट से okay, ready है तो start करते हैं बच्चे आपका lesson next, which is the lost child बड़ा प्यारा सा lesson ही मुझे लगता है एक छोटा सा बच्चा होता है, जो कि अपने parents के साथ मेले में जाता है, और उस मेले में वो बिछड जाता है, उनसे खो जाता है तो उसका क्या reaction होता है, यह आप इस lesson में देखेंगे, चोटा सा बच्चा innocent होता है, चोटा बच्चा, I'm sure आप सब लोग rate बेंगे कि कभी न कभी आपके साथ भी ऐसा हुआ हो, कि आप कहीं गए हो और वहाँ पर आप by chance हो गए हो, अपने parents से दूर हो गए हो तो यह बड़ा छोटे से बच्चे के साथ जब होता है तो उसके लिए बड़ा मुश्किल सा experience होता है bear करना, ऐसे मूँ कैसे react करता है कितना परेशान होता है, क्या उसका actual reaction होता है situation में यह आप इस lesson में देखेंगे, चलिए स्टार्ट करते है इसको story about a child who goes to affair with his parents and gets separated, एक ऐसे बच्चे कहानी जो कि एक मेले में अपने parents के साथ जाता है और वहाँ पर बिच्छुड जाता है उनसे किसी कारण से it highlights the unconditional love and concern of parents and emphasizes the importance of family bonds and staying close to one's loved ones story के तुरू आप यह समझेंगे कि family की importance क्या होती है क्या जहुरत होती है आपको family की यह कहानी आपको इस सिखाती है bonding जो होती है आपकी parents के साथ उसकी क्या value होती है यह भी आपको इस सिखाती है story ठीक है चलिए आगे चलते हैं फिर आप क्या story में है एक बड़ी फड़ावट से points की तुरू देखते है यह key points है जुनको मैं elaborate कर लिया है start करता हूँ यहां से तो आपका lesson जो है start होता है starting में आपको पता है lesson में कि गाउं में spring का season आ गया बसंत रितू जाना पत्जड के बाद जो बसंत रितू आती है वो जब सार चार तरफ हर्याली साज आती है उस वक्षी कमावल होता है गाउं में तो उस वक्त festival मन रहा है इस गाउं में जहां पर क्या होता है festival में चार तरफ लोग भीडबाड है चार तरफ कुछ-कुछ हो रहा है कुछ लोग पैदल चल रहे हैं कुछ लोग घोड़े पर चल रहे हैं कुछ लोग तांगे पर चल रहे हैं इसी भीडबाड में एक parents का group है एक मम्य पापा है जिनका बच्चा यह च्छटा शयवत मेले की तरफ जा रहे हैं इसके parents आ चल रहे हैं पीछ चाइल्ड कम जल्दी से आओ तो यह उनके पास हस्ते पहुंच जाता है और उनके साथ-साथ चनल लगता है लेकिन ऐसा थोड़ी देर होता है क्योंकि अगले ही शन क्या होता है कि एक next moment यह क्या होता है बच्चे next moment यह देखता है कि वहाँ पर जो toys हैं मतलब यह भी भी उन्ही toys की तरफ देख रहा है और यह जब इसके parents इसके यह अपने parents के वास मौशता है तो उनसे गुहार लगाता है plead करता है कि I need those toys I want those toys इसको हाला कि पता है कि इसके parents इसको refuse करेंगे लिए फिर भी वह request करता है तो अब इस समय इस point पर आकर इसके parents जैसे बोलता है इसके पिताजी इसको रेड आइड दिखाते रेड आइस दिखाते हैं लाल आखे इसको बड़े कठोर तरीके से क्रूल तरीके से आखे दिखाते हैं एकदम से लेकिन इसकी माता जी जो है वो बड़ा अच्छा मौसम होता चार तरफ और बड़ी तेंडर ली बड़े सॉफ्ट लीज के साथ दियेव करते हैं इसके उंगली पकड़ते बोलती है देखो वह देखो इसका ध्यान आकर्शित करती है तूवर्ड्स कुछ मस्टरड फील सामने ही वहीं पर आप देखते हैं यह ऐसा येलो कलर का मस्टर फील होता है जहां पर इ फूटपाथ पे फिर पर यह वाद वहाँ पर उसी रास्ते पर जाते हुए कि एक जगा榫 फॉलई मोट इसको फॉलो कर रहे है इसका ध्यान उसकी तरफ जाताा और देखता है लुए यह कोशिश करता है कि इसको किस तरह पकड़ लो अपनी नजर से फॉलो करता है उसको कहां जा रही है जैसी वह रुखती है कहीं एकदम से उसको पकड़ने कोश्च करता है लेकिन जैसी पकड़ने कोश्च करता है उसको वह एकदम से उड़ जाती है अपने विंग्स को फ्ला वहीं रास्ते में, जिस फुटवाद पे चल रहे थे, वहाँ पर एक जगा से कुछ insects और worms बाहर आ रहे थे, क्योंकि वो गर्मी, teaming out to get the sunlight, sunlight वो basically पाना चाहते थे इस वज़े से, अभी उनको देखके फिर distract रो जाता है, आगे चलते रहते हैं इसके parents, वो इस बाहर एक ऐसी जगा पहुँच जाते हैं, जहां पर एक grove होता है, grove एक word यूश किया गया आपकी book में, एक grove of trees होता है, grove मतलब जहां पर बहुत सारी trees हों, उनकी च्छाओ हो basically, कई सारी trees एक साथ जब होते हैं, तो इसको grove बोला जाता है, तो इसके parents जो हैं, वहीं grove of trees, जहां पर ब Group होता है, बड़ा सारा अच्छा होती है, उसके पहुचता है, तो उसके बपर पूलोगी वारिश हो जाती है एकडम से वहाँ पर, इसके बढ़ फूल किर जाता है पेड से, अभी उसमें खो जाता है, मगण हो जाता है, चोटा बच्छा है, क्या इसको पता है दुनिया का तो उसमें खुश रहते हैं कि अरे रे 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 वारिश सी होगी वेरे पर और वहां से जो फूल है ना गिरे हैं जो उन पैटल्स को उनकी फूल की पैटल्स को इंकी पंकड़ियों को इखटा करने लगता है हाथ में करीधा होता है इतने में देखता है डव सफेध सा कभूतर होता है न है न तो मनले कभूतर यससा दिखने वाला प्राणी होता है विल्कुल सफेध होता है तो यह बूल जाता है कि इस से पहले पैटल से गठा कर यह आप देखिए अब वहाँ पर अपने parents की तरफ जाता है और sorry यह डव को चिलाता रहता है बोलता रहता है इतने में इसके parents में बैटे उसको देखते रहते हैं वो फिर से हवाज देते है come child come और इस बार तो finally इसको लेके आना पड़ता है क्योंकि वहाँ जो बैनेंट्री पर निकल पड़ते हैं जो मेले की तरफ जा रहा था जो कि इस mustard field जो field था ना yellow वाला उससे होते हुए गुजरता है अब यह जब जिस जब पहुंचने वाले थे गाओं में जा फेर लगा हुआ है वहाँ पर देखते हैं ऐसे footpath और भी कई सारे वहाँ पर आ रहे थे जिन प साथ यह उस fair में गुषते हैं यह उसी फैर की entry पर एक sweet seller होता है एक मिठाई वाला होता है जिसकी शौप पर बड़ी जादा भीड लगी होती है उसकी मिठाई उसकी शौप पर कई तरह की मिठाई होती है जो की आवाज भी देर होता है लोह को रसगुला बर्फी गुलाब gold color की foils भी चड़ी हुई थी इस जगह पर आकर ये बच्चा जो है एकदम से attract हो जाता है उस मिठाई से क्योंकि इसकी favorite थी बर्फी और ये चाहता था कि बर्फी मिल जाएगी इसको मुझे पानी आगया उस बर्फी को देखके इसलिए ये सोच कर मतलब ये सोच के मना कर देंगे कि that he was very greedy he was behaving greedy वो बड़ा लालची हो रहा था मिठाई को देखके एकदम से लालच आगया उसके मिठाई काने का ये बोलके उसके पिताजी या मम्मी उसकी request को deny कर देंगे ये सोचते हैं कि उसके पिताजी पहले ही मना कर देंगे मम्मी पापा इस बात के लिए वो आगे बढ़ जाता है अगले स्टॉल पे अगले स्टॉल पे उसको मिलता है एक फलार सेलर एक फूल बेचने वाला इसमें मेंज नहीं है इक फूल बेचने वाला जो की आऎवास दे रहा होता है Garland of Gulmohar Garland of Gulmohar כालन मतलब होता है माला Gulmohar एक तरह का फूल होता है तो फूल बेच रहा था उसकी खुश्बूसे बड़ा influence होता है और वहाँ पर जाता है और उसको उसकी जो खुश्मे उसको अट्रैक करती है और वो एक गौहार लगाता है फिर से अपने पैरेंस से बहुत ही मर्मर्ड यह तो सब की common story है, fascinated मतलब किसी चीज से attract हो जाना to the extent कि आपको curious लगे, जैसे आप घर पे पहुंचा आपके parents ने बोला कि एक gift है तुमारे लिए, तो तुम fascinated हो जाओगे, क्या gift है यार, यह तुमने कोई, एक ऐसा इंसान देखा, जो कि एक बड़ी विच्चितर cycle चला रहा ह जो कि तुम को लगार मिरको विच्चित, तुम fascinated होगे उसको देखकर, ठीक है, fascinated मतलब किसी चीज से attract हो जाना है न, in a way जिसमें आप intrigue हो जाएं, anyway, अब यह आगे चल दिया, यह सोचके कि parents के लिए मना करेंगे, बोलके कि यह cheap है, वो और आगे चल दिया, अगले stall पे पह अच्छा फिर से fascinated हो गया, और इसका मन था कि सारे गुबारे मेरे को मिल जाएं, इन सारे गुबारों को मैं बस पाल हूँ किसी तरह ऐसा सोच रहा था, तो इसमें फिर से दबी हुए आवाज में, एक गोहार लगाई, कि यह मुझे I want those balloons, I want to have those balloons, ऐसा बोला इसने, लेकिन इसको पता था कि इसके parents इस बात के लिए मना कर देंगे, यह बोल कर, कि that he is too old to play with balloons, balloons से खेलने के लिए इसकी age, अभी balloon की age ने रही, अभी बड़ा हो गया है, यह सोचकर यह आगे बढ़ गया, कि यार इस बार ही मना हो जानी है, कुछ ठीक है, बिना जवाब के आगे बढ जाता है, और फिर जब बीन बजाए उसने तो ऐसे फान उसने फैला दिया अपना, बड़ा इंट्रस्टिंग लगता है देखना है यह बच्छमने, मुझे लगता है आप भी स्कूल से आते आते हैं, जब हम जाते हैं तो हम भी देखते थे, आप भी देखते होंगे, तो य पाने लगा, इस बीन को सुनने के लिए, इस साप को देखने के लिए, लेकिन तभी इसको याद आता है कि इसके मिपापा ने मना किया हुआ था, फॉर्बिड किया था, इसको ऐसा रफ म्यूजिक सुनने के लिए, ऐसा कोर्स म्यूजिक सुनने के लिए, तो यह, यह सोचक इस पर ऐसे गोडे बाकी जानवर होते हैं और बैठने की सीट होते हैं गोल-गोल घूमता है तो आगे दिखता है एक ऐसा roundabout जिसको अब merry-go-round भी बोल सकते हैं ऐसा जूला दिखता है इसको और इस बाटनी रुका जाता है वहाँ पर पहुंचते हैं लोगों को men women children यह सब उ कोलता है और आगे नूटिस करता है इसकी बापा तो ही नहीं इससे आगे आगे चल रहेते हैं फिर यह पीछे मुड़ को देखता है पीछे भी नहीं थे पिर राइट लेफ्ट भी नहीं थे तब ही इसको रिलाज होता है कि अपने मम्मी पापा से बिच्छड चुका है सोने लगता है और इसका चहरा जो है वो बिल्कुल उतर जाता है और इस फ्लश्ट फेस इस स्टेट्मेंट आपकी बुक में लिखी हुई है कि दर से कहा अपने लगता है कि क्या हुआ पापा अम्मी कहा चले गए इसी बीच दुरता दौरते हुए इसकी जो टर्बन होती ह सिर्फ पर इट कम संटाइड वो खोल जाती है इसके कपड़े जहें हो सारे मड़ी हो जाते हैं बिल्कुल मेले हो जाते हैं इसके कपड़े ठक जाता है मतलब यह इसको बड़ा डर लगता है इस टाइम पे एक मम्मी पापा चुटे से बच्चे का कर बिच्छड जाये मेले जब आप इतनी दिर से रो रहे हो कि आपका रोना भी ना निकल रहा हो अब बस आपकी गली में ऐसे-से हो रही हो बस इसको बोलते हैं सुब करना है सुबक न शुबक न तो इसकी चीखे जो है वो सुब में बदल जाती है और अब यह किसी तरह वहीं पे सामने जो लोग चल पापा अम्मी को ढूंडते वह अपने और आवाज लगाता है मदर फादर और उसकी जो एंट्री है ना बिल्कुल नेरो सी वहां तक भी पहुंच जाता है जहां पर लोग एक दूसरे को धक्का मुक्की दे रहे हैं बिल्कुल खतरनाग भारी भरकम लोग एक दूसरे को धक् अमाल की बात यह कि लोगों के टक्राने की वज़े से नीचे गिर भी जाता है और शायद कुछला जाता अगर सई समय पे पूरी तेज ना चीकता मम्मी पापा ऐसे पूरी तेज ना चीकता ना सई समय पे और कोई भला मानस इसकी चीक सुनके इसको उठा ना लेता वहां से तो शायद यह कुछला भी जाता वह भला मानस इसको उठाता है भीड में से और सइड ले के जाता है और बोलता है तूम यहां पे कैसे हो किसके बच्चे हो तुम ऐसा बूचता है लेकिन ये बच्चा जैसी वह ऐसा बोलता है सइड ले जाके इसको यह तो पूरी तेज अब वो good Samaritan, expression मानिया लिखा है good Samaritan, Samaritan का मतलब होता है एक भला मानस, तो good Samaritan ने जो भला मानस जिसने इसको बचाया है, वो क्या करता है, इसको pacify करने के लिए, इसको शांत करने के लिए लेके जाता है, वहीं पे पास में एक जगा पर, किस जगा पर, वो roundabout पे लेके ज जातार बोलता है, do you want to get on the horse, क्या तुम्हें जूलना जूलना चाहोगे इसको शांत करने के लिए, लेकिन इसने उस जूले से ऐसे मुह गुमाया अपना, और बोला, I want my mother, I want my father, नहीं जूलना चाहता है जूला, अभी एक मिट पहले चालना चाहता था जूलना लेकिन अब जूलना चाहता, अब क्या हुआ, अरे, इसके बाद एक चोड़ा सा पोर्शन था, एनिवे, फिर क्या होता है उसके बाद, actions of the sq1 में यह थीक है, सब आट किया है, all right, तो इसके बाद क्योंता है, फिर यह, उस roundabout के बाद, उसको लेकर जाता है, snake charmer के पास, वो जो सपीर अधा उसके पास, और इसको बोलता है, कि देखो, सुनो, क्या बढ़िया music कितना अच्छा, बीन बज़री है, कितना अच्छा music बन रहा है, बज रहा है, ऐसा बोलता है, do you want to listen to it, ऐसा देखना चाओगे, तुम सुनना चाओगे इसको, तो यह बच्चा जो है, ऐसे कान बंद करता है आपने, यह, और बोलता है, I want my mother, I want my father, बस रोत रोते ऐसा बोलता है, फिर यह आदमी, उसको लेकर जाता है, अगली चाओगे, तो यह मना करेता है, और बोलता है, I want my mother, I want my father, फिर वो इसको लेकर जाता है, उस प्लार सेलर के पास, जो गुलमोहर की माला बेच रहा था, और बोलता है, देखो सूंगों कितनी प्यारी खुश्बू इन से आ रही है, क्या तुम ऐसी एक माला अपने गले में से घुमा लेता है, कि मेरे को नहीं चाहिए, मेरे को नहीं देखनी है, सूंगनी है माला, और बस बोलता है, तेज वाज में रोके, I want my mother, I want my father, ऐसे बूलता है बस, फिर उसके बाद क्या होता है, फिर यह फाइनली जो सबसे पहली शॉप थी, इस मेली के एंट्री पर, कुछ नहीं चाहिए इस बच्चे को, और इसके साथ आपके NCRT में इस्टोरी खतम होती है, वैसे अक्चली में इस्टोरी और भी है, लेकिन यहाँ पर आपके NCRT में जो एक्जर्प लिया गया है, वहाँ पर इस्टोरी खतम होती है, एक छोटे से बच्चे की मासूमियत पर आपको इस स्टोरी बताती है, जब तक उसके में पापा से दूर हुआ कुछ देर के लिए, उसको कुछ नहीं चाहिए था, अली वंटेट व उसके में पापा ही चाहिए थे बस। और यह सब यह जो family bonding है जो family attachment होता नहीं एक family का parents का अपने बच्चे के साथ और बच्चे का parents के साथ यह बहुत ही प्यारी भावना होते हैं इससे आप सब शायद समझ भी पाए हो कितनी प्यारी सी feeling है आप सब समझ भी पा रहे होंगे I want my mother I want my father यह वाली जो feeling है यह actually मैं समझ सकते हैं कोई बोल रहा है क्या है अब तो मैं आपको plan बतायता हूं अभी हम जो आपकी दूसरी बुक है moments उसके चार लेसन करेंगे इसके बाद poems करेंगे इससे क्या message मिलता है स्टोरी से इससे क्या message मिलता है आपको स्टोरी से पढ़ावट से बताई एक बारी मुझे जल्दी से अच्छा बच्चे के साथ क्या हुआ तो actually मैं मुलकरा जानन साब ने लेसन लिखा इसकी ending ऐसी होती है कि बच्चा finally अपने parents से reunite हो जाता है अगर आप पढ़ोगे स्टोरी को उनकी book से तो आपको बिताले है कि बच्चा parents के साथ मिल जाता है finally यह positively end हो जाती है स्टोरी है ना जल्दी से बताओ क्या lesson मिलता है मिलता है मिलता है बच्चे don't worry positive ending होती है इसकी parents are everything for a child तो यह स्टोरी से आप importance of family and parental bond जो आपकी bonding होती है ना parents के साथ उसकी value समझते हो आप this story highlights the importance of family and parental bond जो आपका bonding होती है parents के साथ वो this is above the world मतलब कुछ भी हो जाए आपको अगर वो नहीं है आपके पास तो आपको बहुत दुख होगा अगर वो है तो उसके आपको सब कुछ चाहिए तो यह आप इस lesson से सीखते है ठीक है इसलिए आपको value भी करने चाहिए उनकी you should value यह parents एक तरह से यह भी एक lesson मिलता है है ना question what are the things the child sees on his way to the fair why does he lag behind कौन-कौन से चीज़ है बच्चे यह जो बच्चा है वो देखता है रास्ते में जाने fair के रास्ते में on his way to the fair याद रखिए ध्यान से आंसर देना is kinescence parental care and the loss of childhood joy parents are important than anything more important than any other thing in the world यह बात ठीक है इस question कहां से बता है कौन-कौन सी चीज़े बच्चा देखता है जब वो रास्ते में जा रहा होता है fair में fair के पहुचने के सवाल नहीं पूचा गया है अभी पूच पूचते पूचा गया है कि जब वो रास्ते में था fair के तब वो कौन-कौन सी चीज़ों से देखता हो डिस्ट्राक्ट होता है why does he lag band और वो पीछे क्यों छूट जाता है पीछे क्यों रह जाता है अपने parents से फुट पाथ से उन से distract होता है फिर वहीं dragonfly उड़ी होती है butterflies कुछ एक ड्राइगन फ्लाइग कुछ गर जाते उन से distract होता है और फाइनली वह बायनट्री के तरफ चार तरफ घूमने लगता है तो यह सारी चीज़े वह देखता है यह सारी चीज़े आप बताएंगे next why does he lag behind वो पीछे की छूट जाता है क्योंकि ये सारी चीज़े उसको distract करती है उसको fascinate करती है इसलिए इनको देखने के लिए देखते ही रहने के लिए he keeps lagging behind वो अपने parents के पीछे छूट जाता है next है in the fair अब सवाल है fair के बारे में in the fair he wants many things बटा दे fair में क्या क्या चीज़े उसको चाहिए why does he move on without waiting for an answer और वो बिना जवाब के आगे क्यों बढ़ जाता है तो fair में जाने के लिए उसको fair में जाने के बाद उसको चाहिए sweet meat seller से बर्फी flower seller से garland of gulmohar उसके बाद जो snake charmer sorry not snake charmer बलून वाले से balloons then snake charmer से जो music है वो सुनना चाहता था लिए उसके parents से मना किया था उसको and finally merry go round जो round about है उस पे जूला जूलना चाहता था वो ठीक है why does he move on without waiting for an answer इन सारी चीज़ों के लिए अपने parents से बिना answer पाए यह वो आगे क्यों बढ़ जाता है क्योंकि उसको पता है उसके parents मना कर देंगे one or the other reason for one or the other reason they would refuse him these things that he would be asking them जैसे सबसे पहले sweet meat seller को क्या बोलकर reject करेंगे यह बोलेंगे कि तुम बहुत greedy हो रहे हो फिर उसके बाद क्या होगा उसके बाद देवल से कि यह जो है flower वाला flower क्यों reject करेंगे गुलमोर का जो garland है उसको क्यों मना करेंगे तो इसलिए मना करेंगे बोलके because वो बहुत cheap है balloon वाला मना क्यों करेंगे क्योंकि वो बहुत वो है यह छोटा बच्चा बहुत ज़्यादा बड़ा हो गया है flowers से खेलने के लिए balloon से खेलने के लिए इसलिए और next उसके बाद वो बोलेंगे उसके बाद वो क्या बोलेंगे उसके बाद वो बोलेंगे कि यह जो snake charmer है वो बहुत course music प्ले करता है फानली merry-go-round पर तो बिछडी जाते हैं तो यह सारे answers आप इसमें बताएंगे next है बच्चे को कब रिलाज होता है कि अपना रास्ता भटक गया है खो गया है उसकी anxiety उसका जो डर है और उसकी insecurity कैसे describe की गई है आप से पूछा गया तो सबसे वाले आप बताएंगे इसमें कि उसको ऐसा realize होता है कि रास्ता खो गया है जब वो merry-go-round पर पूछता है वो जो round about होता है merry-go-round जूला उस पे जाके बोलता है अपने parents से that I want to ride on that horse उस टाएं वो आगे पीछे दिखता है तो उसके parents इसको नहीं दिखते है उसको समझ में आता है कि मैं खो गया हूँ अब यह insecurity कैसे describe की गई anxiety कैसे describe की गई है तो जैसे इसको realize होता है कि वो खो गया है वो पहले तो बहुत तेश चिल्लाक चीकता है cry mother father की आवाज लगाता है रोने लगता है helter-skelter सारी directions में भागने लगता है उसका जो turban है it comes and tied वो खुल जाता है और उसके जो कपड़े हैं वो muddy हो जाते हैं गंदे हो जाते हैं यह आप answer बताएंगे इसका next है why does a lost child lose interest in the things that he had wanted earlier यह जो lost child है उन सारी जीज़ों में interest क्यों खो देता जो उसको पहले चाहिए थी because simply because अब उसके पास उसके parents ममी बापा नहीं है और एक बच्चे के लिए सबसे ज़्यादा ज़ूरी होते हैं उसके ममी बापा उसको ममी बापा चाहिए होते हैं बच्च जवो छोटा होता है बच्पन में especially और अगर ममी बापा अगर उससे बिच्वट जाएं किसी कांट से तो he would not have interest in any other thing उसका दो interest हो बच्चे उसको पहले ममी बापा मिल जाएं फिर वो बाकी चीज़ों की तरफ देखेगा तो simply because he lost his parents he gets separated from his parents he does not want anything until he gets reunited with them ये answer इसका बनेगा एक है clear होगा यहोप यह lesson यह वाला बिल्कुल clear होगा आगे चलता हूँ करेड़ तो कि अगर चलते आगे चलते हैं आगे चलते हैं भाई कि अधिक है बिल्कुल एक बढ़र मुझे फटावट से एड्ज प्टे तो ताकि मागले important है उसके लिए बहुत बढ़िया wonderful अब चलते हैं दूसरे लेसन की तरफ यह आपको इस लेसन में डिस्क्राइब किया गया है स्टोरी का background देता हूँ छोटा सा हर जगा उसको कुछ न कुछ गरबड करनी होती है in fact lesson में एक line बोली है रैटर ने कि अगर दिमाग का कोई सब्सक्राइब करें जिसका नाम था टोटो इस बंध मंकी का नाम टोटो था इस वेरियस गेटवे इस विलेच वह कई दफा गाउं में निकल जाता है जिस जगह रहते थे कहीं कहीं कुछ कुछ करता हुआ इसके जो दादा जी है वह बड़े शौक है उनको बहुत शौक है एनिमल्स को पालने का तो उन्होंने घर में प्राइवेट जू बनाई हुई है उस जू में एक और एडिशन कैसे होता है इसका यह आपका पहला पार्ट है लेसन का क्या होता है कि दादा जी नोटिस करते हैं एक तांगा ड्राइ वह बड़े किसी केटल को बंधा होना अच्छी है लेकिन बंदर बंधा हुआ है तो दाद ने सूचा या यह इतना आउट आफ प्लेस लग रहा है इसे मैं ले चलता हूं अपनी प्राइवेट जू में तो दांगा ड्राइवर से दाद जी ने पांच रुपए में उसको ख चम्कीली सी आईस जिन में ऐसा लगता था कि हर वक्त शरारा जलक रिया कुछ नौ कई अच्छी होते हैं जिन की आंकवह में धेके लग जाता है तो ब्राइट आइस में शरारा जलक रियें उसके डीपसे आईब्रोज हैं बहुत और उसके परली वाइट तीत हैं, उसके दात जो है, वो pearl white color के हैं, pearl white मतलब हलका सा yellowish white, थोड़ा सा पीले से white color के इसके दात हैं, और उसके हाथ जो है, बिल्कुल dried है ऐसा लगरा है, अचार को सुखाने के लिए जाल देतें दूप में, इस तरीके से उसके हाथ है, ठीक है, wicked fingers और उसकी बड़ी शरा और बीडिफल बनाती है क्योंकि ऐसा क्यों बोलता राइटर क्योंकि उसको लगता है उसके दादा जी को का ये बिलीव है उसके दादर ये मानते हैं कि ऐसा अहिकर जिसके वास पूंच है वो और खूपसुर रहता है एसे क्रिक्तियों करेंस्के को pleasant नहीं हो तो यह तो यह निइन गती है और उसके लिए नहीं पहुछता काम करती है तार्द का मिठाइट रखी रख्यू है लेकिन इसके रीच से बाहर है, वो इसके दोनों हाथ नहीं पहुंच रहे हैं, तो ये चुपचाप अपनी पूँच से वो मिठाई उठा लेता है, इसलिए उसके थर्ड हैंड बोला है, उसके हाथ को, एनिवे, अब ये जो घर में आया है नया महमान, टोटो, इसका घर में आना, ये दादी जी को नहीं बताया गया था, क्योंकि दादी जी को अगर बता देंगे, तो पटाई होगी, दादा की भी और पोते की भी, तो दादी जी को इन्होंने डिसाइड किया कि नहीं बताएंगे, तब तक, जब तक दादी जी किस अच्छे मूड में ना हो अच्छे से मूड में उस दिन दादरी को बताएंगे हमें एक और जानवर लेकिया है वैसी इन्होंने चिडिया घर बना रखा तुम लोगों ने एक और जानवर चाहिए तुमको डाट पड़े इसलिए अच्छे मूड में ना हूँ दादी जी तो इसको रखा गया चुपा के चुपा के इसको कहां रखा गया यह जो राइटर है इसके रूम में क्लॉजट था एक अलमारी थी उसमें एक हुक लगा हुआ था जिस पे इसकी बेल्ट को बांदा गया और इसको वहीं रख दिया गय उन लोगों को उमीद थी कि शायद यहां पर यह बिल्कुल सिक्यूर रहेगा यह लोग बंद करके बाहर चले गए जैसी राइटर वापस आता है कुछ दिर बाद रूम में वो देखता है कि उस क्लॉजट के अंदर जो आसपास जो दिवार पर वाल पेपर लगा हुआ था खुबसूरत सा वाल पेपर सुंदर सा ओर्नमेंटल वाल पेपर लगा हुआ था वो तो दिखी नहीं रहा है अब बस दिवार और उसका प्लास्टर दिख रहा है ब्रिक और उसका प्लास्टर दिख रहा है जो हुक था वहां पर वो निकला हुआ है जो इसका वहीं बरावर तो बड़े इंप्रेस हुए इस बात, इसको देखके किया, यह तो बड़ा समझदार monkey है, अगर इसको थोड़ा और टाइम मिलता, तो यह जो बलेजर इसका, इसने शोड़े पीसिज में फाड़ा है, इन सारे पीसिज को शादि जोड़ के, विंडो से निकलने का प्लान बना था, तो दादाजी वस अटरली इंप्रेस्ट बाइद इंटेलिजेंस ऑफ दे मंगी, खुश वे दादाजी, फिर क्या हुआ, हाँ, फिर क्या हुआ, अब टोटो की, टोटो को जो है, यहां से निकाल के, क्योंकि इसकी सीक्रेट रखनी थी यह बात, कि यह घर में है, तो यहां क्लॉजट से निकाल के, एक नई जगा शिफ्ट किया गया, वो नई जगा क्या थी, जहां पर दादिरी की प्राइवेट जू थी, प्राइवेट जू कहा थी, तो दादिरी की प्राइवेट जू सर्वेंट क्वार्टर्स में थी, जहां नौकर रहते थे थे न, इनक मतलब खरगोश, उनका एक पैर, स्क्वेरल मतलब गिलहरी और एक पैट गोट, एक गोट बकरी भी थी वहाँ पर, मतलब इन सारे जानवरों के बीच में एक बंदर, जिसका नाम तोटो है, उसको भी शाविल कर दिया गया, लेकिन यह जो बंदर है, खुराफाती, यह रात मे किसी को नहीं सोने देता था, बड़ा शोर मचाता था, ग्राणपा ने क्या करा इस प्रवब्म को समधान करने के लिए, ग्राणपा को अगले ही दिन सहारनपूर जाना था, यह लोग रहते थे देरा दून में, अब ग्राणपा को सहारनपूर जाना था, अपनी पेंशन कल पाए सिर्फ इनके grandfather गए वाप है उन्होंने पूरा किस्सा इनको आके बताया कि क्या क्या हुआ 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 ट्रेन में monkey को ले जाना लाउट थोड़ी होता है तो दादरी ने क्या किया इसको ले जाने के लिए एक बहुत ही बड़ा बिग ब्लाक canvas kit bag मंगाया एक बड़ा सा bag मंगा लिया canvas का जिसका टेंट वगरा होता है ऐसा ऐसे वाला कपड़ा मजबूत कपड़ा उसका एक bag मंगाया उस bag के नीचे उन्होंने straw रखा straw मतला भूसा भरा उसके नीचे और उसके ऊपर रख दिया इसको और bag को कर दिया बंद अब यह टोटो जो है उस bag को से बाहर ने निकल सकता था क्योंकि इसके जो कपड़ा था वह बहुत मजबूत था उसको काट के बाहर निकल ने सकता था और उसके उपर बंधी उतिरसी उसमें हाथ डाल नी सकता था तो इसके निकलने का कोई रास्ता था ने लेकिन जब यह कोशिश कर रहा था ना तो बैग कभी ऐसे उपर उचले बैग बंद बैग को सोचो ऐसे हाथ मारे को उसमें बार बार और उसमें कोई जोड लगा तो गिर भी जाए तो यह स्कवर्म करते वे बैग शेक करते वे दिखा सब लोगों को जो प्लाटफॉर्म पे थे दादाजी क्या हो रहे है यार कुछ बैग उचल रहा है बार बार गिर रहा है तो ऐसा हुआ बैसिकली उसके साथ रील वेस्टेशन पे किसके आदादरी के साथ इसने खूब निकलने की कोशिश करी लेकिन यह नहीं निकल पाया फिर क्या होता है जब यह साहारनपूर पहुंच गए तो कभी बन था अपने जुले के अंदर इथा लेकं जब बाहर निकल रहे थे लोग तो को मिला टी ती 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 ने से मांगा टिकेट टिक्ट चेक करा आपना टिकट्रों पर तो दादा जी जब ठिके Caesar से निक banco हुआ थे और उनके बाबर में लटका ही हो था यह उस समय पे एकदम से टोटो अपनी गर्दन यू बाहर निकालता रहा ऐसे हसने लगता है टीटी की तरफ जब उन्हें टिकेट दिया ही था ठीक है तो ऐसे वासने लगा नहीं जब जो तो एकदम से शॉक हो गया है यह टीटी एकदम से टेकन अबाग टेकन अबाग मतलब ही वस सर्प्र और थोड़ी सी देर में वो अपना कंपोशर मेंटेन करके दुबारा हॉस से में आकर बोलता है दादा जी को यूँ आव टॉपीस त्री और तीन रुपे फैर रिमांड करता है उनसे बोलता है कि तुमारे पास एक डॉग है यह जो बंदर तुमारे पास है ऐसा नहीं बोल सब्सक्राइब मतलब एक ऐसा जबार जिसके चार पैर हों जानवर भी तो बोलते दानली ने खोब जोड लगा समझाने कि यह मंकिशु नी screensher कुए नहीं है यह ईसा जानली इसके चार पैर, उसके तो दो हाथ हैं, दो पैर हैं, लेकिन टीटी ने नहीं माना, टीटी ने रूल किया, कि ये एक डॉग है, और इसका तीन रुपे फैर तुम्हें देना पड़ेगा, दादनी ने वो तीन रुपे फैर दिया, और फिर घुसे में आका थोड़ा इडियेट हो कि अपनी पॉकिट से वो पैट टॉट इस वो कच्वा भी निकाल लिया, जो उनके पास एक और पैट था ना, वो ऐसे निकाल लिया उसको, और पैट टॉट इसको दिखाते बोलते हैं, जब आप सारे जानवरों के लिए टिकेट ले रहे हो, तो क्या इसका भी लोग है, टॉ पे वापस फाइनली आए, घर पे आने के बाद, अब दादी जी के सामने बात खुल गई, और दादी जी ने टोटो को घर का एक मेंबर की तरह एक्सेप्ट कर लिया, कि चल ठीक है, एक और सही, ठीक है, टोटो को जो है, as a member in the family, as a member in the whole group, एक्सेप्ट कर लिया, जू में और भी members थे, टोटो accepted by grandma, अब क्या होता है, टोटो को रहने के लिए एक नहीं जगा दी जाती है, इनका एक डंकी भी था, डंकी जिसका नाम था, ना, तो ना जहाँ एक अस्तबल, एक स्टेबल था, जहाँ पर ना रह रहा था, अस्तबल उसी घर में, उस जगा इसके साथ रखा गया, इसको, टोटो को, अब दादाजी रात को चेक करने के लिए गए कि टोटो ठी ठाक तो है ना, तो भाई साब एक amazing scene इनको दिखा दादाजी को, क्या scene था वो, कि ये जो टोटो है ना, टोटो तो दिखाई नहीं, ये जो, क्या बोलते हैं, मंकी ना ना, ये पु टोटो है ना, ये उस हेल्टर को ऐसे खीच रहा था, और वहीं सामने रखा जो भूसा था, उससे दूर भाग रहा था, पता नहीं क्यूं, ऐसे दूर भाग रहा था, और उस हेल्टर को खीच रहा था, इसे यूं, पता नहीं क्यूं, दादी को समझ नहीं आए, तो उसने क हआब हमारा ने निखल के आया वहां से एंडम से और देखा आज ने कांने ने के रिखा कान आ शुर्पाइब काथ सब्सक्राब करता पीछे-पीछे की तरफ हैं और इसके बाद ने इसको अलग करना पड़ा अवहां से नाना से और नाना के और इसकी कभी दोस्ति नहीं हुई यह जो डंकी है और इस टोटो इनकी कभी दोस्ति यारी हुई ही ने कैसे होती है पहली रात को काठा है उसने आगे देखते हैं चलो अब डादा यह जो टोटो है इसके घर में इसके लिए एक special provision क्या करती दादी क्य कि इसको नाना बड़ा पसंता तो सर्दियों में इसके नाने के लिए एक बड़े से bowl में इसको गरम पानी दिया करती थी खूब सारा जिसमें इसका नाने का जो tradition दाना वो अलगी style करता अब यह क्या करता था पहले उस बड़े से bowl में पानी चेक करता था ऐसे finger dip करके कि गर अगर वो ठीक था गरम है तो उसमें पहले एक पैर डालता फिर दूसरा पैर डालता और पिर राम राम से अपनी पूरी बाड़ी डिप कर लेता सिर्फ गर्दन बाहर रहती यह जो चेक करने वाला system था यह इसने एक बार राइटर को करते देखा था इसलिए उससे पिक कर जर्मास खतम हो जाती थी अच्छी देर तक नहा लेता था उसमें तो यह उठता था सीधा और किचन में दौरता था वहाँ पे किचन फायर के पास जाके खड़ायाता था अपने आपको ड्राइग करने के लिए अपने आपको सुखाने के लिए मस्त था यह बंदर कमाल के वारती है कि पूरे कारिक्रम में आगर किसी ने भी इसकी तरफ देखके हस दिया तो यह जो टोटो सहाम थे ना नराज हो जाते थे और मना कर देतें कि हम नहेंगे नहाने से मना कर देति मतलब हम देखो इनकी कलाकारी इतनी ऊची नहाकत है फिद्जा की इतना ज्यादा कोड़ की किचन में जा रहा है पानी सुखाने के लिए अगर कोई देख के हस दे तो फैल जाते है दिवाजदाब की बस अब हम नाएंगे नी ऐसा यह वाला था इनका नहाने का ट्रडिशन बेसिकली ठीक है अब एक और इंसिडेंट बताया गया इनके बारे में वह स्पेशल और ठीशन बॉलता है वह सक तोटो का दिमांग का कुछ यादे डेवलप्त था क्युंकि इसको पूरे दिन कुछ ना कुछ ऐसा उल साल्टा बूलता करते रहनाहीं था जिस्टे से एक किस्सा बताए गया और क्या करता था ये को और और क्या करता था एक बारी क्या हुआ तोटो निर्ली सक्षिडिर इन बॉइलिंग इंसेल्फ अलाइव तोटो जो है लगबग अपने आपको कम्प्लीटली बॉइल करता करता पर ही देता अपने आपको बॉइल लेकिन बच गया बाइदवे कोई बोल रहा है इंग्लिश बोल दू निरतु सरोज मैं एक स्टोरी आपको निरेट कर रहा हूँ and I can very well narrate it in English as well I don't have a problem the thing is अगर आप उस स्टोरी को समझे नहीं तो आप मुझे फिर से बोलो कि हिंदी में समझा दू and there are a lot of people here जिनको expectation यह है कि स्टोरी एक बड़ी समझ में आजा है फिर आप उसको translate कर लेना तो अगर आपको English में स्टोरी सुन लिए है मुझे एक बड़ी thumbs up करके बता दो सब लोग I'll narrate the whole story in English that's not a problem at all अभी goal यह है कि आपको पहले स्टोरी समझा दू और जब question answer discuss करेंगे तो उनको English में discuss कर लेंगे ताकि आप story भी समझ जाओ और question answer exam में कैसे लिखने है यह भी समझ जाओ थोड़ी English भी बोल दो करके मुझे लगा toned है आपका थोड़ा सा so be very careful in putting out anything that you say ठीक है ठीक है ठीक है चल रहा है जासा वैसे लिए लिए मतलब थी तो I hope जिसने बोला था उसको answer मिल गया हो अपना की कैसे सुननी है स्टोरी उनको anyway चलो तो एक एक दिन क्या होता है कि किचन में एक kettle रखी होती है बड़ी सी kettle काफी सारे लोगों के लिए चाय बनाने के लिए तोटो वहां पहुंचता है किचन के में जो kettle रखी होती है उससे धक्कन अटाता है उसमें हाथ दुबोता और देखता है कि यार यह तो पानी बिल्कुल सही हमाँ सही गरम है इसमें तो नहीं जा सकता है कि उस kettle के अंदर एक पैर दूसरा पैर राम से घुजक और सिर्फ गर्दन बहार लटकी हुई है वो kettle जिसमें पानी रखा गया चाय बनाने के लिए रिमाइंड यू उसमें इसका गर्दन बस बाहर ऐसे लटकी हुई है तोटो पड़े हैं से तोटो साब उसके अंदर उसके अंदर पानी जब तक गरम था ठीक ठाक बिल्कुल थोड़ा नॉर्मल सा वो जो पानी जब तक ठीकता गरम था बस तब तक तो इसको आनन्द आता रहा अब जैसी पानी उपल नहीं है अब जैसे पानी उपला तो यह बाहर निकलने की कुश्च करें उस केटल और उसको ऐसे का ऐसा वहां से ना निकालती यह किस्सा था इंसिदेंट था जब लगबग अपने आपको बॉइली कर लिया मज़दार वंदर था यह इसके किस्से मज़दार थे अब इसके बाद बताया गया है वही वाला बात हमेशा तो यह चीजों को फारता रहता था और जो अंकल आंटी होती थी उनका कपड़ा यह पकरता था और उसमें छेद कर देता था मतलब यह कुछ नुखसान का तरह था और इसमें लास्ट जो वहा था नुकसान वह क्या हुआ था लंच टाइम का समय था जहां पर उस दिन घर में पुलाव बना था और इनके घर में ज अब वहां पर क्या हुआ यह जो दादी माँ है एक आंटी घुसी माँ इस पुलाव को शुटाने के लिए तो एक दम से उनके मुँपे आके गलास लगा पानी से बरा हुआ वो अँटी जो पुलाव से पुलाव को बचाने गए थी इस बंदर से, उनके मुपे पहक के मा रहा अने पानी का वे गलास, invite लगा मुपे आगे वे बार और उसके बाद ये जो जो ग्राइंड, इसने वो डिश उठाई और विंडो से नीचे उतर गया अब भार इन्होंने विंडो से जाका तो देखा कि वहीं बराबर में एक जैक्फूट का पेड़ था जैक्फूट मतलब कठल एक कठर का पेड़ था उस कठल के पेड़ पे बैठा हुआ था और एक-एक दाना अराम-अराम से खा रहा था पुलाओ का पुरा आनंद लेके मज़े से दुपहर से शाम होगे इसका खतम ना होके देवो पुलाओ खैर जब खतम हुआ तो इसने क्या अगर वो जो डिश है ना उसको यूँ फैक के मारा नीचे क्यों क्यों कि दादी जो थी ना ग्रैंड मा उन्होंने इसको थोड़ा सा परिशान किया था उनको स्पाइट करने के लिए उनको सिर्फ चिडाने के लिए इसने उस दिश को नीचे फैक के मारा और जैसी वो टूटी ना कई सारे पीशेस में एकदम से बड़ी जोर के ऐसे कुद कूद के हसने लगा मस्त बंदा था उनको चड़ा इसने आसे ही पूरा अब इसके बाद क्या होता है इसके बाद दादजी को बच्चों को बड़ी फैमिली को तो यह समझ में आई चुका था लेकिन इस बार दादजी को भी समझ में आ गया, कि ये बंदर हमारे साथ तोटो जोया, वो रहतो नहीं सकता है क्योंकि इनकी family थी इनकी family was not a very well off family इनकी family बहुत रहीस family नहीं थी ये जो occasionally, अक्सर, not occasionally बढ़कि frequently, इनके घर में कभी परदा फार देता था कभी कुछ बरतन तोड़ देता था कभी किसी की साड़ी में छेद कर देता था ये जो नुकसान ये कर रहा था ये इस तरह की frequent losses इनकी family बेर नहीं कर सकती थी बहुत रहीस नहीं थे तो इनको ये realize हुआ कि आरे हम रखतो नहीं सकते इस तोटो को अपने साथ इसलिए दादज ने एक decision लिया कि उन्होंने क्या करा उसी तांगा ड्राइवर से जिससे इसे पांच रुपे में खरीद था उसको वापस तीन रुपे में इसको बेच दिया ये है आपकी स्टोरी टोटो दे अडवेंचरस आपकी डिटेल समरी इसके questions डिसकस करते हैं इसके बाद और आप से भी जानना चाहूँगा साथ-साथ कि आपने इस lesson से क्या message लिया समझ में आया? अच्छे समझ में आया होगा यह तिंग मुझे लगता है Parents are most important than anything आप पिछले chapter पर वो शायद बच्ची अभी है मज़ा आ गया साथ, thank you so much मुझे भी बहुत मज़ा आया है lesson मैं हमेशा enjoy करता हूँ ऐसे पनाते हुए भी, पढते हुए भी हाँ दो चीजे समझ में आती है एक तो यह कि आपको पता है हर जानवर का ना behavior अलग होता है तो अगर आप किसी जानवर को as a pet लेना चाहते हो, आप किसी जानवर को domesticate करना चाहते हो you should know about them आप फिर यह decide करना चाहिए कि उनको domesticate करना है कि नहीं करना है क्योंकि जानवर अलग अलग तरीके अगता होता है क्लियर होगा बिल्कुली आप लोग को message यह है कि अगर आपको किसी जानवर को domesticate करना है तो पहले उसके बारे मैं अच्छे से जान लीजिए because शायद आपको जानके पतल जाए कि यार इसको तो मैं पाली नहीं पाऊंगा domesticate नहीं हो सकता है वाला जानवर ठीक है कुछ questions है उनको discuss करते है जल्दी से बटावट से बताईए जी बताए तो अभी message यह moral बताए न स्टोरी का क्या है जानवर की अलग-अलग qualities होती है अलग-अलग तरीके से behave करते है तो इसलिए अस जो उनको pet as pet रखना चाहते हैं उनको हमको जान लेना चाहिए कि उनकी क्या quality कैसे वो behave करेंगे और फिर उसके बाद decide करना चाहिए कि इनको domesticate करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए one must behave responsibly in a good environment ना अच्छा बंदर को कैसे समझाओगे वाद भाई है न चोटा एक ऐसा जीव है जुसके अंदर ऐसा मतलब वो civil नहीं है वो fine okay how does toto come to grandfather's private zoo टो कैसे grandfather की private zoo में आता है private किसी का birthday आज happy birthday to you meet parmar और बाकी लोग भी जिनका birthday है very very happy birthday to you आप बहुत कुछ अच्छा करें okay how does toto come to grandfather's private zoo जल्दी से बताओ किसने बोला by tanga driver लेकिन पूरी बात बता दो न तो एक tanga driver था जिसने इसको एक ऐसी जगा बांदा हुआ था जहां पर यह out of place लग रहा था basically feeding trough के सामने बांदा हुआ था एक red feeding trough के सामने जहां यह he was looking completely out of place so therefore dadaji decided to get him in his private zoo collection for five rupees यह आपांसर देंगे इसमें next है toto was a pretty monkey in what sense is toto pretty toto एक खुबसूरत monkey था किस sense में हो है pretty खुबसूरत है तो इसमें आप बोलेंगे toto was a beautiful creature he had bright eyes in which mischief shine मतलब ऐसा लगता था उसके आउंके में जैसे शरारत जलक रही है साथ-साथ आप बताएंगे he had deep-set eyebrows उसके साथ आप बताएंगे that he had pearly white teeth his hands had been dried up as if pickles as are as pickles are dried in sun but they were very quick and wicked उसके हाथ बड़े quick और wicked थे साथ-साथ आप बताएंगे he had a tail which added to his beauty और ये बात दादाजी मानते थे इसलिए आप mention कर सकते हैं that he had a tail which added to his overall beauty and it also acted as his third hand उसके तीसरे हाथ का काम करता था ये भी आप बताओ next है why does grandfather take toto to saharanपूर and how दादाजी grandfather जो है वो toto को saharanपूर क्यों ले जाते हैं और कैसे ले जाते हैं वहाँ उसने कोहराम मचा दिया दे he did not let any of the other animals sleep in night उसने बाकी जानवर जोंसे किसी को भी रात को सोने नहीं दिया therefore दादाजी decided to take him to saharanपूर where he had to collect his pension ये हो गया why का reason अब how कैसे तो आप इसमें पताएंगे कि दादाजी जो है वो उन्होंने canvas big black canvas bag arrange किया जिसके अंदर उन्हें straw डाला नीचे और उपर उन्हेंने टोटो को बिठा दिया और उसको बंद कर दिया और उसको ऐसे ही वो ले के चले गए train के अंदर why does a ticket collector insist on calling टोटो a dog ये question आपको directly answer book में नहीं मिलेगा लेकिन between the line समझना होगा ticket collector ऐसा जोर क्यों दिया इस बात पे कि टोटो को उसने डॉग ही बोला जबकि वो नहीं था डॉग तो ऐसा इसलिए बोला उसने क्योंकि उस टाइम पे रेलवे में एक सिस्टम था कि आप जानवरों को पहले तो लही जाए नहीं सकते सिर्फ डॉग अलाउड था और और जानवर बोलता तो उसका तो अलाव मतलब उसकी रिकॉगनेशन इने रेलवे में उसके लिए टिकेट नहीं मांग सकता पिर वह तो उसको डॉग बोलकि उसका टिकेट लेना चाहता था टीसी इस वेसे उसको डॉग बोल दिया नेक्स्ट है हाव ड़स टोटो टेक पानी गरम तो नहीं है फिर एक पैर डालता था पिर दूसरा डालता था फिर पूरी बोडी धे-द्डिप कर लेता था एंटल युवस ही वस नेक डीप इन वाटर जब तक उसका नेक तक पानी नहीं आ जाता था और ऐसी मजे करता था ठीक है वेराज लाई टू तो यह औस से सीखा उसने यह उसने सीखा राइटर से राइटर को उसने एक दिन ऐसी पानी चेक करते होए देखा था तो उसने वहां से पिक कर लिया उससे how does toto almost boil himself alive, toto ने लग बग आपने आपको कैसे alive boil कर लिया तो इस में आप बताएंगे किछन वाला किस्सा, जहां पर हो, केटल में, he got into the kettle of boiling water, almost dipped, he completely dipped himself in the water, and thereafter, उसके बाद क्या होता है, उसके बाद, he keeps hopping in the water, वो जंप करता रहता है, पानी में, because it starts to boil, and जैसी खड़ा होता है, the weather outside is very cold, therefore, it sits again in the water, in this entire quest, he keeps hopping, until grandma arrives, जब तक grandma नहीं आती, तब तक ऐसी कुटा रहता है, basically, ठीक है, यह answer बना है इसका, यह था वो किस्सा, जब जगा दादी जी आती है, उसको फिर फाइनली बहार निकालती है, उसको बचा लेती है, almost boil होने से, next है, why does the author say, toto was not the sort of pet, who we could keep for long, author असब क्यों बोलता है, कि toto ऐसा pet नहीं था, जिसको हम ज़ादा लंबे समयतक अपने साथ रखते, simply because, यह जो pet है, toto है, वो, इतना ज़ादा शरारती है, that he keeps doing one or the other thing, जिसके वैसे इनको loss होता है, कभी एक परदे फार देता है, कभी एक कपडे फार देता है, कभी एक बरतन तोड़ देता है, तो यह इस तरह के frequent losses, they could not bear, the family of author could not bear, because they were not very well-to-do, वो बड़े well-off या well-to-do family से बिलॉंग नहीं करते थे, बहुत रहीस नहीं थे, इसलिए इस तरह के frequent losses, यह बरदाश्ट नहीं कर सकते हैं, इसको आप as a homework attempt करेगा, मैं चल रहा हूँ, आगे अगले question की तरह, यह आपका homework है, next देखते हैं, ईश्वरन्द स्टोरी टेलर, क्या मज़ेदार कहानी है यह, ईश्वरन्द स्टोरी टेलर, इसकी तरफ चलते हैं, clear है यह वाला पार्ट, फटावट से, जिसका नाम क्या है, ईश्वरन्द स्टोरी टेलर, ईश्वरन्द नहीं नाम है मतलब, बहुत बढ़िया master स्टोरी टेलर है, यह इतना बढ़िया था आपने craft में, कि listener would end up in believing the story, इतनी बढ़िया तरीके से कहानी सुनाता था, चाहे उसमें जूट बोल दे, चाहे सच बोल दे, कि सामने सुन जो रहाता ना, कहानी वो इसकी कहानी को सची माल लेता था, और enjoy करता था थरोली इसकी कहानी को, तो ऐसे एक बंदे की कहानी है, जिसका नाम है ईश्वरन्द, इतना initial context है, आप चलिए स्टार्ट करते हैं स्टॉरी को, ओके, तो जो स्टॉरी है, इस थोड़ी से लेंदी सी स्टॉरी है, लेकिन इसको ध्यान से सुनेगा, मज़दार स्टॉरी है, ऐनिवे, ओके, स्टॉरी, ये जो स्टॉरी थी, ये इश्वरन्द की पूरी स्टॉरी हम सुनेंगे, वो असल में महेंदर नाम का एक बंदा था, जिसने एक जर्नलिस्ट गनेश को सुनाई थी, ये स्टॉरी, महेंदर नाम के एक बंदे ने, जिसका अभी मैं परिचर भी आपको दूँगा, और कौन था महेंदर, उसने गनेश नाम के एक जर्नलिस्ट को सुनाई थी, यंग गाये को सुनाई थी, क्या स्टॉरी है सुनते हैं चलिए, तो पहले महेंदर जान लेते हैं कौन है, महेंदर कौन है, जूनियर सुपरवाइजर एक फर्म, एक यंग बंदा है, बैचलर है ये, इसकी शादी अभी तक नहीं हुई है, ये एक जूनियर सुपरवाइजर है एक फर्म के अंदर, और ऐसी फर्म है वो, जो की यूजुली लोगों को, जहाँ पर भी कंस्ट्रक्शन का काम चल रहा होता है, अगर वहाँ पर किसी सुपरवाइजर की जरूत है, तो सुपरवाइजर देते हैं ये, इन्होंने अपनी कंस्ट्रक्शन बहुत सारे सुपरवाइजर को लिया हुआ है, और जहाँ पर भी कोई कंस्ट्रक्शन चल रही होती है, अगर वहां पर किसी supervisor की जरूत होती है तो एक contract बेस पर supervisor provide कर देती है company clear होगा इतना अब किस तरह की construction चाहे दाम्स हो चाहे factory हो चाहे bridges हो कैसी भी construction चल रही हो यह supervisor provide कर सकते थे महंदर का क्या काम था महंदर का काम था keep an eye on the activities at the work side उसका काम था कि जो work side जहां पर भी इसको duty मिली है supervise करने की वहाँ नजर रखे चीज़ों पर activities पर इसी वज़ासे क्योंकि इसकी अलगलग construction site पर अलगलग time पर इसकी duty लगती रहती थी इसलिए एक जगा से दूसरी जगा move करता रहता था जैसा इसको कंपरी से order मिलता था अब चाहे वो coal mines हो चाहे रेलवे बिज हो चाहे एक chemical plant हो कहीं भी construction होता था महिंदर तुरांत महास से एक जगा से दुसरी जगा shift कर जाता था महिंदर की personal info दी गई आपको अब कि वह एक bachelor था उसकी जरूरते बड़ी सिंपल थी और वह कहीं भी adjustable कर लेता था चाहे कितनी difficult situation हो उसमें बड़ी easily adjust कर लेता था महिंदर चाहे वह एक ill equipped circuit house हो circuit house होता है guest house एक government guest house होता है उसको आप circuit house बोलते है ill equipped मतलब चाहे कि एक ऐसा guest house हो जहां पर इंतिजाम अच्छा ना हो चाहे एक makeshift canvas tent हो चाहे कि ऐसा canvas tent हो canvas का बना हुआ tent कपड़े का बना हुआ tent हो जो बस काम चला हो वह makeshift मतलब काम चलाओ in the middle of a stone query stone query के बीच में stone query क्या होता है तो basically ऐसी खदान जहां से पत्थर निकाले जाए बैसलर मतलब ऐसा इंसान जिसकी शादी अभी तक ना हुई हो तो बच्चे एक stone query क्या होता है stone query क्या होता है जैसे कि एक ऐसी जगा जहां से पत्थरों को खोद के निकाला जाए और उनको sell किया जाए कुछ अध्या का माइन जैसा मान से मैटल्स वगरा निकलते हैं कुछ यह अच्छा पत्थर निकलता है कीमती पत्थर माइन के अंदर से ऐसी stone query के अंदर से stone निकाल आता है बेचने के लिए ओके अब ऐसा बताया है कि मैंदर बेशक्स से बड़ा simple सा इंसान था और उसकी जुरूत बहुत limited थी कहीं भी adjust कर जाता था लेकिन उसके पास एक एसेट था उसके पास एक valuable चीज थी वह चीज इंसान के form में थी क्या वो थी उसका cook ईश्वरन उसका जो cook था ईश्वरन वो बड़ी कीमती चीज थी उसके लिए क्योंकि ईश्वरन जो है जहाँ पे भी महिंदर की posting होती थी वहाँ चुप-चाप उसके पीछे चल देता था पीछे-पीछे मतलब वहीं जहाँ पे महिंदर की job लगी है अब नह के लिए cook करता था wash करता था कपड़े उसके रात में उसके साथ chat करताथा मतलब यह सात में रहते थे तो इसका जो भी काम होता था वो सारा करता था इस तरह इंफाक्ट रात में उसके साथ बातचीत करता था उसको कहानी भी सुनाता था could weave endless stories and anecdotes at various subjects, इसकी एक quality भी यह थी कि ये किसी भी topic पे, किसी भी subject पे बड़ी सारी कहानी वीव कर सकता था बड़ी सारी कहानी दच सकता था anecdotes मतलब किस से, किस से भी दच सकता था इसकी एक और amazing quality बताई गई है इसकी amazing quality यह थी to produce vegetables and cooking ingredients out of nowhere in a place with no shops visible एक ऐसी जगा जहाँ पर कोई दुकान द्वा नहीं हो वहाँ पर यह तुरंत पतानी कहां से सबजियां और vegetables, sorry, vegetables और cooking ingredients, cook करने के लिए जो भी समान चाहिए, वो सब पतानी कहां से एकदम से इंतराम कर देता, ऐसी जगा जहाँ कुछ भी नहीं हो पास, कहीं नहीं जगा इसकी जॉब लगी, वहाँ पर आसपास कोई market नहीं है, लेकिन पतानी कहां से इश्वरन लेके आया, ताता सबजी और बनाने का सामान साथ, उसके साथ साथ बो लगया है, यहां पर सिर्फ एक जिंक की शीट का शेल्टर हो, जिंक शीट शेल्टर मतलब आप लोगो ने देखा होगा, सिलवर से कलर का एक चोड़ा डबा, कैब इन बना हो, बस बहाँ पर ऐसे जगा माल लो पहुँचे है, उस जगा भी ईश्वरन एक घंटे के अंदर सबजी का ब इंतिराम कर देगा, और सबस जी को बना भी देगा, यह पता नहीं कैसे कर लेता था, यह आपको बताया गया है, जादू ही तरीका से कुछ ऐसा कर देता था, नोट लिटरल यह मतलब, ऐसा लिटरल मतलब नहीं है, बट यह आपके लिए छोड़ा गया, उपन एंडिड था, tidy up मतलब clean, पहले तको clean करता थ, फिर इसको close जो थे, उसके उनको साफ करता था, फिर उसके बाद एक QUIt मही बान लीता था ना था मस्त और नहाते नहाते जो buckets अपने उपर नहाते नंहाते जो कई सारी बालटी-पानी अपने सिर्फ पेडलता था एशे बालटी-पानी डालते वे एक polarization recite करते रहता था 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 स्विज बोलते तमिल थ्रिलर, कुछ ऐसे तमिल की किताबे पढ़ता था जो की जिनमें थ्रिलर हो कोई कोई सस्पेंस वाली स्टोरी उस बहुती बड़ी स्टोरी यह होती थी 100-100 पेजिस की और इनके अंदर जो imaginative description होता था मतलब क्या खोब सुरे तरीके से describe किया था था इनके अंदर characters को और साथ-साथ story का जो angle होता था था story रहे चलती थी वो भी बड़ा मस्त होता था narrative बहुत अच्छा होता था story का उसकी जो अपनी stories वो cook करता था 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 इश्वनेंदर story teller बोला गया इसको वो भी इन कहानियों से thriller कहानिया उनसे बहुत ज़्यादा influence थी क्यों क्योंकि वो हर कहानिया हर बात जो नरेट कर रहा होता था लोगों को उसमें वो यह चाहता था कि वो उसको suspense का element लेकिया है और ending कुछ ऐसी हो जो कि बिलकुल निरा लियो मतलब मज़दा तरीके से कुछ अपनी कहानिया भी ऐसी thriller बना लेता था वो जैसे example बताये गया है कि अगर उसको यह बोलना होता था था that instead of saying that he had come across a pruded tree यह बोलने के जगा कि उसने highway पे उख़डा हुआ पेड़ देखा है वो अपनी आखों को ऐसे चड़ाता था हाथों को ऐसे बढ़ाता था और बोलता था the root was deserted and I was all sorry the road was deserted road अकेला था and I was all alone deserted मतलब road पे कोई निए था suddenly I spotted something that looked like an enormous bushy beast lying sprawled across the road तुरंधी मैंने एक ऐसा बहुत ही बड़ा enormous मतलब huge बहुत ही बड़ा bushy मतलब जिसके बहुत ज़्यादा बालो बीस मतलब animal मैंने एक बहुत ही बड़ा बालो वाला जानवर देखा जो की पड़ा हुआ था वहाँ रोड पे फैला हुआ I was half inclined to turn and go back but as I came closer I saw that it was a fallen tree with its dry branches spread out तो बोलते हैं मैं लगबग कोशिश थी मेरी कि मैं half inclined मतलब मेरा ऐसा मन था कि मैं मुड़ जाओ आपस वहाँ पर ना जाओ उसकी तरफ लेकिन जैसे ही मैं उसकी तरफ बड़ा तो मैंने देखा ये कोई beast नहीं कोई animal नहीं है ये तो एक पेड है जो की पड़ा हुआ है और इसकी जो dry branches हैं वो फैली हुई है बस एक चोटी सी बात बोलने के लिए भी वो बड़ा प्रक्रा suspense बनाता था बेसिकली इश्वरन सिमाजनेटिव स्टेश एंटरेंड महेंदरा इश्वरन की जो एक कहानिया थी चाहे वो सच्ची थी चाहे जूटी थी इश्वरन ये सारी कहानिया महेंदर के लिए बड़ी entertaining होती थी इसलिए वो उनको मजे से सुनता था बिना किसी judgment के बिना किसको judge करे इंकलाइन मतलब जुकाओ मतलब मैं आज बाहर जाने के लिए मेरा जुकाओ मेरा मन है अब story of Tusker आपको बताते है तो इश्वरन एक दिने कहान ही सुनाता है महेंदर को वो बोलता है the place I come from is famous for timber इश्वरन वोड बिगिन बताता है कि जिस जगह से मैं बिलॉंग करता हूँ वो timber लकडी के लिए बड़ी मुश्वर है वहाँ पे बहुत बड़े-बड़े forest है और उन forest से लकडी को काटा जाता है और उस लकडी को बड़े-बड़े हाकियों की help से trucks में load किया जाता है lorries में load किया जाता है इतना बोलता था और विरिश्वर ने एक और detailed कहानी सुनाता है about a hathi वो बताता है कि एक दिन tusker है एक word यहाँ पर tusker, tusker मतलब elephant only एक दिन इसी जंगल में से एक hathi जो है न वो उस पूरे group से जहाँ पर बाकी hathi थे उनसे निकल जाता है उसका दिमाग में फिर जाता है थोड़ा बहुत किसी कारण से और वो निकल जाता है जंगल से बाहर जंगल से उस जगह से बाहर बेसे लिए जहाँ woods को वो डालते थे लॉरी उसके उपर उस जगह से निकल जाता है और वहीं पर पास में वो जो भी लकडी उसके रास्ते में आती है उसको तोड़ देता है जंगली घास जो आती है उसको तोड़ देता है मतलब तोड़ते फोड़ते वो पूरे एरिया को हिलाते हुए जा रहा है finally वो पहुंचता है उस जंगल के साथ attached एक शहर के किनारे पे बिलकुल जहां से शहर शुड़ू होता है उस highway पे पहुंचता है वो और उस highway पे पहुंचने के बाद जो भी highway पे उसको दिखता है उसको भी testness कर देता है highway पे जो भी fruit sellers की shop है highway पे और भी जो भी चीज़े है roots है, plants है उन सब को खार देता है पूरा शहर जो है वो वहाँ पे जितने भी लोग होते हैं इदर दर ऐसे भागने लगते हैं इदर दर दर के अब ये उसके बाद क्या करता है उसके बाद ये बंदा जो है ये जो हाती है ये पहुंचता है वहीं पे एक school में वहीं पे शहर के अंदर एक school था और यह उसके अंदर दिवार तोड़ के घुझाता है दिवार तोड़ने के भाद स्कोल में अफरा तफिर हैते हैं जितने भी बच्चें को सारे इतने सेसे स्टाफ है वो सब छफ़त के ऊपर पहुंच जाते हैं यह जो हाती इतने में क्या करता है यह जो हाती है यह उस स्कूल के अंदर ग्राउन आ उसमें जो फुटबॉल का पोस्ट था उसको उखार देता है जो वाल उल का हम च़र बाँ सब गहां चाहे है बड़े खतर नाक तरीके से सब ड़ा होते है शहर में भी कोई दिखनी दा इंसान जा ऐसा लगता है जैसे कोई है यह नहीं इस कहानी सुना रहा है बाइदवे उसी कहानी में बोल रहा हूं ठीक है उस कहानी में आगे क्या होता है तो यह बोलता है इस्वरन की भाई मैं अपने टीचर के साथ यह पुरा दृश्य उपर से देख रहा था स्कूल की छट से पता नहीं मुझे क्या हुआ मैंने अपने टीचर से उसकी केन चीनी केन क्या होता है वो जो स्टिक वॉक करने के लिए इसको केन बोलते हैं केन तो कहता है मैंने अपने टीचर से केन चीनी और उसके साथ उसको पकड़ा और नीचे चला गया जहां आती था, खुले ground में हाती जो उसकी सूंड में एक डाली थी, उसने मेरी तरफ यू फैक के मारी गुस्टे से मेरी तरफ देखा, अपने पैर को यू जमीन पे मारा, और मेरी तरफ आने ही वाला था गुस्टे से इतने में मैंने सारी हिम्मत, ताकत, इकट्टा करी अपनी, और हाती को उसके तीसरे नेल पे, उसके पैर के तीसरे, 1, 2, 3 तीसरे नेल पे, एक दम से उस लकडी से तीरी से मार दिया, वाक कर दिया हाती पहले तो हैरत में आया स्टंड था, एक सेकंड के लिए सर्प्राइज था, फिर उसकी पूरी बाड़ी उपर से लेके नीचे तक शिवर करने लगी और फिर वो कोलाप्स कर गया, गिर गया ऐसी कहानी उसने सुनाई महिंदर को अच्छा कहानी जब सुना रहा था ना ये, ये बाच जब उसने सुनाई, तो महिंदर साचारता कि आगे क्या हुआ जानना लेकिन इश्वर ने इतने में खड़ा होता है और बोलता है कि मालिक मैं जरा अंदर खाना गरम करके आ जाता हूँ उठता है, जाता है और महिंदर को को एक would Nuri doctor, एक जानवरों के डॉक्टर को बुलाना पड़ता है और दो दिन बाद ये, एक महावत, उसका महाउट उसको ले जाता हा जंगल में वापस तो महिंदर कहता है भाई तूने ये कैसे कर पाया कि तू इतने बड़े जानवर को तुने गिरा दिया ये कैसे किया तुने तो कहता है मैंने इसके बारे में पढ़ा था कहीं इसको या तो कराटे या जूजिट्सू बोलते हैं सम काइंड ओफ आर्ट एंशेंट आर्टे जापनीज जिसमें क्या होता है आपका नर्वेस सिस्टम पैरलाइज गया था थोड़ी दिर के लिए क्या क्या मतलब भी कुछ भी बोलता था असल में बनता कहानी पकाता था लेकिन महेंदर इस पॉइंट बोला गया है कि महेंदर इसकी कहानी को जज़ नहीं करता था इश्वरन सीम टू मेक अफ़ एक अप्सेंस ऑफ टीवी और इतने अच्छे तरीके से कहानी सुनाता था और उनको एंजॉइ भी करता था महेंदर इतने इतना बढ़िया तरीके से ऐसा करता था कि इतना एंगेज करके रखता था यह महेंदर को टीवी की जरूत नहीं पढ करता था क्योंकि आप इश्वरन था जो कि मज़दार कहानिया सुनाता था अब एक दिन क्या होता है इश्वरन महेंदर से कहता है कि चलो आपके लिए एक अच्छा सा डिनर बनाया जाए आज, Sir, can I make something for dinner tonight, Sir? तो request करता है महिंदर से कि क्या आज मैं अच्छा से कुछ डिनर है बना सकता हूँ? आज एक साथ साथ बनाता है कि आज एक बड़ा auspicious शुब दिन है, auspicious day है, और एक tradition है हमारा, जिसके according, आज हम कुछ बड़ी अच्छी delicacies, मतलब बड़ी अच्छे से कुछ अच्छे-च्छी dishes बनाते हैं, बड़ी delicious, to feed the spirit of the ancestors, हमारे पूरवजो की आत्मों को feed करने के लिए, शायद आप मान सकते हैं हिंदू mythology में श्राद के दिन होते हैं, जहाँ पर ऐसा मानते हैं कि सारे ancestors उनके लिए खाना बना बना जाता है, कुछ अच्छ तक ऐसा मान सकते, आपते बोलता है कि हमारे tradition के according, आज के दिन बड़े अच्छी से dishes बनाई जाती हैं, हमारे पूरवजो के लिए, तो महिंदर बोलता है कि हाँ बनाओ, तो ये क्या बड़ा delicious खाना बनाता है, उस दिन और महिंदर जो है, खाना और delicious खाके बड़ा खुश हो जाता है, इतना खुश कि वो इसके culinary skills, culinary skills, culinary मतलब क्या होता है, तो culinary मतलब होता है cooking, इसके जो cooking skills है उनको compliment भी करता है, इसकी तारीफ भी कर देता है, फिर इश्वरन इस बात से बड़ा खुश होता है, और ना जाने कब वो एक निराला सा किस्सा सुनाने लगता है, ये बता देता है, कि जिस जगह ये रह रहे हैं आभी, वो factory जो है, एक कब्रिस्तान के ओपर बनी हुई है, जैसे ये बात सुनता है, वो बंदा, महिंदर, उसका तो जो आनंद महीं महाल में वो था, अच्छा सा खाना खाने के बाद उससे तुरंद बाहर आ जाता है, उसको तो एकदम से, उसके जमीन खिजा क्याती है, परहों के नीचे से, तो ईश्वरन बोलता है, क्या बोलता है, सुनते हैं चलिए, यूनों सर, इस एंटार फेक्ट्री एरिया वे उक्यूपाइंग वस वन सा बैरियल ग्राउंड, यह जो एरिया हम जहां पर रह रहे हैं, पूरा एक बैरियल ग्राउंड था है, कबरिस्तान था, और आगे बोलता है, कि सर, मुझे तो जब मैं पहले दिन ही आया था ना, उस दिन पता है था, जब मैंने एक human skull, एक इंसान की खोपड़ी पड़ी देखी थी, हाँ, पर मैं तो तभी समझ गया था, कि एरिया जो है, भूतिया है, अभी भी बहुत सारी skulls और bones, मतलब अभी भी ऐसा होता है, कि मुझे कभी ना कभी ऐसा मिलती रहती है, हड्डियां और bones, और skulls, ना जने क्या क्या, अभी एक कहानी सुनान लेगा, यह भी बताने लगा, कि कैसे वो रात को कुछ गोस्ट दिखता था, और और सब गोस्ट से वगरा से तो भी डरता भी नहीं है, लेकिन पूर्णी मा की रात, फुल मून के दिन, जिस दिन चंदरमा पूरा होता है, उस दिन फुल मून की रात में, इसको एक फीमेल गोस्ट दिखती थी, कभी दिखती थी, कभी नहीं दिखती थी, जिसके हाथ में एक फीटस था, फीटस मतलब क्या होता है, एक ऐसा अंडर डिवलप्ट बच्चा, ब्रून जो होता है, बैसिकली, तो प्रेगनेंसी के बाद, प्रेगनेंसी के बाद, मा की पेट में एक फीटस पलता है, जो की फिर बच्ची की शेप लेता है, तो फीटस होता है, उसको आप अंडर डिवलप्ट केट, जो की बाद, कि बाद, जो ऑच्ची के बाद, जो की बाद, जो एक बाद, जो की फिर दहते हैं, जो की बाद, झाल झाल पादर में फादर इंट्रूजन तोड़ा सा आवाज माइक की चली गए थी एक भूतिया स्टोरी के बीच में उके सुनिये फिर आगे स्टोरी क्या होता है तो इश्वरन जो है महिंदर को बता रहोता है कि सर देखिए वैसे मैं भी ड़ता हूं बड़ा जादा लेकिन एक फीमेल घोस्त है जो की पूर्णिमा की रात को मध्य रातरी मिड्नाइट में मुझे कभी-कभी दिखती है और उस लगता है जैसे कि स्केलेटन ने अपने हाथ में फीटस पकड़ा हुआ है स्केलेटन मतलब एक कंकाल ने अपने हाथ में एक ब्रून पकड़ा हुआ है फीटस मतलब एक न्यूबॉर्ण न्यूबॉर्ण नी ब्रून जो की पेट में पलता है ना बच्चा प्रेगरिन अब महिंदर जो है कहां पुड़ता है बिचारा कहां शरीफ आदमी वह जैसी महिंद इश्वरन इस बात को उसको बताता हो इश्वर्ड इश्वर्ण वह एकदम से कहां पजाता है इश्वर्ण को रोक के बोलता है तुम पागल हो इश्वर्ण ऐसा कोई चीज नहीं होती गोस्ट और बूतो जैसी इस अल अफिग्मेंट और इमाजिनेशन यह सब तुम्हारी इमाजिनेशन को कमाल है तुम अपना पेटवर्ड चेक करा अपना सिर्वी चेक करा और ठीक नहीं लग रहे है और इसके बाद वहां से तुरंत निकल जाता है इश्वर्ण उसको उस कमरे से निकल जाता है और जाकर अपने रूम में सोने की त्यारे करता है वह एक्सपेक्ट करता है कि यह डाट सी जो उसने लगाई है इसकी वैसे इश्वर्ण अगले दो-ती दिन तक उससे नराज रहेगा कमाल की बात ही है कि अगले दिन जब वह सुबह उठता है और जाके मिलता है इश्वर्ण से अपने ओफिस निकलने के लिए नाद होके जब वह निकलता है बेसिकली तो इश्वर्ण फिर से वैसे रोज जैसे चेरफल खुश रता है वैसे उसको मिलता है उसको ग्रीट करता अच्छी से उसको उसका लंच थमाता है और वो आफिस निकल जाता है लेकिन इस दिन के बाद से चाये उसने कितनी बादुरी बरी बाद बोली हो महिंदर ने इश्वरन को कि भूत भूत नहीं होते हैं और तुम्हारी सब दिमाग का खयाल खयाली पुलावे वगरा वगरा ल लेकिन यह देखने के लिए कि वहां पर किसी की कोई डार्क शेप्स मूव तो नहीं कर रही अब उसको रात में एक सी ऑफ डागनस विद ट्विंक्लिंग अव लाइच फैक्टरी लेकिन इसको कुछ नहीं दिखता था उसको सिर्फ एक बहुत अंधेरा दिखता था और फूल मून होता था तो इस रात में उसको बड़ा पसंद था चारत्रफ देखना बहार क्योंकि बड़ा अच्छा सा खूबसूरत सा देखता था लेकिन जब से उसने इश्वरन वाला किस्सा सुना था तब से वो पूर्णियमागी रात को बहार नहीं जागता था एक दिन क्या हुआ यह देखते हैं अब एक दिन क्या होता है वन नाइट ही हर्ड लो मोन नियर विंडो एक दिन उसने कर रहा बाहर मोनिंग साउंड सुना किसी के कराने की आवाज सुनी विंडो के बाहर और वो उठ गया पहले तो ही थौट इट वास काट प्रावलिंग महिंदर ने बड़ी देर तक तो खुद को रोका अपने आपसे अपने आपको बाहर देखने से लेकिन फिर नहीं रोक पाया फिर उसने क्या करा विंडो सिल के नेचर से ऐसे यू हलका सा जहांका बाहर क्या दिखा उसको lowering himself to the level of the windowsill he looked out at the window sheet sorry white sheet of moonlight outside there वहां पर not too far away was a dark cloudy form cluttering the bundle जादा दूरी पे नहीं लेकिन थोड़ी ही दूरी पे उसको एक dark cloudy सा कुछ दिखा जिसके हाथ में एक bundle था कुछ पकड़ा हुआ था उस चीज ने महिंद्रा broke into a cold sweat and fell back on the pillow panting महिंद्रा एकदम से बहुत जादर गया उसको पसीना पसीना आ गया काप ने लगा pant करने लगा वो pant करने लगा मतलब half ने लगा और पीछे तक्ये पे गिर गया अपने उसने वो भूत देख लिया था जो उसको initially जिसके वारे में इश्वरण ने बताया था terrified by this ghastly experience बहुत ही दरावने से जो fearful एक्सपीरियंस उसके साथ था इससे बहुत दरा हुआ था लेकिन उसने अपने आपको यह कहा कि समझाया कि शाहिए उसके दिमाग का ही उसके सबकॉंचिस माइंड का एक खयाल है उसके साथ मलब उसके दिमाग ने उसके आद एक ट्रिक महहंदरा जो यह उठता है पूरी दिमागया उसको लगता है कि रात गई बाट गई खाल हो雨 बात और वह वैस यह खयाल कल रात का खतब हो गया वह उठता है सुबह नीचे आता है ऐई माहदरा चुझी तो अफ यॉ और लीड के यृडि जो निकलने के लिए होता है अब प के साथ जो इश्रन रोज उसको इता है उसको ग्रीट करता है गुड मॉर्निंग और बोलता है वाल स्टपिंग आउट इश्रन ग्रीनिंग अंसेड जब यह बहार ही निकल रहा है तो इश्रन हसते बोलता है sir remember the other day when I was telling you about the female ghost with a fetus in its arms you were so angry with me for imagining things आपको याद है जिसके हाथ में फीटस होता है एक चोटा अच्छा होता है ब्रून होता है आप बड़ा गुस्स होए थे मेरे पर कि आपको लगा था कि मैं चीज़े इमाजन कर रहा हूँ well you saw yourself last night I came running hearing the sound of moaning that was coming from your room आपने खोदी उसको कल रात देख लिया मैं तो आपके रूम पे आया था दोड़के जब आपको मैंने अंदर से कराते हुए देखा अंदर से आप जब परेशान होके करा रहे थे तो वो आवाजे सुनके मैं खोदी आ गया था ओपर अचल आप जैसे ही मैंदर ने सुना ना एकदम से उसकी स्पाइन में चल चला गया मतलब उसको डर लगया फिर से बहुत ज़ादा उसने बिना देरी के वो अपने ऑफिस पहुचा एनी पुट डाउन इस पेपर सुनने रिजाइन कर दिया उसने वहाँ से ये डिसाइड ग इसका इंटेपिटेशन अलग अलग लोग अलग तरीके से एज्यूम करते हैं मैं आपसे जानना चाओंगा क्या आपको स्टूरी समझ में आई कोई गराई इश्वरी घोस्ट है सम घर पे अकेले हैं प्लीज मत सना ओके इतना स्कैरी तो आप तो आपने सुनी होगी ना कहा इसवरन जो है मैंद्रा के लिए एक एसेट कैसे आई आपको बताना है तो इसलिए है कि वो उसके लिए कुक करता था उसके कपड़े वाश करता था जहां यह महिंदर जाता था हर जगा उसके साथ साथ जाय करता था यह इस वज़ए से आप कह सकते हैं कि he's an asset how does he shouldn't describe the uprooted tree on the highway what effect does he want to create in his listeners वो uprooted tree को कैसे describe करता था बोलता था है कि एक लार्ज बुशी बीस्ट आपने wings को पहलाए वहाँ पर पड़ा हुआ है ऐसा क्या what is the effect does he want to create in his listeners अपने listeners पे क्या effect create करना आता था था he wanted to thrill his listeners अपने listeners को thrill कर देना चाता था suspense के through suspense create करता था हर does it appear to be plausible वो स्टोरी जो है elephant की वो कैसे सुनाता है तो स्टोरी आपको डीटेल में पहले तो बतानी है कि कैसे उसने बताया कि एक elephant टसकर जो है वहाँ से escape कर गया जंगल से और फिर वो पूरी तबाही मचाते है स्कूल पहुंचता है जहां पर इस वरन फाइनल उसको वाक करत है स्टोरी बिल्कुल भी पॉसिबल है थर्ड हाती को तुमने टोनेल पर वाक करके गिरा दिया पूरा यह स्टोरी बिल्कुल भरोसे मन नहीं लगती है बट इस इन इंट्रस्टिंग स्टोरी नेक्स्ट है वाय ड़स दे ऑथर से दाट ईश्वरन सेम तो बी मोर्दन मेंक अब एपसंस अफ टीवी महिंद्रा लिविंग क्वार्टर जोरी सुनाय करता था कि महिंदर बिल्कुल उसको अन्प्रिटिकली अर एंगेज होके कहानी सुनता था उसकी इन फैक्ट अगर कभी ऐसा होता था कि इस व्यांगी अप्संटे चलाय जाता था तो महिंदर जो है कि यहार कहानी पूरी सुना दो इस वज़े से आप बोल चकते हैं कि टीवी की एपसंट जो है वह यह जो है इस रन पूरी कर रहा था महिंदर के लिए महिंदर बोलता है गोस्ट को यह स्पिरिट को एक फिग्मेंट उसके साथ खुद गया होता है फुल मून नाइट पे तो फुल मून नाइट पे ऐसा होता है कि that he notices a dark cloudy form cluttering a bundle in its hands ऐसा लगता है जैसे कि उसने एक dark cloudy form देखियो जिसके हाथ में एक bundle हो इन शॉर्ट इट लुक्स लाइक अपारेंटली ही हिमसेल्फ साथ गोस्ट इसको बतार था वो खोद इसने देख लिया था क्लियर होगा यह बिल्कुल इसके साथ हम स्टार्ट करते हैं अगली स्टूरी जल्दी से बिकॉज हम शॉर्ट अन टाइम मुझे फटा वट से इसको राप आप करना पड़ेगा तो चलिए स्टार्ट करते हैं इन दा किंग्डम फूल्स बड़ी मज़धार कहानी यह है ईश्वरंद स्टूरी टेलर की तरह ही कुछ-कुछ मान सकते हैं एक रामरोजन साब ने कहानी लिखकी है स्टूरी का टाइटल है बेवकूफों के राज्य में यह कहानी है जहापर Aप देखते हैं जिसको एक राजा बेवकूफ राजा और इसका बेवकूफ मिनिस्टर पिग्मेंट ऑफ इमाजिनेशन नहौन फ्रसाइए एक result ठीक है स्टोरी का moral का यह स्टोरी का कोई moral नहीं है का इंटर्टेनिंग स्टोरी है बस आप इतना समझ सकते हैं फिर भी आपको स्टोरी का message निकालना है तो आप यह लिकाल सकते हो कि आपको किसी बात पर ऐसे बरोसा नहीं कर लेना चाहिए ईश्वरन ने शायद एक prank ठीक है तो यह जो रूल यह जो राज है इन दा किंग्डव फूल्स में आप देखेंगे ऐसा राज है जिसको एक बेवकूफ राजा जिस पर राज करता था और उसका एक बेवकूफ मिनिस्टर उसके साथ राज करता था और यहां सारे उल्टे काम होते हैं इस स्टोरी के बेवकूफों के साथ अच्छे से deal कर सकते हैं, उनको manage कर सकते हैं, इस बात को ये emphasize करती है, चलिए देखते हैं, फैसिसम कोई बोल रहा है क्या होता है, तो फैसिसम मतलब एक belief होता है, जो कि जर्मनी के अंदर नाजिस्ट, नाजी जो लोग थे उनके अंदर था, क्या कि हम मिनिस्टर, तो एक बेवकूफ राजा था, और उसी का बेवकूफ मिनिस्टर था, इन लोगों को लगा, इन लोगों ने एक order पास कर दिया आपने kingdom में, कि आज से दिन रात होगा और रात दिन होगा, उल्टा कर दिया, सब इनको लगा था, सब कुछ normal कैसे चल रहा है, तो उनको टिल करेंगे, जोतेंगे उनने, और रात में उनके सारे बिजनेसेस, स्टार्ट करेंगे, अन्धिरा हो जाने के बाद, और जैसे ही सूरज होगेगा, सारे के सारे लोग सो जाएंगे, ऐसा ही हुआ, और अब बोला, कि अगर ये order लोगों ने नहीं माना, तो उनको सब्सक्राइब को बड़ा खुशी हुए देखके कि उनका प्रोजेक्ट काम्याब हो रहा है क्योंकि ऐसा ही लोग करने लगे थे फिर क्या हुआ एक दिन इस राज्य में गुरू और उसका एक चेला आते हैं और यह दोनों जब राज्य में घूमते हैं दिन में तो इनको स्लीपिंग मतलब लोग तो लोग जानवर भी सो रहे थे इस किंग्डम में दिन में कमाल की बात उनको यह लगी शाम हुई और यहां पर हल चल थोड़ी सी होनी शुरू हुई सब उठे और सब ने अपना काम करना शुरू कर दिया लेकिन इस समय तक गुरू और इस डिसाइपल गुट हंगरी अब शाम होते होते इनके इस गुरू चले को भूख लगने लगी थी भूख लगने के समय यह एक शौप पे पहुँचे और शौप पे जाके इनको पता चला कि इस राज में हर चीज चाहे वो घी हो चावल हो चाहे वीट हो सब कुछ सिर्फ एक डुडू का आता है यह डुडू एक करंसी हुआ करती थी रुपे की एक डुडू का आता है और एक रुपीज में 64 डुडू हुआ करते थे तो इनको पता है कि इस राज में चाहे कुछ भी ले लो सब एक डुडू का आता है तो इनकी मोजगी तो बल्ले-बल्ले होगे इनकी इन लोगों ने खूब पेट भर खाया खूब सारा इन्होंने अपना पेट भर आनंद लिया एवर्धिंग है था सेम कॉस्ट इस वज़े से चाहे वह एक राइस हो चाहे बनाना जो तो इन्होंने खूब सारा लिया खूब सारा खाया लेकिन गुरू के एक रिलाज़ेशन हुआ इस समय पे क्या रिलाज़ेशन हुआ उन्होंने अपने चेले से बोला कि मैं राज्य चोड़के जा रहा हूं क्यों क्योंकि ये लोग जो इस राज्य बहते हैं ये सारे बेवकूफ हैं दिस वांट लास्ट वरी लॉंग और ये जो चल रहा है न सारी चीज़े एक ही कीमत के जास हमें तक चल नहीं पाएगा प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है और तुम ये भ क्यों रुपी काओ ये ये युुनिट होता था जैसे रुपी के पैसे था ऐसी पैसे का डूढू होता था सब यूट इनिवे तो डिसाइपल ने बोला गुरु जी मैं तो नहीं चाहता हो खाना पिना चाता हूं सब कुछ इतना सस्ता है तो गुरुजी ने का ठीक है आप यहीं दो आप डिसाइपल जो है यहीं पर इस राज्य में लगा गुरुजी चलेगा अपने रस्ते इसने चीप फूड खाया और जो भी इसके हाथ लगा घी बनाना वीट राइस खूब सारा इसने घाया पेट भर के क्योंकि सब कुछ बहुत सस्ता था एक रुपय में सब कुछ आ सकता था इस ने खूब सारा खॉया और कूछी सम्य में घर में दिवार तोडते और अंदर घुश जाता है जब वहां से वो लूट रहा होता है सामान जो भी इसको राज्य में मिलना होता है मतलब इस घर के अंदर जो भी सामान इसको मिला चोरी का उसको लूट के जब वापा जा रहा होता है तो जो इसने दिवार तोड़ी थी वो ही दिवार इसके उपर से इसके उपर गिर जाती है ट्रेड करते हुए शिकारी के घर इस व्यापारी के घर गया तो उसके ओपर इसके घर की दीवार गिर गई और हमको लगता है कि यह गुणागार है इसको सजा दो माहराज हमको जस्टिस चाहिए और कुछ monetary हमको compensation भी दे जाए हमको हर्जाना भी दिया जाए मेरे भाई के मरने का तो राजा कहता है बिल्कुल आपको justice दिया जाएगा राजा कहता है बिल्कुल justice आपको सद दिया जाएगा आपको न्याए मिलेगा उस merchant को वियापारी को ले के आओ बहूं यहां पर हर देता देंekt ऐसे पुछता है कि ऐसे ऐसे थो ही जो तमस्क्राइब घर पर एक बंदा आया था क्या तो व्यापारी बोलता है हाँ ऑक भाई हो मेरे घर पर ए까요 चुरी कर ने के लिए और चुरी करते वह उसके पर दिवार गिर गई तो इसलिए वो मर गया तो राजा कहता है बाई वाह जो गिल्टी है जिसने गल्टी करिया उसने अपना गुनाः कबूल कर लिया केस सॉल्व हो गया है गुनाः कबूल कैसे किया कि वह व्यापारी जिसके खलाव शिकायत थी कि उसके घर एक आदमी गुस है उसने सुिकार कर लिया है कि हाँ अमरे लेयर ने जिस मिस्त्री ने बनाई थी उसकी गलती है उसने उसको अच्छे से नहीं बनाया वो कमजोर रह गई और कमजोर रह गई इस वैसे वो जब आदम मेरे घर आया उसके ओपर गिर गई तो राजा कहता है बिल्कुल सही बात है उस ब्रिक लेयर को बुलाओ तो यह जो व्याप अरिया है बोलता है ब्रिक लेयर में तो जो था वह बुजर्ग हो चुका होगा यह जो दिवार मैरे पता जी के टाइमपर बनी थी तो राजा उसको मुल्य को पएश किया जाए ब्रिक लेयर आता है बॉँक्ल strengthened राजा पूंश्था थी वो बनाई जरूर थी मैंने लेकिन एक हमजोर रहे किसे मेरी कलती ने क्योंकि उसी समय पर जिस महले में जिस गली में दिवार बना रहा था उस जगह पर एक लड़की एक डांसिंग गर्ल पैरों में पाजे पहन कर एंकलेट्स पहन कर बार-बार वहां से आ जा रही थी ज अब तो बुजर्ग होगी लेकिन मुझे पता है वो कहा है उसको बुला जाता है उसको पेश कियाता है कोट में डांसिंग गल से क्या तुम उस गली से बार-बार वाक कर रही थी जिससे जहां पर यह प्रिक्लियर काम कर रहा था और अपनी दिवार बना रहा था तो यह बर गलती मेरी नहीं ये गलती तो वहां पर गोल्ड स्मिथ्था एक सुनार था जिसको मैंने कुछ सुने की चीज बनाने के लिए दी हुई थी और वो मेरी चीज बना नहीं रहा था बल्कि मिरको बार-बार खुछ नहीं कुछ एक्सक्यूस दे के बार-बार बुला ररा शाप प है बहुत बढ़िया सुनार साहब को पहुंचे राजा के दरबारी लेने के लिए तो सुनार साब ने क्या एक्स्प्राइशन वह कोट में देंगे पहले ही तयार की हुई थी कोट में वह पहुंचे और सुनार ने बोला कि महाराज ये बात सच है कि इस लड़की का जो ओर्डर था जो इसने चीज मुझे बनाने के लिए दे हुई थी मैं वो नहीं दे पा रहा था और इसको बार बार में दुकान पे आना पड़ रहा था लेकिन इसका रिजन मैं नहीं हूँ इसका कारण है एक व्यापा तब तक तुम किसी और का काम नहीं करोगे इसी वजह से उसका और पूरा करने के लिए मुझे कुछ समय लगा और उस समय जब यह मेरी शॉप पे आती थी डांसिंग गर्ल तो मुझे कुछ नो कुछ बहाना बना के इसको बेजना पड़ता था इस वेसे इसको इतने चक्कर काटने पड़े तो गलती इसको चक्कर कटवाने की मेरी नहीं है तो उस रहीज व्यापारी की है जिसके घर पर शादी थी और उसने मुझे और कोई काम नहीं करने दिया तो राजा करता है बिल्कुल सही बात है कहा है वो व्यापारी बुला उसको कमाल की बात यह है कि यह वही व्यापारी है जिसका बेटा इनिशली राजा के पास आया था जिसके घर पर चोरी हुई है ना वो व्यापारी जो है यह जो फाइनल में आकरी में व्यापारी गोल्ड स्मित ने बताए उसका बाप है यानि कि जिस व्यापारी घर पर चोरी हुई और वो चोर मरा है उस व्यापारी का पिता ही है यह वाला व्यापारी जिसको आकरी में गोल्ड स्मित ने बोला कि उसके घर पर वेडिंग थी कमाल की बात यह है कि राजा को जैसे ही पतलता है राजा बोलता है जस्टिस एस कम फुल सर्कल जस्टिस जो है पूरा सर्कल घुमके वापस पहुंची गया है उसी इनसान के पास जो इनीशिली गुनागार माना गया था तो वो आता है उस बड़े व्यापारी का बेटा जिसक तो राजा जो है अपने सलाकारों से कंसल्ट करता है पूछता है कि क्या करना चाहिए ऐसे मैं है ना और सला करके वह व्यापारी को बुलाता है तुम ही को सजा होगी तुमने अपने पिताजी से अपने सारे लेगसी अपने सारी जायदात इनहरेट करी है ना उनसे सारी यह हम कर चुके हैं ऐसा एक स्टेक मंगाया जाए और उस टेक पर इसको एक पीज इसमें इसको डाल दिया जाए इसको डेथ का पनिश्मेंट मिल जाए ऐसी पनिश्मेंट इसको करी देने की कमाल की बात यह है कि जब ऐसा स्टेक और किया गया और सजा का दिन आया तो यह जो व्यापारी था इनके मंत्री ने बताया कि यह व्यापारी उस टेक के लिए बड़ा पतला सा है उस टेक पे एक मोटा आदमी चाहिए एक्जिक्यूट करने के लिए तो राजा सो यह जो बोटा हो तो मंत्री इसके गए राजवे मोटा आदमी ढूड़ने के लिए कमाल की बात है उसी चेले पे जो अब खाका के सांड हो चुका था उस चेले पर उनकी नजर पड़ी और वो उसको ले जाने लगे चेला एकदम से बड़ा परेशान हुआ कि वह बोलता है क कि मैं तो एक सन्यासी हूँ मैंने क्या गलत किया है और उसको अपने गुरू की बात याद आती है जो कि क्या बोलके गए थे उनको तर इट वासटी अफूल से अपने गुरू को याद करने लगा गुरू जी जो थे वो सब कुछ अपनी मैजिकल पावर से देख सकते थे आ अच्छे से याद करने लगा सच्चे दिल से तो गुरू जी ने ये बात अपने सपने में एक विजन में देख ली और वो वहीं पर आ गए तुरंद जहां पर यह चेला फसा हुआ था अब चेले को उस टेक के पास रखा हुआ था जैसी गुरू वहां पहुंचे वह बिल्कुल गुरू होता है बढड़ा तो इसमें कोई शकी नहीं है ऐसा कहने के बाद ये जो चेला है राजा ये जो गूरू है तो ये बोलता है राजा से अब गुरू बढ़ा तो पहले उसको सजा होने चाली मौत की यानि कि आप मैं गुरू हूँ मुझे मौत की सजा इस पे, स्टेक पे, फिर इतने में उसका चेला बोलता है, राजा के सामने की नहीं राजा साब आप मुझे लेका आज़ने सजा के लिए मुझे पहले सजा दो, देखते देखते दुनों आपस में लड़ने लगे कि किसको सजा हो पहले, इसके राइट रहे हैं कि राम कि सजा हो, कौन पहले मारा जाए, तो राजा ने गुरू से पूछा है, कि है वाइस सेंट, आप मुझे बताए कि आप आपस में लड़ क्यों रहें, मैंने तो इसके उसलिए बुलाया है, कि ये जो है, ये जो बंदा था, आपका चेला है, बहुत मोटा था और स्टेक पर स से रिक्वेस्ट करता है, तो गुरू करता है, कि अगर आप मुझे वर्ड दें, अपना प्रॉमिस करें, कि आप मेरे बताने के बाद भी पहले मुझे ही, इस पे सजा देंगे मौत की, तो मैं आपको बता सकता हूँ, तो राजा करता है, हाँ ठीक है, ऐसी है, अब राजा क यह किसी भी राज का जितने अच्छे राजा आप है, यह जो आपने यहाँ पर लगाया है, सजा देने के लिए यह जो स्टेक लगाया है, यह स्टेक है जस्टिस का, न्याय मिलेगा यहाँ पर, इस पे आज तक किसी की भी और बली नहीं दी गई है, यह इस पे जो भी पहल बार मरेगा ना वो इस राज्य का अगले जीवन में राजा बन जाएगा और जो दूसरे नंबर पर मरेगा वो उसका मंत्री बनेगा राजा का ये बात सुमते दिमाग गूम गया और उसने जो है गुरु को भेज दिया और गुरु ने कहा कि आप अपने शब्द याद रखे मैं इस राज्य का राजा किसी और को बनाओ अगले जीवन में राज्य बनना चाहता हो और तो भी मिनिस्टर बनना चाहता हो गा और यह जो को शच को धे जहां है सहमत होगे राज्य से लोगों ने क्या करा जेल में जहां ये दोनों गुरू चिला बन थे इनको वहां रात में जाके छोड़ दिया और इनका भेश खुद बढ़ लिया इनके कपड़े खुद पहन लिये और मिनिस्टर को जाने से पहले जो ये एक्जिक्यूट करने वाला बन्दा था जो इनको स्टेक के इनको सजा की देता मौट की उसको वह समझा दिया थै कि तुम्हारे पास सबशा 12 लोग आये जो लोग जो इंसान पहले है उसको पहले सजा देना मौत की और जो बाद में है उसको बाद में देना गलती मत करना इस order में तो वहाँ जेल में गए रात में उन दोनों का गुरू और चेले को भेज दिया उनका जगा अपना भेज बढ़ लिया और एक एक करके पहुँच गया सजा लेने के लिए पहले राजा गया फिर उसका मिनिस्टर गया और उस सजा देने वाले को जैसा order था उसने वैसे ही किया उसने दोनों को एक एक करके सजाए मौत दे दी अगले दिन जब इन दोनों की बाडी बाहर राज्य में फैकी गई ताकि क्रोज और चील वगरा खा सके उसको तो पूरा राज्य बड़ी हरत माना की राजा और उसकी बाडी मिनिस्टर की ये कैसे हुआ ये कैसे इतने में ही अगली शन क्या होता है कि ये जो वहां के राजा प्रजा के लोग हैं बड़े दुखी होते हैं बहुत परेशान होते हैं कि अब हमारा क्या होगा हमारा तो राजा अंधेरे में रहेगा हमारे तो राजा ही नहीं है मिस्टर नहीं है तो ये जो गुरू और चेला थे चुप लेकिन जो गुरु जी थे ना जो गुरु जी थे उनको थोड़ा टाइम लगा और उन्होंने ये बोला कि हां मैं राजा बनतो जाओंगा लेकिन मेरी एक कंडिशन है कंडिशन ये है कि अब जो भी पुराने नियम कानून थे इस राज्य के वो नहीं रहेंगे जो नए कानू बनेंगे उनके हिसाब से राज्य रहेगा तो मैं त्यारों बनने के लिए और ये भी कंडिशन रखे कि आब ना तो रात दिन होगा और दिन रात रात होगी दिन दिन होगा और ना ही पुरे राज्य में कुछ भी एक डूडूडूगा मिलेगा सारी चिज़ों की बराबर क राज्य अब नहीं रहा दाट इस एंड अफियर स्टोरी आपकी स्टोरी का एंड है यह रही एक डीटेल समरी आई होप आपने स्टोरी एंजॉय करी हो मुझे अगयान जब मैंने स्टोरी को पहली वार पढ़ा था मेरे को बहुत ही मज़ा आया था कि क्या राज्य कि अब दिन दिन होगा रात रात होगी उल्टा नहीं होगा और एक डुड़ो का कुछ नहीं मिलेगा इस कंडिशन पर बन गए राज्या फिर ओके क्वेस्टन बर वन पहला क्वेस्टन जो है वह क्यों कि वहां पर हर चीज एक डुड़ो के स्वेवक। इसलिए उसको सारी चीज़े बड़े सस्ते में खाने को मिल रहे थी and he loved food, इसलिए उहां रुख गया, क्या यह अच्छा इडिया था, नहीं, यह अच्छा इडिया नहीं था, क्योंकि गुरुजी ने बोला था, कि यह बेवगुफर राजया और बेवगुफर कुछ नहीं प साता और चोर वापस लूट लेते हुए, उसके उपर वो दिवार गिर गए थी, जो उसने तोड़ी थी, इसलिए उसको बुलाया गया, फिर किसको बुलाया गया, व्यापारी ने बोला, उस ब्रिक लेयर की गलती है, ब्रिक लेयर की क्यों गलती है, ब्रिक लेयर ने सिंगर्ण ने किसके उपर दोश मन दिया इसने बोला कि यह गलती मेरी निया तो गोल्डश्मित की सुनार जलती है क्योंकि उसने मेरा ओर्डर मुझसे ले लिया सोने का और पूरा नहीं करा उसने मुझको बड़े सारे चक्कर कटा है दुकान के अपने उसकी गल्टी है उसक सारे लोग को code में try किया गया next है who is the real culprit according to the king why does he escape punishment असली culprit कौन है राजा की according तो राजा में final में सजा किसको दी उसी व्यापारी को दी जिसके घर पे चोरी हुई है ये उसकी final judgment थी वो बच कैसे आता punishment से वो इसलिए बच जाता है क्योंकि next है what are the gurus words of wisdom when does he the disciple remember them guru के कौन से words है wisdom के और ये जो disciple है जो चेला है उनको कभ याद करता है तो guru के कुछ words जो है wisdom के वो है कि ये बेवकूफों का राज्य है and you never know fools क्या करने वाले हैं आगे what fools do next you do not know that इसलिए it's not safe to live here ये words of the guru के और ये कभ याद आते हैं चेले को जब उसको राजा के मंत्री पकड़ के ले गए stake पे सजा देने के लिए execute करने के लिए next है how does the guru manage to save his disciples life गुरू कैसे बचाता है अपने चेले के life तो वो पूरा episode आप बता दीजे उसको सजा दो गुरू जिसके साथ आपका बीहाइव और मुमेट्स का वो पकूर कि मुमेट्स का व़GB portion जो पहले 4-4 chapters मेरे को cover करने थे वो cover हो गए हैं अब करते हैं poems इस इस आपकी जो बी हाइव बुक है उसमें जो poems हैं उनको discuss करते हैं कि करके चलिए फटावट से चार poems I'll take up मैं discuss करने वाल उनको फटावट से तो उन poems को जल्दी से देखते हैं पहली poem मेरी पसंदीदा poem है बच्पन से मैं उसको बहुत पसंद करता हूं जब से मैंने पहली वार उसको पढ़ा तब से poem लिखी है Robert Frost साहब ने the road not taken इस poem में क्या होता है poet जो है एक traveler की तरह जंगल में जा रहा होता है और एक point ऐसा आता है जहां पर दो रास्ते कट जाते हैं ऐसे हो उसका एक रास्ता दो रास्तों में डिवाइड हो जाता है अब poet दोनों रास्तों को देखके बड़ा confused है और द पतानी क्या situation उसके दिमाग में इस टाइम आती है क्या confusion उसके दिमाग में इस टाइम रहती है यह आप जानेंगे इस poem के through basically life में जो आपके difficult choices आती है डायलमाज आते है उन poem के लिए यह figurative symbol है यह दोनों रास्ते दिखाते हैं आपके life में difficult choices आते हैं जो आप decide ही नहीं कर प difficulty job face करते हैं उस choice को लेने में किसी एक को opt करने में यह poem उसके बारे में है start करते हैं इसको चली पड़ावट से two rows diverged in a yellowwood and sorry I could not travel both and be one traveler long I stood and looked down one as far as I could to where it bent in the undergrowth द्यान से समझता है वड़ावट से poem को मैं आपको समझा दूंगा line by line लें लेकिन meaning इसका लिखते रहेगा मैं फड़ावट से चल रहा हूं आगे तो बोलता है poet की दो रास्ते जो है वो diverged हो एक yellowwood में यानि की दो रास्ते थे मतलब एक जगा मैं पहुंचा इस जगा पर ज yellow हो जाती है पत्तियां ठीक है तो autumn के समय पर गहें इसलिए yellowwood बोला है इसको अब poet बोलता है कि रास्ते दो चीजगा दो पर रास्तों में कट गए दो directions में कट गए मेरे एक जो रास्ता था और sorry फील करता है कि मैं दोनों ट्रावल ने कर सकता हूं क्यूंकि आसे ट्रावलर आप चाहेंगे ना दोनों पर जाना जब तक उसको उसका bend नहीं दिखा end तक बिल्कुल उसने वहां तक देखनी कोश्करी अच्छा है कि बुरा है जब बिल्कुल end तक उसको उसका bend नहीं दिखा जब वो बिल्कुल undergrowth undergrowth मतलब घने जंगल में dense bushes जहां पर आगी वहां पर वह उसमें एक bend आया और फिर दिखना बंद हो गया तो एक रास्ते को उसने बड़े detail में examine करा in short पहला paragraph आपको introduce करता है situation जिसमें おगाएट कि situation में कि वह जंगल में जा रहा है तो जीसस पर चल रहा था तो रचों में डिवाइड और वह दोनों पर चलना चाहता है लेकिन दोनों पर नहीं घा सकते है इसलिए दोनों को देख रहा है सबसे पहले उसने पहले रास्ते को देखा और वहां तक चेक किया जहां तक उसको दिखना बंद नहीं हो गया ओर रास्ता ये पहली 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 लाइन का मतलब है इंश्वाड आगे देखते हैं अब पोईट क्या कहता है पहले तो उसने एक रास्ता अच्छे से एक्जामन करा इपहले रास्ते का था and having perhaps the better claim और उसका claim जो है शायद better है यानि कि यह रास्ता जादा deserve करता है कि इस पे कोई चले क्यों क्योंकि वो जादा grassy था पहले के कम मुकाबले और it wanted wear wear क्या होता है थोड़ा सा गिसना किस चीज को जैसे मेरे shoes जो है wear down हो गए चलते तो मेरे shoes गिस गए अब यहाँ पर इसने बोला है रास्ते को कि वो grassy था उस पे जादा grassy पहले वाले के मुकाबले और wanted wear यानि कि उस पे कोई भी चला नहीं था वो अभी तक गिसा हुआ नहीं था उस पे कोई गया है नहीं अभी तक it wanted wear simply means कि उस पे कोई भी चला नहीं है ठीक है though as for that the passing there okay though as for that the passing there had warned them really about the same हाला कि end की दो lines में poetic conclude करता है कि यह दोनों ही रास्तों के अगर देखी जाए passing यानि कि दोनों ही रास्ते पे लोगों की आवाज आही देखी जाए तो दोनों ही लगबग बराबर गिसे हुए दोनों पे ही लगबग बराबर लोग चलते हैं यानि कि poet ने दो में सी एक रास्ता पिक तो कर लिया इस logic पे कि एक थोड़ा सा कम गिसा हुआ था एक पे जादा ग्रास थी इस basis पे लेकिन जब वो दुबारा closely इस बात को देखता है तो analyze करता है कि दोनों रास्ते ही लगबग बराबर लोगों के द्वारा चले गए थे दोनों रास्तों पे ही लगबग बराबर लोग चले थे आगला stand जा देखते है इसका मतलब देखना है पूछी जाती है लाइन्स कभी कभी उस morning में दोनों ही रास्तों पे leaves पड़ी हुई थी जिन पे कोई भी चला नहीं था उस morning पे on both that morning उस particular morning पे ये दोनों ही रास्तों पे leaves पड़ी हुई थी सूखी leaves और उन पे कोई चला नहीं था no one, no step at trodden black मतलब उन पे कोई भी चला नहीं था, tread करना मतलब walk करना tread करना मतलब चलना और black मतलब चलने की वैसे दब जाना है, कुछल जाना है काले पड़ जाना बेसिकली तो ये बोलता है कि उस morning पे दोनों ही रास्तों पे बराबर leaves पड़ी हुई थी और ऐसा लग रहा था, दोनों ही रास्तों पे कोई चला नहीं है, क्योंकि वो leaves जो है न, वो काली नहीं पड़ी थे उनको कुछला नहीं गया था, चलके ये बोलना, मतलब है इसका ओ, I kept the first for another day ये ये बोलता है यहाँ पर कि मैंने choice तो बना ली कि मझे दूसरे आस पे walk करना है लेकिन जो पहला रास्ता था था न, वो मैंने किसी और दिन के लिए ये सोचा कि चलिया पहला रास्ता किसी और दिन आके walk करूंगा लेकिन, yet knowing how a way leads on to way I doubted if I should ever come back हाला कि उसने पहली choice को किसी और दिन के लिए रखा बट उसको इसके decision पे doubt हुआ कि वो कभी भी दुबारा वापस यहाँ पर आके इस रास्ते को pick कर पाएगा क्यों? क्योंकि एक रास्ता आपने ले लिया फिर वो दूसरे रास्ते बिलीड करेगा फिर वो तीसरे रास्ते बिलीड करेगा यह बड़ा मुश्किल होगा कि आप वापस उसी जगह पर आकर दुबारा एक अलग रास्ता चूज कर पाएग इंशोर्ट यहाँ पर जो रास्ता है वो signify करता है symbolic है आपकी life में choices के लिए और आपको यह बताता है यह वाली line specially कि अगर आपने life में एक choice ले ली ना एक बारी तो आप वापस आके दुबारा उस choice को नहीं कर पाओगे दुबारा नहीं ले पाओगे आपने जो choice ली उसके बाद कुछ और आप करोगे तो यह वाला जो choice आपने ली है अपनी life की आपने जो भी decision यहाँ पर लिया है इस choice करी guarding उसको आप दुबारा नहीं पाओगे आप एक ही बाढ़ लोगे चाहे वो सही proof हो चाहे वो गलत proof हो तो आखरी की दो लाइन में क्या बोलता है यह नोइंग हाओ वे लीट्स ओं टुए इस जगह पर आके खड़ा हूंगा दुबारा चॉइस बना लेने के लिए decision लेने के लिए last I shall be telling this with a sigh sigh क्या होता है बच्चे आह वर्ना यह भी एक साई है यह भी एक साई है तो एक साई relief की हो सकती है एक साई sadness की हो सकती है हो सकता है आप बड़ा relieved हो कुछ काम करके आप बच गए खुश हो जाएं आप और आप किस आपने कुछ किया और आप बड़ा क्या हो गया यार यह दोनों ही साई है ठीक है तो पोएट बोलता है एंड में I shall be telling this with a sigh somewhere ages and ages hence कई सालों बात कई एज बाद मैं बात शायद एक साई के साथ बोलूं उसने नहीं बताए जो साई है वह happiness वाली साई है या वह sad साई है मतलब वह परेशान होके साई को लेगा या वह खुश होके लेगा यह नहीं पता है कहीं भी पोहम में आपको खुछ समझना है somewhere ages and ages hence कई सालों बात क्या बोलेगा वह साई लेते हुए two roads diverged in a wood and I took the one less traveled by and that has made all the difference वह क्या बोलेगा कि yellow wood में एक यलो जंगल में दो रास्ते डिवाइड हो रहे थे और मैंने वह वाला रास्ता पिक करा जिस पे लोग कम चलते थे and that has made all the difference और मेरी लाइफ में जो भी डिफरेंस आ जाया है वो इसी choice की वज़े से decision की वज़े से मेरे पास आया है in short poet आगरी में बोलता है कि कई सालों बाद शायद मैं इस decision पे खुश हो जाऊ या शायद decision को repent करूँ लेकिन मेरी लाइफ में जो कुछ भी होगा जो कुछ भी होगा अच्छा है बुरा वो इस decision की वज़े से होगा क्योंकि मैंने एक रास्ता चूज किया था मैंने एक choice ली थी वह वाली choice जो की कम लोग opt करते हैं जो की less traveled by है और मेरी लाइफ में जो भी difference है वो उसी की वज़े से आया है यह यहाँ पर poet बोलते है इस form में तो the road not taken बे जो road है वो symbolic है आपकी लाइफ में जो भी choices आपके आएंगी उनके और यह आपको एक तरह से message भी देता है poet कि आप life में difficult choices लेने से नाड रहे अगर आपको लगता है कि कोई चीज सही है कोई choice आपके लिए सही है तो उसको लीजे और own that decision चाहे वो गलत हो चाहे सही हो आगे पता लेगा आपको life में उस समय आपकी जो gut feeling कहती है वो करिए and take the decision जो भी आपको से लगता है उसको करिए आगे बढ़िए आपके life में जो भी difference आने वाला है उसकी वज़े से आएगा let it be आगे चलते हैं चलिए इस topic का message क्या है message क्या है बच्छे तो message है sometimes sometimes चोड़ो we should not we should not shy away from making choices that are uncommon या unconventional ऐसी choices जो की अकसर लोग नहीं लेते उनको लेने से आपको ड़ना नहीं चाहिए अगर आपको लगता है आप strongly favor में हो आपको अच्छे से examine करो situation को अगर आपको लगता है तो उन choices को लीजिए ऐसा बोला गया है एक बार ही इसकी वह देख लेते हैं बच्छे rhyme scheme ठीक है तो वुड को मैं a माल लेता हूँ rhyme scheme कैसे निकालते हैं इसी का रहा हूँ वुड के लिए एक soundर है इसके लिए में a माल लेता हूँ बोथ में क्या वुड जाए soundर है नहीं तो इसके लिए बी मानूंगा स्टुड में क्या वुड जाएसा soundर है जी हाँ तो इसके लिए a माल लेता हूँ ऐसी कुड में स्टुड और वुड की तरह soundर है तो इसको भी a मानेंगे और यह जो अंडर ग्रोथ है इसमें आवाज आरी है बोथ हो वाली तो इसको भी मानेंगे इस पोएम की rhyme scheme हो गई ठीक है मेक बॉल चॉइसे बेसिकली यह इस लेसन का इस पोएम का लेसन है इससे क्या पोजिक डिवाइस में यूजर ने फटावर्ट से बताओ तो देखो यहां पर तो रोज डाइवाश्ट ने यहां वर्ट इसमें ओ और ओ की आवाज रिपीट हो रही है आप ऐसा देख मोने आजिं और यहां रहे यांग साओध साउन रिपीट हो रहा है वाएशन डेखोंं वह रिपीट हो रही है आप देखो यह Ajax वह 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 कि आवाज रिपीट हो रही है जो कि कॉंसरेंट साउंड है और कॉंसरेंट साउंड जब रिपीट हो रहा तो उसको बोलते हैं आप एलिट्रेशन ये है एक और पुइटिक डिवाइस है हां ठीक है ठीक है इसी wanted वेर में एक और poetic device है विर रोड जो है वो चाहता है कि वो it wants वीर तो रोड कुछ वांट कर रहा है जो कि human quality है वांट करना तो human quality है ना therefore यहाँ पर क्या है यहाँ पर personification use हुआ है यहाँ पर personification यूज भुआ है clear होना चाहिए बिल्कुल आप लोगों को ये दोनों आप लोगों को जो भी दिखे इसमें एक पर ही मुझे बताएगा चार पूम्स कराने वाला हूं बच्चे मैं ओके clear होना चाहिए अच्छा imagery imagery क्या होता है गैसा poetic device जहां पर poet आपको जो भी बात बोले वो आप दिमाग में imagine कर पाऊ उसकी mental picture आप create कर पाऊ image बना पाऊ अपने दिमाग में तो usually तीन poetic devices जिनको याद रखेगा आप लोग मैं यहां लिख देता हूं तीन ऐसे poetic devices होते हैं जो कि हमेशा लगबग हर poem में युझा होता है एक तो imagery होता है दूसरा होता है symbolism poem के अंदर हमेशा कोई ना कोई hidden meaning होगा तो जो hidden meaning होता है symbolic meaning होता है और जो poetic device होता है वहां उसको symbolism बोलते है और तीसरा होता है enjambment enjambment में एक ऐसा poetic device है जो कि usually आपको लगबग हर poem में मिलता है इसमें भी है देखिए जहां पर भी comma full stop ना हो ना किसी line के end में वहां पर आप enjambment मानते हैं जब poet एक line से दूसरी line में enter कर जाए बिना किसी punctuation mark के तो वह होता है enjambment तो यहां पर enjambment भी है आगे चलते हैं चलिए एक बारी इन तीनों को याद रखेगा ओके अब symbolism भी आए यहां पर क्या symbolism है तो आप यह जो roads देखते हैं टू roads यह जो road है road यह किस चीज के लिए symbolic है life में जो भी choices आपके आएंगी उनके लिए life में आपकी जो भी choices आएंगे न उसके लिए भी यह symbolic है especially difficult choices जो आपके life में आएंगी उनके लिए यह symbolic है road यहां symbol एक उन choices के लिए therefore symbolism यूज़व है यह इसके poetic devices है poem के clear होना चीज़ए है I believe यह सारा कुछ और अगर है तो उसको फटावट से comment करके मुझे बता दो हम चलते है questions की तरफ एक मेरेट मैं देख लिता हूँ ओके इसके NCRT question कर लेते हैं यह जो extract based question है आपका homework हो जाएगा start करते है where does a traveler find himself what problem does he face कि जगा traveler जो होता है वो होता है तो he finds himself at the fork of two roads diverging ऐसी जगह जहां पर दो roads diverge कर रहे होते हैं उस जगह उस fork पे वो अपने आपको पाता है क्या problem face करता है problem the faces of dilemma basically he faces the problem that he is confused कि दोनों में से कौन सा रास्ता वो opt करे next देखिए discuss what these phrases mean to you phrases है जो यहां पर इनका क्या मतलब आप लोग के लिए yellow wood yellow wood मतलब autumn के अंदर जो forest है उसको describe किया गया बेसिकली wood मतलब forest yellow क्यों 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 क्योंकि autumn season के अंदर सारी leaves जो है जड़ जाती है yellow color की हो जाती है next है it was grassy and wanted wear पेड के बारे में यहां पर बोला गया है आपको कि वो जो रास्ता था वो grassy था and wanted wear तो यह describes the path जो कि right poet ने लिया उस path के वारे में बताया गया है कि आपको अच्छा ठीक है उस path के वारे में बताया गया है कि वो grassy था उस पे बहुत ज़्यादा घास थी और उस पे कोई चला नहीं था wanted wear मतलब उसको use नहीं किया था लोगों ने जादा next है the passing there as for the passing there ऐसा बोलता है न त उसको देखके poetic conclude करता है कि दोनों रास्ते बराबर ही उसके थे लोगों ने next है leaves no step had trodden black यह अच्छा question है पूछा भी जाता है exam में यहाँ पर poetic जगा बोलता है कि जब रास्ते वो चला ना तो उसने realize कि दोन उस particular morning में दोने रास्ते पे leaves पड़े हुई थी और दोनों ही र प्रश नहीं थी black नहीं पड़ी यह मतलब है इसका how way leads on to way कैसे एक रास्ता दूसरे रास्ते पर लीड करता है बेसिकल यहां symbolize करता है choice पोलता है कि वह पहले वाला रास्ता किसी और दिन आके walk करेगा but actually it's not possible कि वह उस रास्ते को कभी भी आके walk कर पाए because if you make a choice once in your life आप दुबारा नहीं walk कर सकते उस वाले रास्ते पर उस choice को दुबारा और नहीं कर सकते हो ठीक है what do you think the last two lines of the poem mean last two lines जो है I shall be making telling this with a sigh यह वाले जो लाइन है नहां पर है last two lines यह वाली I took down less trouble by and that has made all the difference in two lines का क्या मतलब है तो लाइन में poet दिखा रहा है ownership कि मेरी life मैंने जो भी decision लिए वो मैंने लिए धनके की चोट पर और चाहे उनका जो भी फैसला रहा हूं उनकी वैसे जो भी result आया मेरी life में I own it ठीक है he says कि मेरी life में जो भी difference रहा positive और negative वो I own मैं अपने उन decisions को own करता हूं basically यहां ऐसा बोल रहा है poet ठीक है I believe clear है यह right okay moving on to the next form चलिए next form की तरफ चलते हैं फटावट से next form है wind wind जो है वो लिखी है सुब्रमनियम भारती साहब ने यह describe करती है power of wind लेकिन again यहां poem को कोई बोल रहा है पिछले वाले metaphor तो metaphor तो ही symbolism यह metaphor दोनों है क्योंकि वहां पर जो रास्ता है वो actually में किश्ची के लिए stand करता है choices के लिए यहां पर भी होगा लग बग हर poem में आप symbolism को जरूर मानेंगे रहेगा वो anyway तो विंड की बात करते हैं विंड जो poem है उसमें आप देखते हैं कि विंड की power को डिस्क्राइब गया कैसे विंड जो बहुत खतरनाक हो जाती है powerful ले आती है तो वो सब unequal and unrhyming lines काफी सारी lines mix up है इसमें और rhyme कुछ fixed नहीं है basically ऐसा आप मानेंगे start करते हैं चलिए poem को बहुत ही simple सी poem है इसलिए आप समझ सकते हैं वाज इसमें symbolic जो मतलब है उसको जरू ध्यान रखेगा वो important है wind comes softly don't break the shutters of the windows don't scatter the papers don't throw down the books on the shelf तो wind से एक गुहार लगाते है poet क्या गुहार लगाते है कि wind तुम शान्ती से आओ प्यार से आओ जो shutter है window के उनको मत तोड़ो जो papers हैं उनको scatter मत करो उसको बिखेरो मत scatter मतलब बिखेर ना don't throw down the books on the shelf और shelf पर जो किताबे रखे हैं उनको भी मत फेको उनको throw मत करो एक request एक तरह से आप मान सकते हैं पील आप मान सकते हैं wind से ऐसा करते हैं poet लेकिन होता क्या दूस्टा stanza में देखिए there look what you did you threw them all down लेकिन wind जो है इन सारी चीज़ अपील को ने सुनती है और वो सारी चीज़े जो होती है जिनकी request poet ने किया उनको कर देती है वो shutters को भी तोड़ देती है paper को भी बिखेर देत बुक्स को भी फेक देती है शल्प से look what you did you threw them all down you tore the pages of the books you brought rain again you are very clever at poking fun at weaklings weaklings मतलब कमजोर लोग poking fun मतलब किसी का मजाग उडाना तो यहां पर poet क्या बोलता है देखो tone जो है तुड़ी accusative हो गई है वो accuse कर रहा है wind को कि देखो तुमने क्या क्या तुमने इन सारी चीज़ों को fake दिया तुमने जो books के pages उनको fire दिया तुमने जो बारिश उसको दुबारा लिया ही तुम बा जिकायत कर रहे है poet कि तुम बारिश लिया है दुबारा से you are very clever at poking fun at weak links तुम कमजोर लोगों पे weak links जो है यानि कि basically जैसे यहां पर देखा ना आप लोगों ने कि जो चीज़े थी इन सब को जदर फैक दिया wind ने तो जो फैकना है basically इसको poet बोल रहे है कि आप weak links पे कमजोर चीज़ों बेज उनको आप control कर सकते हो उनका मजाक उड़ा रहे हो ऐसा करके उनको अपनी मर्ज़े से इदर उदर पटक पटुक के फेक फूक के आप जो भी कर रहे हो this shows कि आप उनका मजाक उड़ा रहे हो आगे देखिए frail crumbling houses frail मतलब होता है weak crumbling मतलब होता है breaking या destroying crumbling houses crumbling doors crumbling rafters rafters क्या होता है तो आप लोगों ने अगर घर देखा हो कभी यह जो घर के top page होते हैं न दो इनको आप rafters बोलते हैं basically यह जो top पे आप देखते हैं यह और यह ठीक है तो यह क्या बोलता है frail crumbling houses crumbling doors crumbling rafters crumbling wood crumbling bodies crumbling life crumbling hearts the wind god winnows and crushes them all अब पोईट बोलता है एक काम की बात वो बोलता है कि यह जो wind god है न विट को god से compare करता है और बोलता है कि यह जो wind god है यह सब चीजों को विनो कर देता है विनो करना मतलब क्या होता है तो आप लोगों ने कभी अर गाउं में देखा हो तो ladies ऐसे इस चाइस यह जो instrument है इस पर आप देख रहे हैं इस पर grain होता है यह होता है उसको ऐसे चानती है और सामने एक पंखा होता है जिससे क्या होता है यहां पर जो बीज है वो यहां गिर जाता है और जो इसमें गंदकी है शाइफ है वो साइड में आ जाती है बेसिकली इसको इस पूरे आक्षन को विनो इंग बोला जाता है होता है इसमें ग्रें से कबार को सेपरेट किया जाता है विनो करने का मतलब क्या होता है इन लोगों के बीच में clearly sorting कर देता है, separate कर देता है weak को strong से, उससे पहले वो repetitively यह बोलता है कि weak crumbling houses घरों को, weak घर हो, चाए डोर हो, चाए राफ्टर हो, चाए वुड हो, चाए बॉड हो, चाए लाइबस हो, चाए हाट्स हो, यह जो wind गौडे किसी को नहीं बक्षता है, यह सब को destroy कर देता है, ऐसी चीजें जो weak हो, उन सब चीजों को destroy कर देता है, और सिर्फ strong चीजे, strong लोग बचते हैं, wind gourd winnows and crushes them all, चाहे door हो, houses हो, rafter हो, wood हो, bodies हो, lives हो, यह hearts हो, चाहे चीजें हो, चाहे लोग हो, सब को wind gourd separate कर देता है, कैसे, कि वो weak चीजों को खतम कर देता है, destroy कर देता है, और strong चीजों को बच जाती है, फिर wind के बाद, वो strong wind के बाद, in short यहाँ पर, आपको जो यह wind gourd है, wind यहाँ पर life की difficulties symbolic है, basically life की difficulties जो है, difficulties of life, life की difficulties और challenges जो है, उनको signify करता है, यहाँ पर wind, तो life में जब भी difficulty आती है, तो weak इंसान तूट जाता है, एक दम से बिखर जाता है, और जो strong इंसान है, जिसके determination मजबूत है, जिसके character में दम है, वो नहीं तूटता है, वो खड़ा रहता है, बलकि वो और ज़्यादा मजबूत हो जाता है, उसके बाद, बोलत कर देता है, यह मतलब SMP, sir, यह poem free verse नहीं है, यह free verse है बच्चे यह poem, definitely free verse है, he won't do what you tell him, आप poet आखरी में लोगों को बोलता है, audience को address करते हो, बोलता है कि आप window guard को जो बोले कि वो नहीं करेगा, so come, let's build a strong, let's build strong homes, let's join the doors firmly, practice to firm the body, make the heart steadfast. तो बच्चे क्या गुहार लगाता है, वो लोगों से लोगों को बोलता है, कि आप जो है, wind God से चाहे, कोई भी request करो, कोई भी प्रात्ना करो, वो उसको नहीं मानेंगे, वो तो जैसा उनका मनोगा वैसा करेंगे, he won't do what you tell him, जो भी आप उनको बोलेंगे करने के लिए, उस घरों में, practice to firm the body, अपनी body को मजबूत करने की आदत डालो, और अपना दिल जो है, अपना मन जो है, उसको steadfast कर लो, उसको firm कर लो, उसको मजबूत कर लो, steadfast मतलब एक ऐसा heart को steadfast करने का simply मतलब यह हो सकता है, कि आप अपने दिल को, या अपने emotions को control में रखें, जब खुश है, आपको तोड़े ना, यहाँ पर उनने गुहार लगा, यह लोगों को यह बताया है, कि भाई, wind god जो भी करे, उससे छोड़ो, आप तुम अपने आपको अपने layout पर मजबूत करो, अपने घर मजबूत बनाओ, अपने आपनी body को मजबूत बनाओ, और अपने मन को भी बिसिकली, the wind blows out weak fires, यह भी figurative है, the wind blows out weak fires, he makes strong fires, roar and flourish, roar मतलब धाडना, flourish मतलब बढ़ना, तो क्या बोला है इन दो लाइन्स में, कि यह जो wind god है, यह जो wind है, यह अगर हलकी माड़ी आग होगी ना, छोटी मोटी आग, तो उसको तो बुझा दी कि तुरंत, जैसे माचे जंग fire है, कोई बहुती बड़ा आग लगी हुए किसी जंगल में और वहाँ पर घरवाब है, तो आग और बहकेगी, और ज्यादा बढ़ेगी, ददगेगी और ज्यादा, जिसका क्या मतलब है, अब इसका symbolic मतलब भी है, यह जो wind god है, वो weak fires, यहाँ weak fires का मतलब है, relation है, symbolic है weak logo से और चीजों से, अगर weak इंसान है न कोई, तो life में wind यह, life में challenges जैसे आएंगे, difficulties जैसे आएंगे, वो बिखर जाएगा, whereas अगर strong है, तो वो life के challenges से और जादा बढ़ेगा, और जादा मजबूत होगा, life के challenges, life की difficulties उसको तोड़ेंगी नहीं, बलकि उसको और जादा मज मजबूत बना देंगी, यह आपको इससे समझ में आता है, clear है, I hope यह बिलकुल, यहाँ पर weak fires और strong fire symbolic है, और wind भी symbolic है, यह दोनों चीज़ा आपको पता होने चीए, his friendship is good, we praise him every day, और end में बोलता है, कि wind से दोस्ती जो है, अगर आप मजबूत हो जाओगे, तो उससे दोस्त करने का मतलब है, कि आप खुद भी मजबूत हो, तबी उससे दोस्ती हो पाएगी, ठीक है, तो उससे दोस्ती कर पाओगे, उसकी friendship अच्छी है, और हम उसको हर रोज praise करते हैं, ऐसे कि आप किसी देवताय भगवान को praise करते हैं, ऐसे ही आप wind को भी praise करते हैं, यह यहाँ प का मतलब होता है, सक्त, basically, clearly, ठीक है, मजबूत, clear है यह बिलकुल, message क्या मिलता है, message मिलता है, we should not lose hope amid the difficulties of life, हम लोगों को life में का difficulties आ जाएं, तो उमीद नहीं चोड़नी है, बलकि हमको जैसा कि यह author, poet, instruct करता है, audience को, हमको और ज्यादा मजबूत होना है, अपने आपको steadfast बनाना है, अपने, जो emotions उनको control में रखना है, और मजबूत हो जाना है, बिलकुल, किसी भी life की problem को face करने के लिए, सक्त लोंडा कोई बोल रहा है, सक्त, ओके, पढ़ावट से बताओ, यहाँ पर, कौन सा poetic device युज़ो है, जल्दी से identify करके बताओ, you tore the pages of the books, he makes strong, fast, roar and flourish, कौन सा poetic device युज़ो है, इन दोनों लाइनों में, he want to do what you tell him, यहाँ पर भी इन तीनों लाइनों में, personification है, personification है, बिल्कुल सही जवाब, कैसे आप बोलेंगे, क्योंकि, tier करने का, pages को tier करने, equality human में होती है, ऐसी, he बोला है, wind को, तो he, address करते हैं, एक person को ऐसे बोलके, इसलिए आपर personification, next, देखिए, don't break the shutters, don't scatter the papers, don't throw down the books on shelf, don't, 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 3 बारी repeat हुए, line की starting में, कौन सा poetic device ह जल्दी से बताओ, फटावट से, come on, come on, come on, come on, come on, quickly, okay, simple सा poetic device होता है, जब भी line की शुरुआत में आप repeat होते हुए, देखें कुछ, तो repetition नहीं होता है, वो anaphora होता है, तो this is anaphora, line की शुरुआत में 3 बारी don't repeat हुए, तो यह हो गया anaphora, और यहाँ पर देखिए, repetition है, इसको reason क्या है, उसकरने का poet emphasize करना आता है, कि wind जो है, जो अपनी खतरनाक form में हो, तो सब कुछ destroy कर देती है, clear होना चाहिए, बिल्कुल बढ़िया, next, ठीक है, okay, उसके बाद क्या है, हाँ, ठीक है, अब यहाँ पर 3 चीज़े हैं, इनका, जो की सबसे important सवाल मानता हो म इस lesson का, आपको बताना है, यहाँ symbolic है कुछ, wind, एक तो यहाँ पर wind, weak fires और strong fires, यह तीनों example है, symbol है, basically, symbolic है किस चीज़ के, तो यहाँ पर कौन सा poetic devices हुआ, पहले तो poetic device बता दो, जल्दी से, फटावट से, come on, poetic device बता यह फटावट से, जल्दी से, जल्दी से, नहीं, symbolismism है ब ठीक है, poetic device है, symbolism, अब यह wind जो है, वो किस चीज़ के symbolic है, तो wind है, challenges की और difficulties की, लाइफ में, जो challenges और difficulties आते हैं, उनकी लिए symbolic आप मान सकते हैं, इसको, ठीक है, ऐसे यहाँ strong fire जो है, और weak fire जो है, यह symbolic है, strong fire जो है, sorry, weak fire refers to, sorry, weak people and things, यह symbolic है, weak people और चीज़ों के लिए, और यह strong वाला जो है, यह symbolic है, strong people and things, यह दोनों चीज़े आप, मान सकते हैं, ठीक है, clear होना चाहिए, आप लोगों को बिल्कुल, अब summaries की detail attached है, question फड़ा वरसे तीनों बता दीजेगा मुझे, what does the poet say, the wind god winnows, wind god किस चीज़ को winnow करता है, तो wind god winnows, the weak and strong things from one another, basically, क्या separate क weak people's को या weak things को separate कर देता है, strong people or things से, ऐसा आप बोलेंगे, इसमें, next है, और उनको crush भी कर देता, weak चीज़ों को crush भी कर देता, यह भी आप बता सकते हैं, what should we do to make friends with wind, wind से दोस्ती करने के लिए क्या करना चाहिए, तो हम लोगों को अपने आपको मजबूत करना है, we should make strong houses, we should we should have firm doors, और अपने body को भी firm करना है, और अपने मन को steadfast कर लेना है, यह answer है, next है, what do the last four lines of the poem mean to you, last four lines का क्या मतलब है, तो last four lines है, poem की यह, weak fire, so strong fire वाला, है न, यह री, the wind good, blows out weak fire, so strong fire, we praise him every day, last four lines का मतलब simply है, poem यह बोलना चाहता है, कि आपको दोस्ती करने चाहिए, wind से, मतलब life में जो problems है, उनके साथ दोस्ती कर लो, अगर आप ऐसा करोगे, क्योंकि, जो wind है, जो challenges है, वो weak लोगों को खतम कर देता है, और जो strong लोग है, उनको और जादा मजबूत बना लेता है, तो wind से दोस्ती करना अच्छा है, life है challenges जो होती है, difficulties होते हैं, वो अगर आती ने, तो कोई दिक करती है, आप और मजबूत बनोगे, यह simply मतलब है इसका, ठीक है, यह तीनों हो गए, इसके बाद एक question है, which is your homework, extract based question है, बारिश अगर आ जा और उसके बीच में आप हैं, तो आपकी life जो है, मतलब आपकी emotions जो है, memories जो है, वो effect होती है, आपको कुछ कुछ चीजे याद आती है, poet जो है, उनको बारिश में एक बारी क्या आता है, उनकी अपनी माता जी की memories उनको याद आती है, he remembers his mom, इस poem के थू ठीक है, तो ये poem जो है, presents the memories aroused in poet's mind by the raindrops falling on the tin roof, tin roof के उपर कुछ raindrops करी हैं, जिसकी वैसे poet की मन में कुछ memories आ रही है, उसके बारे में एक poem है, he is reminded of the way his mother used to bid him and his siblings a good night and put them to sleep, वो याद करता है कि कैसे उसकी माता जी आती थी, उनको good night आकर wish करती थी और उसके siblings को, उसके भा कि आप सब लोग की rain के साथ कुछ न कुछ memories रहे होंगी, तो ये भी poem उस memory related ही है बात, ठीक है, लिखी गई है 1849 में, ये जो poem है, ये बहुत पहले लिखी है, 1849 में लिखी गई है, so remember that, काल के बात है, आर भी relevant है, जब आप इसको पढ़ेंगे, धान से देखते हैं, चलिए when the humid shadows hover over all the starry spheres, अब humid shadows क्या होता है, तो humid shadows होते हैं, बच्चे, black clouds, ऐसे clouds जिनमें बादल भरा हो, जिनमें पानी भरा हो, hover मतलब होता है, shake कर, मतलब move करना एक जगा, hang करना, ठीक है, जब black clouds move करते हैं, over the starry spheres, starry spheres मतलब star study sky, ऐसा sky, जिसमें stars हों बहुत सारे, तो क्या बोलता है, when the humid shadows hover over all the starry spheres, जब ऐसा आस्मान जिसमें बहुत सारे तारे हों, उसमें आपको काले बादल hover करते हों, घूमते हों दिखें, and the melanchly darkness gently weeps into rainy tears, melanchly मतलब होता है sadness, यह sad, darkness मतलब अंदीरा, gently weeps into rainy tears, अब यहाँ पर poet बोलता है, ऐसी situation में, जब काले बादल चाहे हों हैं पूरे आकाश में, तो darkness जो है, वो रो रही है, और जो result आया रोने का, वो जो आसू है, वो बारिश है, क्या बोला है, उसने जो melanchly, darkness को sad बोला है, melanchly बोला है पहले, तो darkness को sad बोला है, वो sad darkness जो है, वो रो रही है, in the form of rainy tears, यह बोला है, what a bliss to press the pillow of a cottage chamber bed, and lie listening to the patter of the soft rain overhead, तो यह बोलता है, what a bliss it is, मतलब यह क्या blessing है, blessing मतलब, what a, यह heavenly आनन्द है, मतलब एक आनन्द है, कि ऐसे time में जब बारिश हो रही है, और आपको उसके patter, पैटर मतलब sound of rain, उस बारिश की आवाज आपको आ रही हो, तो आप अपने cottage chamber के bed पर, pillow पे अराम से लेते हैं, यह बहुत बड़ा सुख है, बहुत बड़ा आनन्द है, इन शॉर्ट यहाँ पर describe किया गया है, पहली initial part में बताए गया है कि black clouds जब star studied sky में घूम कर रहे होते हैं, कि आप जो है अपने cottage chamber के bed पर, pillow के साथ अराम, pillow पे अराम से लेते हुए हैं, and lie listening to the pattern of the soft rain overhead और आपके ऊपर, overhead मतलब आपके सिर के ऊपर, आपके छट के ऊपर जो बारिश गिर रही है, उसकी आवाज जो आपको आती है, वो बड़ी मधूर है, उसको मजा, उसको सुनना अपने आप में एक bliss है, आगे देखते हैं, every tinkle on the shingles, shingles क्या होता है बच्चे rectangular tile, यह जो आप देखते हैं न, यह जो आप देख रहे हैं, इनको shingles बोला जाता है, basically, टिंकल क्या होता है, तो जो बारिश गिरने का sound है, पहले पैटर बोला, आप उसको टिंकल भी बोल सकते हैं, आप टिंकल भी उस आवाज को ही बोला है, इनोंने, poet ने, every tinkle on the shingles has an echo in the heart, बारिश जैसे जैसे गिरती और उसकी आवाज जबाती है, तो poet को कुछ-कुछ चीजे याद होती हैं, उसका heart resonate करता है, इन इस आवाज से, मतलब उसको बड़ी खुशी होती है, इसको सुनकर, और क्या होता है, and a thousand dreamy fancies into busy being start, thousand dreamy fancies, fancies मतलब क्या होता है बच्चे, likeness होता है, कि इसके प्रति आपको, कुछ ideas, concepts, जो कि आपको पसंद हो, उनको fancies बोला जाता है, तो बोलता है, जैसे वो बारिश की आवाज सुनते हैं न, लेटे हुए, बहुत सारी dreamy fancies into busy being start, उसके busy दिमाग में, busy मतलब, generally poet बहुत busy होता है, लेकिन आज जब बारिश उसको सुन रहा है, तो उसके दिमाग में बड़ी सारी dreamy fancies रहाती है, उसके सामें बड़ी, उसके दिमाग में बड़ी सारी imaginations आने लगती है, and a thousand recollections, recollections मतलब क्या होता है, memories, जो कि आप recollect करें basically, and a thousand recollections, and a thousand recollections weave their air threads into woof, और बहुत सारे recollections उसके दिमाग में आने लगते हैं, बहुत सारे memories उसके दिमाग में आने लगते हैं, और वो जब साथ में आते हैं, तो एक तरह का वो एक बहुत ही खुपसरत picture आपके दिमाग में बनारे लते हैं, जिनको compare किया है poet ने, weave their air threads into woof, woof क्या होता है, basically ये, आप जो ये threads देख रहे हैं, इनको woof जाता है, तो ये एक तरह का patchwork बना देती है, यहाँ पे poet ने क्या बोला है, कि उसके दिमाग में इतनी सारी memories जो आती है, वो एक साथ आकर intermingle, intermingle होकर, intertwine करकर, एक साथ mix होकर, एक patchwork जैसा कुछ बना लेती है, patchwork मतलब, ये जो होता है, basically, तो in short, यहाँ क्या मतलब है, hindu lines का सिर्फ ये मतलब है, कि जो भी sound सुनता है, तो उसके दिमाग में बहुत सारी पुरानी memories आ जाती है, और वो एक बड़ी vivid imaginative picture उसके दिमाग में create कर देती है, वो air thread से woof बना देती है, air thread से woof बना देगा, मतलब उसके दिमाग में picture create कर देती है, as I listen to what, to the patter of the rain upon the roof, ऐसा बत मानूंगा इसको, वो आ रहा है, एक बारी धान से सुनिये, now in memory comes my mother, as she used in years ago, to regard the darling dreamers, air, she left them till the dawn, इसमें कुछ archaic words भी उसकी है, यह जैसे air हो गया, अब क्या बोलता है, poet, poet बोलता है, कि अब, मतलब जब बारिश हो रही है, और यह सारी चीज़े, recollections, past memories उसको आ रही as she, now in memory comes my mother, as she used in years ago, जिस तरीके से उसकी मा जब जिवत थी, तो वो उन, years ago, मतलब जो जा चुके हैं साल, उन सालों में जैसे उसकी mom उसके पास आती थी, to regard the darling dreamers, darling dreamers मतलब, यहाँ पर poet और उसके भाई, भेन, जो भी है, siblings उनको बोला गया है, ठीक है, darling मतलब dear, dreamers मतलब, जो सोने वाले हों सपने देखेंगे, basically, उनकी बात हो रही है, regard मतलब look, ere she left them till the dawn, जैसे की poet की माता जी, उन सालों में जो बीच चुके हैं, उनमें आया करती थी, एक बारी सोने, सोने जाने से पहले इनको देखने के लिए, to regard मतलब, to look the darling dreamers, एक बारी darling dreamers अपने प्यारे बच्चों को देखने के लिए आती थी, till, before she left them till the dawn, dawn मतलब morning, इस से पहले कि वो उनको goodnight wish करने, basically, यह goodnight wish करने के लिए उनको आती थी, और फिर उसके बाद वो सुभा, उनको मिलने के लिए आती थी, dawn पे, तो यह बोलता है कि, जैसे मेरी माता जी, कई साल पहले, हमको रा कि प्यार इसी look, जो है, जिस तरीक से बड़े प्यार से मुझे देखती थी, उसको fond look बोला है, बड़े प्यार से वो माता जी बच्चों को देखती थी, अपने, वो fond look on me as a list to this refrain, list का मतलब है listen यहाँ पे, जैसे ही मैं इस refrain को, refrain क्या है है, sound of rain, जो बारिश की आवाज बार बार repeat हो रही है न, तो इसको refrain बोल दिया, poet ने, बोला कि जैसे मैं इस बारिश की आवाज को सुन रहा हूं, मुझे अपनी माता जी, जैसे मुझे बड़े प्यार से देखती थी, वो memory याद आ रही है, which is played upon the shingles by the patter of the rain, और यह जो आवाज है, रिफ्रेंज है, वो कैसे play ह रही है, shingles पे, rectangular tiles पे चत की, pattern of the rain से play हो रही है, यह उन्होंने बोला है, in short, last stanza में उन्होंने क्या बोला है, कि इस memory जो मुझे आ रही है, बारिश की आवाज सुनके, वो क्या है, मेरी माता जी, जब मेरे मैं और मेरे भाई लोग, भाई, सिबलिंग सोते थे साथ में, त यह आप stanza का मतलब मानेंगे, I hope clear होगा आपको, बड़ी important सी, कुपसरत सी बात एक बोली है, Abraham Lincoln साब ने, all that I am, or ever hope it be, I owe to my angel mother, मैं आज जो भी हूँ, यह जैसे भी आगे होंगा, वो सब की वजह मेरी माता जी, उन सब का कारण मेरी माता जी, I owe it to my mom, बड़ी प्यारी बात मुझे लगी, message क्या मिला, message आप story से ले सकते हैं, मैं लिख नहीं रहा हूँ, message simply story से, form से आप ले सकते हैं, that your mother has a role in your life, जो की कोई और replace नहीं कर सकता, यह Abraham Lincoln ने जो बोला, वही आप इसका message मान सकते हैं, कुछ poetic devices इसमें हैं, फटावट से एक बड़ी highlight किया हो है मैंने उनक आप बताइए जल्दी से मुझे, कौन-कौन से poetic device यूज हूँ है यहाँ पर, overall the star is fair, what a bliss to press the pillow, अब यहाँ पर SS repeat हो रहा है, यहाँ पर press the pillow, पर पर repeat हो रहा है, busy being start में बर, बर बर repeat हो रहा है, memory comes, memory, my mother में मर repeat हो रहा है, I feel a fond look on me, फर फर पर repeat हो रहा है, यहाँ पर, कौन स comment आ गया है मेरे पास, alliteration, ठीक है, alliteration यूज हूँ है, next देखे, next देखे, and the melancholy darkness gently weeps in rainy tears, and a thousand recollections weave their air threads into woof, कौन सा यहाँ पर यूज है, poetic device, यल्दी से बताओ, and the melancholy darkness gently weeps, highlight भी क्या है, मैंने वैसे underline part आप देख लो, gently weeps और weave, यहाँ जो underline part है, वहाँ पर specially दोनों क्या यूज हो है, वहाँ पर यूज हो है, personification, इनको human quality दे दिया है, रोने की quality भी humans की होती है, और weave करना, कुछी चीज को, जैसे बहुत, कई लोग कपड़े बुनते हैं, तो बुनने की quality भी humans की होती है, तो दोनों personification के example है, उसके बाद, melancholy, darkness, dreamy fancies, or tinkle, and patter, तो यह tinkle और patter तो बड़ा simple है, patter और टिंकल यह sound words है, sound words क्या होते है, onomotopia होते है, onomotopia क्या होता है, जब भी आपको sentence में एक ऐसा word दिखे है, जो की sound represent करें, जैसे मैं बोलू, ding dong, tik-tok, यह सारे words भी क्या होते है, sound words होते है, exactly ऐसी, जैसे पैटरो टिंकले हैं, दोनों बारिश के sound represent करें, इसलिए onomotopia है, onomotopia की spelling आप extra collect करते हैं, उसको सही से लिखेगा, next है melanchly darkness, यह melanchly darkness important है भई, यह melanchly darkness से एक बड़ी समझायता हूं, फटा आवर सेंच शॉट, एक poetic device होता है, इसका आप बोलते है, transferred epithet, transferred epithet जो होता है, बच्चे, उसमें क्या होता है, epithet मतलब होता है, quality, जब एक noun की quality, दूस्टे noun पर transfer कर दी जाए, तो आप transferred epithet मानते हैं, उसको, जैसे example देखिए, sleepless, मान लिजे मैं बोलूँ, I had a sleepless night yesterday, मैं पूरी रात नहीं सोया, लेकिन मैंने बोला, sleepless night, तो असल बात, night थोड़ी sleepless थी, sleepless तो मैं था, लेकिन ये sleepless की quality, जो मुझे, अपने लिए उसकरनी चाहिए थी, वो मैंने transfer कर दी night के उपर, एक epithet को transfer कर दिया, मैंने, ये होता है, transferred epithet, एक और example देख लो, जैसे biting cold, मैं एक जगा पहाड पे गया, जहां मुझे biting cold feel हुआ, तो ये biting के जो quality आ गया है, ये एक इनसान को महसूँ सुई ना, लेकिन हमने cold को जो कि एक non living चीज़ा उस पर transfer कर दिये, तो ये हो गया example, transferred epithet का, अब इसके basis पे, यहाँ, melanchly darkness देखो, ये जो melanchly word है, इसका क्या मतलब है भई, इसका मतलब होता है, sad, darkness को melanchly बोल दिया है, poet ने यहाँ पर, ये जो darkness है, इसको melanchly बोल दिया है, darkness तो non living चीज़ा है, वो थोड़ी sad हो सकती है, sad तो कोई इनसान होगा, तो melanchly darkness is an example of transferred epithet, ये एक example है, transferred epithet का, clear होना चीज़िए वाला बिलकुल पटावट से, onotopia हो गया, summary ये रही, आपकी इसके basis पे, ओके, इसके NCRT question मुझे, I'll have to give you as a homework, क्योंकि मेरे पास time नहीं है, I'll have to hand it over to mom quickly, last form जो है इसकी, वो हम फटावट से कर लेते हैं, Lake Isle of Innisfree, ये लिखी है, William Butler Yeats ने, जो कि एक Nobel Laureate है, इनको Nobel Prize मिला हुआ है, literature के लिए, मतलब एक बहुत महान राइटर मारी है, और इनकी poem में न, होता भी है, वो touch कि आप महसूस करते हैं, depth, लिखे, तो इन्होंने एक poem लिखी है, जिसका नाम है, The Lake Isle of Innisfree, Innisfree एक island है, Lake Lowgill पे, ये एक लोगिल करके, Lake है, जो कि कहां है, Ireland में है, और बच्पन में, इस जगह रहा करते थे poet, इस lake, मतलब एक Isle of Innisfree, ये island जो है, Innisfree करके नाम से, उसमें रहा करते थे, जो कि इस जगह located है, तो इसलिए poet जो है, विलियम बटले डीट जो है, उन्होंने अपना जातर समय बिचाया है, लंडन और डबलिन में, इन दोनों cities में, जो कि काफी busy cities है, इन में रहने के बाद, काफी समय के बाद, उनके realize होता है, कि उनको life में चीए शानती, busy cities के अंदर show शराबा होता है, बहुत ज़्यादा भीरबाड होती है, और क्यूंकि बच्छपन में वह एक ऐसी शानत जगह रहे हैं, जहाँ पर उनको nature के साथ, हामोनिक, मतलब एक हामनी feel हुई, मतलब nature का, आपने अगर महसूस किया हो, क्या आसर होता है आपके उपर, वो वाला आसर उनको वहाँ बच्छपन में महसूस हुआ, इसलिए याद करते हैं, उस busy life में अपनी, ये life की कैसे होती थी, मतलब जो industry में life थी, वो कैसी थी, उनके और उसको याद करके चाहते हैं, वहीं जाना, ये आप इस form में देखेंगे, ये जो lake isle of industry है, is based on the theme, nature versus civilization, यानि की nature versus civilization, क्या impact rate करता है, civilization हर जगा कोहराम मचायती है, वेरस nature हर जगा शान्ती देती है, अगर कहीं nature का असर है भी भी, तो वहाँ पे आप peace पाएंगे, it's a musical poem, एक poem है musical, और इसमें क्या explore होता है, poet की longing for the peace and tranquility of industry, poet की इच्छा है कि शान्ती उनको मिले, longing है, उनकी craving है ये, कि उनको शान्ती मिले, औ वहाँ पर जाकर उसको महसूस कर पाएं, ये आप इस poem में देखते हैं, ये एक जगा का नाम है industry basically, जो की कहाँ पर है, ये लेक लाव गिल, Ireland के अंदर एक जगा, एक island है, जो बड़ा शान्त है, वहाँ पर nature का पूरा पसर देखते हैं, ठीक है, इसकी poem को फटावट से and live alone in the be loud glade, अब यहाँ पर पहले poem, एकदम से अबरफ्टली स्टार्ट करते हैं, पोएट जो है, पहले स्टांजा को अबरफ्टली स्टार्ट करते हैं, कैसे, वो बोलते हैं, मैं arise, I'll arise में उठूंगा और जाओंगा आप कहां, to industry, मुझे जा नहीं है तुरंतमा, and a small cabin built, और वहाँ पर जाके एक छोटा सा cabin built करूँगा, ऐसा एक छोटा सा camera built करूँगा, आप ऐसा मान सकते हैं, clay का और wattles का, wattles basically आप यह देख रहे हैं, टॉप पे, जो छोटी होटे twisted, पेड की छोटी होटे टहनिया नहीं होती, बिल्कुल पतली सी, उनको आप wattles बोलते हैं, त मतलब आप लोगों ने beans खाया होंगा as vegetables, तो इसकी खेदी भी करेंगे वहाँ पर यह, साथ-साथ, a hive of the honeybee, वहाँ पर एक हाइव of honeybee भी होगा, basically एक hive भी वहाँ पर यह, रखेंगे, ठीक है, and live alone in the Be Loud Glade, और अके लिए रहेंगे, Be Loud Glade, Glade क्या होता है, एक open area, बहुत बड़ा space, जो कि दूर-दूर तक जहां कोई ना दिखे, ऐसे एक बड़े से space में, जहां पर सिर्फ bee की आवाज है, कौन सी bee की, क्योंकि यह hive भी रखेंगे ना, तो ऐसी जगा पर जहां पर दूर-दूर तक कोई और होई ना, सिर्फ bee की आवाज है, नेचर के टच में रहें, ऐसी जगह जाना चाहते हैं, तो पहला स्टैंजा इंशॉर्ट आपको सिर्फ यह बताता है, कि पोएट की एक इच्छा है, तुरंत एकदम से अबरप्ट क्या, कि वो उठ जाए, और चला जाए, एनिस फ्री, जहां पर क्या करेगा, क्ले और वाटल्स का, और वहाँ पर नाइन बीन रोज लगाएगा, अग्रिकल्चर करेगा, एक हनी भी का हाइव रखेगा वहाँ पर, और अकेला रहेगा इस बड़े से स्ट्रेच में, जहां पर सिर्फ बीर्स की आवाज हैं, जहां सिर्फ नेचर के टच में हो रहे हैं, दूसरा स्टांट जा देखिये, and I shall have some peace there, for peace comes dropping slow, यह ध्यान से समझेगा, important है, और बोलते हैं, वहाँ पर मुझे थोड़ी शांती होगी, क्यों? क्योंकि शांती होती है, from dropping slow, जब life की pace थोड़ी slow हो जाती है, तब आप शांत हो पाते हूं, भगदर में थोड़ी शांती हो कि peace मिलेगा, क्यों? क्योंकि peace comes from dropping slow, peace तो life की जब pace कम हो जाती है, slow हो जाती है, तब आता है, dropping from the wales of morning to where the cricket sings, सबसे important line मानूंगा, मैं इसको इस फूम की, यह समझे नहीं आती है, बोलता है, peace की बारें बात कर रहा है, sorry, for peace comes from dropping slow का मतलब है, peace जो है, life की pace कम करने पर आती है, जो फिर यहाँ पर बोलता है, dropping from the wales of morning to where the cricket sings, अब यह जो morning के उपर wale, wale मतलब होता है, घूंगट, दुलहन जो पहनती है, शादी में, बेसिकली, या आप लोगने, आपके घुरों भी देखाऊगा, साड़ी के उपर घूंगट अकसर कर लेती है, ladies, तो बोला है, morning का जो असल में morning पे जो सुबह सुबह darkness होती है, जैसे सूरज निकलता है, वो darkness खतम हो जाती है, उसको इन्होंने wale बोला है, wale मतलब वो darkness, या fog, slash mist, सुबह सुबह कई पर ऐसा होता है, कि बिल्कुल धूंद हो रहता है, कोहरा हो रहता है, और एकदम से सूरज निकलता है, वो ख quality असल में, एक noble laureate की quality, कि इन्होंने morning का जो घूंगट है, उसको, वो जो घूंगट है, उसको किसी सिस के लिए उसके है, तो morning में सुबह सुबह होने से बहले जो अंधेरा नहीं होता, और अंधेरे पर जैसी रोशनी आती है, वो अंधेरा हट जाता है, एकदम से sunlight आती, य तो क्या बोलता है poet, कि यह जो piece आता है, यह life की pace slow करने से आता है, और वहाँ पर आता है, जहां सुबह सुबह मौर्णिंग में गुंगट उड़ जाता है, morning का sunlight के साथ, जहां पर cricket गाना गाता है, जहां cricket sings, cricket एक bird, उसका इसका नाम है, यह रहा, cricket sing, जहां पर cricket की आवाज यह गाने की, there midnight solar glimmer, noon a purple glow, glimmer मतलब shine, जहां पर midnight में ऐसी shine हो, और जो noon है वहाँ पर एक purple glow हो, ऐसा, and evenings full of linnet sphinx, और शाम को, और कुछ ना दिखे, सिर्फ linnet दिखे, इस तरह का एक bird दिखे, उड़ता हो दिखे, मतलब खूबसूरा जगा, जहां सिर्फ nature का touch हो, again, दूसरे stand jam, यह आप देखते हैं, कि poet ने सिर्फ यह बोला है, कि वो एक ऐसी जगह चाना चाता है, जहां सिर्फ nature का touch हो, यह city का touch हो इना दूर दूर तक, कैसी जगह, जहां पर शान्ती हो, life बिल्कुल slow चले, वहाँ पर सुबह सुबह वो sunlight को आते होए देखे, early morning, जो सुबह होती है, break होती है, morning जो है, उसको होते होए देखे, cricket जहां गा रहा है, वो सुने, midnight जहां पर बढ़े अच्छे से चमचमाती हो, और purple glow हो basically, afternoon में, और linnet, शाम को देखे, इनको, nature का touch रहे completely, last anja, I will arise and gone off always night and day, I hear the lake water lapping with low sounds by the shore, while I stand on the road, we are on the pavements gray, I hear it in the deep heart score, ध्यान से समझे, इसक इसे repeat करता है, पहले stanza वाल expression कि हम मैं उठूंगा और जाओंगा, for always night and day, क्योंकि, दिन और रात, मुझे क्या सुनाई दिता रहता है, मुझे सुनाई दिता है, I hear the lake water lapping with low sounds by the shore, शोर से, यानि कि किनारे पे, जैसे समूद्रिया लेक का किनारा है, वहापे जाके पानी जब तकराता है, तो वह आवाज होती है, उसकी बात हो रही है, यहाँ पे, I hear the lake water lapping with low sounds by the shore, जब वह लेक वाटर जाके तकराता है, वह आवाज मुझे आती रहती है, चाहे मैं कहीं भी हूँ, दिन रात मुझे आवाज आती है, while I stand on the roadway, चाहे मैं रास्ते पे, concrete रास्ते पे pavement basically road का side में जगा होती है, जहाँ पर लोग walk करते है, तो चाहे मैं pavement पे हूँ, चाहे मैं roadway पे हूँ, मुझे लगातार एक आवाज आती रहती है, कौन सी आवाज? lake water lapping with low sounds by the shore, lake water की shore से टकराने की आवाज, I hear it in the deep heart score, मुझे वो अपने मंतर मन में, deep heart score मतलब अपने अंतर मन में आवाज आती रहती है, poet बच्पन में वा रहा है, इसलिए वो इस सारी चीज़े उसको याद आ रही है, इसकी इच्छा है, इसको चाहे कहीं भी हो, शहर में हो, road पे हो, pavement पे हो, इसको वो पानी की जो आवाज है ना, shore से टकराने की वो आती रहती है, and that's the end of your poem, यह आपकी poem का end है, clear होगा है हो, फटा वट से poetic devices देखते हैं, A high for the honey bee, her, her की आवाज रिपीट हो रही है, I see the lake water lapping with low, कौन सा poetic device है, जल्दी से comment करो, फटा वट से बच्चे, फटा वट से, फटा वट से, come on, come on, come on, जल्दी से बताओ, फटा वट से, the lake isle of Venice free, हाँ, ठीक है, किसने comment कर दिया, alliteration, बिल्कुल सही, आगे चलते हैं, ओके, the whales of the morning to where the cricket sings, the whales of the morning, morning का वेल, अब यहाँ पर दो poetic devices हैं, सबसे पहला दो बिल्कुल सिंपल है, metaphor, क्यों, क्योंकि जो वेल है, उसको poet ने, किस चीज के लिए indicative बोला है, poet ने बोला है, जो morning, यह तो darkness मान सकते हो, आप, सुबा-सुबा, जो अंधिरा होता है, यह फिर आप मान सकते हो, mist या snow, जो जिससे covered होता है, पूरा area, वो खतम हो जाती है, sunlight के आती, तो यहाँ जो whale है, घूंगट है, उसको poet ने compare किया इन चीज से, पहला तो यह हो गया, और दूसरा है, जो कि इससे बिल्कुल related है, whale, एक humans की, मतलब एक human attribute है न, whale, घूंगट, तो humans लोग पहनते है न, ladies लोग पहनते है, तो यह उन्होंने बोला है, morning का whale, morning का घूंगट, morning को दुलन से compare कर दिया है, morning को personify कर दिया है, यह भी इसका answer सही होना चाहिए, बिल्कुल सही, मुझे आप लोगोंने comment करके बता दिया है, आगे देखिए वड़ावट से, I will horizon go now, I will horizon go now, यहाँ पे क्या है, वड़ावट से बता दो एक बरी, यहाँ, I will horizon go now, I will horizon go now, यह बोला है, तो इसको आप, यहाँ पे यह भी देख लो, same ही है, piece और piece repeat किया है, ऐसी dropping, और dropping repeat किया है, और पहली दो lines, यह वाली line, यहाँ पे repeat करी है, इसको आप कौन सा poetic device मानेंगे, आप यहाँ पर मानेंगे, repetition, words हो यहाँ पूरा expression हो, उनको repeat किया है, यह आप repetition हो गया आपका, ठीक ह इसके difficult words ही रहे, इसकी summary ही रही, I'll arise and go now and go to the industry, a small cabin built there, of clay and bottles made, and nine bean rows will I have there, high for the honey bean, I'll live alone in the bee loud clade, इसमे, the fact that poet has given, of the key line, wants to go to the industry, shows that, यह जो है, यह जो है, fact कि वो industry जाना चाता है, क्या दिखाता है, his childhood is spent in industry, he wants peace and quiet, he loves nature, he's an old man, he wants peace and quiet, वो शान्ती चाता है, इसलिए, next देखे, कि state where the falling is, और यह answer ही लिखा हुआ है, the last line of the stanza extract shows that the poet wants to live in his town, बिलकुल नहीं, वो तो industry जाना जाता है, तुरन, the kind of a house that poet wants to live in, reflects, कि जिस्ता के घर में, poet रहना चाता है, वो क्या बताता है, उसके बारे, वो luxury चाता है, ancient time चाता है, simplicity आता है, all of these, correct answer is, simplicity, next time, from the given description of the place, industry is a place with tranqu tranquility of nature beauty, where his family lives, both a and b, tranquility मतलब जहां शान्ती हो, जहां natural beauty हो, correct answer option d, a and b, both, ठीक है, and last, select the appropriate word to complete the sentence, the word what else in the stanza refers to twisted sticks, ठीक है, लिखा ही हुआ है, answer यहाँ पे, for making fences or walls, ठीक है, so with that, हम बहुंचते है, आज लेक्चर के end पर, मैं यहां से take over करेंगी, and मैं आपको अलविदा बोलूँगा, इस quotation की बात की, whatever you do, must come from your heart, आप जो भी कुछ करो ना, अपनी life में, वो यहां से आना अच्छी है, आपके दिल से, अगर आप ऐसा करोगे, तो आप एक, ऐसा impact create कर पाओगे, जिसमें आपका effort नहीं लगेगा, बस आपका मन लगेगा, तो whatever you do, आप जिस भी तयारी के लिए महनत कर रहे हैं, उसको अपने दिल से करिये, अब्दुलकलाम साब ने बात बोली थी, इस positive thought के साथ, और इस उमीद में कि आपको सब कुछ समझ महायागा, जो हमने अब तक discuss किया, I'll leave you, and I'll pass on the baton to Nupur ma'am, Nupur ma'am will take it over from here, thank you so much, you have a good dead, bye-bye, take care. झाल झाल So, have a little break, we have a little break, just a little announcement for you folks, get ready, freshen up and then come back again with all the energy that you can, take care, thank you, bye. झाल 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 हलो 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 मेरे प्यारे बच्चों कैसे हैं आप लोग a very hearty welcome to this mind-blowing platform physics वाला बच्चों तयार हो marathon के लिए मेरे प्यारे प्यारे बच्चे हलो पेटा हलो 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 सबसे पहले ये बताओ कि आवाज आपको अच्छे तरह किसे आ रही है या नहीं ठीक है अगल आवाज आ रही है तो फटा बच्चे बोल दो कि येस माम फटा बच्चे बहुत सारी आप लोग येलो flowers ठीक है sunflowers बेजो sunflowers sunflowers की हम लोग जो है बॉच्छार कर देंगे ठीक है हलो पिटा हलो लेट हो पी मैं तो दो मिनट पहले आगे है बिटा मैं तो दो मिनट पहले ही आगे हूं मुझे ऐसा लग रहा हलो हलो बच्चे कह रहे हैं कि मैम येस आपकी आवाज आ रही है येस आई गॉट असन फ्लार थांक यू थांक यू थांक यू बच्चो लेट मैं बिलकुल भी नहीं हो बिलकुल टाइम से हो एकदम आजी बच्चो वॉइस एकदम क्लियर है दाट्स ग्रेट बच्चो तो कैसा रहा आप लोगों का सेशन आई होब आपका सेशन बहुत ही क्रॉस कर लिया है अब आधारास्ता जो है बचा है जो कि मेरे साथ जो है बुत्य करने वाले है बट बेक्चो पहले ध्यान से सुनेगे सारे बच्चे वो ये आपने फॉन को वणको चर्ज़िंग पर लगा लिजीए बैटरी में विलकुल चार्ज रखें एक हम लोग जो ह इस लोगों को बता है कि बच्छों की परप्रेशन की से जरु है से चल रहे है आप सबकी प्रेशन कहां ततक प्ढ दीए भाई पक्चों कितने टाइम बागु की बात हुई न मेरे नीवियंज जो जो मेरे नीव के बच्चे हैं अटेंडेंस लगा दो बच्चो अटेंडेंस लगाए नीवियंज आजी शाउट आट आट अच्छी चल रहे हैं नौट तो गुड कोई बात नहीं बहुत अच्छी प्रपरेशन चले कि अब सब कुछ पता है चार्जिंग लगी रहनी चाहिए बिलकुल बिलकुल मेरे नीवियंज पर लिए अटेंडेंस लगा दो कौन-कौन मेरा बच्चा जो है प्रेजन्ट है मेरे प्यारे बच्चे बहुत टाइम से हम लोग नहीं मिले पर मैंने आपको कहा था जल्दी से हम लोग मारेथान सेशन में मिलने व बच्चो कैसे हैं आप लोग सारे के सारे चलिए बहुत अच्छा मिला बहुत अच्छा जो है लगा आप लोगों से इतना आइंबद मिलकर हांजी चलिये चलिये स्चार्ट करते है अच्छा जैसे मैंने बोला कि आज न आप लोगों के लिए ilust openly ऊंच अज नहीं क्राइब लोग करेंगे यह जिसमें हम लोग बड़ी अच्छे अच्छे वर्ट जैए ऐसे वर्ट जो शायद आप लोगों ने बहुत शायद पढ़ें ऑँ connotation पढ़ें उंगे पर मुझे ज़ंक 10 डा नियूऊ औरे हं वाली आप लोगों के लिए होने वाली है बहुत ही मज़ेदार तरीके से चलो start करते हैं हांची very good very good अच्छा यह बता दो कहां कहां से बच्चे आए हैं जो मेरी नीवियंस है वो तो आई गए हैं अच्छा ओके मेरी नीवियंस सारे आचुके यह बता और कहां कहां से बच्चे जॉइन हुए हैं कौन कौन सी स्टेट से हुए हैं यह भी आप बताते जाना मुझे बच्चो ठीके मैं देखना चाहती हूँ कहां कहां से बच्चे जुह हैं वो आए हैं very good very good अच्छा देखो पहले हम लोग देख लेते हैं आज हम लोग क्या क्या करने वाले हैं जो बच्चे वह चाप्टर सब्सक्राइब करने वाले हैं और फिर उसके बाद माई चाइल्वड रीच फॉर दॉप काट मांडू इफ आई वर यह सारे के सारे बेटा आपके बीहाइव के प्रोस के चा सब्सक्राइब करेंगे यह दोनों के दोनों जो हैं यह भी मुमेंंट से हैं यह वला हम लोग करेंगे फिर जी हमारी चार पॉम्स है बड़ी मज़ेतर तरीके से पॉम्स भी करने वाले हैं बिहार हिमाच्चल प्रतेश यूपी इंडिया क्या बात है बच्चा टेन आं टे पंजाब लांगनां बहुत सारी सेट्च्ट्ट्aph intriguing very good very good very good मेरी तरफ से आप ख़िंगे एक वाम हाग और हम लोग क्लास को हैं वह वाईरी गुड और मेरी गोड हर्याना वेरी गौड और कांपुर पठ्णा वेरी गुड चलो चलो very good very good awesome से भी है बच्चे तो यह चार यह हम लोग pomps करने वाले है यह pomps आपकी कहां से है यह behive में है जैसे कि आप लोग exploring जानते हूं अब आपको 4 pomps अर्नारे कर वादी थी अब यह 4 जो मैं करने वाली हूँ तो यह सारी के सारी चीज़े बच्छे के रहे हैं मौर्थ से आएं क्या बात है वेरी गुड और वाले बच्छे भी हैं यहाँ पर चलो ठीक है मुझे लगए सारे मार्शियंस ही यहां पर तो सबसे वह थोड़ी सी क्लास शुरू करने से वह लिए ज्यान की बाते कर लेते हैं बच्छो ज्य को एंवें अन्से इर्टी भी पर्लेते हैं चलो हम लोग माम की नोट सीव भी वह लेते हैं क्लासिस की नोट पर सारे की विक सब्सुश करना कैfter के तो मैं आपको बताऊंगे कि आपको preparation कहां से कहनी है, बच्चो देखो, आप लोग अल्ज़ी सारे chapters को पढ़ चुके होई, कि क्या दो दो बार कई बच्चे तो तीन तीन बार इन chapters को पढ़ चुके है, लेकिन मुझे लगता है कि आज जो notes हम लोग पढ़ने वाले, आज जो म मैंने आपके लिए नोट्स बनाया हूं बहुत ही फिल्टर बहुत ही जदा इंपॉर्टन नोट्स मैंने आप लोगों के लिए बनाये हैं तो इन नोट्स को अगर आप लोग study कर लेते हैं end में तो that would be sufficient for you मुझे लगता है कि at least इस वाले exam के लिए के लिए आपको इस तरह से किताबे नहीं खोलनी पड़ेंगी ठीक है तो बच्चों बिल्कुल तयार है ना यह सारे किसारे नोट्स जो हैं आपको मज़ेदार तरीके से जो है preparation करने में help करेंगे बिल्कुल भी confusion आप लोगों को नहीं होगी उसके बाद 175 minutes of paper और लास 5 minutes of exam paper किसका ऐसा हाल होता है मुझे लगता है कहीं सारे बच्चों का यह हाल होता है जो कि पहले तो धीरी धीरी लिखते रहते हैं फिर उसके बाद बड़ा जल्दी जल्दी लिखते हैं ऐसा बिल्कुल नहीं करना है ऐसा ना करने के लिए हमें क्या करना है हमानी प्रपरेशन अच्छे तरीके से होने चाहिए हमें बड़े सारे कीवर्ड जाने चाहिए अगर हमें पेपर अच्छे तरीके से आता है तो हम पेपर को बहुत कामली करेंगे उसके लिए मैं कुछ आपको टिप्स और ट्रिक्स जो है आज की क्लास में देने वाली हूँ 100% य ऐसा जो है हम लोग कुछ करेंगे कि आप लोग ऐसा आपका हाल बिल्कुल ना हो मेरे बच्चे बहुत ही ज़दा कामली पेपर को दे तो चलो बड़े सबसे पहले मैंने आपको बोला था हम लोग नए नए वर्ड को सीखेंगे तो यहां बच्चों एक नया वर्ड मैं आप कि पिडालियन आप यह नए वर्ड आज हम लोग जो है वो सीखने वाले हैं जिसके ना में सेस्की पिडालियन सेस्की पिडालियन का मतलब क्या होता है सेस्की पिडालियन का मतलब होता है characterised by long words जो बहुत जदा long words को use करता हो बड़े लंबे लंबे, long winded, lengthy जो बहुत लंबे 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 वर्ट को को यूज करता हो तो बोलते हैं सेस्के पिडालियन जैसे कि आज के क्लास में चाप्टर सेस्के पिडालियन नहीं होने वाले हैं लंबे नहीं होने वाले बहुत शाट में हम लोग क्रिस्प जो है हम लोग करने वाले यह होता बढ़े ही जादा बड़े-बड़े words का use करते हैं मैं नाम नहीं लूँगे आप लोगों को पता है कैसे बहुत सारे हम लोग leaders को भी जानते हैं कई जो बहुत बड़े-बड़े हेवी vocabulary का use करते हैं smart बनने के लिए वैसे तो मैं अपको suggest करूँगे कि आपको भी ऐसा करना चाहिए इस तरह के words का आपको use करना चाहिए ताकि जो है वो क्या कहते हैं अच्छे तरीके से हम लोग भी बड़े smart लगे तो यह सिस्के पिडालियन ठीके सिस्की पिडालियन जो है यह word होता है now I don't always use big words but when I do they are polysyllabic सिस्की पिडालियन expressions कई लोग होते ना नहीं बोलते तो नहीं बोलते मुह खोलते तो नहीं खोलते और जब खोलते हैं तो बहुत ही बड़े-बड़े words बोलते हैं बहुत जादा-जादा बोल अब हम लोग शुरू करेंगे pros beehive के chapters हम लोग शुरू करने वाले हैं और पहला chapter है हमारा ओहो डर लग रहे हैं पहला chapter किसी इसका है the snake and the mirror are you afraid of snakes I guess ठीक है बहुत सारे बच्चे जो है snakes से डरते हैं और आज का हमारा chapter है एक ऐसे बच्चे के बारे में एक ऐसे person के बारे में जो उसनेक से बहुत बहुत जरता गया है क्या बच्चे आप लोग जानते हैं कि सनेक से जो हम लोग डरते हैं तो उस पूर्ट पोडिया को क्या पोलते है रिप्ताइलो फोबिया जाथ यह स्सेरेशन से बहुत जब जब द धरता है और उसे रिप्ताइल फूबिया बोलते हैं एक बियन कहानी लिखी किसने सबसे नाम भी याद रखना है राइटर का बड़ी मज़ेदार तरीके से छाप्टर लिखा वाई को मोहमध बशीर ने ठीके हैं यह है एक हॉमियोपेटिक तो यह जादा इसकी कमाई नहीं थी तो यह कैसे घर में रहता था जहांना तो बिजली थी उसके पास कुछी belongings थी और mischief of rats mischief of rats समझता बेटा किसको बोलते है mischief of rats बोलते है हम लोग जो rats का जो group होता है ना rats के group ko rats का जो collective noun that is mischief ठीक है rats का जो collective noun होता है collective noun उसे mischief बोलते हैं ठीक है a mischief of rats उसके जो अच्छत पर कूप सारे rats रहा करते तो उसका साथ देने के लिए one hot summer night when he returns to his room after dinner he hears a sound but ignores it as it was familiar अच्छा हमें पता है starting में क्या होता है अच्छा बिल्कुल शुरुवात में क्या होता है जब यह चाप्टर शुरू होता है तो चाप्टर की पहली line क्या होती है कि snakes से कौन डरता है they are talking about snakes एक group है जो कि snakes के उपर discussion करा है snakes के उपर discussion चलती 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 है तब ही अचानक से एक person बोलता है क्या कभी किसी full-blooded फुल-blooded कोब्रा ने आपको जो है आपकी बॉड़ी पर कहीं राप हुआ है एक फुल-blooded कोब्रा सब लोग जो है इस बात को सुनकर बहुत जदा डर जाते हैं तो यहां पर यह बात बोल रहा होता है एक friend जो अपने friend के बारे में कहानी सुनाता है और यह friend जो है वो कौन ह यह एक homeopathic doctor है जिसका आमना सामना हुआ जिसका encounter हुआ एक real snake के साथ और इसका बहुत बुरा हाल हो गया अब क्या होता है यहां पर यह पूरी कहानी बताता है कि एक दिना बहुत गर्मी का दिन था बहुत जदा hot summer day था जब वो वापस आता है यह homeopathic doctor यह कुछ खाने वाने गया हो था डिनर करने तो उसे जोए ना अपने च्छत के ऊपर कुछ अवास सुनाई देती है मैंने आपको बता था ना इसके च्छत कैसी थी इसके च्छत ऐसी थी कि वो सीमेंट की नहीं बनी हुई थी वो लकडियों की बनी हुई थी यह से लकडी के फट्टे टाइप ल heat he decides to read a book अभिसे नीन नहीं आ रही थी नीन नहीं आ रही थी क्योंकि बहुत ज़्यादा गर्मी थी तो यह decide करता है कि यह book पढ़े का ठीक है यह homeopathic doctor आप लोग जानते ही हो कितना smart homeopathic doctor है ठीक है बहुत ज़्चारे को अभी गर्मी लग रही है अभी हम लोग पढ़ेंग कि ये जो है, ये डॉक्टर अपनी आपको एक बड़े से मिरर में देखने लगता है ठीक है क्योंकि गर्मी बहुत जादा थी, उसको हवा बिल्कुल चलने ही देती कहते थे कि विंड गॉट जो है ना अच्छा नरास था, बिल्कुल इतनी जादा गर्मी हो गए थी इसने सोचा कि चलो शीशे में देख लेता हूँ, शीशे में देखता है और खुद को देखता है वो देखता है कि अरे मैं तो बड़ा हैंडसम हूँ, मैं अन्मारेड हूँ, ठीक है मैं कवारा हूँ, मैं कितना जो है प्यारा हूँ चलो मैं जो है ना कितना ज़दा स्मार्ट लगता हूँ और ज़दा अपने आपको स्मार्ट बनाऊंगा Heard the sound from above again but wasn't serious about it as rats also used to make such sounds अब यहाँ पर such sounds तो वो फिर से आवाज सुनता है तो यह सब चीज़े चल रही होती है अपने आपको शीषे में देख रहा है बड़ा है कर अखुश होरहां इसके भाध क्यार मिलेता है तो यहां शेकिकलों मुस्ताश in as my on his face should meanwhile all check दो earth shaking decisions क्या होते हैं कि मैं जो है ना एक पतली सी मूँ छुगाऊंगा बड़ा ज़्यादा smart लगूंगा और साथी साथ जो है ना मैं हमेशा अपने चहरे पर एक smile रखूंगा ये बिल्कुल accept करने वाली बात है बच्छों कि जब आपके चहरे पर smile होते हैं तो आप बहुत ज स्मार्ट लगते हैं बहुत ज़्यादा सुन्दर लगते हैं तो ये भी सोचता है और्थ शेकिंग डिसिजन कि क्या बात है हैंसम लगना चाहिए मुझे मैं जो है ना अपने चहरे पर हमेशा एक smile रखूंगा अब यहां पर सबसे पहले आपसे अब मैं question पूछूंगी ठी जो है आज पूल का option आ रहे है कि नहीं आ रहे है एक बार में चेक कर लेती हूं ठीक है वाट दसने रेटर से ही बसें अड्मार रॉस पहले आप इसका अंसर दो मुझे नरीटर क्या कहते है कि वह किसका इड्मार होता है आथ ब्यूटी नेचर या फिर क्लासिकल म्यूजिक किस है कि क alegy you and see what doesn't Ari to see he was an admirer of the narrator her was an admirer of beauty beauty can admiral dayball दो पूर्षी है ऑच आसे करना है कि ओक है तो नरीटा कहता है कि वो ब्यूटी हाँ ब्यूटी बिल्कुल बीटी का अद्मारें जो होता है अभी जो है ना पोल हम लोग नेक्स वाले में करेंगे ठेके चलो अभी यह वाल के अंसे और व्याग है तो 7 अलवली तॉट्वारम a rich woman doctor with plenty of money and had good medical practice अब यहां पर हम लोग देखते हैं कि सरफ लड़कियों को भई गोल्डिगर गोल्डिगर बोलते रहते हैं सारे बड़ी गल्दी बात होती है ठीकि बहुत बुरी बात होती है यहां में लगता है कि अच्छी से बड़ी बात है बड़ी बीवी चाहिए ताकि अगर मैंने कोई गलती करी तो मैं एकदम से भाग जाओ और मेरी वाइफ जो है वो मेरा पीछा ना कर पाए ठीके बाई तो थोड़ी से यहां पर हम लोग देखता है फाट शेमिंग कर रहे हैं लेकिन हाँ चलो यह अच्छी बात है कि एक फाट वाइफ जो है वो चाहता है तो फाट वाइफ चाहता है ताकि उसके पीछे ना भाग पाए क्योंकि इसको बता है कि मैं सिली मिस्टेक तो जरूर करूंगा तुम लोग देखते हैं कि वाइका मुहम्मद बशीन ने यहां पर बहुत जाता यूमर का यूज किया है ठीके बहुत जाता मजाग का यूज जो है वो किया है उसके बाद वो क्या करता है उसके बाद जो है वो अभी ये सब बाते कर रहा है ये जो है प्लासिक के पईप जो है न वो जमीन पर गे रही हो बिल्कुल प्लास्टिक के पाइप जजा था लेकिन वो प्लास्टिक के पाइप नहीं थी बच्चो वो तो निकला एक स्नेक आप स्नेक बुरा हाल हो जाता है वो फैट सा वो मोटू सा स्नेक बिचारे को क्या चाहिए था बिचारे को मोटी बीवी चाहिए थी लेकिन मोटा सा पर से तुसके शूलडर पर चले जाते हैं उसकी लेफ डाम पर गोड़्षों गृट लिए फेस बच्छों डेथ लॉग्ड नियर लोग यानि कि मौत उसके सामने नाच रही थी उसका फैला वह होता है हुड होता है फन, साप का फन फैला हो है और वो से सरफ 4 इंचिस दूर है खुद ही सोचो हम तो भी होशी हो जाएंगे ऐसी सिचुएशन में तो यह सब देखे वो एकदाम डर जाता है यह देखो उसका हुड जो है बिल्कुए 4 इंचिस दूर है उससे अब देखो यहाँ पढ़ना ऐसी सिचुएशन में डॉक्टर ना खुद को फुलिश और बुलाता है क्यों बुलाता है यहाँ फड़ा फट से बताएंगे मुझे ठीक है सारे बचे पार्टिसिपेट करेंगे पोल में वाई दिद दॉक्टर कॉल हिमसेल फुलिश और क्या रीजन था भई डॉक्टर ने खुद को बोला क्या रे भाईया मैं एक होमियोपेटिक डॉक्टर हूँ मैं एक होमियोपेटिक डॉक्टर हूँ लेकिन मैं बहुत ज़दा फुलिश और हूँ क्या रीजन था उसका हाँ जी because of his inability to think of any solution for the trouble he was caught in he had no money no good house to live या फिर no customers क्या reason था उसका फिरावच से बताएंगी सारे बच्चे हाँ जी तो इसका reason था A ठीक है भाई because of his inability to think 93.89 बच्चों ने करेक्ट आंसर दिया है क्या बात है रितू अभीम अनिशा श्लोकन महताव नी 1.2 मेरा बच्चा very good अब यहाँ पर क्या है डॉक्टर खुद को foolish बुला रहा है पूर बुला रहा है क्यों बुला रहा है कह रहा है कि अरे भाई मैं homeopathic doctor हूँ और मेरे पास खुद का ही इलाज करने के लिए कोई दवाई नहीं है अगर मुझे सापने काट भी लिया तो मेरे पास कोई दवाई नहीं पड़ी है तो वो बोलता है कि एक तो मैं foolish और उपर से मैं कितना गरीब हूँ बिचारा खुद को जो है बार बार दोश दिये जा रहा है डेथ लोग्ड फोर इंचे अवे फ्रॉम हिम डेथ जो है मौत उसके सामने चार इंच दूर मौत नाच रही थी बट ही कुद डू नाथे इस साट इस स्टाचू मोशनलेस बट इस माइंड वस वेरी अक्टिफ अब बच्चो देखो जब हमारे मत्ब बहुत ज़द हमारी बच्चान निकल जाती है तो हम कैसे हो जाते है वह बिल्कुल स्टाचू पत्थर का हो गया इस माइंड बच्चो हमारा हमेशा बहुत अक्टिफ होता है हमारे माइंड में एक साथ थाउजंड फॉट्स जो है वह एक साथ चल सकते हैं ठीक है हजारों थाट्स हमारे मन में तो ऐसा ही उसके साथ था उसकी बॉड़ी एक दमनम थी उससे ऐसा लगरा था कि जैसे उसका हाथ नहीं है एक आईरन राट एक होट आईरन राट जो है उसका हाथ बन गया था क्योंकि उसने अपने हांगा नहीं चल ठीक है वह फूलिश्स खुद को बलाता है рьक्लक्रीज अपना सिर्मोडा और उसकी नजर पढ़े शीशे पर आपको पता है इस अपसे सारी ही होते हैं यहां पर कोई भी नहीं है जो सेलफ अपसेस नहीं हो हम लोग तो चलो है यह इंसानों में तो के बात बिटा खासेत होते हैं कि जब भी वो मिरर देखते हैं तो खुद को देखे बग्यार हैं नहीं पाते हैं यह सभी की साथ है यह बेसिक चीज है कि हम लोग कहीं सामने से मारे सामने मिरर आछा है तो हम खुद को एक बार जरूरा देखेंगे अब देखो बच्चो जब स्नेक अपने आपको मिरर में देख रहा है तो हमारा ये होमियोपेटिक डॉक्टर मन में सोच रहा है कुछ वो सोच रहा है कि इस वक्त स्नेक क्या सोच रहा होगा देख रहा हो मौत नाच रही है उसके सामने पर ये सोच रहा है कि इस वक्त स्नेक अपने आपको शीशा में देखकर क्या सोच रहा होगा क्या वो सोच रहा है कि वो अपने एक वर्मिलन का जो है वो माक लगाएगा अपने forehead पर वर्मिलन लगाएगा वर्मिलन समझते हो ना क्या वो सोच रहा है कि वो अपनी आँखों में मस्कारा यूस करेगा? वो क्या सोच रहा होगा? ठीक है अब स्नेक क्या Earth Shaking decisions जो है वो ले रहा होगा? अब स्नेक भी सोच रहा होगा कि मुझे भी तो बहुत सरी सपोलियों को पटाना है तो मुझे कैसा दिखना चाहिए Taking advantage, he got up from the chair and quietly went out through the door and ran as fast as he could and reached a friend's house उसने इस बात का advantage लेते होगे क्या सोचा भई कि मैं जो है फड़ा फट से chair से वो उठता है और तेस तेस भागना शुरू कर देता है और भई कहां जाके रुकता है सीधा रुकता है अपने फ्रेंड के घर पर ठीक है बाई अपने फ्रेंड के घर पर जाके जो है वो रुकता है next morning accompanied by his friends he came to his room to take away his things from there but there was hardly anything left for him to carry अब यहाँ पर homeopathic doctor सीधा शू करके अपने फ्रेंड के घर जाता है फ्रेंड के घर जाकर जो है जाता है जब वहाँ पर लेकर जाता है तो वो देखता है आरे उसके पास तो कुछ है ही नहीं वहाँ पर जाधा समान होता ही नहीं है some thief had stolen most of his things किसी चोर ने उसके जाधा तर चीजों को चुरा लिया था वहाँ पर कुछ भी नहीं बचाता है सिर्फ बची पी उसकी गंदी बनियान dirty west क्या भोलता है वो चोर के बारे में I think the chore I think the thief had a knack for cleanliness मुझे लगता है इस चोर को साफ सफाई कुछ जाधा ही पसंद थी क्योंकि उसकी west कैसी थी उसने शुरुवात में भी description दी थी My not so white west मेरी पीली से बनियान आप खुद ही सोच सकते हो कि पीली से बनियान है मतलब बड़ी ही used बनियान है तो thief भी सोचता है चलो यार कम से कम इसके बनियान तो छोड़ कूँ क्या पता मुझे कही infection हो जाए तो उसे छोड़ कर जो है वहाँ पर चला जाता है ठीक है भाई तो यहाँ पर हम लोग देखते हैं डॉक्टर के साथ क्या क्या हुआ यह हम लोग ने देखा अब यहाँ पर इसके फोड़े से questions को हम लोग discuss कर लेते हैं बच्छो Why did the doctor take bath and change his clothes उस फड़ावट से बताओगे बच्छो कि डॉक्टर ने बात क्यों लिया और अपने कपड़े क्यों change किये और यहाँ पर यह भी वाई डिड़ डॉक्टर रब ओईल ऑन इस बॉड़ी वो अपने बॉड़ी पर ओई क्यों रब करता है नहाता क्यों है और अपने क्यों कपड़े क्यों change करता है क्या reason था उस कवरवट से बता दू अच्छो ठीक है हाँ जी एक कंपनीड मतलब साथ एक कंपनीड मतलब साथ साथ ही साथ लेकर आता है वो सबको ठीक है हाँ जी बताओ वड़ा फ़ट से बिकोष स्नीक वाज ओन इस बोड़ी और इटक इंस्प्रेट पॉजन येस नहीं फॉर लुकिंग हैंसम उस ताइम क्या उसको आंचम लगने की पड़ी हुई है अभी तो विचारा साथ से उसका इंकाउंटर हुए है अभी तो थोड़े दिन तक सोचे का भी नहीं आंचम लगने के बारे में actually made because he thought because a snake had coiled himself around his body so he was thinking की भाई सारा जो पॉजन है he was thinking just to be safe just to be safe so that he could rub off the poison from his body he you know rubbed oil on his body and he took a bath ताकि poison उसकी body भी अगर थोड़ा बहुत भी लगा हो तो वो धुल जाए क्योंकि भाई एक कोब्रा उसके हाथ पर लिप्टा था बच्छो समझो इस बात को why did the doctor what did the doctor do on seeing the snake snake को देखने के बाद उसने क्या किया what did the doctor do हांची अनिरोद बेटा हलो बेटा हलो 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 हांची हांची what did the doctor do on seeing the snake doctor ने क्या किया साब को देखने के बाद डॉक्टर ने फड़ावट से बता दो क्या किया डांस किया क्या बाद डांस किया डांस नहीं किया he was still ठीक ही बिकेम अस्टाच्चू वह बिल्कुल स्टिल हो गया वो हिल नहीं रहा था ठीक है वो एक्दम हिल नहीं रहा था वह दिट दो वाइड दो ऑथर दसनीक इन दमेर फैंटसाइज अफाट वुमें अज़साइब बहुत वुमें क्यों चाहिए थी उसे फाट वाइब इसले चाहिए थी सो दाट इफ ही कमिच अचली मिस्टेक दवाइफ के नॉट रण आफ्टर हैं ताकि उसके बीवी उसके पीछे पीछे ना भाग सके ठीक है वो बिल्कुल मोशनलेस हो जाता है बिल्कुल से बिल्कुल से वाइल लोग इंट दो मिरर वाट इंपोर्टन अर्थ शेकिंग डि रखेगा वाट इन दोग्तर थिंक वैंड असने पॉस्ट लुगिं इंट अधर निक राट रोटा है जब स्नेक मिरर में देख रहा होता है क्या बिल्कुल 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 वह सोचिता है कि ही वह सिंक इंग वैदर दो यून नोव स्नेग वोशनलेस हो में पूर्श decisions like putting vermilion on his forehead or using mascara doing makeup कि वो सोच रहा था कि मैं काजल लगा हूं या मस्कारा लगा हूं अपनी आईस पर ठीक है वेन दॉट्टर रेटर्न to his home after having his meal what did he do that shows it was a summer hot summer night उसने क्या क्या किया था बच्छो yes he removed his clothes ठीक है उसने कपड़े जो है वो रिमॉफ कर दिये और उसने क्या किया he went out in the veranda veranda में वो जाता है fresh air के लिए बिल्कुल वर्मिलन काजल मुस्टाश मस्कारा बिल्कुल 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 he took off his clothes he took off his clothes he did not take a bath no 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 he did not take a bath ठीक है yes he took off his clothes the story the sneak in the mirror is humorous भाई ये बहुत ही जादा humorous story बड़ा ही जादा मजा किया स्टोरी बड़ा मजा आते हमें से सुनकर तो यहां बच्छों बताओ क्या examples है ऐसे कौन से example से चुसे हमें बदा चलता है कि story बहुत जादा हाँ he went into the veranda to get some fresh air but that day when god was on holiday when god जो है वो छुटी पर गए वे थे windows yes exactly बता दो हाँ जी humorous हाँ जी क्या क्या examples है पहले तो वो fat wife वाला example ठीक है हाला कुछी बता हाँ fat wife वाला example हो गया ठीक है second वो west dirty west वाला example हो गया here you can say that the writer uses a lot of humorous elements to create humor in the story you know the mention of fat wife अच्छा पको बता है बाद में उसे कोई पूछता भी है that is it true that your wife is fat do you really have a fat wife so he says no that my wife is not fat she is very slim और वो मेरे पीछे जो है वो भाग सकती है हाँ doubts doubts में चेक करती हूँ बिल्कुल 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 हैं जी हम makeup बिल्कुल when he was thinking that the what the snake might be thinking was a snake thinking to put a vermiland you know mascara और kajal in his eyes yes exactly exactly ठीक है भाई doubt क्या है ma'am please tell her way to attempt question paper हाँ issue बहुत अच्छा question है मेरे बच्चे question paper को कैसे attempt करना है अच्छा कल मैं क्या करूंगी ना कल क्या करूंगी अभी ही मैं आज नहीं लेकर आई आज ठोड़ा time कम था तो सारे बच्चे ध्यान से सुनों ठीक है ध्यान से सुनों सारे बच्चे हम लोग क्या करेंगे ना कल मैं आपके लिए paper pattern लेकर आँगे, साराका सरा paper pattern लेकर आँगे, जैसा आपका paper का pattern होता है, और कल मैं आपके लिए सारे tips और tricks भी लेकर आँगे कि आपको section A, B, C, कैसे attempt करना है, आज फ्छळा सा time नहीं था तो आजन ही नहीं लेकर आईँ, कल हमारे पास टाइम होगा तो खाल हम इस चीज के डिसकाशन करेंगे ठीक है इशू ओके बिटा चलो आगे शलते हैं अब माइच शाइल्ड होड़ भाई बच्छो सारे के सारे सल्यूट करने के लिए रेडी हो जाओ क्योंकि अब हम पढ़ेंगे एक बहुत ज़्यादा ग्र आपको बताओंगी ठीक है बहुत सारे बच्छे क्लास देख रहे हैं कितने सारे बच्छों के हाथ में कॉपी और पहन है कितने सारे बच्छे हैं मुझे बहुत सारे बच्छे तो भी चार्टिंग में बिजी हैं लेकिन बहुत सारे ऐसे बच्छे होंगे क्लास में जो बहुत अच्छा स्कोर करने वाले हैं उनके हाथ में नोट बुक होगा एक पैन होगा and they would be noting down all the important things वो सारी की सारी important चीज़ें जो है वो note down कर रहे होंगे सारी चीज़ें जो है वो लिख रहे होंगे अब जब आप note down करते हो जब आप keywords note down करते हो जो बहुत अच्छे बच्चे होते हैं वो पते क्या करते हैं वो एक notebook रखते हैं आपने पास उन्हें जहां भी कोई keyword मिलता है चाहे वो chapter में भी हो सकता है वो chapter की summary में भी हो सकता है chapter की explanation में हो सकता है मैंने आपको बढ़ाया हो school में आपको बढ़ाया गया हो वो फड़ा-फट से उस चीज़ को note down कर लेते हैं और वो सोचते हैं that we are going to use these words in our exam हम answer sheet में इसे पक्का use करने वाले हैं जो बच्चा ऐसा सोच रहा है जो बच्चा ऐसा कर रहा है जिसमें इसी practice कर ली वो definitely exam में अच्छा score करेगा अगर आप ऐसा करोगे मैं आपको simply बता रही हूँ अगर आप simple सिरफ पढ़ते रहोगे पढ़ते रहोगे उसको और सीधा exam में चले जाओगे और सोचोगे कि मैं उसे दिन आंसर बनाऊंगा तो ऐसा नहीं हो पाएगा बिटा ठीक है वो कुनी की autobiography थी एपीज अब्दुल कलाम की जिसका नाम है Wings of Fire उसी में से हमने इस चाप्टर को इसी portion को एक excerpt को हमने pick up किया है जिसमें हम एपीज अब्दुल कलाम ची के किसके बारे में पढ़ रहे हैं उनकी जो है life story जो है पढ़ते हैं उनके childhood के बारे में पढ़ते हैं हम लोग एपीज अब्दुल कलाम ची का जो है बारे में पढ़ते हैं जो कि एक middle class Muslim family में उनका birth हुआ था कलाम had three brothers and one system whom he shared and enjoyed his childhood with बचो देखो ऐसा कहा जाता है कि life में जब कोई person बहुत ज़्यादा successful होता है तो उसके success के पीछे उसके parents उसकी community जैसे उसकी upbringing होई है वो बहुत सारी चीज़े dependent होती हैं वैसे हम लोग देखते हैं कि एपीश अब्दुल कलाम की life में वो इतने सदा बहान में नहीं he was called the missile man of India missile man of India उनने बोला गया ठीकिए वो president भी बने उन्होंने इतनी सारी achievements करी तो उसके लिए पीछे किस-किस का हाथ था तो यहां हम लोग देखते हैं कि आखिरकार उनके अंदर जो इतनी सारी qualities थी एक quality नहीं थी उनके अंदर धेर सारी qualities थी वो धेर सारी qualities किसकी वज़ा सी थी कौन-कौन थे वो वो सारा हम लोग जो है वो पढ़ेंगे यहां पर हमने पढ़ा उनके three brothers और one sister थी और उन्होंने अपना सारा childhood जो है अपने parents के साथ अपने relatives के साथ अपने friends के साथ बिताया जो कि बहुत kind-hearted उनके parents बहुत kind-hearted थे बहुत simple थे जिनके अंदर बहुत great moral values से एपी चब्दुलकलाम को अभी भी हम लोग क्यों याद करते हैं हम लोग इसलिए याद करते हैं बेटा क्योंकि एपी चब्दुलकलाम सिर्फ एक president ही नहीं थे सिर्फ missile man ही नहीं थे वो सिर्फ एक अच्छे scientist या inventor ही नहीं थे बट he was also a very good human being उनके बारे में बहुत अच्छी-च्छी बाते की जाते हैं उनकी qualities को अकसर बहुत जादा discuss किया जाता है तो इसा क्यूं था वो हम लोगों को समझना बहुत जरूरी है क्योंकि बच्छपन से ये उनके अंदर बहुत सारी अच्छी moral values थी हाँ precious girl बिटा मैं आपके डाउट देख लूँगी ठीक है पहले ये वहला मैं पारग्राफ करा देती हूं आपको तो कलाम की चाइड़ोट के बारे में हम लोग पढ़ते हैं कलाम वस बॉन इन मिडल क्लास बिग तमिल मुसलिम फैमिली में उनका बर्थ हुआ था इन दी आइलेंड ऑफ रामेश्वरम रामेश्वरम में उसका बर्थ हुआ था उनका जो बचपन था मटीरियली और इमोशनली बहुत सिक्योर था मटीरियली यानि उनके पास खानी पीने की कोई कमी नहीं थी उनके पास एक पक्का हाउस था ठीके वो बोलते हैं हमें एक पक्के घर में रहता था पहले दो तरह के घर होते था पक्का हाउस कच्चा हाउस और जिनका पक्का घर होता था समझा जाता था कि वो काफी वेल टुडू है तो वो वैसे थे, वो बहुत emotionally secure थे क्योंकि उनके parents बहुत अच्छे थे, उनके parents उन्हें बहुत ज़्यादा support करते थे, साथे साथ उनके parents का अच्छा नाम भी हाँ बताया गया है, जनुल अपदीन, उनके father का नाम था, और उनकी माताशी का नाम था, आशी अम्मा, ठीक है, म believed in the life of necessities, kind थी, बहुत ज़्यालू थी, और life of necessities में वो जो है, बिलीव करते थे, पता है, पहले की जमाने में क्या होता था ना, बिचा, लोग बहुत simple हुआ करते थे, उन्हें लगता था, कि घर में वही चीज़ें होनी चीज़ें, जो materially हमारे लिए important है, ठीक है, खाना, पीना, यह नहीं था, वो बहुत ज़्यादा luxuries में जो है, पैसा नहीं बरबाद करते थे, तो बहुत ज़्यूरियस आइटम्स उनके घर में नहीं थी, ऐसे जिसे सोफास हो गए, इस सरा की बहुत लग्शरी आइटम्स नहीं थी, बट हाँ, basic necessities उनके पास सारी की सारी थी inherited honesty and self-discipline from father and faith and goodness and deep kindness from mother, देखो बिलकुल contrasting, बिलकुल contrasting qualities है, मा से उन्होंने क्या इंहरिट किया, mother से उन्होंने इंहरिट किया, self-discipline, ठीक है, आत्म जो है वो discipline आप लोग समझते हो ना कि अपने उपर अनुशासन रखना, अनुशासन उन्होंने सीखा अपने father से, faith and goodness, अच्छाई जो है, अच्छाई पर भरोसा, deep kindness उन्होंने अपनी mother से सीखे, it was written in the chapter, कि उनकी mother जो है, वो daily family member से भी जादा खाना लोगों को खिलाया करती थी, इतना जादा लोगों को वो feed किया करती थी, कि वो बहुत generous थी, during the annual Shri Ram Kalyanam ceremony, his family used to arrange boats for carrying idols of the lord from the temple to the marriage site situated in the middle of the pond called Ramatirat, यहां आम लोग देखेंगे, कि उनका जो childhood था, वो बहुत ज़्यादा secular था, वो बच्पन से ही बहुत ज़्यादा उनकी secular upbringing थी, secular यानि कि जहां सभी religions की respect की जाते है, आप खुद देखें, वो एक Muslim family से बिलॉंग करते थे, लेकिन श्री सीता रामम, राम कल्यानम ceremony, कल्यानम होती है शादी, जो श्री राम और जो है सीता जी की शादी कराई जाती है, यहां रामेश्वरम में, ठीक है, तो उसमें अन्वली, हर साल होती है वो, उसमें उनकी family boat सरेंज किया करते थी, ठीक है, बहुत सरेंज किया करते थी, और वो idols, उनकी मूर्तियां जो है, शादी वाले मंडब तक जो है, वो लोग लेकर जाते थे, जो मंडब कहाँ था, जो pond के बीचो बीच था, राम तीरच जिसका नाम था, तो कितना अच्छा, कितना खुबसूरत सी यह बात है, कि एक Muslim family जो है, वो help कर रही है, त कि Prophet Muhammad की lessons भी बढ़ाया करते थी, यानि कि एक तरह से हम लोग कह सकते है, secular upbringing, बहुत ही secular upbringing उनकी है, और हम लोगों ने देखा, कि कैसे उन्हें अपने देश से प्यार था, उन्हें सभी religions की बहुत ज़दा respect थी, तो इस तरह की चीज़ें उनके अंदर जो है, वो थी, doubt देख मैं, what is better to write character sketch in points और paragraph, issue, character sketch बेटा, points में भी लिख सकते हो, paragraph में भी लिख सकते हो, points में कैसे लिखना है, if you get a question of three marks, या या आद रखना, issue, बेटा, issue कैईगे सभी के लिए, अगर आप points में लिखते हो, अगर आपका three marks का question है, three marks के question में, either आप three points लिखोगे, या six points लिखोग ठीके, या तो three points लिखने है, या फिर आपको six points लिखने है, ठीके, वैसे ही अगर आपका six marks का question है, तो या तो आप six points लिखेंगे, या बारा points लिखेंगे, ये याद रखना बेटा, three marks equation में five points लिखोग गया, six या फिर three, ताकि teacher को marks distribution में कोई भी जादा problem ना हो, बिलकुल, बिलकुल, अबुल पाकिर, जनल अबदीन, बिलकुल, अबुल पाकिर, जनल अबदीन, जो है, उनका पूरा नाम था, APJ, ठीके, APJ कलाम, जो है, उनने कहा जाता था, कलाम's first earning, कलाम की first earning क्या थी, earning little money during the second world war by collecting and selling tamarind seeds to the provision shop as a child, अच्छा, वो अपनी memory share करते हैं, कि जब मैं tamarind seeds इकठा किया करता था और उसे local provision store में किरानी की दुकान पर बेज देता था, तो वो कहते हैं, वो ये भी लिखते हैं, कि मुझे नहीं पाथा, उन्होंने ये specify नहीं किया, कि उस time पर ये इमली के बीजों की क्या जरुत परती थी, पर वो इमली के बीज इकठे करते थे और उन्हें sell करते थे market में, जिसके बडले उन्हें पैसे मिलते थे, a day's collection would fetch him princely sum of one आना, ये chapter में लिखा हुआ है, कि उन्हें एक princely sum, princely sum यानि कि उन्हें ये amount बहुत ज़्यादा लगता था, उन्हें लगता था कि अरे ये amount बहुत ज़्यादा है, क्योंकि उन्हें एक आ बढ़ी simple हुआ करते थे, बहुत छुटी-छुटी ज़रूते होती थी बच्चों की, जो है इसे station से वो फैक दिया करते थे, चलती हुए train में उन्हें फैकने पड़ते थे newspapers और चलती हुए train से जो है उन्हें जो है वो collect करने पड़ते थे, मतब ये सब चीजें जो है उन्होंने किया है, वो कहता है कि जितनी भी ज़दा struggle वली चीजें जो है, कोर चीजें जो ह है इन सबी चीजें को, कलाम's brother-in-law जलाल-ud-deen told him stories about the war which कलाम लेटर रेड इन दे न्यूस्पेपर दीना मनी, बच्पन से ही कलाम को पढ़ने का बहुत शौक था and that we come to know, because जो उनके brother-in-law है, ठीक है जो उनके जीजा के उनके sister के जो husband थे, जलाल-ud-deen जिनका नाम था, वो उनने war के बारें बताया करते थे, second world war में बहुत सारी चीजे होते थे, उस टाइम पर इंटरनेट तो था नी, उस टाइम पर he used to get all these informations, जब भी उनने पता चलता था कि अच्छा, world war 1 में कौन जीता, कौन हारा, किस country की क्या condition है, तो वह ये सारी चीजे पढ़ते थे and he used to read that in the local newspaper called Dina Mani, Dina Mani जो है वो newspaper का नाम था, जिसमें वो ये सब जो है वो पढ़ा करते थे, कलाम's childhood friends, कलाम के बच्छमन के दोस्त कौन थे बिटा, कलाम had three close friends in his childhood, क्या-क्या नाम था उनका, रामनच शास्त्री, आराविंदन और शिवप्रकासर, तीन फ्रेंज उनके थे, तीनो Orthodox Hindu Brahmin थे, Orthodox अब लोग समझते हैं, कटर Hindu Brahmin, conservative families से बिलॉंग करने वाले, रामेश्परम के हम लोग बात करते हैं, तो रामेश्परम में Muslims भी रहा करते थे, हिंदूस भी रहा करते थे, बट कहते थे वैसे तो वो बहुत जदा rigid थे, उनके society के बारे में कहा जाता है, कि वैसे तो उनकी जो एक छोटी सी society थी, वो काफी जदा rigid थी, मतलब एक तरह से वो religion के basis पर काफी rigid थे, वो लोग काफी कठोर थे, काफी सक्त नियम थे, कि ये उनके नियम है, ये इस religion के नियम है, ये इस धरम के नियम है, ये उस धरम के नियम है, लेकिन फिर भी, फिर भी कई बा और टेंपल के उनके बेटे थे बाद में वो खुदि पैसे बन गे थे आपको पता हो गई यह रामने अजशास्थली फादर में खुदि आनने इट विक्तर造ी और इन उस्के बैट इन फिविट लक्षमन शास्ट्री येस लक्षमन शास्ट्री लक्षमन शास्ट्री जो उनके फादर का नाम था आरविंदन जॉइंड बिजनस ओफ अरेंजिंग ट्रांसपोर्ट फॉर विजिटिंग पिल्ग्रिम्स बाद में अब लोग देखते हैं कि आरविंदन ने क्या किया उन्हों प्रेंज करने काम किया शिव प्रकाशन जो है वो बाद में केटरिंग कंट्राक्टर बन गए थे सदर्न रेलवेस के लिए तो यह भी बताया जाते है कि बाद में क्या-क्या फ्रेंड्स बने अब फ्रेंड्स के साथ उनकी क्या-क्या मेमरीज है यह भी बहुत इंपोर्टेंट है अच्छा यह मैंने आपको बताया आप हाव वासर सुसाइटी ऑफ रामेश्वरम अज़ों अज़ों पूरी तरीके साम लोग बात करें तो कैसी थी सुसाइटी रामेश्वरम की फटा फट से सारे बच्चे बताएंगे मुझे इ in terms of segregation of different social groups it was very liberal it was a classless society there was a dominance of one class in this society can answer hoga फटा फट से बताएंगे मुझे सारे बच्चे everybody is going to participate in the poll okay okay answer जो है जातर बच्चों ने जो है correct answer दिया है okay good it is a it was very rigid in terms of segregation segregation यानि बटवारा rigid का मतलब है strict ठीक है बहुत ज़्यादा strict थी वहां पर society social groups को divide किया जाता था ठीक है हाला कि पूरी society ऐसे थी on a whole लेकिन कुछ लोग बहुत अच्छे भी थे जिनके बारे में हम लोग पढ़ते हैं तो a is the correct answer अरे यह क्या पोल आया है नहीं 0% बच्चे पता नहीं क्या हुआ पोल में आजाग थे बहुत ज़्यादा free थे वह रिजट नहीं थे नौट रिजट फ्लेक्सिबल ठीक है फ्लेक्सिबल आप लोग कह सकते हो कि वहां पर बहुत फ्लेक्सिबिलिटी थी कोई कि different social groups में कोई segregation नहीं था बर ऐसा नहीं था वो रिजट थे बहुत ज़्यादा strict थे ठीक है discriminatory attitude of new teacher in Kalam school discriminatory attitude अब manager से आपको बताया एक जो society होते उसमें कुछ बहुत अच्छे लोग होते और कुछ बुरे लोग भी होते हैं कुछ एसे लोग भी होते हैं जो segregation में बहुत जादा belief करते हैं तो हम लोग यहां पढ़ेंगे कि कैसे discrimination होता था कुछ बहुत अच्छे लोग भी थे कुछ लोग बुरे भी थे तो यहां पर when he was in class 5 the new teacher saw them sitting together and ask Kalam to more move to backbench because of his relation अब क्या हुआ कहते हैं कि चो Kalam है ना वो हमेशा किसके साथ बैठे थे वह हमेशा बैठे थे अपने रामनच शास्त्री के साथ ठीक है dominance dominance का मतलब होता है कि कि किसी एक की ओपर dominate करना ठेके dominate करना यानि कि उसके उपर जो है हावी होना ठेके dominance होता है हावी होना ठेके तो यहाँ पर when he was in class 5th जो वो class 5th में थे उसकी story वो बताते हैं that one day he was sitting with Ramanaj शास्री वो usually ऐसा ही करते थे कि वो Ramanaj शास्री के साथ front bench पर front row में बैठा करते थे अब यहाँ पर क्या हुआ कलाम को कहा गया वहाँ पर एक जो है ना एक teacher आया था he could not stomach a Hindu priest son sitting with a Muslim boy वो stomach नहीं कर पाया stomach यानि कि वो digest नहीं कर पाया वो इस बात को accept नहीं कर पाया कि किस तरह से एक Muslim बच्चा एक high priest के बेटे के साथ बैठा हुआ है तो उसने क्या किया उसने कहा कि जाओ तुम last bench पर बैठ जाओ और ऐसा देखते ही जो यहाँ पर हम लोग क्या देखते है आपको क्या लगता है क्या वो बच गया होगा वो टीचर नहीं बचा जो पक्षी लक्ष्मन शास्त्री उनका पुरा नाम था पक्षी लक्ष्मन शास्त्री है वो नए टीचर को बुलाते हैं, ask the teacher not to spread the poison of inequality and intolerance, ultimately the teacher had to apologize for its act उन्होंने कहा that the minds of young children are very, you know, they are impressionable जो बच्चे होते हैं, छोटे बच्चों के दिमागों में आप लोग poison मत बरो, inequality का और intolerance का तो यहाँ पर अच्छे तरीके से जो है, उन्होंने डांट लगाई कि नोने पक्षी लक्ष्मन शास्त्री ने और यह जो teacher है, उन्हें finally apologize करना पड़ा, उन्हें sorry बोलना पड़ा हलो बिटा, हलो, कलाम science teacher, अब यहाँ पर मैंने आपको बोला, कुछ अच्छे लोग, कुछ बुरे लोग, जहाँ अच्छे लोग होते हैं, जहाँ बुरे लोग होते हैं, वहाँ कुछ अच्छे लोग भी होते हैं, यहाँ में एक बहुत ही अच्छे परसन के बारे में भी पढ़ेंगे जिनका नाम था क्या था उनका उनका नाम था शिवा सुब्रमन्या मैयर कलाम साइंस टीचर शिवा सुब्रमन्या मैयर सब्सक्राइब सोब्सक्राइब से स्ट 이건 यह यह सबस्क्राइब nice कि रुट से नियुकर विल्युका डियुका नाम था आप पार् मस्ट गढ़ दर यह सांव नियुक्त खिंग कि वेड़ Shackanamuse है तक यह 1-5 बहुत बढ़ा होता था और किचन में नीचे से जो है ना बिचा दिया जाता था मैट बिचा दिया जाता था वहां लोग खाते थे अब यहां पर जैसे ही उनकी वाइफ को पता चलता है जो कि एक और्थोडॉक्स हिंदू महिला थी और्थोडॉक्स ब्राम्मिन लेडी थी उ सब्सक्राइब को अबिचा है जिए उनकी शुच्छ नहीं कहा उन्होंने खुट कुछ को फोड़ॉक्स काना सर्फ किया झो कि सिल्वर सुब्रमय मंयर कैसे परसंते उसा इसे हुए ह५ो उसके लिए क्या करते नोग वाइफ कुछ जो और्थोडॉक्स ब्रामिन से फिर भी कहा उन्हें लगा कि अगर मैं वाइफ को कुछ कहूंगा तो शायद वो ना सीखे तो उन्हें खुद खाना सर्फ किया और नेक्स ताइम फिर से उन्होंने जब कलाम को घर पर बुलाया तो कलाम हिचकिच आए कलाम बॉस्ट रेडी कलाम थोट कि फिर से मेरी बेज़ती होगी but he told कलाम कि if you have to change the system अगर आपको system को change करना है तो आपको इन सब चीजों को सहना पड़ेगा you have to learn to change these things ठीक है कहते ना system बदलना है तो खुद को भी थोड़ा सा बदलना पड़ेगा इन सब चीजों को phase करना पड़ेगा और कलाम फिर से खाना जाते है और यहाँ इस बार क्य क्रक्राइब आते हैं तो देख रहे हो बिटा चैझ्ज यू हवग टो इधा जाँवियन वाइड होती है वह लगविश के बीइड होती है वह लांग्विश के बीडिड होती है बहुत सारे बेसे पर जब हम चीज़ चीज को टॉलरेट नहीं करते है तो उसे इंटोलरंस कह करते हैं जब हम कहते हैं कि आ रही नहीं जैसे ही आहीं पर उसने लए लग थिए कि वो इसने मुसलिम बच्चे को dur बच्चे के साथ नहीं बैठने दिया वह टॉलरेट ही नहीं कर पया उसको पचा नहीं पाया वह इस बात को तो इसे intolerance कहते हैं बेटा ठीक है आब इसे में important role play करते है किलाम की लाइफ में वो उन्हें motivate करते थे अच्छा पढ़ने के लिए he always used to say कि कलाम you are going to be in power with the learned people of the towns of the cities कि तुम cities के बच्चों से भी cities के लोगों से भी जादा intelligent बनोगे तुम उनसे जादा educated बनोगे वो हमेशा कलाम को खाते थे है कि तुम्हें higher studies pursue करनी शाहिए तिके उसके बाद क्या होता है अच्छा भाई doubt क्या है मैं what is the full form of APJ मैंने बताया what is better to write characters kitchen points and paragraph बता तो दिया मैंने points और paragraph वहला question बता दिया मैंने चलो आगे शलते हैं उसके बाद सेवा सुभ्यमन ने हमाई और belong to कौन सी क्लास से वो belong करते थे बेटा फड़ा बच्छे बताएंगे अच्छी यह belong to which class शत्रिय क्लास शुद्र क्लास और्थोडोक्स भ्राविन क्लास या फिर वैश्य क्लास हां जी बच्छो बताओ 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 आंसर फड़ा फच्छे सारे बच्छे देंगे अच्छी शॉट्स क्रियेटर नाम तो लिख बेटा अपना तभी तो तरह नाम लिखूंगी बोलूंगी confronted बेटा मतलब सामना करना महताब confronted बेटा मतलब होता है सामना करना सपने वो नहीं होते जिनने हम सोते हुए देखते हैं बलकि सपने वो होते हैं जो हमें सोने नहीं देते क्या बात है आशुतोष क्या बात लिखी है बेचा दिल चूलिया तुमने क्या बात है और्टोडॉक्स ब्रहाम्मिन विल्कुल सही बात है ये क्या हो रहा है पोल क्य कि अंसर देया है है हैं आजी यह नाम तो लिख ले बटा अपना शोर्ट क्रीटर तेने ना थोड़ने बच्छे नाम तो लिख अपना हैं जी बच्चो हां एवाला शट्रिय नहीं थे वह और्थोडॉक्स ब्राह्मेन थे फिर भी वह केंदे दे दें धार to change the society hello रुद्रान शेलो बीटा चलो भई कलाम सीक्स पर्मेशन टू लीव रामेश्वरम अब कलाम जो है इतनी अच्छी सुसाइटी में रह रहे हैं जहां इतने अच्छे लोग हैं जहां उनकी इतने अच्छे दोस्त हैं इतने अच्छे टीचर हैं साइंस टीचर ममी बापा भी बहुत अच्छे हैं और ममी बापा कितने अच्छे हैं वो एंड में हमें पता चलता है कहते हैं आफ्टर कंप्लीटिंग एलिमेंटरी एजुकेशन कलाम आस्टिस पादर पर्मीशन टू लीव रामेश्वरम फॉर हायर स्टाडी उन्हों ने कहा कि पिता जी मुझे रा लॉट छहीं पौधी तो ऊपने बेटे को इतनी दूर कैसे भी जुझे तो ममी का जो है वो दिल ऐसे लगना लगता है ममी चैने मैं भी जोंग अपने भी जूँगा तो दियर दो बादर कूट को त्स फ्रॉम खलील गिब्राइब खलील गिब्रान पिटा ये बहुत ours they are the you know answer for the life's longing for itself ठीक है life's longing for itself life की एक longing होती है जीमन में सब कोई कुछ करना चाहता है हम अपने बच्चों को जो है ना अपने पास बांद कर नहीं रख सकते we can give ideas to our children but we cannot you know force our ideas हमें अपने बच्चों के ओपर अपने ideas को force नहीं करना चाहिए ठीक है force बिल्कुल नहीं करना चाहिए to convince his mother his father gave the example of a seagull who flies across a sun alone and without a nest उन्हों ने अपनी wife को बहुत सारी बाते कहे कर समझाया कि हमारे बच्चे जो एक seagull की तरह है वो अपना आश्याना शोड़कर जाएंगे if they have to you know be successful in their life ठीक है हां ओके आच्छा चालो ठीक है हां ओके चलो हम पोल करते हैं which word does rebel not correspond to ये बहुत मज़ेदार सा question है मेटा rebel का इन में से कौन सा मतलम नहीं है resist challenge complete या फिट डिसोबे फड़ा फट से आप लोग बताओगे rebel not correspond to in में से तीन ऐसे हैं जो rebel के meaning है और एक नहीं है ठीक है तो you have to tell me start करते हैं बेटा पोल फिर से देखते हैं पोल चल रहा है या नहीं चल रहा है हां तो the correct answer is what rebel का मतलब क्या होता है rebel का मतलब होता है जगड़ना resist challenge complete complaint या फिट डिसोबे बिटा C complaint जो है complaint rebel का मतलब complaint नहीं होता rebel का मतलब disobey भी हो सकता है ठीक है resist भी हो सकता है challenge भी हो सकता है पर complaint नहीं हो सकता तो C is the correct answer अच्छा बच्चो पॉल नहीं चल रहा मुझे एक मिनट देना बिच्चो मैं चारी हो कि आप सब पॉल में स्टार्ट करूंगे बेटा हां दो मिनट देना मुझे कि आपको मेरे स्पेस एक्स्प्लोरर झाल झाल जाँ झाल सकता है झाल कर दो में दो कि आपटार्ट कर दो में पॉल नहीं हो पॉल झाल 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 फुड़ा सा पॉ हालो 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 आम बाक बिटा हां चीवा कया था ना थौ पोल वाज़नाट फॉ हालो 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 वापस आ जा व yılो भống सारी के सारी के सारी के सारी बच्चे खिताएंगे मैंने बच्चों के अभी कॉमेंस पड़े 할ी पुश कर बेटा, हालो, हाँ, तो सबसे पहले बच्चे कहे रहे हैं कि माम important questions बता दो, बेटा, important questions में आपको certainly बताऊंगी, important questions बिल्कुल बताऊंगी, push कर बेटा, हाँची, चलो, important questions अब लोग discuss करते हैं, आप लोग भी मुझे answer देंगे फड़ा-फट से, हालो बेटा, question है, what did abdul tell about his days during the world war, abdul world war में, जो second world war होई थी, उसके बारे में क्या बताते हैं, what did he tell about the things, हांची, बताइए बिटा, हांची बिटा, बताइए, सबसे पहले बिटाए, हांची मनीश बिटा, हां बिटा, grammar का, grammar की class बिटा, कल होगी, हालो बिटा, grammar की class बिटा, कल होगी आपकी, certainly, grammar की class, हां, अवाज आ रही ना, सारे बच्चों को, मनीश, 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 हालो, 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 हांची, what did he tell about, tamarind seeds, ठीक है, ठीक है, tamarind seeds, tamarind seeds की जो है, वो बात करते हैं, ओके, वो कहते हैं, कि tamarind seeds की जो है, क्या होई थी, sudden demand, sudden demand, जो है, उसके आगे थी, और, क्या बताते हैं, वो, उदकर्ष, मुझे तो ऐसे लग रहे है, तुमेरी class में था, बिटा, नीव वैली में, I can feel that, और्थोडॉक्स का मतलब क्या होते हैं, और्थोडॉक्स का मतलब होता है, जो कट्टर लोग होते हैं, जो कट्टर होते हैं, उन्हें और्थोडॉक्स कहते हैं, ठीक हैं, बच्चे हिस्ट्री के answers देने लग गए हैं, हाँ, दीना मनी, बिल्कुल दीना मनी, दीना मनी में, जो है, उनकी जो ब्रदर थे, जलाल उद्दीन, वो, he used to tell him stories about world war, ठीक है, world war के बारे में, वो उन्हें stories बताया करते थे, and he used to read that in दीना मनी, दीना मनी में, जो है, वो कहड़ा करते थे, ठीक है, ब्लॉर आ रहा है, ब्लॉर तो बिल्कुल पे नहीं है, बिल्कुल परफेक्ट है, horrified का मुलो तो पेटा, डर जाना, horrified यानी एकदम डर जाना, ठीक है, चलो, ओके, the cost of seed is increased, हाँ, wings of fire, wings of fire में से उन्हें लिया था, what lesson did the priest Lakshman Shastri teach the new teacher, लक्ष्मन शास्री ने क्या lesson जो है, पढ़ाया new teacher को, उन्होंने teacher को ही पढ़ा डाला था, क्या पढ़ाया उन्होंने teacher को, हैंची, जल्दी बिताओ बेटा, सर्ज का मतलब होता है भढ़ना, आगे को भढ़ना, आगे को भढ़ना, येस, he taught him the lesson of secularism, उन्होंने, उन्हें secularism का lesson पढ़ाया, he told him that you should not spread the poison of inequality, inequality का poison आपको बच्चों की दिमाग में नहीं डालना चाहिए, जो बच्चों की इतने जदा, जो है न, वो यंग माइन्स होते हैं, उसमें आपको इस सरगी चीजे नहीं डालनी चाहिए, यूशुद नॉट नॉट, spread the poison of social discrimination, of inequality, of religious intolerance, ठीक है, ये सब चीजे आपको नहीं करना चाहिए, ओके, हलो इसू, चलड़ भाई, पहली बार क्या हुआ था, बेटा, किस तरह से, जो है वो डिफरेंस था, आप मुझे बताएंगे, बढ़ा फट से, हांजी, मनीश जहां, बेटा, बता दे, मनीश, अब आंसर भी बता दे, नहीं, नैतिक में तुझे एक नोड नहीं गरी, वाइट ने कैसे ट्रीट किया था, फटावट से बताएंगे सारे बच्चे, तो यहां हम लोग देखेंगे, अच्छे पहले, तो डाउट्स देख लेती हूँ मैं, मैं मैं एक्जाम, इन फाइव मार्क क्वेशन, दाउट तो फाइव मार्क क्वेशन में, यहां बात करेंगे, इसु, इसु बेटा, जो आपके फाइव मार्क का वाले हूटे है, उसमें आपको 120 तो 150 वर्ट में लिखना होता है, 400 to 500 वर्ट में बता है, जो 20 मार्क क्वाले हूटे है, उन्हें लिखना होता है, बिचा, ओके, discrimination हाँ discrimination yes she discriminated she refused she refused to serve him food one on a refuse career talking may only to make Anna he saw currently because he was a Muslim yes he was not allowed to enter into the kitchen she said that this is the kitchen of an Orthodox Brahmin person I will not allow him to enter into the kitchen but the next time she she did not discriminate you know he got a ton of discriminating to have a video that ticket discrimination to have a knee Kia or only she invited him him herself to her kitchen and she served him by her own hands figure on a first say up the house so nice of Kia Thakana so Kia Tha ticket Dina money is Dina money with a newspaper can I'm the Dina money but a newspaper can I'm the ticket a long answer question do an Orthodox Brahmin why did mr. Iyer rebel mr. Iyer johan prayer johan rebel kyu karthethe those work Orthodox Brahmin to see the Bonesa q karthethe and Gq hanzhi kushi veta jali jali se bita out a stop yaji batommitra grammar bita tego lugar grammar cassation kaloga you can did it do that grammar or writing skills color got column jurisdiction a or section B Kro discuss karan jaji a-book section seep about current time too okay have an परदा तो ओर्फोडोक्स ब्रह्मिंन एक तर्फ इस सिस्टम को सिस्टम हुलाना चाहते थे हमें खुद को चेंज होना पड़ेगा ओके हैंजी हैंजी अच्छा डाउट पे जाती हूं मैं बिलकुल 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 डाउट तो बहुत ज़रूरी हैं डाउट अभी कोई नया नहीं आया है चलो नेक्स चलते हैं हालो अधित्य ऑठीटो यूँ वेरी गुद बिटा हैंजी समण्ं का मतलब होता है मायंक बुलाना समंण मींस बुलान किसी को कॉल करना ठीक है, हांची, rebel का मतलब होता है बागी, rebel करना यानि बागी पन करना, जब किसी system के खिलाफ लड़ना, उसे rebel कहते हैं, ठीक है, बागी हो जाना, ठीक है, ओकी कार्थिक बेटा, कार्थिक काशिक, तैंक यू सो मच, reach for the top, ये बहुत ही मज़ेदार सा चाप्टर है, और्थो Orthodox का मतलब क्या होता है Orthodox का मतलब होता है बेटा कत्र जो कत्र होते हैं उन्हें Orthodox कहते हैं जो Change मतलब जो बहुत ज़्यादा Rules को फॉल्लो करते हैं जिसे आप लोग उने डेखा होगा कि बहुत सरे से Muslims होते हैं जो पांच टाइम नमाज पढ़ते हैं अगर उन्हें बोला विया है कि पांच बार नमाज पढ़नी है तो वो पढ़ेंगे ठीक है नमाज अदा करेंगे जो हिंदू और्थोडॉक्स लोग होते हैं वो जितने में हिंदूस के पर्व त्योहार होते हैं वो उसे अच्छी तरीके स पुनीत के राज में ये शादी है क्या बात है शादी है तो तो यहां पढ़ क्यों रहा है चादी एंजोई कर बच्चे अपनी तोड़ी इस मावेडिंग गो एंजोई यूर वेडिंग बिटा अल दे बेस्ट अच्छा आइस आई विस टेलिंग यू रीच पॉर दॉप व विमेन के अंदर कितनी स्ट्रेंथ होती है ये दो लेडिज हमें बताती है और ये रियरली शुड रिस्पेक्ट इस लेडिज इनी के बारे में हम लोग जो है वो पढ़ेंगे सबसे पहले जो है वो क्या है यहां पर हम संतोश यादव की बात करेंगे जो लिटरली टॉप पहुंच गई थी और जो दूसरी है मारिया शरपवा उन्होंने अपनी करियर की उचाहियों को छुआ था ठीक है बिलकल बिल्कुल प्राउट टूबी हर्यानवी बिलकुल हर्यानवी जो है बहुत जदर प्राउट होंगे बिकास यहां पर हम लोग एक हर्यानवी जो है ल इस चाप्टर में बिटा आपको बहुत सारी क्वालिटीज पढ़नी है बहुत सारी क्वालिटीज हम लोग सीखते भी है तो यहां पर इस चाप्टर के नोट्स मेंना मैंने सारी क्वालिटीज के लिस्ट बनाई हुए है ठीक है हमारी छोरियों छोरू से कम है क्या तो यह भी हमने अब सीखा लेकिन that was you know the norm long before long before this movie was released जिसमें ये डायलोग गया था हमारी शोरियों वाला तो यहां पर actually there was a छोड़ी जिसने जो है हर्याना को ठीक है she gave the fame to हर्याना जिन्होंने हर्याना को जो एक तरह से तरह टॉप पर पहुंचा दिया था और हम उनके बारे में जो है वो पढ़ने वाले हैं तो as I was saying बेटा कि यहां पर बहुत सारी qualities mentioned है बहुत अच्छे तरीके से आपके notes बनाएं गए हैं उन्हें आपको अच्छे तरीके से learn कहना है इस chapter में अगर कुछ आएगा तो वो आएगा किंग में क्या-क्या qualities थी इनकी क्या-क्या achievements थी वो सारी की सारी चीज़े जो हम लोग पढ़ेंगे तो संतोष यादव जो है that was the only woman in the world to scale Mount Everest twice इन्होंने Mount Everest को climb किया बेटा और वो भी twice एक बार नहीं बेटा दो-दो बार grammar जिनकी कमजोर है उन्हें कल तक का इंतिजार है बच्चो कल आपकी grammar को हम लोग जो है बिल्कुल अच्छा कर देंगे क्योंकि grammar की class बेटा आपकी कल होगी section A और 20 हम लोग दोनों चीज़े करेंगे born in a small village of Jonia was of Rivari district in Haryana इनका बर्थ का हुआ था पिटा एक निखें वर्ड है ऑफ कंसरावेटिव करें तीक है conservative और यह होता है ऑर्थोडोक्स इन दोनों का मतलब कई बार लोग सोचते हैं कि एक हीए और कंजर्वेटेव होते हैं जो की जिनकी सोच जो है काफी कंजर्वेटेव होते हैं पिछड़ी हुई जो पिछड़ी हुई सोच जो है वो रखते हैं पिछड़ी हुई सोच रखने के वाद जिनके हाउस में कुछ रूल्स और रेगुलेशन्स होते हैं और वो रूल्स और उसको follow करते हैं उन्हें लगता है कि भाई हमारी फामली के रूल यह रूल्स हैं हमें ऐसे ही करना है और ऐसे ही हम लोग चलेंगे और आप लोग जान सकते हैं सोच सकते हैं कि आज से 40-50 पहले और आद्मियों में कितना फरक हुआ करता था लड़कियों में और लड़कों में दिफ्रेंस किया जाता था चाहिए वो एजुकेशन के मामले में हो किसी भी चीज में हो ठीक है तो यह सारी सारी चीज़ें थी अच्छा इनके पेरेंस कैसे थे संतोष यॉद्व के पेरेंस ट्रडिशनल थे त्रडिशनल यानि के बिल्कुल वह पुराने सोच रखने वाले जो है वो लोग थे बहुत प्रॉस्परिस थे लेकिन याद रखने है आपको यह काफी रिच लोग थे ठीक है काफी अच्छी फैमिली से वो बिलॉंग किया करती थी, contrary to her name संतोश, इनका नाम तो था संतोश, संतोश का मदलब क्या होते है बेटा, contentment, संतोश का मदलब क्या होते है, contentment, contentment यारने की satisfaction, लेकिन इनका नाम जो है, अपने नाम से ये बिल्कुल उल्टी थी, वो कहते हैं ना, कि आख का अंद उन्हें अपनी life का जो traditional तरीका था, traditional तरीके से उन्हें रहना पसंद नहीं था, गाओ के बाके लड़कियां traditional Hindu dresses पहना करती थी, suit, salwar, kameez पहना करती थी, पर इन्हें shorts पहना पसंद था, इनके five brothers से, पहले से इनके बहुत सरे भाई थे, और उन भाईयों के बाद ये बहन ह होई थे, और इन्हें अपने भाईयों की तरह ही रहना पसंद था, इन्हें लगता था, कि नहीं नहीं है, मैं सूट, salwar, kameez, बिल्कुल नहीं पहनूंगी, तो अरतों के थे, चलो अब तुम 16 years के होगे, आज तुमानी जो है ना शादी करा देंगे, तुमानी जो है ना शादी जो है वो हो जाएगे, लेकिन वो कहती थी कि मैं, जो है ना अगर आपने मेरी शादी करवाई, तो मैं कभी भी शादी नहीं करूंगी, इसा क्यों था, क्योंकि उनके पूरी काओं में, उनके यहाँ पर उनके एरिया में कॉमन था लड़कियों कितनी जल्दी जो है वो शादी कर देना, लेफ्ट होम, गौट हरसल इंड्रोल इन डेली स्कूल, इनसे हम लोग बहुत ज़ादा जो है ना यहाँ पर आप लेकिन यहाँ लोग देखते हैं कि संतोष का यह कहना था कि मैं अपनी लाइफ में रिबेल करती हूं, मैं अपनी लाइफ में बहुत सरी चीज़ों के लिए लड़ती हूं, लेकिन मैं जिसमें चीज़ के लिए लड़ती हूं, मुझे पता है, the path that I am walking on, that path is a good path, मैं एक में करवा लिया, इन्होंने अपना enrollment डेली स्कूल में बेटा अपने आप ही करा लिया, when her parents refused to pay for education, politely informed that, that she would earn working part-time to pay her fee, अब पता ने कहा, ममी अपने कहा कि बेटा तुम्हें डेली नहीं भेशेंगे, तुम जो है लड़की हो, तुम्हें नहीं भेशेंगे, तुम्हें नह पापा, मैं क्या करूंगी, मैं part-time काम करूंगी, मैं पैसे कमाऊंगी, लेकिन मैं जो है शहर में जाके पढ़ाई करूंगी, आप मेरे पैसे दो या ना दो, I will arrange my fee on my own, मैं खुद से अपनी fee जो है अरेंज करूंगी, parents agreed to pay for our education, finally parents को मानना पढ़ा, parents ने खाब बच्ची ज हो गई थी, कि वो जब भी उन्हें कहते थे, बेटा, संतोष बेटा, boy नहीं है, girl है, संतोष जो एक लड़की है, जिसने माउंट एवरस क्लाइम किया था, तो जैसे कि मैंने आपको कहा बेटा, कि ये जो है ना, हमेशा और पढ़ना चाहती थी, वो हमेशा जब भी उनके पेरेंस उन्हें कहते थे, बच्चा बस बहुत पढ़ाई हो गई, अब पैंथ कर ली, अब शादी कर लो, अब ट्वेल्थ हो गई, अब शादी कर लो, तो वो उन्हें पदा था कि वो ये कही कि नहीं, थोड़ा और पढ़ने दो, थोड़ा और पढ़ने दो, तो अब जब कशतूर्बा होस्टल में और होस्टल से उन्हें अरावली हिल्स निजा आती है पैटा यह देखा एन लोगों को बहुत सारे लोगों को देखती थी कि लोग ना पहार चड़ रहे हैं और पहार चड़ चुछते हैं अचानक से गायब हो जाते हैं अब अगर मैं हर्याना की बात करूँ, तो हर्याना चोँए न वो एक प्लेन एरिया है, वहां पर भी ऐसे पहाड है, थोड़े थोड़े पहाड हैं, लेकिन ऐसा नहीं है कि बहुत सारे पहाडे लोगों को पहाड चड़ने नहीं पड़ते हैं, क्यों कि खुले-खुले रास् करना सिखाते हैं ठीक है तो उसके बाग क्या हुआ अच्छा हां बड़ा मजा आएगा अब हम लोग पोल करेंगे select the option that correctly captures the usage of enrolled in the chapter she left home and got herself enrolled in a school in Delhi ठीक है भाई तो यहां पर हमने यह line पड़ी थी she got she left home and got herself enrolled in a school in Delhi ऐसा कौन सी line है जहां पर यह same meaning का रहा है यहां चार सेंटेंसे से चारू सेंटेंसे में इंडोल का अलग जो है वो मेनिंग है you have to select the correct option okay tell me the enrolled lady sent a complaint letter to the editor पर प्रवेश वसंडोल्ड इंडिलमास throughout his life I got my daughter enrolled in a beautician course I got my daughter अच्छा ठीके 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 यहां पर दी भी में में option हो गया तो कोई बात नहीं हूँ हां तो मैं C करती हूं select 73.53 बच्छों स्लोक पुष्कर अधित्य असानु योगिता 75 students ने करेक्टी आंसर किया है मुझे पता है मुझे माफ कर दो मुझे माफ कर दो मेरे बच्छों हमज़ी से मीठें तो कि इसने कि आ सकते हैं वह भी अच्छी अच्छी सेवे अच्छी सेंभी क्या अच्छा और अच्छ यह अगोंगे इन और आट I got my daughter enrolled at a beautician course I got my daughter enrolled in a beautician course वैसे तो to be very honest D ही correct answer होना चाहिए था यहां पर sorry तो preposition जो है यहां पर इन ही आनी चाहिए थी at नहीं आनी थी इन आएगा यहां पर ठीके Hello बिटा Hello साना चलो Started saving money enrolled herself in a mountainering college जब हमारी जो संतोश यादम है वो life में कभी रुकते नहीं थी रुकना नहीं है जुकना नहीं है बस चलते जाना है चलते जाना है अब इन्होंने college भी complete कर लिया after college she had to go back to her home उन्हें अपने घर वापिस जाना था बट उन्होंने क्या किया she saved money उन्होंने पैसे save किये उन्होंने अपना खुद का admission फिर से करवाया mountainering college नहरू नहरू institute of mountainering college में इन्होंने अपना admission खुद का करवाया उन्होंने अपने father को एक apology letter लिखा कि sorry father I cannot come to the home you know come back to home क्योंकि मैंने अपना admission जो है वो एक नहरू college of mountainering में करवा लिया है और वहाँ पर उन्होंने क्या करा climbing सीखी इस climbing में इन्होंने क्या किया in just a span of four years सिरफ चार साल में बेठा चार साल में इनके अंदर क्या आ गया था climbing skills इनके mature हो गई थी बहुत जदा maturity इनके अंदर आगे थी climbing skills यह बहुत अच्छी करते थी developed remarkable resistance to cold and the altitude इन्होंने एक remarkable resistance resistance का मतलब क्या होता है बचाव यह जो है ना जो mountaineering करते हैं सरफ यह नहीं होता कि पहाड़ा पर tip-top चड़ना होता है it's very difficult बहुत मुश्किल है भाई है mountaineering करना इसमें आपको ठंड से बचना होता है आपको altitude आपको आदत होनी चाहिए और इन सब चीजों के खिलाफ उन्होंनों रिजिस्टेंट सीख लिए उनकी बॉडी रिजिस्टेंट होती गई इनके अंदर क्या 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 कॉलिटी इस थी बेटा यही सब याद रिखनेंगा उनके अंदर hard work था thank you बेटा hard work था she was very sincere sincerity थी उनके अंदर iron will iron will समझतो ना क्या होता है एक बहुत अच्छा उनके अंदर determination थी जजबा था इनके अंदर physical endurance इनके अंदर physical endurance था physical इनकी body बहुत ज़्यदा capable थी strong थी amazing mental toughness mental toughness होना बहुत ज़रूरी है conquered Mount Everest in 1992 इन सब चीजों के बाद इनने 1992 में Mount Everest को क्लाइम किया था मैं आपको एक बाद बिटा कि अगर आपने कभी कोई movie देखी होगी जिसमें लोग Mount Everest को क्लाइम करते हैं या फिर बहुत सरी documentaries हैं बहुत सरी movies हैं बहुत सरी shows हैं जिसमें आपको दिखाते हैं कि mountain क्लाइम करते हों किती सरी problems आती हैं उस time पर आपको mentally strong होना भी बहुत ज़्यादा जरूरी है क्योंकि कई बार आप बहुत adverse conditions में बहुत खराब conditions में फाज़ जाते हो उसमें आपको mentally prepared होना बहुत जरूरी है और यह सिरफ जो है सिरफ mountain क्लाइम करते वक्ती नहीं बिटा life में भी बहुत ज़्यादा जरूरी है in your life also it is very important संतोष यादफ से हम लोग यहां क्या lesson ले सकते हैं संतोष यादफ physically भी strong थी और mentally भी बहुत ज़्यादा रफ थी कई बार हम लोग क्या करते हैं बच्चे जैसे बहुत सारे बच्चों को exam phobia भी होता है तो exam phobia से बचने के लिए you should be mentally tough mental toughness आपके अंदर होना चाहिए आपको सिर्फ अपनी body को अपनी knowledge को अपने mind को ही शार्पन नहीं करना है बाकी चीजों को भी करना है mental toughness tough होना चाहिए strong life में कुछ भी face करने के लिए आपको ready होना चाहिए जो कि संतोष यादफ के अंदर था achievements क्या क्या achievements की बीटा उन्होंने conquered Mount Everest in 1992 उन्होंने 1992 में Mount Everest को conquer किया saved life of a fellow climber by sharing her oxygen उन्होंने अपनी oxygen share करी एक fellow climber के साथ एक जो person था जो के climb करा था Mount Everest उन्होंने उसके साथ अपनी oxygen share करी second time within 12 months उन्होंने दूसरी बार Mount Everest को climb किया सिरफ बारा महिने में एक ही साल में एक ही साल में इन्होंने एक इंडो एक इंडो नेपली इस women's expedition को इन्होंने जॉइन किया भई खुदी बहुत बड़ी बात है कि एक साल बाद इन्होंने फिर से Mount Everest को climb किया set record as the only and youngest woman to have scaled the Mount Everest twice यह only women एक अकेली औरत बनी जिन्होंने और youngest lady बनी जिन्होंने Mount Everest को दो बार किया हाला कि अभी बहुत सरे records बन चुके हैं उनके बाद संतोश यादर के बाद भी बहुत सरी एसी और पे हैं जुन्हेंने Mount Everest को दो बार climb किया youngest age में किया लेकिन उस time पे वो record breaker थी comfort with Padma Shree she was comfort with ठीक है उन्हें चो है comfort किया गया था उन्हें सम्मानित किया गया था she was honored with Padma Shree one of the nation's top honors top honors में से आता है Padma Shree तो उन्हें Padma Shree दिया unfold the Indian tricolor on the Everest उन्होंने तिरंगा लहराया था Everest के उपर she was saying that at that time I was speechless it was a spiritual moment अपनी जर्मी के बढ़ेरों बताती है कि जब मैंने flag अपना Indian flag जो है मैंने unfurl किया Mount Everest पे तो इट वोज़ श्पिरिच्वल मुमेंट था मन की शांती जो है मुझे मिल रही थी ऐसा लग रहा था एक अध्यात्मिक जो है वो एक मुझे उस साइन पर लगा बहुत ज़्यदा इमोशनल मैंने फील किया तो यह वो बोलती है अब इन सब की बावजूद she was a true environmentalist एक फर्मेंट जो चाप्टर में वर्ड यूज़ है बेटा वो है फर्मेंट she was a ferment environmentalist वो एक बहुत ही ज़ादा environmentalist पर्यावरेंट के भी बड़ा ध्यान रखते थी collected and brought down 500 kgs of garbage from the Himalayas being a true environmentalist उन्होंने 500 kgs of garbage जो है वो लाई थी अब बहुत सरे बचे कहते कि 500 kgs उन्होंने उठाया कैसे तो वो एकी बारी में उन्होंने नहीं किया था उन्होंने जो है ना जो है उसे धीरे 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 करके वो लेकर आई और बाकियों के भी उन्होंने help ली थी पता है ना आपको अपने पढ़ा होगा कि माउन्ट एवरेस पे क्योंकि बहुत जदा आल्टिट्यूड होता है बहुत जदा डेंजरस होता है तो ऐसा उनके बार-बार सफाई नहीं होती रहती वहां से यह नहीं कि सारा का सारा कुड़ा जो है वो लोग लेकर आएंगे गार्बिज वहाँ पर वही रहता है वहां प बेटा कॉलिटीज यह सारी आपको याँ जटनी है हार्ट बोक सिंसेरिटी यारन विल फिसिकल एंडॉरंस एंडॉरंस एनी फिसिकली सहना रिजिस्टेंस अमेजिंग मेंटल टॉफनेस और साथी साथ शी वोजन इन्वारिमेंटलिस्ट आज वेल ठीक है तो यह सब चीज चाप्टर पढ़ लिया हमने फड़ावट से बताओगे इन में से कौन से इसे पॉइंट से यह जो हमने पढ़े हैं बाकी इन में से जो हैं दो ऐसे हैं जो ठीक है और तीन गलत है ठीक है तो ध्यान से आप लोग सब पार्टिसिपेट करेंगे इसके अंदर ठीक है रीड आ आरे ड़ती है जो 16 ओके नाओ यूवाव तो आंसर दिस क्वेश्टिन इन में से इसा कौन सा इसा ऑप्शन है ठीक है जिसमें तीन गलत चीजें हैं जो कि हमने चाप्टर में नहीं पढ़ी है पड़ा फट से बच्चे बच्चे बताएंगे इस बेसिकली दिए समरी चलो असते रहें गुंगुनाते रहें दाट्स ग्रेट ओके दग्रेक्ट आंसर इस बी बी संतोष मुंबई में नहीं गई थी वह अपने विलिज वले ही स्कूल में जाती थी संतोष के ब्रदर उन्हें सपोर्ट नहीं करते थी और उनके अंदर उनके उपर शादी का खू इस वह अपने सोला साल की उमर बे शादी करने के लिए बिल्कुल भी रेडी नहीं थी सो बीज दी करेक्ट आंसर सिक्स्टी परसें बचों ने करेक्ट आंसर दिया है सुहानी सौम्या पुशकर स्टाकी और कृष्णा 74 परसें 74 बचों ने करेक्ट आंसर दिया है ताट्स वेरी गुट वेरी गुट चलो भाई डाउट चेक कर लेते हैं मेरे इशू ने एक और क्वेशन पूचा है बही माम इट इस अगुड आइडिया बट आपको प्राक्टिस करना पड़ेगा आप बहुत टाइम से बटा प्राक्टिस दे रहे हो जो आपको सूट करें आपको तो वही करना चाहिए मैं कभी बच्चे को यह नहीं बोलूंगी नहीं तो section C से शुरू कर तो A से शुरू कर तो B से शुरू कर जो आपको लगता है आप वैसे शुरू करो ठीक है अगर आपको B से लग रहा है तो B से start करो usually मैं बच्चों को देखते हूं जोने बहुत सब्सक्राइब करांगी आपको अधा से शुरू को लिंक दिया हुआ है आपको लिंक को क्लिक करना है है how to easily remember the rules of tenses and speech ऐशू याद कह करने है तुष्षे ठेंस बिठा यह बता टेंसर और स्पीच के रूल्स को यंर नहीं करने एक पर बढ़ना होता है ध्यान से उसके बाद सरफ स्रब प्रक्टस करना होता है प्रक्टस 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 ब् Vive complaint आप यह मत करो कि आप उन्हें रट्टा नहीं माना है रट्टो फाई नहीं यू लुक लाइक नियारी का माम सिस्टर हां शी इस माइस सिस्टर ठीक है शॉट शॉट कोईशन अब लुक डिसकास करते हैं अपनी गाओं की बाकी लड़कियों से माडम कैसे अलग थी संटोश जो है वो कैसे अलग थी फराव इससे बताएए बच्चो पूजा मिश्रा मेरे बच्ची पोयम भी कराओंगी मैं आपको चाप्टर्स खतम होने के बाद वी विल डू पोम्स ठीक है पोम्स हम लोग करेंग ठीक है शी प्रफोर शॉट्स बेरी गोड शीपर शॉट्स ठीक है शी दिधना फॉलो देशनल डूट्रिशनल में अधर्णा तेक है शीड दो लैडी देव बाद लोड लाइट अग अधर जय गूटोट सो शी वस नॉट कांजरवेट वेरी गुड ग्रमर बिटका लोगी वाय एड हॉड़ इट संतोष्ट गेट अंड रूट इनरूर इंड नेरू इंसिटीट ओपाउन इन गुट काशी उट्टर काशी में कैसे किया था उन्होंने बिट अब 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 से पताऊ है एं खाया हॉड life is live है against marriage against marriage बेटा उन्होंने दो बार mountain जो है वो climb किया था उसके बाद बेटा एक होता है mountain बेटा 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 मैं समझ गई आपकी बाद जो बच्चे कह रहे हैं Mount Everest climb करने का मतलब बते क्या होता है कि वो Mount Everest के top पर जाना top पर जाना that is climbing the Mount Everest choice उसके बाद कई लोग जो है जरूरी नहीं है कि बिल्कूल top पर जाते कई लोग थोड़ा थोड़ा भी climb करते हैं उसमें बहुत सारे points होते हैं जैसे बहुत सारे points होते हैं अलग-लग peaks पे जो है वो नाम होते हैं अब मुझे नाम एकदम से ध्यान नहीं आ रहा है लेकिन दिरा different different peaks जो लोग join करते हैं तो जब second, third time गई थी जब वो पहली भी गई थी तब भी वो बहुत सारा garbage लेकर आई थी और बाद में भी ठीक है? हाँ तो उन्होंने कैसे join किया था? By saving money Yes, by saving money Yes, by saving money She enrolled herself in the mountaineering college And why? Because she wanted to learn climbing She wanted to learn mountaineering वो mountaineering सीखना चाहते थी भाई इसे लिए The reason was that she wanted to You know, learn mountaineering For that reason, she joined Nehru Institute of Mountaineering College And she saved a lot of money And she did not go back to her home She wrote a letter She wrote an apology letter to her father Explaining that she cannot come to home Because she is joining the college Fine? Now, how did Santosh feel When she was literally on top of the world? Literally, वाकई में वो कहते न, top पर पाँच गे थी World के top में सबसे उचा जो है Mount Everest उस पर पाँच गे थी Hanji, बताओ कैसा फील हो रहा था उन्होंने? क्या बोला था? It was a dash moment It was a Help बेटा, ये help ही कर यूँ में आप लोगों के उत्तरकाशी क्या है? उत्तरकाशी जगा का नाम है उत्तरकाशी is the name of a place She was speechless She was Speechless वो एकदम Speechless हो गए थी She said that it was a Spiritual moment वो एक Spiritual moment था अध्यात्मिक मोमेंट जब हम अध्यात्म करने लगते हैं जब हम एकदम से जवाए ना वो केतना Peace attain करना ठीक है? That was there Now Long answer question Santosh Yadav collected and brought down 500 kg of garbage from the Himalayas What traits of our personality are highlighted here? How can you help keep your environment clean? So Santosh Yadav जो है बीटा 500 kg of garbage जो है वो लेकर आई थी उसके बाद जो है यहाँ पर Himalayas से ऐसा क्या उनके अंदर क्या traits से उनके personality में? क्या उनके हमें जो है गोनिया पर बता चलते हैं? ठीक है? How can you help? हम भी environment को clean करने में help कैसे कर सकते हैं? तो बिटा Yes, describing her feels when she was literally on the top of the world Yes, she was environment friendly This shows that she was environment friendly Okay, she was a lover of nature Okay, she was a fervent environmentalist That is why she brought 500 kgs of You know garbage, this shows that she was very kind and generous Kind and generosity भी भी होती है ना तभी वो nature के लिए इतना सादा generous थी और साथी साथ हम लोग अपने environment को कैसे clean कर सकते हैं? By not littering here and there वो आप लोग लिख सकते हो बिटा कि हमें इदर उदर litter नहीं करना चाहिए We should also help to clean the environment clean ठीक है? हमें environment को clean रखना चाहिए स्वाच भारत अभ्यान Yes, स्वाच भारत अभ्यान भी लिख रहा है कुछ बच्चे चलो अब हम लोग पढ़ते हैं मारिया शरपोवा के बारे में तो मारिया शरपोवा We are going to learn a lot of qualities About मारिया शरपोवा बेटा, आपको YouTube पे कैसे answer करना है? बेटा, आप चाट में जो भी answer दे दोगे हांची, बेटा, चाट में जो भी आप answers दोगे जो आपका first answer होगा ठीक है? First answer होगा बेटा, that would be counted वो आपका, जो है ना, count हो जाएगा आपको नहीं पता चलेगा इसे कोई, आप बस चाट में लिखते जाना answer को ठीक है? नहीं बेटा, आचा, मारिया शरपोवा मारिया शरपोवा कैसी person थी? मारिया शरपोवा के बारे में हम लोग देखते हैं मारिया शरपोवा was a fashionable girl she was glamorous बहुत सथा glamour था उनके अंदर ठीक है? ठा नहीं मतलब है glamour हम लोग देखते हैं, glamour यानि की she loves to get ready ठीक है? she is very smart, she loves to dress herself first Russian girl to reach world's number one position in women's tennis on 22 August 2005 संतोष यादव से हमने इतनी सारी कॉलिटी इस सीखे हमने सीखा कैसे mental toughness कैसे होता है ना कि what did we learn from संतोष यादव? we learnt that you know if we are you know fighting for the right cause we can even fight with our parents हम लोग अपने parents के साथ भी rebel कर सकते हैं but if we are doing something good she is married now, yes संतोष यादव is married संतोष यादव जो है वो married है बिल्कुल अम मारिया शरपोवा glamorous क्या होता है? glamorous का मतलब होता है जो की बहुत अच्छे से dressed up होना जिने अच्छा लगता हो जो make-up करते हो जो अच्छे से glamour glamorous उमर लब देखकर जरूरी है bad situations को good consider करना जैसे कई बर क्या होता है बहुत सारे से लोग होते है जिनकी अगर conditions favorable नहीं होती तो बहुत दुखी हो जाते है बहुत दुखी हो जाते है उन्हें लगता है कि the conditions are not in our favor ठीक है? तो वो जो है रोने बैट जाते हैं उन्हें लगता है कि नहीं भाई हमें तो बुली कर रहे हैं तो वो बहुत ज़्यादा जो इनका mental ही वो बहुत weak हो जाते हैं और यहां हम लोग देखते हैं कि यह जो मारिया शरप होवा है she is very mentally strong उन्हें बुली किया गया उनके साथ बहुत सारी गलतिया हुई बहुत सारी चीजें हुए उनके साथ but she was very diligent बहुत ज़ादा उन्होंने उनके साथ conditions उनके favor में नहीं थे पर फिर भी उन्होंने अपनी life में बहुत कुछ किया चीक है चलो भाई first Russian girl to reach world's number one position world number one position बे वो पहुँची थी 22nd August 2005 को बेटा born to Yuri and Yelena Sharipova in Siberia उनका birth हुआ था उनके father का नाम तो Yuri and mother का Yelena Siberia में Siberia के frozen plains frozen plains बहुत ज़ादा ठंडे इलाखे में जो है बेटा ये मारिया Sharipova जो है she used to stay Russia में sent to Florida with father for tennis training यादी age of 9 जब वो 9 years के थी she hadn't even celebrated her 10th birthday 10th birthday से पहले ही उन्हें Florida भेज लिया गया था उनके father के साथ mother जो है बिचारी नहीं जा पाई due to visa restrictions mother could not accompany them visa restrictions थी visa आपको पता है एक country से दूसरी गंटी में जाने के लिए visa चाहिए वो Russia से जो है वो कहां जा रहे थी कहां जा रहे थी अमेरिका जा रहे थी USA जा रहे थी उन्हें visa नहीं मिला तो उन्हें अपनी मदर से separation जो है वो जेलना पड़ा learned an important lesson in life tennis excellence would come only at a price उन्हें अपनी लाइफ में बहुत बड़ा lesson सीखा बहुत बड़ा lesson क्या सीखा tennis excellence would come only at a price tennis excellence मुझे कोई कीमत जो है वो देनी पड़े की now you know you can also see in life हम लोग कहते हैं that if you have to be successful you have to give up something you have to give up something for example आपका बहुत मन कर रहा है कि मुझे बहार जाना है अपने friends के चार्ट चिल आउट करना है मुझे momos खाने के लिए जाना है समोजा खाने जाना है फ्रेंज के साथ घूमना चोड़ना पड़ेगा ठीक है आप करोगे यह नहीं है कि आपको limit में moderation में करना है आप बहुत जदा मस्ती नहीं कर सकते हो हर वक्त अपनी life को बहुत कूली नहीं ले सकते तो हर चीज़ का एक price होता है that you have to pay for example in order to become a very good student आपको थोड़ी थोड़ी मस्ती जो है वो छोड़नी पड़ते है बहुत जादा मस्ती जो है हम नहीं कर सकते है थोड़ी थोड़ी हमें जो है वो करना पड़ेगा momo no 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 बच्चों को बता है भाई momo वाली स्टोरी challenges faced and the lessons learned क्या-क्या challenges उन्होंने अपनी life में face कि और क्या-क्या lessons जो है इसके बार सीखे उन्होंने young nine year old went to bed at eight boys beyond our years उनके बारे में क्या कहा जाता था बेटा वो बहुत ही जादा young थी बिचारी सिरफ nine years की थी वो जो है ना सोने के लिए चली जाते थी तो वेसी थी आठ बजे सो जाती थी and she was poised beyond our years यह उनके लिए बोला चाथा था poised beyond our years का मिलब समझ रहो कि वो अपनी उम्र से काफी जादा mature लगती थी ठीके उम्र से काफी जादा mature जो है वो लगती थी वो मड़लब की जैसे के दो वो थी सरफ 9 साल की लेकिन वो ऐसा लगता था कि उनकी उम्र काफी जादा बड़ी है क्योंकि उनके दर इतनी maturity थी she was mature अच्छा हाँ बिल्कुल बिल्कुल coincidence हाँ बच्चे के रहे स्टार्डम स्टार्डम का मतलब होता है बेटा celebrity वाला स्टार्डम मिलना स्टार मिलने के बाद जो आपको वो मिलता है other tennis players used to come at 11 and wake her up वो कहते थी कि जब वो hostel में रहते थी she used to live alone अकेली वो रहा करते थी क्योंकि mother वहां रहे गई थी वापस father भी बहुत ज़दा busy थे तो जब वो उनके जो बाकी tennis players थी बाकी उनके fellow players से वो रात को 11 बज़े आते थे और उन्हें उठा देते थे एक चोटी सी बच्ची उसे उठा रहे है and they used to tell her to clean the room they used to tell her कि तुम room साफ करो maturity क्या होती है बेटा maturity का मतलब होता है जब हम mature हो जाते हैं तो हमें बहुत सारी चीज़े समझ में आने लग जाती है हम लोग जो है ना वो केतना बचकानी चीज़े नहीं करते हैं मारिया शरिपोबा क्या है कि वो उनके अंदर बच्पना जो है वो बहुत ज़्यादा नहीं दिखाती थी वो mature हो चुकी थी instead of being depressed became determined अच्छा मैंने क्या बोला कई बार लोग negative situations की होने के वज़ा से दुख ही हो जाते हैं negative situations उन्हें दबा देती हैं लेकिन कई लोग बहुत ज़्यादा optimistic होते हैं optimistic optimistic यानि कि बड़ी ही ज़्यादा positive होते हैं कई लोग वो जो negativity होती है ना उन्हें भी positive तो और बना देते हैं वो कहती थी किहींसक की चीजओं के वज़ह से क्योंकि वले किया जाता था जो बच्ची रात को आती थे वोनी उठा देते ठीक है उनने तो अन्हें जो रॉठ जा ओ रूम को साफ करो नहीं दो यत चींश esfकर कर निक तो यूज़ी क्या होते है बच्चे रोने चुरू करते है मममा मुझे बहुत जदा मारा मुझे बुली किया मुझे ऐसे करे है वैसे करे है नहीं उन्होंने उसे क्या किया उन्होंने उसे positive लिया कल्मिनेशन का मतलब होता है बेटा उसका जॉइन टुगेदर उन सबको मिला कर कल्मिनेशन यानि कि मिला जुला कर ओके रिजल्ट क्या हुआ इन सबका फोर यहार्ट वर्क उन्होंने चार साल मेनत करी सब चीजों को जोड कर ठीक है डिटर्मिनेशन साक्रिफाइस साक्रिफाइस कि या नाइन यहर्स के उमर में उन्हें दो साल तक अपनी ममा के बिना रहना पड़ा ठीक है उन्हें बहुत ज़दा बुली ने इस भी सहनी पड़ी फादर से भी सेप्रेशन सहना बड़ा बिकर सफादर वस वेरी बिजी अपको पता है कि जो यह टेनिस प्राक्टेस होती है वह बड़ी महंगी होती है उसके लिए उन्हें बहुत ज़द फी पे करनी पड़ते थे तो फादर भी उल्टी सीधी हरकते ना करके बड़ ऐसे सोफिस्टिकेशन जो है वह दिखाता है ठीक हम कहते हैं कि परसन बड़ा सोफिस्टिकेटिटर है यह फाल्तों के हरकते ही नहीं करता यह बहुत सब्सक्राइशन जो है वह शो करता है शांती से कामने से इसके अंदर टीक है क्या वॉम्पेटिटिटिव होना ठीक है उन्होंने बैंक यानि कि उने मिला इनितते मीन जेन्टमाइंस ट्रोफी 2004 में जेहां वुमन सीगर ट्रोफी 2004 में और 2005 में वह वडिकी नंबर वन पॉजिशन पर आगी ठीड वर की नंबर वन पॉजिशन-पे और वह कहती है है what is the key to success हर एक परसन जो लाइफ में बहुत सक्सेस्फुल होता है उसके पीछे उसकी कुछ कीज होती है उसके पीछे कुछ रीजन्स होती है और वो क्या था being competitive वो बहुत competitive थी competitive यानि कि यह था उनके अंदर के मुझे सामने वाले से better होना है I have to be better than the other person वो बहुत hard working थी वो बहुत ज़्यादा diligent थी बहुत ज़्यादा diligent diligent यानि कि लगाकार काम करते रहना ठीके continuously काम करते थी वो ठीके continuously काम करते रहते थी चाहे conditions उनकी favor में थे या नहीं थे no place for sentiment sentiments यानि जजबातुब कोई जगा नहीं थी यानि कि वो रोती नहीं थी वो यह नहीं कहते थी बाम मुझे बहुत परिशान हो मैं she never used to cry तो कहते हैं कि अगर आप बहुत ज़्यादा sentiment show करते हो तो उससे क्या होता अगर आप रोते ही रहोगे रोते ही रहोगे रोते ही रहोगे तो ज़्यादा टॉर्चर किया किया होता तो तो आप बैटर अगर मुझे और ज़्यादा टॉर्चर करा जाता तो वह सकता है मैं इससे भी जल्दी मैं Disharming आच्छा, Disharming का मजब होता है कि कुछ अलग ठीक है, There Was Something Disarming मैं समझ गई है आप इस चाप्टर में से पूछो, There Was Something Disarming About Her Looks श्राइश बहुत ही जादास के बारते संपूर्स पोर्ट्समेंं युकि बढ़ा है कि आनू कि बढ़ी यह बताते हैं कि वो बहुत जदा मिच्योर थी अपनी एज के हिसाब से काफी मिच्योरिटी थी उनके अंदर 87% बचो ने आचा दिया है शमी प्रतु इशू पलग मुकेश और सारब शाबश बिटा वेरी गूड हापी इंट्रस्ट उनके हापी इंट्रस्ट क्या कहते बिट दो ट्रेंड इन उस प्राउट टू बी अ रश्यन डेटो प्ले फॉर रश्या इफ और वो कहते थी कि उनके ट्रेनिंग का हुई थी बेटा यूसे में अमेरिका में ट्रेनिंग हुई थी पर मैंने क्या बताया था दच शी वोस फ्रॉजन प्लेंस ऑंस साइबेरिया वो सा कि ती यानि साइबेरिया कहां पर रश्या में वो कहते थी अगर मुझे रश्या में कहेंगे कि मैं रश्या की तरफ से खेलो ओलंपिक्स में तो आई विल मैं खेलूंगी अगर मुझे रश्या वाली कहेंगे दाइफ टू प्लेए फ्रम रश्या I am going to do that I am proud of my Russian race तरीबली का मतलब बूरी तरीके से उन्हें क्या क्या पसंता उन्हें फैशन बहुत पसंत है सिंगिंग डांसिंग लाव स्चूरीड नॉवल्ज ऑफ अर्थर कॉनन डॉयल अर्थर कॉनन डॉयल की नॉवल्स पढ़ना सुफिस्टिकेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटे क्या बढ़को नहीं है बहुत बढ़ी वड़ी अक्टर्सेस हैं वह बताते हैं कि हमें खाने में क्या पसंद है और वह एकदम से पोपिलर हो जाता है कि हाँ भई आज कल वाड़ा चल रहा है कि डिपीका बादो कोने को एमा दाट्ची करके डिश है वो बहुत पसंद है तो एकदम से वो वाइडली पॉपिलर हो जाते कि एमा डाट्ची कैसे बनता है कैसे खाते है लोग क्या पसंद है उने यह सब तो यह सब ऐसे उनके बारे बिताया गया है मोटिवेशन मोटिवेशन किसे मिलते हैं हम मोटिवेशन क्या ले सकते हैं and how she was motivated she was doing a lot of hard work वो बहुत hard work करते थी अब पॉलिशी का मदले होता है बेटा माफी मांगना माफी मांगना बेटा strong determination बहुत ज़्यदा उनके उनके अंदो determination थी द्रड़निश चाहेता confronted का मदले होता है बेटा सामना सामना करना बेटा mental toughness mentally वो बहुत ज़्यदा tough थी sacrifices have earned her not only success but ample money also यहां वो बोलती है that कि मैंने बहुत ज़्यदा पैसा भी कमाया है ठीक है she says of course money is a motivating factor लेकिन वो life में इसलिए successful हुई क्योंकि वो successful होना चाहती थी she was very competitive वो बहुत competitive थी वो दूसरे को जीतते हुई नहीं देख सकते थी बिटा हां wrenching का मतलब होता है दुखाने वाला heart wrenching मुझे पता आप क्या पूछ रहो हाट wrenching का मतलब होता है तोडने वाला दिल को तोडने वाला कचोटने वाला ठीक है हिंदी में मतलब कचोटना but the most important thing was to become number one in the world क्या बनना चाहती थी वह एकदम number one position पे आना चाहती थी अभी तो बच्चा दिली बड़ी दूड है we have to work a lot बहुत चाप्चे जमें कंडे है बच्चे बिलकुल motivated रहेंगे ample मतलब धेर सारा बहुत चारा अच्छा बच्चे पहले मुझे बता दो हां Monty Monty मुझे बता तुझे क्या नहीं समझ में आया बताओ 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 जो नहीं समझ में आया आप लिखकर बताओ मुझे ठीक है आज वह ना बेटा हम लोग revision करें तो revision में तब समझ में आएग उनकी motivation है क्या क्या है strong determination hard work mental toughness यह सारी चीज़ें शीबुस पॉइस ब्यॉंड रियर्स अगर आपको उनका character sketch लिखना हो तो यह अब सेरसारी की सारी बाते जो है वो लिखेंगे ठीक है ना अब एक और question जो हम लोग करेंगे बड़ा मज़ेदार सा select option that correctly captures the usage of the word compelled compelled in the chapter यहां compelled लिखा हुआ है न हाँ बिटा unwavering बता क्यों unwavering मैं बता क्यों unwavering या नि जिसे आप हिला नहीं सकते हैं unwavering का बड़लब जिसे आप हिला नहीं सकते चीके but it also required a heart wrenching यहां पर वो word ही आगया it also required a heart wrenching two year separation from our mother Yelena the latter was compelled to stay back in Siberia because of visa restrictions heart wrenching यानि दिल का चोटने बाला तो क्या answer होगा Jatin was compelled Jatin was compelled from the school for two days his compelled ways did not attract much attention Suryansh was compelled to live on the streets due to utter poverty या are you not compelled enough today तो कांसा ऐसा लाइन है which is using the same meaning as it is given in this line compelled and ji compelled she was compelled to stay back in Siberia यह ममा के बारे में लिखा गया latter यहां पर latter यानि Yelena के बाद की गई है latter यानि they are talking about Yelena की यह जो Yelena के बारे में जो है वो लोग बात कर रहे हैं ठीके सो सुरियांज compelled यानि की यहां पर compelled का मतलब है वेटा forced compelled का मतलब है forced और यहां पर भी forced यूज हो रहा है Suryansh was compelled to live on the streets due to our poverty सुरियांज बिचारा जो है ना forced he was forced to live on the streets बिचारा मजबूर कब यानि मजबूर मजबूर था सड़ट पर रहने के लिए क्योंकि वो बहुत ज़दा गरीब था गरीबी की वज़ा से 92% बच्चों ने correct answer दिया मज़ा आ गया वे शिवम नेतिक अद्वित प्रसन और वेरी गुड बहुत सारे बच्चे हैं यहां पर बहुत सारे नुरूजम और खुशी अमृता महताबी प्रियांशु शाबाश चलो बहूर शॉट आंसर क्वेशन से हम यूरी हेल्प मारियां ऑन दे पाथ अफ सक्सेस और स्टार्डम यूरी ने कैसे हेल्प करी यूरी कौन है उनके पापा पापा ने कैसे हेल्प करी सक्सेस के पाथ में और स्टार्डम के पाथ में फड़ा फट से बता दो कि बिटा हैं जी फड़ा फट से बताओ बिटा फा यानि कि पिछली जिसके बाद कि कर रहे हैं हम लोग लाटर मैंशिन यानि कि हम यलना के बात करे तो कह रहे थे कि जो यलना जिसका भी हमने नाम लिया है वो बिचारिय force हो गई थी रश्या में रहने के लिए visa restrictions की वज़ा से पड़ावट से stardom, बिटा stardom का मतलब होता है, star मनने के बाद आपको जो stardom मिलता है, आपको जो एक तरह से आपका नाम एकदम से उपर हो जाता है that is stardom, ठीक है, हांची, यूरी ने कैसे help किया था, बिल्कुल, यूरी, यूरी लेक्ट इस वाइफ, यूरी ने अपनी वाइफ यलेना को छोड़ दिया, he moved to USA, उनके फादर जो है, he moved to USA, उन्होंने बहुत ज़्यादा hard work किया, ठीक है, बहुत ज़्याद उन्होंने hard work किया, to pay her fee, उनकी जो training के fee भरने के लिए, उनके फादर बहुत ज़्यादा hard work करते थे, he had to leave Russia, उन्होंने अपना घर छोड़ दिया, बिटा, Siberia का, वो कितना पेरेंस अपने बच्चों के लिए बहुत कुछ करते हैं, जहा Maria's ready, smile and glamorous attire, what is odd with Maria's ready, smile and glamorous attire, क्या odd है, क्या अजीब लगता है आपको, yes, quiz king बिटा, you are definitely going to get the notes, ठीक है, आपको पक्का notes मिलेंगे, अजी, पड़ा बच्चे जवाब देंगे बच्चे, meaning of Maria Sharapova, नाम है, Maria Sharapova, जो है एक नाम है, she was separated by her mother for two years, yes, there was something on with Maria's ready, smile and glamorous attire, was that, that she back, the women's international, वो एक top position पर पहुंची, कि वो top position पर पहुंची थी, और जो है, women's tennis में 22 August 2005 को, and that was because of a lot of hard work, वो कहते हैं, किसी के चहरे को देखकर, आप उसके पीछे जो राज शुपे हुए, उसे नहीं बता सकते हैं, हम Maria Sharapova को देखते हैं, तो हमें यह नहीं बता कि उसके पीछे कितना ज़दा struggle है, yes, the struggle was, that she was separated from her mother for two years, at the age of nine, nine years में, specially एक लड़की को अपनी ममा की बहुत जरू यह question बहुत important है, मैं आपको बता देती हूं, adversity का मतलब होता है, बेटा, bad situation, जो उनके साथ bad situation थी, जो उनके साथ जो भी problems थी, जो उनके साथ problems थी, वो भली कैसे हुई, अच्छी कैसे हुई, कहते हैं, कि लंबे run में अगर देखा चाहें, तो वो कहते हैं, कि मेरी life में जो भी problems थी, वो एक motivating factor बन गई, you can write that the problems became, for Maria, the problems became a motivating factor, वो एक motivating factor बन गई इनके लिए, कैसे motivating factor बन गई, क्योंकि इन्होंने उसके लिए बहुत ज़्यादा hard work किया, उन्होंने कहा, she took it in a positive light, she became more, you know, she became more and more motivated, she became more motivated, she became more determined, वो और जज़्यादा determined, वो और ज़्यादा determined, जो है व बन गई, ठीक है बिटा, आपको नीशिक लिंक मिलेगा, लिंक पर आप क्लिप करोगे, तो आपको notes मिल जाएंगे, she got mentally tough, very good, सनक ने बिलकुल सही लिका है, she became mentally strong, few people, अब long answer, few feel, reaped, reaped का मतलब बिटा, जो कि तो न, क्या बोया, क्या पाया, reap यानि कि आप बोने के बाद, यानि कि hard work करने के बाद, जो आपको मिलता है, उसे reap कहते हैं, benefit को reap करना, few people felt jealous of Mariya because of riches she reaped, reaped यानि कि उसे मिले, ठीक है, जो पाय, उन्होंने जो benefits पाय, in showing this attitude, what qualities of Mariya were they unaware of, would you feel the same if your friend is performing better than you at school, if no then why, यहाँ पर पते क्या पूछा है, यहाँ यह पूछा है, कि कई लोग बढ मारिया से, कि उन्हें तो जदा, क्योंकि ना, मारिया शरपोवा एक टाइम ऐसा था, that she was a richest sportsman, वो richest tennis player बन गी थी 2005 में, 2005 में सबसे ज़्यादा उनके पास पैसे थे, sportsman थी, बड़ा पैसा वो कमा रही थी, तो बड़े लोग उन से जलते थे, तो वो कह रहे हैं कि ऐसी कौन लिख सकते हो, कि येस, people were jealous of the richest she reaped, but people did not know the struggle behind that, लोगों को इसके पीछे का struggle नहीं पता था, लोगों को ये नहीं पता था कि मारिया शरपोवा ने इसके लिए कितना ज़्यादा hard work किया है, कितनी ज़्यादा diligence दिखाई है, उन्होंने, what was the story, उन्होंने एक heart wrenching separation को सहा, she did a lot of hard work, हम लोग कहते हैं, यार ये तो first आता रहता है, बोलते हम लोग कई बर यार तो पुतनी कैसे first आ जाता है, लेकिन हम ये नहीं पता कि first आने के लिए, वो person कितना ज़्यादा hard work करता है, grudge, बिटा, grudge का मतलब होता है, एक तरह से, किसी की तरफ grudge hold करना, यानि कि किसी की देख लो, मैं देख लेते हूं, एशु ही सारे डाउट्स पूछ रहे है, माम, how to do those, what would you name this story in unseen passage, बेटा, unseen passage, बेटा, मैं आपको कल करवाओंगी, तो मैं आपको बताऊंगी, okay, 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 ma'am, you said that she took 500 kg, now in multiple rounds, so then how many times, हाँ, एशु मैं ने तुम्हें पहले ही बता दिया था, बे ठीके, तो चलो, आगे चलते हैं, अब यहाँ पर यह सीखने से पहले, हम लोग एक छोटा सा ब्रेक ले लेते हैं, ठीके, let us take a break, एक छोटा सा ब्रेक लेंगे, हम लोग 10 मिनिट्स का, तो बच्चो, हाँ, बच्चे के रहे, ma'am, I will not get jealous of my friend, I will rather learn from him, हम लोगों को उन से सोने के बचाए, आपको सीखना चाहिए, कि मेरे फ्रेंड ने कितना हाड वर्क किया है, मेरे फ्रेंड ने कितनी साथा मेहनत करिया इसके बीचे, जैसे मारिया शरपोवा की हम लोग बात करते हैं, तो मारिया शरपोवा एक दिन में थोड़े ना स्टार बन गई थी, she, you know, worked hard for 4 years, 4 years तो को ने बहुत hard work किया, she sacrifice a lot of things, क्योर का मतलब बटे, क्योर का मतलब होता है, बीटा, इलाज, क्योर का मतलब होता है, बीटा, इलाज, ठीके, अब हम लोग जो है, यहां टाइमर में लगा रही हूँ, ठीके, तो आपका जो है, wait, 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 wait. दो चलो, so I am giving you break now, for 10 minutes, ok, enjoy. झाल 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 आपने लिए बिल्कोल-बिल्कोल हलो कार्तिके अलो बेटा हाँ जी यह बाई नहीं बेटा हाई बोलो हाई हलो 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 कार्तिके हलो नमस्ते बिल्कुल बिल्कुल स्टार्ट करेंगे हम लोग हैंजी ओके फाइन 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 और हम लोग बिल्कुल फ्रेश माइन से शुरू करेंगे हमारा चाप्टर काटमांडू चोटा सा चाप्टर है बड़ा प्य जी जा चुकी है तो वापिस लियाओ वापिस लियाओ भी हाथ में रखो को ला ओला चलो स्टाट करो काटमांडू दो ऑथर विजिट काटमांडू दो काटमांडू दो कैपिटल ऑफ नेपाल ऑथर शोह काटमांडू शाते हैं दो कैपिटल ऑफ नेपाल and hires a cheap room in the center of town and sleeps for hours author कौन है यहां पर नाम याद रखना बिटा हलो आदर्श यहां पर author का नाम क्या है फड़ा फट्से पहले मुझे यह बताएंगे सारे के सारे हां जी पढ़ा फट्से बताएंगे हां जी तो यहां पर author का नाम में पीचा विक्रम सेट तो विक्रम सेट जो है जो कि बहुत एक्सेलेंट राइटर है विक्रम सेट जो है काटमांडू जाते हैं दो क्यापिटल ऑफ नेपाल हमें पता है कि जो यह विक्रम सेट है ही हुए और रास्ते में नेपाल जो है वो आते हैं हिच क्यमा फे फ्लाइट लेकर नहीं आते रुखते-रू तै किसी के साथ यहां ठहरते भैरते जो है हमें लोग और यह मनूदू क्या है यह मननू मननू हैंजी तो विक्रम सेट जो है वो क्यापटल ओपनेवाल में जाते हैं कहते हैं वहाँ जाकर वो एक सस्था सा कमरा लेते हैं और वहाँ पर टाउन के एकदम सेंटर में वो रूम लेते हैं गंटों तक सोते हैं हो सकते बहुत ठके होए होंगे यहां वो दो important temples में जाते हैं बहुत important temples है बहुत मज़ेदार से हम लोग जो है यहां पर temples के वारें पड़ते हैं दोनों temples एक दूसरे से एक दम opposite हैं तो यह जो है company यानी साथ किसके साथ जाते हैं यह साथ जाते हैं Mr. Shah के बेटे और उनके nephew के साथ Hindu का बहुत ही जादा secret temple पशुपती ना temple जो की बागमती रिवर के पास है यहां पर उन्हें प्रीस दिखे डिवोटीज दिखे ठीके भक्त दिखे पुजारी दिखे होकर्स दिखे होकर्स होते हैं जो वेंडर्स होते हैं ठीके होकर्स यानी वेंडर्स जो आवाज लगा लगा कर जमान बेश यह ले लो वो ले लो उन्हें वहाँ टूरिस दिखे काउस दिखे की मंकी दिखे असाइन बोड अनाउंसे एंट्रे फोर दे हिंदूस ओनली पीपल आ जॉसलिंग तो गो टूट दे फ्रंट वो कहते हैं वहाँ पर एक साइन होता है पश्वपती नाठ टेंपल के बाहर एक साइन है बिटा जिसमें लिखा है एंट्री फोर हिंदूस ओनली स बेटा हाँ श्रधालू डिवोटीज का मलब होता है भक्तचन श्रधालू जॉसलिंग यानि की धक्का मुका मार के वो अंदर जा रहे थे यहां पर विक्रम सेट बरी ब्यूटिफुली लिखते है कि लोग जो है ना सब लोग जो पुजारी की अटेंशन लेने के लिए प् पुलीसमान जो है वो विश यह साफ्रन क्लाड वेस्टनर्स को अंदर नहीं जाने दे रहे साफ्रन क्लाड यानि भगवाधारी कई सरे ऐसे वेस्टनर्स होते अपने फॉर्टनर्स को देखा होगा फॉर्टनर्स यहां आकर इंडियन कपड़े पहन लेते हैं औरंज कपड यह सब बच्चों कहां चल रहे हैं आपको याद रखना है कि बागमती रिवर के पास जो है यह सब काम चल रहे हैं क्या क्या हो रहा है एक कॉप्स यानि कि एक जो है डेड़ बॉड़ी डेड़ बॉड़ी का क्रिमेशन हो रहा है यानि क्रिया करम हो रहा है वहाँ पर ठीक है जो धोबी है वो कपड़े धो रहे हैं जो बच्ची है वो नहा रहे हैं उसमें कि वो लोग क्या कर रहे थे कि वो देखते थे कि रिवर के पास जो बालकनी थे किसी का घर होगा तो वो अपनी बालकनी से यह सब फैक रहे थे रिवर में बहार रहे थे बहार रहे है, बहार बहा कि रहा होजब है, बहार बहार निकल रहे है, प्रोटर याने कि इमर्जिंग प्रट्यूर यानि कि बाहर को emerge कर रही है emerging जो stone platform में उसमें से बाहर निकल रही है river के bank में से आधी निकले हुई है कहते अगर वो पूरे बाहर आ गए अगर वो shrine पूरा का पूरा बाहर आ गया तो ऐसा माना जाता है कि जो evil period कल्यूग का है वो खतम हो जाएगा आपको बता ना चार योग है ठीक है सत्यूग त्रेता योग और उसके बाद जो है एंड में कल्यूग जो है वो आता है तो कहते कल्यूग जो है वो खतम हो जाएगा इन कंट्रास्ट अब देखो यहां हमने पड़ा पशुपती नाथ टेंपल में जहां बहुत ज़्यादा क्यास था बहुत ज़्यादा शोर था उसके बाद वो जाते है बौधनाथ स्तूपा बुद्धिस श्राइन है वहाँ पर बुद्धिस्म जो है वो प्राक्टिस होता है बॉल रहा है कि ma'am value-based questions कैसे करते हैं मैं बता दूर्इए तो मैंने आपको बताया अक्याँ सबसे पहले पशु पतीनाथ प्रीस्ट हैं पुजारी हैं बहुत सरे श्रधालू महां पर दर्शन करने के लिए आएं तो यह सब चीज़ें जो हैं बहुत ज़्यादा चल रही हैं वहां पर ठीके बहुत ज़्यादा क्योस हैं मंकी स्काउस जैसे कि हम लोग देखते हैं अच्छली वह नेपाल की बात करे हैं कहते हैं कि वो मूर्ति आधी निकली हुई है अगर वह मूर्ति कभी क्य Monthि से अगर वह बहार आ druguliै अगर वह बहार आगी तो माना जाता हिए कलियो skies पहतम हो is बिन नहीं है वहाँ पर शाइद में नहीं होगा आपने शायद मुझे पता कि Lecture वहां पर बड़ा सारा समान जो है वो सेल करते हैं जैसे की बैग्स जैसे जूलरी और उसका सबसे बड़ा बेटा क्या होता है आपने जरूर देखा होगा जहां आपको बिटा ऐसे लाइन नजर आती है कई सरे बचों ने से नोटेस कर आओगा इसे तार लगे होती है उनका आपको बता चल जाएगा कि वो एरिया तिबितन है ऐसे जो है वाप एक वायर टाइप होगी उनके घर के उपर उनकी जो है यह एसे मंदिरों के उपर इस तरह से होते हैं और यहां पर इसे चुट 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 फ्लाग्स लगे होते हैं तो देखा है कि नहीं बिलिव करते हैं और यह लोग शांती में बिलीव करते हैं ञुक्त है और जोसे होते करने कि अलगत टरीके होते हैं और जुत विद्धिस लोग होते हैं, they believe in meditation, योगा, तो इनके मंदरों में क्या होता है, शांती होते हैं, बहुत ज़्यदा peace जो है, वो होता है, ठीक है, what did the author find at पशुपती नाथ temple, पशुपती नाथ temple में author को क्या मिला बीटा, जल्दी से बताओ, happiness, peace, chaos and noise, या फिर all of these, जल्दी जल्दी से बताएंगे, chaos, माम, chaos का मतलब क्या होता है, अच्छा मैं बताती हूँ, chaos का मतलब होता है, यहाँ पर एक बच्छा पूछा है, माम, chaos क्या होता है, chaos की बीटा spelling होती है, chaos, chaos का मतलब होता है, बीटा, confusion, chaos means confusion, भीडभार, शोर, शराबा, that is chaos, तो क्या मिलता है उन्हें वहाँ पर, chaos and noise, उन्हें वहाँ पर chaos और noise जो है, वहाँ मिलता है, शोर, शराबा, 59%, पच्छो ने करेक्टा आंसा दिया, भेता, प्रशंसा, सौरब, शमी, प्रतू, सुमीद, शिवानी, अधिती, आयू, शौरया, फान वे देके, very good बीटा, चलो भाई, काट मांडू मार्केट हस फ्रूट, फ्लूट सेलर्स, हौकर्स, शौप सेलिंग बेस्टों, कॉस्मेटिक्स, चॉकलिट्स, इंटीक्स, फिल्म रोल्स, एक्सेक्टर, बच्चों, यहाँ पर, विक्रम सेट ने, नेपाल की सडकों को, नेपाल की मार्केट को, बड़े अच्छी तरीके से, एक्स्प्लेइन किया है, वो यहाँ पर, तीन वर्ड्स यूज करते हैं, गरार, थ्री एजेक्टिव जाठी यूजज़, विविड, मर्सेनरी, यह तीन वर्ड्स जो हैं, वो यूज करते हैं, नेपाल की सडकों के लिए, नेपाल की मार्केट के लिए, नेपाल की मार्केट कैसी है, बहुत ज़दा विविड है, लाइन आपर विविड, विविड का मतलब होता है, बड़ी लाइवली, जीबंत, जहां ऐसा लगता है कि लोग ही लोग है बहुत ज़्यादा वहाँ पर भीरभार है मरसेनरी का मतलब होता है जहां बहुत ज़्यादा economic activities होती है जहां बहुत ज़्यादा पिटा क्या होती है economic activities जहां पर होती है जहां बहुत बड़ी market है ठीक है economic activities वहाँ पर होती है और religious का मतलब तो आपको पता है यह बहुत ज़्यादा श्रद्धा वहाँ पर दो temples हैं बहुत ज़्यादा पूजा पाट भी होता है बहुत दूर-दूर से लोग वहाँ जाते हैं इंडिया से बहुत सारे लोग जाते हैं पश्रुपतिनाथ में जो है वो माथा टेकने के लिए ठीक है काट मांडू में वो बता थी क्या-क्या बिकरा था fruits थे, flute sellers थे, hawkers, hawkers होते हैं जो आवाज लगा लगा के बुलाते हैं आज ओ आज ओ ले लो लाइफ बहुत अलग थी, market में western cosmetics का मिलना बहुत बड़ी बात थी, यह 90s की 80s 90s की बात हो रही है, वहाँ पर chocolates मिल रही थी, antique चीज़े मिल रही थी, जो पुरानी चीज़े होती है, पुरानी paintings वगेरा, film roll जगेरा, जो है वो मिल रहे थे, तो यह सब चीज़े चल रहे थ तो यह सब चीज़े उन्हें नेपाल में नजर आती है, author by is eatable, author जो है वहाँ बहुत कुछ खाने पीने को खरीता है, और फिर उसे wash down करता है कोका कोला के साथ, ठीक है कोका कोला खाता है, एक nauseating orange drink भी वो पीता है, वहाँ पर वो क्या-क्या खाता है, वो मर्जी पान खाता ह हुआ भुट्टा जो है वो खाता है, यह सब चीज़े वो खाता है, he thinks of two plans to go back home, one by bus train, one by bus, then train to Patna and then sailing of Yanges and Yamuna, but being homesick he stick to the second one, that was buy next day ticket for direct flight to home, अब यहाँ पर हम लोग क्या देखते हैं, कि जो यहाँ पर हमारे author है, विक्रम सेथ, बहुत दिनों से घर से बाहर है, तो वो सोचत है, कि घर जाने के दो तरीके हैं, पहले तो मैं घुमा फिरा के जाओ, पहले मैं बस लूँ, पटना तक या फिर ट्रेन लूँ, फिर उसके बाद मैं ग्यांजिस को क्रॉस करते हुए, सेल करते हुए, पहले मैं बस में बैठू, ट्रेन में बैठू, बोट में बैठू, और कि मुझे बहुत जादा घर की याद आ रहे हैं यहां में बड़ा मज़ा आता है क्योंकि ऑथर एकदम से बड़े मंत्र मुख दो जाते है फ्लूट सेलर को सुनके फ्लूट सेलर कौन होता है बांसुरी बजाने वाला कभी कभी आपकी घर के पास भी आपने देगा होगा बांसुरी बजाने वाला जो है वो आता है ठीक है बांसुरी बेचने वाला जो फ्लूट सेलर होता है बांसुरी की जो धुन होती है वो कितनी मेसमराइजिंग होती है कितना मज़ा आते हैं में वांसुरी के दुन सुनकर यह आपको बड़ा अच्छा लगेगा तो यहां बड़े ही अच्छी तरीके से उन्होंने explain किया है अच्छा यह हम लोग पहले question कर लेते हैं What did the writer mean by saying all this I washed down with Coca-Cola author कहते है कि मैंने मर्जी पान खाया मैंने भुट्टा खाया मैंने बता नहीं क्या क्या खाया और उसको wash down किया Coca-Cola से इसका मतलब क्या था He used Coca-Cola to wash the things He drank Coca-Cola to digest food He bought Coca-Cola and none of these उसका मतलब क्या था जल्ली जल्दी बता दो Coca-Cola से उन्होंने अपने खाने को wash down किया क्या किया धोया उन्होंने पचाया खरीदा क्या मतलब हुआ जल्दी बताओ तोड़ा फट से आंचो भेंगे बच्चे क्या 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 उन्होंने ही ड्रांग Coca-Cola to digest food उन्होंने Coca-Cola पिया खाने को डाइजस करने के लिए जैसे हम लोग भी पीजा मंगाते तो क्या करते पीजा बर्गर बहुत खा लेते हैं तो साथ पे कोल्टरिंग पीनी बढ़ती है ताकि सब कुछ तो उन्होंने भी ऐसा ही किया 92 बच्टों ने करेक्ट आंसर दिया कारते के शिवम राधा जपलीन योगिता अंजू ठू वंशिका अन्मोल अनायूश क्या बात है 127 students ने करेक्ट आंसर दिया तो यहां पर वो क्या देखते हैं वो देखते हैं कि जो फ्लूट सेलर है उसके पास एक डंडा था उस डंडे के ओपर बहुत सारी बासुरी इस थी बहुत सारी फ्लूट्स थी वो बिलकुल लग रही थी एक पॉर्कुपाइन ये बैटा पॉर्कुपाइन है Porcupine के Quills की तरह Porcupine के Quills यानि के Porcupine के Thorns उसके कांटो की तरह आपने बैटा ये Porcupine देखा है ये Porcupine में बड़े सारे कांटे इसकी stick और उसके उपर लगी हुए flute को Porcupine की क्विल्स से ये Playze Flutes Hewn Sound वो flute प्ले करते हैं जिसके Sound बड़ी ही Korea, बड़े ही जाफ तरीके से सुनाई दे रही थी, traffic और hawker की noise के उपर से, ये आप समझ सकते हो, Vikram Seth कहろう है थे कि वहाँ इतना shore था, वहाँ traffic का आवाज था, वहाँ पर hawker की, जोर जोर से loud चिला रहे थे, लेकिन उन सबसे उपर उठकर सुनाई दे रही थी किसके अवास flute seller की जो flute है जो बांसुरी बचाने वाले है उनके अवास सुनाई दे रही थी he doesn't have to shout for his product occasionally he sells a flute plays melodious tunes which impresses the author तो वो कहते हैं कि वो जोर-जोर से he doesn't have to shout for his wares यहाँ पर बोलते हैं वो जोर-जोर से आवास मारके नहीं बोल रहा था अरे ले लो बांसुरी ले लो बांसुरी ले लो ऐसा वो नहीं कर रहा था वो बांसुरी बस बजा रहे थे खुबसुरत तरीके से कभी-कभी अपना डंडा नीचे रख देते थे आस-पास वाले fruit seller से बात करते थे fruit वाले से और फिर-फिर से कभी-कभी कभी-कभी जो है वो बांसुरी बेच रहा था ऐसा लग रहा था कि वो ऐसे जोर-जोर से चिला-चिला की बांसुरी नहीं बेच रहा था और ऐसा लगता था वो उसका रोज का रूटीन है वो रोज ऐसे ही करता है यहां पर वो लाइफ को कंपेर करते हैं बांसुरी से कहते हैं जैसे लाइफ में जीने के लिए हमें सांस लेनी पड़ते है और ब्रीद करना पड़ता है वैसे ही जो बांसुरी होती है उसमें हमें ब्रीद करना पड़ता है फिर एक ब्रेक लाना पड़ता है फिर ब्रीद करते हैं फिर एक ब्रेक लेते हैं तो वो बांसुरी को उससे compare करते हैं ठीक है वो कहते हैं the melodious tunes of Bansuri had never left him spellbound earlier वो कहते हैं कि Bansuri की मधूर दुन ने उन्हें कभी इससे पहले spellbound नहीं किया था spellbound का मतलब बहुत बढ़िया बिटा spellbound का मतलब होता है बिटा मंत्र मुग्ध मंत्र मुग्ध ठीक है attract एसा नहीं मतलब मंत्र मुग्ध दोता है जिससे उनके पर जादू नहीं किया था आग से पहले उन्हें कभी वांसुरी के वास उन्हें इतनी फील नहीं किया और उसका reason क्या था because he was missing his home वो कितने बड़े emotional होते हैं तो हम अरी जीत सिणके गाने बड़े अच्छे बड़ेय पाटी ब्रेजियर का मतले मोता है बटी, जो वो कोईले से बटी चलाई जाती है, that is ब्रेजियर, ओके, that is ब्रेजियर, तो यहां पर आपका question है, in what way was the flute seller different from the hawkers, flute seller बाकी के hawkers से, बाकी के दुकानदारों से कैसे अलग था, फड़ा-फट से बताएंगे मुझे, hawkers were not good looking at, the flute seller was good looking at, none of these पर आपट से आंजर देंगे, what is the reason? why was the flute seller different from the hawkers in others author's opinion flute seller कैसे बचाता था अपनी बांसुरी? बहुत meditatively बहुत सदा ध्यान लगा के ध्यान जी the correct answer is A A जो है correct answer है he didn't shout for his weirs he didn't shout for his weirs, वो अपने समान के लिए चिला चिला के नहीं बुलाता था लोगों को तो 1 is the correct answer 94% बचोने correct answer दिया, Dhruv, Japlene, MS Game, Amruta Nivedita, Bichendra, Fanvideke Dhandaram, Rishikeshan, Prashansa very good, चलो last question, select the option that correctly captures the usage of the word exhausted, exhausted word कैसे passage में यूज हुआ है या आप मुझे बताएंगे but I am too exhausted and homesick today is the last day of August, go home I tell myself, move directly towards home so यहां पर कॉन सा होगा, the exhausted timetable did not appeal to the student, where do you keep the exhausted papers, the exhausted theory of relativity has many uses today Shwet fell exhausted after working non-stop for 18 exhausted का मकलब क्या है, यहां पर exhausted का मकलब है, यहां पर tired, I am too tired तो यहां पर कहा है Shwet fell exhausted after working non-stop for 8 years, so D is the correct answer, जल्दी देखेंगे 51% बच्चों ने correct answer दिये है अवरोजित, पुश्का, रिशिके, शामूता, आन्या भाई, पहला, the exhausted timetable did not appear to the student exhausted, बना बोगा, थकाने वाला, थकाने वाला timetable, पर यहां है कि person exhausted है, यहां person के exhausted होने की, थके हुए होने की बात कर रहे है, तो D is the correct answer आगे चलते हैं, अच्छा अब यह question मुझे बताएंगे, state any three adjectives that the author uses to describe Katmandu कौन से तीन adjectives use करता है author Katmandu कैसा था बेटा, फड़ा फट से बताएंगे मुझे, मैंने अभी आपको बताए थे, क्या क्या है यहां पर, which are the objectives vivid, mercenary, religious, कियास नहीं बेटा vivid, mercenary and religious बिल्कुल, शाबाश ठीक है, चलो भई, अब करते हैं, if I were you अगर मैं तुम होटा, तुम मैं होटा तो क्या होटा, चलो जल्दी ठीक है, यह हम समझेंगे if I were you, बहुती जदा एक smart person के बारे में यह chapter है यहां पर, यह chapter है जिराड के बारे में बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कook बेटा कितना time लगेगा, बेटा, दस तो बज़ेंगे अराम से, दस तो अराम से बहसें बेटा, 10, 10 पीम तक आपकी classes जो है आपकी class जो है वो चलने वाली है हमें chapters भी करने हैं मुझे तो बहुत ज़्याद मजा रहा है बिल्कुल बिल्कुल awesome chapter है महताब इसंग awesome chapter है ठीक है Gerard the protagonist Gerard क्या करता है देखो बैट the play opens with Gerard talking on the phone he was a man of medium hide and lived in a lonely cottage in the forest wilds of Essex बचाओ फटाफट से पहले मुझे बताओ ये chapter लिखा किसने who wrote this बेटा तेरा नाम इतना slang में लिखा इतना वो कर्सिव में लिखा हुए तुम्हारा नाम पड़ी नहीं पाई बेटा इसलिए में तुम्हारा नाम कैसे लूँ बोलो तनवी बेटा ma'am please listen yes tell me बेटा बोलो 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 Douglas James यहां पर उसका character sketch डिया हुआ है ठीक है physical appearance कैसे है उसके medium height है अकेला रहता है एक cottage में forest of Essex में वो उसने glasses पहने हुए थे चश्मा पहना हुआ था उसने launch suit पहना हुआ था और एक long coat जो है उसने पहना था after he put down the phone he started packing a traveling bag it appeared that he was going somewhere यह play है बेटा आपने देखा होगा this is a play ठीक है पूरा का पूरा यह एक play है तो play में जब curtain खुलता है तो हम लोग देखते हैं कि यह backpack कर रहा है यह phone पर बात कर रहा है यहां पर एक डिवान है टेबल एक chair है तो ऐसा लग रहा था कि वो एक bag जो है वो pack कर रहा था ऐसा लग रहा था कि वो कहीं जाने की तयारी कर रहा है when will we do the grammar grammar we will do tomorrow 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 okay the intruder entered the house while Gerard was busy in packing a man with a revolver in his hand quietly entered the house he looked similar to Gerard यह हम लोग देखते हैं Gerard busy था packing करने में उतने में एक आगमी आता है और उसके हाथ में क्या था उसके हाथ मता एक revolver वो धीरे धीरे उसके रूम में आता है और यहां पर यह बात notice करने वाले होती है कि वो Gerard से बहुत similar लग रहा था सारांच पिटा हलो हलो कैसे हो ठीके हां सारांच ठीके तो बहुत मिलता जुलता लग रहा था जिराज से, he was wearing a long coat उसने एक long coat पहना था उसने एक soft hat पहनी थी the intruder ordered Gerard to put his hands up and also asked him to answer some of the questions Gerard remains calm and talks to the intruder politely हम लोग यहां देखते हैं अपनी life में कभी भी हमने कोई ऐसा character नहीं देखा जो गन देखने के बाद भी ठीके गन देखने के बाद भी वो कैसा एकदम cool calm composed बड़ी ही Pulitely बड़ी ही शांती से वो जो है इस परसन से बात करता है intruder क्या होता है बच्छे पूछे बेटा intruder होता है घुस-पैठिया intruder होता है जो किसी की घर में जबर्दस्ती घुश जाता है तो यहां पर हम लोग देखते हैं कि जो कहानी का मुख्य पात्र है यह गुस पैटी है जबर्दस्ति उसके घर में गुस आया है और उसके हाथ में गन है फिर भी हमारा जो प्रोटागेनिस्ट है वह बड़ा कूल है बड़ा काम एकदम शान्त है एकदम उसको अभी मस्ती मज सब्सक्राइब वह वह से बहुत ही जादा ऐसली बात करता है कि मुझे थोड़ा अंकम फॉटैबल हो रहा है एसे मजदा में उससे बोलता है कि मुझें पूला जाकर शेर पर बैठ जाता है वह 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 उसे बोलता है इंटूडर की ओके you can sit on the chair और वो खुद दिवान पर बैच जाता है ये दिन स्टार्टे टूडर वांटे तो नो बेसिक इंफरमेशन लाइक फुल नेम टॉकिंग स्टाइल एक्सेक्टर बाउट जिराड वो जिराड से बहुत सारी intelligent questions पूशता है उसे पूशता तुम्हारा नाम क्या है मैंने सुना है कि तुम कभी भी वह कहते हैं त्रेट पीपल यू नेवर मीट ट्रेट पीपल यहां पर क्या होते हैं मैंने आपको शाइद पहले भी बताया था बेटा ट्रेट पीपल वो लोग होते हैं पहले के समाने में आज से वही 40-50 यह पहले क्या होता था कि आजकल तो आपको फोन पर लोग अप्रोच करते हैं यह समान ले लो हमसे वह समान ले लो पहले लेकिन आपके घर पर लोग आते थे समान बेशने के लिए हांची अब सोच भी नहीं सकते कपड़े वाला तो आपको बड़े सारे आड़ जा रहे होंगे तो पहले लोग घर पर आके अड़ करा करते थे लेकिन जो ये जराट था वो कभी भी ट्रेट पीपल से नहीं मिलता था जादा तर उनसे बातचीत नहीं करता था वो कहता है मेरे घर में सरफ कौन आता है हालो भारत बेटा वो क अब यहां इंट्रूडर अपना रियल प्लान बताता है वो कहता है कि भाई मैंने एक पुलीसमान को मार दिया है और मैंने जूल्री चोरी करी है ठीक है यह फॉर्दर इंफर्ण जराट अट प्लान तो किल हम एंटेक इस इडेंटिटी वांटे तो लिव पीसफुल केर फ् उसका प्लान क्या था मेरे नई प्लान के मुताबिक इसका नए प्लान ये था कि वो उसकी आइडेंटिटी ले लेगा ठीक है और वो उसकी तरह जिएगा विंसें चार्ल्ज राट वो बिटा अपने पिच्छर के क्योंकि ना अंदाज अपना-पना अंदाज अपना-पना वो कहते हैं कि मैं तुम्हें मार कर तुमारी आइडेंटिटी ले लूँगा तो वह बिल्कुल ऐसा ही उसका प्लान था कि भाई मैं तेरी तरह ही तो दिखता हूँ तो चल तू मर जाएगा और मैं तेरी जगा रहूंगा तो वैसे ही ऐसा परसन है जो किसे से जादा मिलता परसन है कई लोग होते हैं जिनका दिमाग बहुत तेज़ शलता है तो वैसा ही परसन जिराड है आफ्टर लिस्लिंग टू दा इंटूडर जिराड क्लेवरी मेड़ी मेड़ फॉल स्टूरिया इंफॉर्म दे इंटूडर दाटी इंसल्फ वाज़ क्रिमिनल यहां हम लोग बड़े रोबर हो तो क्या मैं बहुत शरीफ हो संडेइन स्कूल टीचर का मतलब होते है कि मैं बहुत कोई शरीफ आद मंने लग जाता है जिराड है मोड़े 501 पट रटाव यहां और फेहां तो तो ऑम duelलते है और फिरींडasm guessing फिर्फ देट यह सा हौne नहीं बहीं मैं भी शवाइब तूरन कर दिया यहां पर एक लाइन बोलता है आई सेड़ विद बुलिट्स इस रिडिट विद बुलिट्स मैंने जो है उसने मुझे कुछ कहा और मैंने गोली से जवाब दिया आई सेड़ बिद बुली चला दी तो यहाँ पर वो कहता है कि भाई मैं भी क्रिमिनल हूँ मैं भी तेरी तरह ही हूँ ठीक है तेरी तरह शरीफ नहीं हूँ मैं भी मैं भाग रहा हूँ चल तू भी मेरे साथ भाग जा पता है मैंने अपना एक आदमी खड़ा कर रखा है वो मुझे फोन करेगा तो हम यहाँ से निकल जाएंगे गिराज में मेरी काड़ी पाक्ट है वी विल गो टुगेदर हम तुनों चोई वो साथ में जाएंगे तो वो उसे कहता है कि देखिए मेरा बाग है इसमें फॉल्स मुस्टाइच इसमें नकली मूच है इसमें बहुत कुछ है और मैं भी पुलीस से भाग रहा संडे स्कूल टीचर का मतलिब क्या होता है जल्दी से बताएंगे बच्छे जल्दी बटाओ लख हैं जी हैं इसको मुष्ञा हम पू लख जा ऑन दो चलते जाएंगे कहाणि करते जाएंगे कितना मज़ा रहा है है बहुत जरूरी है हम लोग पढ़ भी रहे हैं हम लोग रिविजन भी साथ में करें हमें दुबारा पढ़ने की जुरूत ही नहीं पढ़ेगी ठिक है अजी चलो ओके तो क्या मत्रम है पार्ट टाइम टीचर टीचर इन चोर्च वेरी डिलिचरीस परसन वेरी ओनेस परसन य जदा ऑनेस्ट परसंट५े का मतलब क्या तुम्हें लगता है मैं बहुत उन्इस्ट हूँ मैं भाव जदा शरीफ हूँ नहीं मैं भी बहुँत जादा ऑनिस्ट नहीं हूँ फिटें परसंट बच्चों ने करेक्ट उन्सर दिये ज्याध़ cried icon a church teacher in a church sunday school teacher का मतलब यहां पर Sunday School teacher word उसने इसले यूज किया कि वो यहां कहने की कोशिश करा था कि तुम्हें क्या लगता है मैं बहुत शरीफ हूं ठीके वो क्या कह रहता है तुम्हें क्या लगता है कि मैं बहुत ज्यादा शरीफ हूं क्या ठीके तो दाट इस वोट इवाट इस तो 17 सु इस वेलीफ यहां पर इक न एक एस दरवाजा बनाओ हूं कि तो इस जो ए गिराज का दरवाजा है बाहर मेरी कार खड़ी है कि दोनों बैटेंगे दोनों बाई चोर चोर मसेरे भाई साथ में भागेंगे Intruder is sharp Intruder लेकिन विचारा फस जाता है While the intruder looked inside Gerard gave him a push and locked him in a cupboard The gun fell down from the intruder's hand Gerard picked the gun and called up the sergeant To raise an intruder Intruder जैसी अंदर देखता है सोचो यह दर्वाजा है दर्वाजा है अच्छा यहां मुई इमेज बनी हुई है तो यह किया है यह परसं जो है यह अंदर जाता है जैसी जांकता है अंदर के तरफ तो यह जराड उसे धका दे देता है और जब धका दे देता है तो उसके गन बहार गिर जाती है और वो उसे आच्छली में यह गराज नहीं था यह था पेटा symmetal cupboard यानि की cupboard का मतलब होता है अलमारी वो से actually एक अलमारी में बंद कर देता है गराज का धोका दे के अलमारी में बंद कर देता है तो जराड क्या है भहिया कितना smart person है गन उसके हाथ से गिर जाती है और जराड गन को उठाता है और फड़ा फड़ काल करता है किसको he called up the sergeant actually वो call up sergeant को नहीं करता he called up his friend वो अपने एक friend को call करता है उसे बोलता है sorry मैं लेट हो गया मुझे तुम्हें वो disguise outfits पहुंचाने थे ठीक है मुझे जो है disguise outfits पहुंचाने थे मैं नहीं पहुंचा पाया अच्छा sergeant नहीं काफे में वेटा होगा जाकर उसे बुला लाओ मेरे घर पे कोई आया है और मुझे अपने next play के लिए lines मिल गई यहाँ पर उसकी true identity reveal हो जाती है actually में Gerard जो है वो कौन था Gerard बेटा एक screen writer था एक play writer था और यह जो उसने नकली मुझे बगरा रखे थे वो अपने play के लिए रखे थे उससे यह समान कहीं पहुंचा आना था तो वो अपने दोस्त को कहता के भाई बड़ी बढ़िया कहानी मिल गई है next play में मैं यहीं करने वाला हूँ तो वो जो है एक next मलब की तरह वो की तरह एक पन दोक आज एक तीर से उसने दोन निशाने जो है वो लगा दिये अब question है ठीक है according to Gerard why did things go wrong with him अच्छा बच्चे एक याद रेखना मैंने आपको बताया यहाँ पे quick wickedness आपको क्या message मिलता है कि हमेशा quick wickedness दिखानी चाहिए हमें हर situation में क्या रहना चाहिए we should be calm हमें calm रहना चाहिए even in the bad situations कभी हमारी conditions favorable ना भी हो तो भी हमें cool and composed रहना चाहिए जैसे कि Gerard रहा और वो जीत गया ठीक है अब according to Gerard why did things go wrong with him because he said it with bullets he said it with bullets he said it with bullets क्योंकि उसने किसी को गोली मार दी थी उसने कहा कि मैंने किसी को गोली मार दी थी इसी लिए the phrase said it with bullets means said it with bullets का मतलब क्या होते है बिटा what does the word said it with bullets mean yes he also murdered a person said it with bullets का मतलब होता है to shoot someone say it with bullets अने कि to shoot someone to shoot someone या फिर to take a shot at someone to take a shot at someone किसी को गोली मार देना ठीक है गोली मार भेट जे में भेट जशुवर करता है ठीक है चलो भाई फड़ा पचसे find the word from the extract similar in meaning to the word रोज ठीक है यहां पर एक वर्ड चाप्टर में एक वर्ड यूज हुआ है जो सिननिम है रोज का रोग रोग का ठीक है तो रोग कौन होता है स्कूल टीचर ट्रेट्स पीपल क्रूक या पर सर्प्राइज जल्दी जल्दी बताएंगे बच्चे रोग का मतलब क्या होता है सारे अच्छे बच्चे चुआ है फ़र अब इससे आंसर करेंगे रोग का मतलब होता है बेटा क्रूक वैसे रोग का मतलब होता है गुंडा ठीक है जो गुंडा होता है जो नेगेटिव क्यारेक्टर होता है जो क्रूक होता है धूर्त इंसान होता है उसे रोग बोलते हैं 48% बच्चों ने करेक्ट आंसर दिया है क्रिएटिव आइडिया जपलीन दीपक ब्यूटीज पीडी दा एस वेरी गुड अब हम लोग करेंगे प्रोस का सप्लीमेंटरी रीडर मुमेंट्स के चाप्टर अब हम लोग करने वाले हैं बच्चों बिल्कुल मुमेंट्स के है यह भी हो चुका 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 है तुन तन तन माम यू लिख ला हां ओके डाउट प्लीज एक्स्प्लीन अगें क्या बेटा क्या एक्स्प्लीन करों मैं प्लीज प्रवाइड प्रक्टिस शीट इन तुबोरोस क्लास प्रक् वेटेज में आपको कल करवाऊंगी, सारी वेटेज बताऊंगी, कौन सा चाप्टर, मलब कौन सा सेक्षन का कितना वेटेज है, फ्रॉम विच कंट्री दो अथर वोज फ्रॉम, फ्रॉम, बैम, I work hard a lot, like I study 6-10 hours, but I still get low marks, because you have to make a strategy, बिटा, strategy बनाने पड़ेगी आपको, ठीक है, हाँ, next शलते हैं, the happy prince, happy happy prince के बारे में हम लोग फड़ा फट से बढ़ेंगे, बहुत simple सी, लेकिन बहुत ही प्यारी सी स्टोरी है, written by Oscar Wilde, it is about the statue of a prince, that was studded with gems and gold leaves, जिसके पास बहुत सारे gems, gems यानि की precious stones इसकी statue पर लगे हुए थे, और एक swallow, swallow bird जो की help करते हैं, needy people की, swallow होता है, swallow एक bird है, ठीक है, ये पक्षी है जो help करता है, अपना, जो happy prince है उनके लिए, ठीक है, तो Oscar Wilde नहीं ये जाप्तर लिखा है, तो सबसे पहले, the statue of happy prince, happy prince, a beautiful statue was installed on a tall column, pillar high above the city, हम लोग देखते हैं, कि happy prince का बहुत ही सुन्दर सा statue, एक tall column पर, pillar पर जो है वो था, city के अबव, जहां से, उन्हें city अच्छे तरीके से नजर आती थी, it was a statue of happy prince, वो happy prince का statue था, जो की covered था, thin layers of gold से, उसमें, और क्या-क्या था, there were two bright sapphires, उनके two bright sapphires थी, जो कि उनकी आँखे, बलब उनकी आँखों में, दो sapphires लगे हुए थी, और उनकी sword पर, एक bright ruby, उनकी sword की handle पर लगे हुए थी, तो ऐसा था, happy prince का statue, एक बार क्या होता है, one night a little swallow was going to Egypt arrived in the city, अब यहाँ पर हम लोग एक bird देखते हैं, जो की Egypt जा रहे थी, क्योंकि वो migration कर रहे थी, migration, migratory bird थी वो, ठीके, धी नहीं था, actually था, ठीके, migratory bird था, जो swallow bird था, वो जा रहा था, ठीके, Egypt, तो वो रास्ते में क्या करता है, वो city में आता है, वो बहुत ठता हुआ था, तो वो decide करता है, कि वो वहाँ पर night spend करेगा, in the feet of the statue, statue के feet पर जो है, वो night spend करेगा, वहीं पर वो सोचता है, मैं सो जाओंगा, यहां से बारिश से भी बच जाओंगा, और बड़ा मज़ा भी आएगा, ठीके, he was going to sleep, but got disturbed by a large drop of water that felt on his head, अच्छा, वो सो रहा था, वो निन्नी कर रहा था, पर निन्नी करते-करते, उसके उपर एक बड़ी से पानी की बून गिरते है, ठीके, वो कहता है, अर्या, अस्मान में तो एक भी cloud नहीं है, पर यह मेरे की निन्नी कैसे disturb हो गई, इतना सारा पानी मेरे उपर कैसे गिर गया, स्वालो बहुत ज़्यादा हिरान हो गया, फिर दूसरी ड्रॉप उसके उपर गिरी, फिर उसने सोचा मैं यहां से उड़ जाओंगा, पर तभी उसने देखा कि जब तीसरी ड्रॉप गिरी, तो वो कहां से गिर रही थी, वो प्रिंस की आँखों में से गिर रही थी, अच्छली में, दा हैपी प्रिंस वो रहा था, ठीक है, दा हैपी लाइफ उसने से पूछा, दर रीजन बहाइंड इस टियर्स की आपके आसूओं के पीछे रीजन के है, वाई यू क्राइंग, वाई यू क्राइंग, क्या रीजन है, यहाँ हैपी प्रिंस कहते हैं, कि आपको पता है, जब मैं जिन्दा था, तो मुझे मिजरी यानि दुख तकलीफों के बारे में कुछ नहीं पता था, मिजरी और सौरो जानि की दुख और तकलीफों के बारे में मुझे कोई आइडिया नहीं तो मैं बड़ा खुश रहता था, मैं इतना खुश रहता था कि मेरा नाम लोगों ने हापी प्रिंस रख दिया था, ठीक है, मेरे कॉटियर्स, मेरे जो मतलब वहां के लोग थे ना, मुझे हापी प्रिंस किराते थे, लेकिन हम मेरे मरने के बाद जो मेरा स्टाच्व इतनी हाइड पर लगा दिया है, त क्लास कब खतम होगी, बिटा, टेन पेम, एक लिस निनी ओपी, बिल्कुल निनी निनी कर रहे होते हैं, पर निनी करते करते हैं, उसकी आँख खुल जाती है, क्योंकि प्रिंस नोई-नोई कर रहा है, तो उसने रिक्वेस्ट किया स्वालो से, मैंसमेयर से, तो तो मैरे साथ रहों, ठीकै, और मेरा एसा करने में हमादम करो मेरी, ऑलोग कहते हैं, अब तो आपकी मदद करूंगा, ठीकै, मेरी स्वालो से कहा, कि बहाँ एक poor seamstress है, seamstress का मतलब क्या होता है बेटा, seamstress होती है, दर्जी, एक poor दर्जी होती है, बहुत ही गरीब सी दर्जी होती है, जो city में रहती हुए, she was embroidering flowers on a gown, वो flowers embroider कर रही थी, एक queen की loveliest maid of honor, Queen की जो सबसे प्यारी Maid of Honor होती है उसकी dress पर वो embroidery कर रही थी और उसके साथ में उसका बिमार बेटा लेटा हुआ था जो बहुत ज़दा बिमार था और वो oranges मांग रहा तो उसे बहुत प्यास लगे थी जब हमें बहुत प्यास लगते हैं जब हमें बुखार होता है तो we feel very thirsty तो उसे बूक लग रही थी प्यास लग रही थी तो उसने कहा मुझे oranges खाने So the prince requested the swallow to pick out the ruby तो prince ने request किया prince ने कहा कि देखो ये बिचारी बहुत बुड़ी है इसके बेटे को बुखार है तो तुम क्या करो मेरी एक ruby तोड़ो ठीके मेरा जो ruby है जो मेरी hilt पर मेरी sword पर लगाओ और जाकर उसे दे दो अब swallow bird बिल्कुल ऐसा ही करता है साथ ही साथ जब वहाँ जाता है तो वो boy के forehead पर अपने wings से fanning भी करता है ठीक है वो ऐसे punk फट पड़ाता है वो देखता है कि वो जो लड़का है वो जो विमार लड़का होता है वो ऐसे ऐसे कर रहा होता है उसे बढ़ी गर्मी लगरी तो उसे बहुत श्वेट आ रहा होता है तो swallow bird अपने पंको से उसे हवा भी करता है What to make the seemstress child relaxed seemstress का बच्चा रिलाक्स किसकी वज़ासे होता है Ruby happy print swallow या fanning by the swallow किस reason से seemstress का बच्चा रिलाक्स होता है फिर अफिच से बताएंगे बच्चे which is the correct answer swallow bird हम लोग यहां देखते है बहुत ही helping nature का था उसने नहीं सिर्फ रूबी दिया पर उसने साथ-साथ में उस लड़के को पंखा भी किया अपनी विंग्स की मदद से इट मीज आट वह से वेरी गुट बर्ड वह बहुत ही अच्छा बर्ड था ठीक है जैड आंसर दे यूट्यूब चार्ट टू पार्टिसिपेट तो क्या है भाई फैनिंग बाई दे स्वालो जो स्वालो के बढ़ जो स्वालो बर्ड है वो उसको फैन करती है ठीक है करता है तो 73% बच्चों ने करेक्ट आंसर दिया पुशकर प्रशंसा निदी इशू और अंजू चारसिया वेरी गुड हेल्पिंग दप्ले राइट आलवी नजर आ रहा होता है प्रिंग को श्वालय इजिप्ट जाना चाहता था अब ड्रिकसल का एक मधद कि वह ब्राइट जो है एक तो ठंडी थी बहुत ज़्यादा ठंडी थी उसके हाथ बहुत ज़्यादा काप रहे थे उसे बहुत भूक लगी थी विश्मेडिम फिंग जिसकी वज़े से वह बिहोश हो गया था प्रिंस ने स्वालो से कहा कि तुम मेरी एक आंख ठीक है उसकी आई किसकी बनी हुई थे सफाय को लगता है कि मेरी किसी एड्माइर नहीं फाइनली एन एड्माइर मेरी किसी चाहने वाले ने मुझे ये रूबी मना मुझे ये सफायर भेजा है और वह बहुत खुश हो जाता है पिर तीश्रा वो किसकी मदद करता है हेल्पिंग पूर मैस्टिक गर्ल यहां पर एक गरी हाँ धोकर तयार होता है वो प्रिंस के पास जाता है और कहता है ओके प्रिंस बाइबाए मैं जा रहा हूं लेकिन वो किता है एक रात और रुख जो तो थोड़े देर और ठेहर मेरे पक्षी ठीक है वो उसको बोलता है कि शॉलो देखो वहां पढ़ना एक लिटल मैस्टिक गर्ल है एक चोटी सी माचिस बेशने वाली लड़की है वो देखो वो किनारे पर खड़ी है वो रही है हर माच्टिक्स फॉलर इंद ड्री अन्वर और वो कहता है उसकी सारी माचिस की तीलियां गिर गई है ठीक है नाली में गिर गई है और वो जो है खराब हो गई है वो बहुत रो रही है क्योंकि उसे ऐसा लग रहा है कि अगर मैं घर गई तो मेरे पापा मुझे बहुत मारेंगे क्योंकि मैंने एक भी नहीं बेची अभी तो वह बहुत जोर-जोर से रो रही है विचारा है प्रिंस दिल का इतना अच्छा होता उसे वह रोता हुआ देखा र प्रिंस कम्क्रीटली ब्लाइंड एकदम अंधा हो जाता बिल्कुल अंधा हो जाता तो कहरें प्लीज नहीं मैं ऐसा नहीं कर सकता यूविल बिकम ब्लाइंड पर प्रिंस उसे फोर्स करता है दो स्वालो पुट्ड से फायर इंटु दे लिटल गर्ल्स हैं यहां पर हम लो वह स्वालो बर्ड को कहता है कि स्वालो बर्ड अभ तुम जा सकते हो पर स्वालो बर्ड नहीं कर नहीं स्वालो पर डिंस मैं तुम्में चोड़कर अब कहीं नहीं जाओंगा देखो कितनी अच्छी फ्रेंचिप है उनके स्वालो प्रिंस ने स्वालो से कहा to fly over a city and tell him what प्रिंस ने स्वालो से कहा कि तुम पूरे शहर में उड़के जाओ और मुझे बताओ क्या-क्या चल रहे है श्वालो ने प्रिंस को इंफॉर्म किया कि पूर जो है बहुत ही प्रिंस को बहुत सरी स्टोरीज बताई थी क्योंकि वह बहुत दूर दूर घूमने के लिए जादा था बट वो कहता है कि यहां जो मिजरेबल पिक्चर आप नेवर सीनिट एनिवे और पूर पीपला लीदिंग अ मिजरेबल लाइफ वह दो लड़कों के बारे में बताता है कि दो लड़के जो हैं वह एक ब्रिज के नीचे बैठी हो हैं दियार हगिंग इच आदर बिकॉस उन्हें इतनी जादा ठंड पी शॉलो ने बिल्खुल वैसे ही किया ठीक है प्रिंच ने कहा कि तुम लीफ बाई लीफ एक एक करके पती मेरी बॉडी से जो है वो ले जाओ गोल की और जाकर गरीब लोगों में बाट दो और सॉलो बिल्कुल ऐसे ही करता है स्वालो डाइब लेकिन स्वालो स्वालो क्यों जा रहा था स्वालो एजिप्ट इसले जा रहा था क्योंकि जिप में गर्मी होती है वो समाइग्रेटरी बर्ट वह माइग्रेशन उसको करना था यहां बहुत ठंड हो रहे थे अब इतना ज्यादा को वेदर हो जाता है कि अब उसे बर्ट टॉलरेट नहीं कर पाता पर्ट स्वालो ने प्रिंस को नहीं चुड़ा प्रिंस ने उसे रिक्वेस्ट किया कि स्वालो अब तुम जा सकते हो बड़ उसने कहा मैं आपको छोड़ कर नहीं जाओंगा उसे जल्दी रियालाइज होता है कि मैं मंडे वाला हूं तो वो प्रिंस को कहता है प्रिंस कहना जाता है उसे देखकर स्टाचू का जो लेडन हाथ है जो लेड का हाट मुस्के टुकड़े हो जाते हैं वो नीचे जमीन पर गिर जाता है वह तोट जाता है क्या है the happy prince answer swallow to do with the gold on his body question है कि swallow को उसने क्या कहा prince ने कि मेरी body के साथ क्या करो मेरी gold के साथ to take it off leave by leave and give it to the poor to take it off and keep it for himself to take it off and give it to the match girl to take it off and give it to the poor seem stress give the correct answer जल्दी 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 देते जाओ बच्छो answer पराफट से बताएंगे एक ही बार answer बिटा अपने लिखना है जो आपका first answer है that would be counted the next one would not be so the a a is the correct answer ठीक है leaf by leaf जाकर वो पूर पीपल को जो है वो देदो तो 98% बच्चों ने करेक्ट आंसर दिया निदी चौटरी जू प्रशांसा अक्षित counselors वो इसको देखते हैं happy prince के statue को वो कहते है अरे यह तो कितना अगली सा statue है कितना गंदा है कितना useless है और वो बिल्कुल भी beautiful नहीं है hence it was removed and sent to the melt उसमें कहा कि चलो इसे remove कर दो और इसे melt करने के लिए भेज़ दो लेकिन बच्चों इतनी हरानी के बात है कि उसका broken lead heart जो है वो melt नहीं हुआ तो उसको भी फैंग दिया गया garbage में along with the dead swallow वो कहते है कि आरे यह तो एक तो कितना जादा गंदा है और उपर से यहां पर a dead swallow bird भी पड़ा हुआ है तो यह जो dead swallow है और उसका heart है उसे garbage में फैंग बिया जाता है God sent one of his angels to bring him the two most precious things from the city the angel brought the leaden heart of the happy prince along with the dead swallow एक बार भगवान ने angel से कहा कि तुम उस city में जा और वहां कि दो most precious चीजे लेकर आओ और वो क्या लेकर आए वो लेकर आए dead swallow को और वो लेकर आए happy prince के leaden heart को God ने angel को praise किया उसने कहा कि swallow would always sing forever in my garden and the happy prince will praise him ठीक है इसके कहने का मदब क्या था कि जो swallow है वो मेरे heaven में रहेगी ठीक है और prince उसकी तारीफ करेगा यह नहीं prince will also stay in my heaven ठीक है वो heaven में ही रहेगा ठीक है कितनी मज़ेदार सी यह बिटा story है बहुत ही मज़ेदार है अच्छा चोलो मैं आपको यहाँ पर एक question पूछके हूँ which can come in your exam what is the irony, what is the irony behind the town councillors, councillors throwing, sorry removing the statue of happy prince ठीक है यहाँ पर एक बहुत बढ़ी irony है बेटा, irony समशन अ व्यांग यहाँ पर एक बहुत बढ़ी irony है town councillors कहते हैं कि भाई इसके statue को remove कर दो happy prince के इसके पीशे कि irony क्या है, क्या irony है बेटा, फड़वट से बताओ Angie, जल्दी बताओ, क्या irony होती है बिटा है आँ पर what is the irony the irony is because it was looking, नहीं, you are right see, okay the town councillors asked to remove the statue because it was because it was, it was too ugly, क्योंकि वो बहुत जदा बच्चूरस था but the irony was, the irony was that the happy prince, the happy prince statue became ugly because, क्या reason था, यहां पर बिटा हम statue किसका बनाते है आपको बता ना हम statue किसका बनाते है we make statue of very, you know, great people, we make statue of great people, okay and he had done a lot of greatness, he had done a lot of greatness, he became ugly because he gave all his gold he gave all his precious stones to help other people, so instead his statue should have been made but it was removed, उसका statue तो बनना चाहिए था, क्योंकि उसने तना महान काम करा था महान लोगों का statue बनाया जाता है, पर उसे यह statue को remove कर दिया गया that was the irony, यही बेटा जो है उसकी irony थी, okay, समझ में आया now, अब हम लोग story करेंगे, the last leaf, the last leaf is a story written by O. Henry O. Henry ने यह story लिखी थी, कब लिखी थी, 1907 में, the trimmed lap and other stories की collection में यह stories जो है, वो add हुई थी बेटा, ठीक है okay, the last leaf, बहुत मज़ेदार यह story है, ठीक है, बहुत simple सी है, ठीक है, बहुत simple सी है, इसकी story जो है, तो इसको हम लोग read out करेंगे तो यहाँ पर हम लोग दो लड़कियों से मिलते हैं, एक का ना हमें Sue, और दूसरी का ना हमें John से, दोनों की दोनों काने, अच्छा दिखेंगे, आपको बता है, यह story कब लिखी गई थी, यह story लिखी गई थी, मैंने जब अपने बच्चों को बढ़ाया तो मैंने बताया है इता, जब जाएने पींटर्स को बहुत ज़्यंदा प्रेज मिलता था, पेंटिंग एरा जो है, वो आ गया था, इदब से, तो बहुत सारे पेंटर्स से ने लगी तो जो बहुत सारे पेंटर्स थे जो धो बूλη कमने लगे थे, उनके पासं जाधा पाम नहीं होता था, हम लोग देखते हैं कि जिसे यह सू और जॉनसी का चारेक्टर भी है यह ऐसे टाइम पर दिखाया है हाला कि आपके बुक में नहीं लिखा है पर यह थोड़ा से इडिशनल इंफरमेशन है कि सू और जॉनसी जो है वो ऐसे एरा से बिलॉंग करते हैं जब उस टाइम पर पें से थे उसके फ़र्ड स्टोरी में पुराने से घर में जॉनसी जो है शी फिल इले नॉवेंबर वो नॉवेंबर में बिमार पढ़ गए और उसे क्या होगे तो बिटा नीमोनिया नीमोनिया जिसका पी सालन्स होता है अपनी इलनिस में जॉनसी जो है अपने बैट पर लीट रहेती थी without moving और वो हमेशा खिर्की के बाहर देखती रहती थी जॉंसी के परेशान रहती थी और वो doktor को बुलाती एं ठीक है टॉक्टर को बुलाती है क्योंकि यहमेशा खिर्की के बाहर देखती रहती थी कुछ भी नहीं करती थी और शुक्र, della檔ट यम्रॉज आता तो लिफ वो कहते हैं आपको पता है जॉन्सी क्यों नहीं ठीक हो रही है वो कहते हैं कि हम जितने बज़ी दमाईयां खाते रहे हम ठीक नहीं हो सकते हैं अगर हमारे अंदर जीने की इच्छा नहीं है उसके अंदर जीने की इच्छा ही नहीं बचे थी वो कहते थे इसलिए ओप और विलिगनेस के जो है वजह से क्योंकि उसके इंदर नहीं है तो उसे कोई भी मेडिसन क्यूर नहीं कर सकती है तर यह ऐख सवम्हारा पार चाहले प्योंकor खेण से था वन्यासरिय recently जोंख अधे और क यह आगलना यह से यहांनि वह कस्धिए पर विल्कुल में इससके नहीं है उसकेalls ओद दू इनो जांजी सो डेकर आती है ठेकी भूसे बारारल दॉन कर से किए विकुज शी डिदेन्ट वांट टो लीवर एलोग ठीक कैसा कारेक्टर है आपको पता है इस चाफ्टर में सू का कारेक्टर बहुत इंपॉटन थे इसे हम लोग अच्छे सा नोटस करेंगे सू एक बहुत ही डोटिंग फ्रेंड है ठीक है वाट काइंड फ्रेंड स सू, सू is a very doting friend doting यानि कि बहुत ही helpful जो बहुत ही ध्यान रखती है बहुत ध्यान रखती है वो कहते है मैं जॉन्जी को मैं अकेला नहीं शोड़ूंगी ठीक है मैं तुम्हारे साथ रहूंगी जॉन्जी स्ट्रेंज बिलिए वन दे सू नोटिस अट जॉन्जी वोस लु देख रही है और वो उल्टी काउंटिंग कर यह सब्सक्राइब होती है 15, 14, 13, 12, 11 ऐसे करते करते है वो अपने मन में विस्पर करते हूंगे काउंट कर रही थी, उल्टी काउंटिंग जो है वो करे थी, सू सू बाद जॉन्जी वोस लुकिंग, सू ने देखा कि वो एक प पर कि यह मनं जड़ रहे थे क्योंकि वो अउटम सीसन था अपाज अपूंप सीसन था और था सब्सक्राइब कर district पर सब्सक्राइब आूसमें早 John Zee believes she would die when the last of the leaf of the creeper will fall. John Zee बहुत जदा हरान होती है इस बात को सुनके, Sue बहुत जदा हरान होती है इस बात को सुनके, कि John Zee कैसा मानना था? कि जब last leaf गिरेगे, तो मैं भी गिर जाओंगे. यानि कि I will die. Somehow, somehow, she had connected, she had connected her fate, her fate with that of the leaves. उसने किसी तरीके से, पता नहीं कैसे, उसने अपनी किस्मत को उन पत्तों से कनेक्ट कर दिया था, कि अगर पत्ते गिरे, तो मैं भी मर जाओंगी. Okay, Sue disregarded John Zee's belief. She told John Zee to think positively and also requested her not to look at the ivy creeper. Sue ने disregard किरा, Sue ने कहा, John Zee, are you mad? What are you talking about? तुम इती crazy crazy बाते क्यों करे हो? भाई, यह बिल्कुल गलत बात है, तुम्हें ऐसा नहीं करना चाहिए. और please positively सोचो, और बाहर ivy creeper की तरफ मत देखो, this is my request to you. वो से request करते हैं, कि देखो, Sue मैं अभी जा रही हूं नीचे, John Zee मैं अभी नीचे जा रही हूं, क्योंकि मुझे Old Berman की फोटो बनानी है, लेकिन तुम मुझे promise करो कि तुम खिटकी के बाहर मत देखना. ठीके? The Old Berman. अब यहाँ पर, यहाँ पर स्चोरी का third character reveal होता है. ठीके? स्चोरी का third character है, यह जिसका नाम है The Old Berman. Sue had to be an old miner, so she called Old Berman to be her model. Sue को एक old miner की फोटो बनानी थी. Miner होता है, जो माइन में काम करते हैं, और वो इस बुड़े की फोटो उसमें बनानी थी, तो उसमें उसको बुला लिया कि तुम मेरे model बनो, मैं तुम्हारी फोटो बनाऊंगी. Berman कान था, बेटा? Berman जो है, 60 ओर old था, 60 साल का एक person चाह, जो उन्हीं के building के ground floor में रहता था, वो एक successful artist नहीं था, उसका life में एक dream था, कि I have to make a masterpiece, but he was not successful in doing so. Masterpiece का मतलब क्या होता है? Masterpiece यानि कि every artist in his life, he wants to make a masterpiece. हर एक person अपनी life में एक masterpiece बनाना चाहता है, बढ़िया, जो है ना, painting, best cheese बनाना चाहता है, कि मरने से पहले मैं एक बढ़िया चीज बनाऊंगा, जिसके लिए मुझे याद किया जाएगा, but he was not successful in doing so. Sue जो है बड़ी ज़धा पहिशान थी, so she let her heart before Burman. वो बढ़ी ज़धा पहिशान थी, तो उसमें Burman को सारी बाते बताए कि कैसे जॉन्सी बुद्धों जैसी बाते करी है, कि जब last leaf गिर जाएगा, तो वो भी मर जाएगी. Sue इन Burman जो है जॉन्सी की रूम में गए और उन्हें ने देखा कि अब सिरफ last leaf बचा है उस creeper पे. ठीक है, creeper पे बड़ा, last leaf जो है वो बचा था. The leaf does not fall, लेकिन leaf नहीं गिरता. Next morning, जॉन्सी ने देखा कि last leaf जो है, अभी भी लटका हुआ है आईवी creeper से. बड़ी तेज तेज से सुफान चल रहा था, तो उसे पक्का लगा था कि चलो last leaf गिर जाएगा, अब मैं बढ़ने के लिए ready हो, now I am going to die. But वो देखती है कि वो leaf एक्दम green और healthy था. Looking at the leaf, जॉन्सी रियलाईज हर मिस्टेक. Leaf को देखने के बाद, जॉन्सी को अपनी mistake रियलाईज होती है, कि मैं कितनी difficult रही हूँ. वो सू को बुलाती है, वो से apologize करती है, वो से sorry बोलती है, वो से कहती है कि please, मुझे कुछ soup दो, I want to have soup. जब कोई person better feel करता है, पहले जब इंसान की तब है ठीक नहीं होती है, तो they don't want to have anything, वो कुछ खाना नहीं चाहते. But वो अब सू से soup मांगती है, वो soup पीती है. बाद में डॉक्टर आता है, और डॉक्टर भी उसे कहता है that you are now better, तुम अब बेटर हो. लेकिन वो उने एक bad news देते हैं कि बर्मन को निमोनिया हो गया है. और मुझे ऐसा लगता है कि बर्मन जो है वो नहीं बच्चे का. अब old बर्मन के साथ क्या होता है? Next morning, सूने जॉन्जी को inform करा कि बर्मन had died. बर्मन मर गया था निमोनिया के वज़़ा से, सिर्फ वो दो दिन से बिमार था, लेकिन वहीं उसके एच जाधा थे, 60 years का था, तो उसकी डेफ निमोनिया के वज़़़ से हो जाती है. जो जानिटर था, जो पर्सन, जानिटर का उन होता है बेटा, उसने कहा, बर्मन ने, आक्चली, जो लास लीफ थी, वो एक्चली में एक पेंटेड लीफ थी, तो बर्मन ने मरने से पहले क्या किया, उस टॉमी नाइट में जब इतनी ज़दा बारिश हो रही थी, उस रियल लीफ को, जो है, वो आक्चली में गिर गई थी, और बर्मन ने उस मास्टरपीस को पेंट किया, और उसने अपनी लाइफ को साक्रिफाइस कर दिया, आक्चली में क्या होँआ था, कि इतनी तुफान में, इस बारिश में, वो गया, और उसने एक पेंटिंग, जो उसने लीफ बनाया हुआ था, उस लीफ को जाकर वो वहाँ पर टांग आता है, तो मनने से पहले, उसने एक मास्टरपीस बना दिया, वो मास्टरपीस इतना जदा मास्टरपीस था, कि वो एकदम रियल लग रहा था, दाट लीफ बस लुकिंग वेरी रियल, अच्छे ये कौंसी स्टोरी है, बॉलिवूड मुवी भी भी बनी है बेटा इसके नाम पर, इस चाप्टर के स्टोरी पर एक मुवी भी है, लुटेरा, पता नहीं बच्चों आप लोग देखे भी होगे, प्राइब भी बच्चाया, यहां पर, शॉर्ट आंसर क्वेशं सेविटा, ने पर चैनल के स्टोरी आप होता है, तो वो क्या कहता है, व्तिस ने खना है, लाटर का मतलब होता है, लाटर का मतलब होता है, सीरी बिटा pneumonia का P क्यों silent होता है क्योंकि बेटा English के जादतर वर्ड जो है न उनका origin ग्रीक है । ठीक है pneumonia का P silent होता है और भी बहुत सरे से वर्ड होती है जिनमें P silent होता है P silent होता है क्योंकि उनका Greek origin होता है Greek को जाता था लेकिन इंग्लिश में जब ने उसे अड़ाप्ट किया तो पी को हटा दिया गया क्योंकि इंग्लिश की प्राणंसियेशन वैसे निया है ग्रीक वर्ट की प्रांंसियेशन तो डिफरेंट होती थी ते कि बहुत समझ में आया चलो अब पड़ावट से बता हो और गपॉष एट फ्लीश और जांसिये प्रांद एट एप्टिव उस पोड़ा ऑओवस्ट एपलश ऑंप्र साओंसया ना टीक है वट्सक्रिफियस एड बस्ट इसलाइट ने विख्राई पर से बहुता इए व परूंसया थे निख यान रम निथा आने न आज लिए बमन his life he became wet okay he was wet and he caught pneumonia and he died ticket how did Berman die Berman case a man you can write the whole story कि Berman कैसे मरा था तो के long answer questions मुझसे बच्चे बुड़े थे कि value-based questions को कैसे answer करना है तो मैं आपको बता देती हूं Berman sacrifices life for someone he did not know it was a supreme sacrifices a selfless service तो कैसे करोगे आप इसको आपनी के line लिखनी है that Berman indeed आप लोग जब answer लिखो कि कैसे लिखो कि Berman indeed sacrifices life for someone he did not know it was indeed a supreme sacrifice a selfless service as as he did not even know John Zee property वो John Zee को अच्छे तरीके से जानता भी नहीं था ठीके अच्छे से उसे जानता भी नहीं था still he sacrifices life for John Zee because he wanted to save her life he thought that John Zee is too young to die okay he thought that if she will look at the green and healthy leaf she will you know her life she will bring her hope back to life you know उसकी जो ओप है वो आपे सा जाएंगे और भी आपे सा जाएंगे ठीके this is the moral ये जो है moral है a friend in need is a friend indeed do you think the story the last leaf supports the statement yes indeed it's it a friend in life is a friend indeed a friend in need is a friend indeed so is the apt example of that but a sue is the greatest example of that beta what is the story the story of the store the message of the story is selfless love message a bit of selfless selflessness selflessness हम यहाँ देखते हैं सूब वोस अलसों सेटेसे को देखते हैं सूब हम यहाँ से सीखते हैं friend in need is a friend indeed सूब की life बचाते हैं सूब इसका इतना जदा घ्यान रखते हैं and selflessness दिखाता हैं यहां पर बहुत सारे messages मिलते हैं हम यहां जांजी से भी message मिलता है that we should have a positive outlook towards life she did not have a positive outlook towards life जिसके वज़े से बर्मन मर गया ठीक है जिसकी वज़े से बर्मन की death होगे समझ में आया चलो अम next करते हैं यहां पर break बाद में लेंगे चलो अभी एक poem कर लेते हैं ठीक है एक chapter कर लेते पर उसके बाद ब्रेक लेंगे ठीक है तो यहां पर our house is not a home ठीक है अज़ा चलो एक काम करते हैं बड़ी देर होगी हमने एक नया word नहीं सीखा तो हम एक नया word जो है वो सीख लेते हैं वो मेरा मिस हो गया था बड़ाई मजा आएगा उस word को सीखने में हमको कहां गया कहां गया कहां गया कहां गया आजा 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 यह रहा नहीं यह रहा हां इंटेंपरेंस इंटेंपरेंस क्या होता है इंटेंपरेंस का मतलब होत है lack of moderation over indulgence or over consumption lack of moderation ठीक है uncontrolled behavior ठीक है uncontrolled behavior ठीक है uncontrolled behavior ठीक है excessiveness excessiveness excess में कोई बीचीज excess in all things means intemperance जब हम excess में कोई चीज करते हैं तो मोलते हैं इंटेंपरेंस यानि कि वह बहुत इंटेंपरेंस थी उसके इंदर she used to drink a lot she was intemperate ठीक है उसके इंदर बहुत जदा word सिखाऊंगी जो आप बाकी अपने friends को भी सिखा सकते हो अब यहां पर हम लोग उससे पहले इस chapter को complete करेंगे जुसका नाम है a house is not a home ठीक है a house is not a home ठीक है बहुत ही प्यारा सा यह chapter है जो कि लिखा है जान गोडियोसो ने ठीक है बई जान गोडियोसो ने इस चाप्टर को जो है वो लिखा है highlights a thin difference between a house and a home एक मकान और घर में क्या फर्क है वो इस chapter में हम लोग जो है वो देखते हैं मकान और घर में क्या difference होता है ठीक है मकान होता है एक building ठीक है जहां लोग रहते हैं लेकिन house होता है घर होता है वो घर जहां लोग बड़े प्यार से रहते हैं ठीक है प्यार से रहते हैं ठीक है तो यह जो है हम लोग कहते हैं आगे authors new life and the challenges author जो है अपने नई स्कूल में जाता है और बहुत सारी challenges face करता है the story is based on the life of Zan Godi Osu Zan Godi Osu की life पर यह story based है वो mention करता है कि उसके life में बहुत सारे challenges आते हैं क्योंकि वो एक teenager था teenager आप लोग समझते हैं जैसे आप लोग भी teenage में हो 13, 14, 15, 16 इन इस age में हम लोग बहुत सारी चीजों को लेके insecure और फील करते हैं बहुत तरीकी की insecurities होते हैं बहुत तरीकी की problems होते हैं हमारी life में यहां पर वो कहता है क्योंकि जब वह teenager था तो उसने अपना school बदल लिया और school बदलने के बाद वो एकदम नई environment में चला गया जिसके वज़े से क्या हुआ वो क्या करता है वो बिलकुल जो है ना परिशान हो जाता है उसे लगता है उसके कोई भी नए जो है ना फ्रेंज नहीं बनते हैं तो यहां पर हमें जान गोडियो सो अपनी लाइफ के बारे बताता है कि जब मैं टीनेज था तब मैंने अपना school चेंज करा आप लोगो ने भी कभी अपना school चेंज किया होगा तो आपको बता है कि हमें बहुत सारे challenges face करते हैं हमारे teachers हो जाते हैं हमारे friends हो जाते हैं हम अपने पुराने friends को हमेशा याद करते रहते हैं तो वैसा ही हम लोग यहां जान घोडियो सो के साथ भी देखते हैं उसे अपने नए स्कूल में बहुत lonely feel होता था बहुत isolated feel होता था और वो अपने teachers और अपने friends को बहुत ज़्यादा मिस्स करता था तो वो बार-बार-बार-बार अपने friends से मिलने के लिए जाता था उसके teachers उसे बार-बार बोलते थे homework कर रहा था तो वहाँ पर dining table पर बैठे बैठे वह अपना homework कर रहा था बहुती सर्दी का दिन था ठीक है एक बहुत ज़्यादा cold day था और उसकी cat जो है वो उसके papers के उपर बैठी थी and she was occasionally purring वो पर कर रही थी पर का मलब होता है cat जो है अपने पेट से आवाज निकालते रहते हैं इसे हिलती रहते हैं तो cat ऐसे पर कर रही होती है और उसकी mother जो है वो fire को स्टोक कर रहे थी in order to keep the house warm and cozy जो mother थी वो warm और cozy रखने के लिए अब देखो हम लोग यहां देखते हैं कि बहुत ही जादा जो है ना ठंडा जो है वहाँ पर होता है बहुत ज़दा थांड होती है तो वहाँ पर आग जो है हमेशा जलाकर रखनी परते तो mother जो है वो ऐसे फायर स्टोक कर रही थी लेकिन तभी क्या होता है तभी अचानक से जो है यहां पर author notice करता है smoke coming in through the seams of the ceiling तभी वो notice करता है कि ceiling में से छट पर से छट की जो seams होती है उसमें से धुआ बहार निकल रहा है और जल्दी ही entire room पुरा का पुरा घर जो है smoke से भर गया था and they rushed out of the house and saw the roof engulfed in huge flames वो वड़ावट से घर से बाहर निकल जाते हैं और वो देखते हैं कि जो रूफ है वो आग की लपटों में जो है वो फज गई थी ठीक है ओके तो यहां पर क्या होता है उसके बाद narrator बहुत जदा पानिक श्रिकन हो जाता है obviously उसकी घर में आग लग ज कोग्ड थे जब वो अपने नेबर्स के पास जाता है और फायर ब्रिगिट को कॉल करता है मीनवाइल जो उसके मदर होती है वो भी जलते होए घर में चली जाते हैं यहां लोग बहुत जदा इंपोर्टन शीज देखते हैं कि मदर रियोलाइस करते हैं घर में कुछ इंपो तस् Transportation कीघमें जाती है और Heroically इन सब चीजों को रिस्क्यू करते है ठीके कैसे करती है Heroically रिस्क्यू करते है यानी बचाथी है इंच सब चीजों को दो और बहुत जदा डर जाता है जब वो देखता है कि उसके मदर ने रिस्क लिया है और वो रिस्क लेके जो है वो अंदर गई है वो भी रोने लगता है and he also starts you know following his mother वो लगता है कि मैं भी अपनी ममा को जाकर बचाऊंगा तब ही वो रिलाइस करता है कि पीछे से एक वो आया है क्या केते हैं और वो बचाते हैं उसकी मदर को भी उसकी मदर ने कुछ स्मोक इनहेल कर लिया था जिसके विज़से वो भी होश हो गई थी उन्होंने उसके आस्पर्स ब्लैंकेट्स राप किये सदनली ओधर को याद आया कि उसके पैट-कैट मिसिंग थी अभी यह सब चल रहा है लेकिन ओधर एकदम से रिलाइस करता है कि उसके पैट-कैट मिस से थी ठीके जब वो बिल्ली थी तो उसने उसे रिस्क्यों किया था और वो क्याट जो है न सुबह सुबह उसकी पॉकिट में आकर बैच जाती थी उसे बहुत ज़्यादा प्यार करती थी तो यह सार्च रमेंब्रिंग लोग वैसे भी बिठा देखो अपने क्या केते ना क इपने पैट से बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं तो वैसे ही यहाँ पर वो देखता है कि यह सब चीजें जो है वो हो रहे हैं उसके बात क्या होता है दो ऑथर्स हाउस वोजन डेब्री जब पूरा का पूरा घर जल जाता है तो ऑथर का घर डेब्री एकदम मलबा बन ज जाता है सब चीजें तोट फूट जाती है फायर फाइटर्स को फाइब आर लगते हैं फायर को कॉंप्लीटली पूट आफ करने में जांग जो है उसके मदर जो से कार में बैठे होते हैं वो बहुत जादा रो रहे होते हैं और उसके पाल वो उनके grand parents की घर में जाते हैं fire प्रिकेटर उनको कहते हैं कि you should not go to your house अभी भी आपका घर safe नहीं है आपको अपने घर में नहीं जाना शेये और वो अपने grand parents की घर से ले जाते हैं he went to school wearing the same clothes he wore the previous day वो स्कूल जाता है और उसने वही कपड़े पहने होते हैं जो उसने अपने previous day वे पैठे थे वो अपनी ममा से डिसकास करते हैं कि ममा I should not go to school पर ममा उसे जबरदसी school भेज रहती हैं he borrowed shoes from his aunt ठीक है उसने shoes भी borrow किये थे उसे अपने tennis shoes tennis shoes उसे borrow करने पड़े थे अपनी aunt से उसके पास कोई भी homework नहीं था उसके पास no homework no backpack और उसने अपने वही पुराने कपड़े पहने होते हैं तो वो बहुत ज़्यादा embarrassed feel करता है वो कहता है मैं पहली स्कूल में खुश नहीं था और अब उसे और भी ज़्यादा embarrassment होते हैं कि वह बहुत अजीब जो है वो लग रहा था ठीक है वह बहुत ज़्यादा upset था उसे बहुत ज़्यादा insecure लग रहा था क्योंकि उसकी condition बहुत ज़्यादा खराब थी एक moment के लिए उसे लगा कि मेरे साथ बहुत ज़्यादा huge loss हुआ है वो अपने old school को miss करने लगा teachers को friends को अपने पुराने घर को और अपनी pet cat को वो कि तरह मतलब इतरह से वो कुछन से जो टूटे कोई सपना जग सुना सुना लागे something like that happened with him all his you know you know hopes you know they had a crash landing सारे crash land कर जाते उसके जितने भी hopes उसकी life की जितनी भी aspirations होती है जो भी उमीदे होती है उसकी life की सब खतम हो जाती है उससे लगता मेरी life में है क्या मेरी life में कुछ में नहीं बचा मेरा पुराना घर मेरे friends मेरी मतलब सब चीजें जो है मुझसे दूर शली गहीं है और सबसे ज़्यादा important वो अपनी pet cat को भी याद करने लगता है उसके बाद अब उसके बाद school के बाद एक बाद जो है अपने school arts के बाद वो अपने old house में जाता है वो बहुत ज़्यादा शॉक्ट हो जाता है क्योंकि वहां बहुत ज़्यादा havoc create हुआ था fire ने सब चीजें जो है वो डिस्ट्रॉई कर देती हाँ बोलो अधित्या पेटा क्या question है आपका चल जल्दी बिताओ हां जी doubt चेक कर लेती हूं ठीक है ओकी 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 डाउट चेक कर लेती हूं मैं बिता मैम is happy prince real or fiction बिता fiction है हां ठीक है strategy उदनी चाहिए हां बताओ बिता हां मैं रूख गई हूं जल्दी बिताओ अधित्या यार कोई तो बोलो क्या बोलना है तो बात नहीं कर सकते क्या बाते तो आप लोग करी रहे हूं थेले मुझे बिताओ हां जी अधित्या क्या डाउट है बिता आपको फड़ा फट से कोई डाउट है तो पूछ लो आम वेटिंग फॉर यू ये येस अधित्या मैंने बता आतो दिया हाँ अधित्या हाँ वहीं है मॉर्ल अधियो पेटा लास्टीव का मॉरल ये ही है ऐस सेल्फलेस्णेस तीक है और वी शुद ऑल्वेस हेड़ llp पीछ आदर, we should be a good friend, ठीक है, we should always think positively, ओके, हमें हमेशा positively सोचना चाहिए, havoc, fiction का मतलब होता है, पीटा, चो हम सोचते है, fact होता है, जो real होता है, और fiction होता है, जो man-gharan होता है, ठीक है, man-gharan, havoc का मतलब होता है, बरबाद, havoc का मतलब होता है, बरबाद, ठीक है, बरबादी, ठीक है, destruction, havoc means, destruction, कितने destruction उनके आख की वज़े से जो ही है, हाँ बिटा, doubt, हाँ बोलो, बिटा, हाँ जी, I love you, mama जी, mind-might, बिटा, this is the kind of a mind map only, mind map की तरह ही है, इनने mind map की तरह आप रोग यूज़ कर सकते हो, ये actually chapter ना थोड़ा ज़्यादा detailed, देखो, मैंने जितने भी chapters से, वो मैंने point-wise लिये थे, पर ये chapter ना थोड़ा, ज़्यादा detailed है, तो मैंने इसको हलका सा detailed form में लिया है, ठीक है, आचा, ठीक है, तो बहुत ज़्यादा destruction हुई थी, he saw whatever hadn't burnt was damaged by the water, उसने देखा, जो चीज़े जली नहीं थी, वो पानी और chemical से destroy हो गई थी, firefighters ने, जो कि use किया था, उसके बाद उसने सब कुछ खो दिया था, except जो documents और photos और उसके personal items, जो उसकी मा ने heroically बचाए थी, जलते हुए घर से ममा क्या बाहर लेकर आई थी, heroically, a metal box full of important documents, some pictures of the author's father, both A and B, आफिजी, none of the above, हार, Rose, who is the Rose? जल्दी जल्दी बिताएंगे बिता, answer, correct answer, जो है देंगे, जल्दी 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 ही, जाते हैं कि जो fire की news थी, वो कहते है न, कि जो bad news है, it spreads like wild fire, ठीक है, bad news spreads like wild fire, तो जो news थी fire की, वो उसके नए school तक भी पहुंच गई थी, everyone was grief-stricken, सब लोग उसके loss पर grief-stricken हो जाते हैं, यानि दुख मनाते हैं, शोक मनाते हैं, वो उसकी help करते हैं, notebooks provide करते हैं, clothes, school supplies etc. उसे provide करते हैं, author's heart was touched after he is seeing the corner of concern of the people, वो अपने नए स्कूल में क्या notice करते हैं, कि एक दिन सुभा सुभा जब वो अपनी gym class के लिए ready हो रहा होता है, तो उसको सब लोग ना locker room में gym की तरफ shove करते हैं, धक्का देते हैं, तो उससे लग करता है, जिम रूम में तो वो क्या देखता है, वहाँ पर there was a table, जहाँ पर notebooks थी, clothes थी, supplies थे and he said that it was like Christmas, यहाँ पर वो एक लाइन यूज करता है, it was like Christmas की यह तो बिलकुल Christmas की तरह था, वो बहुत ज़्यादा खुश होता है, उसके पास आकर बहुत सारे बच्चे खुद को introduce करते हैं, ठीक है, बहुत सारे बच्चे उसे अपने घर में बुलाते हैं, he was overcome by emotion, people जो जिन्हों ने उससे कभी नहीं बात की थी, वो उसको approach करते हैं और उसे help करते हैं, उसने बड़े सारे नए friends भी बना लिये थे and he was very happy and he was relieved कि मैं जो है वो अकेला नहीं हूँ, जो वो जाते हैं तो उसका घर नया construct हो रहा होता है, but he was not alone this time, उसके दो-तिन friends भी उसके साथ होते हैं, हलो दिव्यांच, अब month later, एक month के बाद, जो अपने old house में जाता है, जो construct हो रहा था, जो reconstruct हो रहा था, और वहाँ वो देखता है कि वो फिर से rebuilt हो रहा था, और उसके नए friends भी साथ में होते हैं, suddenly a woman approached him and brought a cat along with her, तब ही एक औरत आती है, वो अपने साथ ए cat को लेकर आती है, author बहुत ही overjoyed हो जाता है, अपने pet को देकर, वो gratitude से भर जाता है, वो thankful हो जाता है, बहुत जाता है, वो lady को थांक करता है, वो lady उसे बताती है कि शायर जब आग लगी थी तो बिल्ली बहुत जाता दर गई थी और वो भाग जाती है, उसके कॉलर पर नंबर भी लिखा हुआ था, बट फोन लाइन सो डिस्ट्रॉइ हो गई थी fire में, तो वो कि तो मैंने आपको बहुत जाता करने की कोशिश करी, और यहां पर हम लोग देखते कि author ने बिल्ली को कर रहे थे, friends जो है, मजा ऐसे कर रहे थे, the author recollected that it was indeed a great day of his life, author ने याद किया कि वो वाकई में उसकी जिंदगी का बहुत अच्छा दिन था, वो बहुत खुश था, हर चीज के लिए, ठीक है, उस दिन वो थैंक्फुल होता है, his life, his friends and the kindness of the lady who brought the cat to him, वो सभी के लिए बहु उसका काम होने लगता है, diminish होने लगता है, it took a fire, it took a fire for me to understand, वो कहता है, it took a fire for me to understand, मुझे एक आग लगती है, अपनी life में चीजों का समझने के लिए, अपनी life को track में लाने के लिए, वो ये भी बोलता है, my cat was back, my cat was back and so was I, मेरी cat वापस आगे थी और मैं भी वापस आगया था, क्योंकि ये कहता है कि मैं भी कहीं खो गया था, मैं भी दुख में कहीं खो गया था, लेकिन मेरी बिल्ली वापस आगे थी और मैं भी वापस आगया था, हलो शिवा, हलो बिटा, चलो, on which age group challengers does the story a house is not a home reflect, कान सी age group की या बात हो, ये childhood, teenage, youthful, या फिर old age, कान सी age group की य बात हो ये बिटा, childhood, teenage, youth, या फिर old age, एक जो age group की यहां पर बात की गई उसमें बहुत जादा challenges होते हैं, specially change, ठीक है, क्योंकि इस age में बहुत जादा changes भी हो रहे होते हैं, physical changes भी हो रहे होते हैं, हमारी body में भी changes हो रहे होते हैं, emotional changes हो रहे होते हैं, तो teenage is the correct answer, 86% बच्च ने भी, very good, 101 students ने correct answer दिया है, अब यह questions discuss कर लेते हैं, why did the author feel isolated in a new school, अपने new school में author isolated क्यों feel करता है, hello Mohit, इसलिए isolated feel करता है, because he was new to his school, because he had no friends, उसके कोई भी friends नहीं थे, it was twice as big, उसका नया school twice as big, उसके पुराने स्कूल से होता है, तो उसे बहुत अजीब लग रहा होता है, how did the author feel when he went to his new school after the fire accident, he feels like a zombie, he starts comparing himself with a zombie, he says that I was thinking that I was moving there like a zombie, मैं बिल्कुल जॉंबी की तरह feel करा था, वो कहता है, he was feeling like a geek, he was thinking that was I destined to be a geek throughout my life, geek का मतलब है यहां पर strange, hello Kuldeep बेटा, उसे ऐसा लग र strange, क्या मैं अजीब साही रहूंगा पूरी लाइफ, ठीक है, तो ऐसा उसे feel होता है, उसे बहुत embarrassed feel होता है, उसे बहुत ही जाधा embarrassed ऐसे point पर feel होता है, what were the only things not destroyed in the fire, यह हम अल्यदी कर चुके है, हां बेटा, बिल्कुल, क्या चीज़े दिस्वाइड नहीं होई थी, उसके father की photographs, उनके letters और कुछ important, documents, very good, how did a wonder woman bring happiness back in the life of the author, by, very good, Angie, hello Nidhi बेटा, hello Dhruv, hello Priyanshu, hello, hello baby, hello, हां, तो फिर, how did a wonder woman, वो wonder woman कैसे आती है, by, by doing what, क्या करती है वो, by bringing back his cat, by bringing back his cat, उसके बिल्ली बापस लाकर, last but not the least, making someone happy by our deeds is the best service to God and His creation, do you agree, this is a value-based question, वापस को आंसर कैसे करोगे, hello बेटा, by making someone happy by our deeds is the, indeed, it is indeed the best service to God and His creation, as the lady, the wonder woman in the person's life, यहाँ पर दो, मतलब आप instances देख सकते हो, जब author को बहुत जदा help की जाते हैं, एक जब selflessly उसके school friends, उसके classmates उसके help करते हैं, और जब यह strange lady उसके help करते हैं, उस वज़े से उसके life एकदम change हो जाते है, fire के बाद when he feels that everything is destroyed, I do not have anything left, तो यहाँ पर यह जो दो, उसके life में कुछ angels आते हैं, और वो थे उसके friends जिनोंने उसे वो school supplies और यह सब चीज़े भी, and that lady, बिल्कुल बि करेंगे, अब हम लोग जो है, चूटा सा, मोटा सा, ब्रेक लेंगे, ठीक है, थोड़ी दर खाओ, पीओ, एस करो, ठीक है, थोड़ी दर ब्रेक लो, कुछ खा पी कर आते हैं, 9 पीम हो गया, डिनर कर लेते हैं, थोड़ा सा, हैना मच्चो, let us do dinner, वेट, तो मैं आभी आपक एक फोड़ा लंबा वाला ब्रेक जो है, वो दे रही हूँ, टाइमर को क्या हुआ, टाइमर को क्या हुआ, टाइमर हांग हो गया, चलो, 15 मिनिट्स का ब्रेक में आप लोगों को दे रही हूँ, पीटा, आप लोग भी खा क्या आओ, ठीक है, डिनर करके आओ, मैं भी करके टिकन शुझान बीग आओ, टिकन शुझान बीग करने तो, 15 मिनिट्स का बादीघ करके जोड़ाने बीगा है. झाल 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 आपिस आगह है सारी के सारी मैम आजाओ आगही मै आगही मैं आगही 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 आगही। एक नया वर्ड जो है हम लोग सीखने वाले हैं विर गोई तू लर्न न्यू वर्ड जिसका नाम है हिप्पोपोटो मॉंस्ट्रॉसिस कुपिपटालियो फोबिया जी हां बहुत ही छोट असा वर्ड में आपको पढ़ाऊंगी हिप्पोपोटो मॉंस्ट्रॉसस कुपिपटालियो फोबिया क्या होता है? उस फोबिया को बोलते है? हिपोपोटो मॉंस्ट्रॉसस कुपिपटालियो.... you don't even bother to read that I guess बहुत सरे बच्चे चुनों ने इसमें पढ़ा भी नहीं होगा लेकिन इसका मतलब क्या होते है इसका मतलब होता है Fear of Long Words I hope that you will remember this word, this word को आप लोग याद रखेंगे ठीक है भाई, बहुत ही अच्छा सा ये word है, कभी भी आपको कोई फ्रेंड का यार मुझे नंबे लंबे words अच्छे नहीं लगते हैं, यह कितना बड़ा word है, इसकी spelling मुझे कैसे याद होगी तो आप क्या बोलोगे, you have Hippopotamonstrosis Kvipedalio, okay So that is a new word that we have learnt today, चलो, अब हम लोग क्या करेंगे, अब हमारा एक चाप्टर बच गया है जिसका नाम है the beggar, the beggar केरने के बाद हम लोग क्या करेंगे, हमारी pombs बच गई है, four pombs are left, वो फटाफट से हम लोग कर लेंगे, चोटी-चोटी प्यारी-प्यारी सी pombs है जिने हम करेंगे तो बेगर से स्टाप करते हैं, बेगर, बेगर किसने लिखा था, the beggar is written by Anton Chekov, Anton Chekov ने इस चाप्टर को जो है, वो लिखा था, he is the writer of this chapter, सरगई स्टाप बाया बेगर, एक दिन भई, एक जो है, परसन है, यहाँ पर जो character है, उसका नाम है सरगई, there are three characters in this chapter, एक सरगई है, ए जो कि बेगर है, और तीसरी character है, यहाँ पर ओल्गा, तो ओल्गा को एक बार एक बेगर स्टाप करता है, एक दिन सरगई, जो कि एक आडवोकेप था, उसे स्टाप करता है, एक बेगर, बेगर ने सरगई को request किया, कि प्लीज मेरे उपर थोड़ी से पिठी करू, have some दाया on me, have some pity on me, usually, जिसे बेगर करते हैं, कि थोड़ी सी दाया करो मुझ पर, the beggar also said that he had ate nothing for the last three days, यहाँ पर बोलता है कि मैंने कुछ भी नहीं खाया है, पिछले तीन दिनों से, बेगर ने सरगई को कहा, कि मैं एक स्कूल टीचर था, 8 years तब, but I have lost my job a year ago, मैंने अपनी जॉब को किसी ने मेरे तरफ की जो है, मेरा किसी ने कोई गलत मेरी शिकायत लगा देती, because of that, you know, somebody said something about me, and because of that, I have been, you know, you know, thrown out of my job, he was wearing a ragd, वो कैसे का पर उसमेरे थे एक रागट, फटा हुआ, फ़ान, फ़ान होता है, light yellowish color का, उसने overcoat पहना था, उसकी dull drunken eyes थी, और उसके दोनों शीक्स पे एक red spot था, वो बहुती जादा weak था, बेगर ने सरगई को बोला, कि मुझे province of Kaluga में एक job मिला है, but I need some money to go there, मुझे कुछ पैसा चाहिए, वहाँ जानी के लिए, तो please give me some money, सरगई ने बेगर को recognize कर दिया, जब बात करते करते, सरगई ने उसे पहचान लिया, उस है, वो बेगर के shoes के तरफ देखता है, जो कि एक high था और एक low था, तो वो कहता है, भाई मैंने तुम्हें पहले भी देखा है, जब तुम्हें पिछले बार you met me on the Sadovia street, and that time you said that you were a student, उस तुमने मुझे जूट बोला, ठीक है, you are a liar, तुमने मुझे पिछले बार बोला था that you are a student, और अब तुम मुझे कहरे हो that you are a teacher, सरगई ने बेगर को थ्रेटन किया कि मैं तुम्हें पुलीस को ले जाओंगा, ठीक है, पुलीस को जो है दे दूँगा, अब बेगर तेल्स अब यहां बेगर सचाई बताता है, सरगई की धंकी के बाग बेगर उसे बताता है कि वो उसे पैसे के लिए जूट बोल रहा था, उसने सरगई को बताया कि he was a part of a Russian singing group, but he was thrown out because of his drinking habits, उसने बुला कि मैं एक Russian singing group काता, this is the first time that he, you know, he tells the truth, he speaks the truth, उसे सच बताता है कि actually मैं भीक मैं इसले मांग रहा हूं क्यूंकि मैं एक Russian singing choir का हिस्सा था, but मैं बहुत ज़ादा रहता था about drinking habits सी, जिसके वज़ा से I was thrown out, now he couldn't find work anywhere and did not have any other option rather than to beg, वो कहता है कि अब मेरे पास और कोई option नहीं है, इसले मैं सरफ बेग ही कर सकता हूं और मैंने आप से जूट बोला, I am really sorry, उसके बाद सरगई offers work to the beggar, हम लोग यहाँ देखते हैं that सरगई is a very good person, वो काफी ए life of this beggar, और वो बेगर को बोलता है कि बेगर की truth को सुनने के बाद सरगई ने उसे कहा कि मैं तुम मेरे घर पर आओ and you should chop wood, ठीक है, तुम wood chop करना, अब बेगर यहाँ बहुता है उसे लगता है कि अरे यह मुझे job offer कर रहा है, तो I have to say yes, वो बेगर जो है, वो करना नहीं चा wood for me, वो मेरे लिए wood cut करेगा, ओल्गा gave the beggar an axe to chop the wood, the beggar tried to chop the wood but he couldn't do so, सरगई realized that he kept a drunkard man who was too weak to work in cold, यहाँ पर हम लोग देखते हैं कि ओल्गा उसे लेकर जाती है और सरगई यह सब बैट कर देख रहा होता है, वो अपने dining room में जाता है, he could see everything outside and he saw कि वो उसे woodshed में लेकर जाती है, पर वो wood काटने की कोशुश करता है, बर वो काट नहीं पाता, wood बार बार wooden plank जो है वो गिरता रहता है, उसे realize होता है कि बहुती ज़्यादा drunk और weak person है और मैंने अच्छा नहीं करा इसको नौकरी पर रखे, तो उसे बहुत ज़्यादा बुरा फील होता है, बड़ एक घंडे बाद कट जाती है, बेगर को half a ruble, ये बचो याद रखना है, उसे half a ruble दे दिया जाता है, कि तुम्हें हर मंत की starting में आना है और तुम्हें कुछ काम मिलेगा और उसके बदले I am going to give you half a ruble, बेगर को अलग लग तरीके के काम जो है वहाँ पर दिये जाते हैं घ कभी-कभी snow remove करता था, wood काटना, rugs को clean करना, mattresses को, सरगई जब नए घार में shift हुआ था तो बेगर ने उनकी help करी moving and packing में, although हम लोग यहाँ देखते हैं कि यह जो बेगर था लश्कॉफ था वो इतना सदा वीक था कि वो hardly ही कोई काम कर रहा था, मतलब वो जितना भी काम उस नोट्स पर हम, chopping wood for him, making money by begging for him, या फिर watching his home, क्या था बेटा, हलो इशान बेटा, हलो, हलो बासुराज, हलो मेरे बच्चों, हलो, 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 येस, फटा फट से बच्चे जो हैं, everybody is going to answer, preparing notes for him, chopping wood for him, making money by begging for him, या फिर watching his home, what was the work given to him, तुसे दिया जाता है, chopping wood for him, chopping wood for him, B is the correct answer, चेके बई, तो 98% बच्चों ने correct answer दिया, अमृता, सनक, सौरब, निधी and सौम्या, very good, beggar gets a new job, the beggar looked weak and unhealthy, यहाँ पर सरगई को realize होता है, कि ये beggar बहुत weak है और unhealthy है, तो उसने बिल्कुल भी, he hardly helped सरगई in carrying the furniture and shifting, यहाँ पर वो notice कर लेता है, कि जब घर के shifting हो तो इसने कुछ भी नहीं करा, उसने बिल्कुल भी carry नहीं करा था furniture, सरगई को लगा कि इसे hard work नहीं देना शेये, because he is very weak, उसे लगता है कि कहीं है मरना जाये, तो मुझे इसका hard work नहीं देना शेये, he decided to send him to his friend and for an easy work, तो वो क्या करता है, वो अपने एक friend के पास उसे भेज है, he writes a letter, वो एक letter लिखता है और वो सरगई को कहता है, मनब सॉरी, beggar को कहता है कि तुम्हें पढ़ना लिखना आता है, वो कहता है, yes मुझे पढ़ना आता है, तो वो कहता है, जाओ ये letter जो है लेकर जाओ, after shifting, सरगई called the beggar and got to know that his name was Lashkov, यहाँ उसे पता चलता है कि उसका काम दे देना, ठीक है, तो हम लोग यहाँ क्या देखते हैं, कि अब Lashkov कहीं और चला गया है, उसके friend के पास कोई work करना है, जो कि hard work नहीं है, कोई paper work type है, after two years on one evening, सरगई met Lashkov at the theater, अब क्या है इस बात को two years हो गया है, ठीक है, सरगई Lashkov को मिलता है, एक theater में, उसने Lashkov को that now I have become a notary, notary का मतलब होता है, जो note करते हैं, जो documents prepare करते हैं, ठीक है, मैं documents prepare करता हूँ, और मैं 35 rubles a month कमाता हूँ, वो person जो half a rubles कमाता था महीने का, now he is earning 35 rubles a month, Lashkov ने सरगई को thanks किया, क्योंकि यहां सरगई बोलता है, देखा, मैंने तुम्हें कितना डांडा था, देखो तुम्हें कितने successful हो गए हो, and now here, you know, Lashkov tells the truth, वो कहता है, sir, I know, I have a lot of gratitude for you, मैं आपको बहुत थाइंक्फुल हो, लेकिन actually मैं जो आपके कुक थी न, Olga, वो reality में जो है, मेरी help है, वोलब उसमें मुझे मुझे में help किया, it was because she helped me in all these things, Lashkov ने सरगई को confess किया, कि it was because of Olga's kindness that changed him It was Olga who would scold him, वो कहता है, Olga would scold me, she would cry for me, Olga उसको रोती दी, वो कहता है, oh my god, you drunkard, you gonna die, you unfortunate person, हमने देखा चाप्तर में कैसे वो रोती रहती है, उसके रोती रहती है, और वो उसकी wood भी chop करती रहती है, you cursed one, what's gonna happen to you, what is gonna happen in your life, तो ऐसे ऐसे उसे बोलती रहती है, Lashkov ने सरगई को ब Olga's curing actions changed his heart and helped him become a responsible person, वो से बोलती है, यह Olga थी जिसके curing actions की बजा से आज में change हुआ, रूबल इस वेटा करन्सी है, रूबल is the currency of Russia, रूबल का यह चाप्तर है, यहाँ रूबल का जो है वो करन्सी होती है, यहाँ रूबल का जो है वो करन्सी होती है, यहाँ रूबल का जो ह अची बिटा जिल जल दी बिताएंगे Okay, the correct answer is because of his poor health, because of his drunkenness, all, यहाँ पना answer होगा, all, all is the correct answer, 79% बच्चों ने correct answer दी है, जपलीन, देव, सौम्या, अक्षित और शिल्पी, very good चलो, तो अब जो है, last question है, during their conversation, Lushkov reveals that Sargais को Olga is responsible for the positive change in him, how was Olga saved, how has Olga saved Lushkov, what values it Olga exhibit while saving the life of Lushkov, यहाँ आपको Olga की सारे के सारे बेटा बतानी है that Olga की क्या-क्या qualities है, फ़र आपच्से बताएंगे बच्चे मुझे, I am reading your answer, की एपके लागा बताएंगे, I am reading your answer, I am reading your answer, हैंची तो हाट वोकेंग यू किन से बेसिकली हाट वोकेंग नेचर हाट वोकेंग ठीक थी वो ठीक है डिस्पाइट डिस्पाइट हर अपारेंट कि अर्दिक रूदिक अपारेंट रूदिनेस अपारेंट लिवो बहुत ज्यादा रूड थी रूड लगती थी बहुत ज्यादा लेकर उसके अंदर बहुत확 नेचर ता वो बहुत जेनरेस थी डिक है अरड़ एड़ प्रॉदनेस तुप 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 थे समाई ठीक है डिस्पाइट अपरेंट रॉदनेस येस चलो गुड ओल्गा जो है शी वस वेरी जेनरिस ठीक है शी उस्ट तुप प्रॉड हिम शी उस तो क्राइब ठीक है तो यह सारी की सारी शीजे हैं अम नेक्स मूव आउं करते हैं चलो फटा फट सी पोम करते हैं जिसका नाम है और लजेंट ओफ नॉट लेंट बहुत ही सिंपल बहुत ही प्यारी सी ये पोम है जो कि हम लोग पढ़ेंगे इन दिस पॉम पोएट फीबी कैरी यहां पर जो की बात करती है एक लीडी की जो बहुत ही ज्यादा ग्रेडी है और बहुत ज्यादा चाल्कुलेटिव है ठीक है बच्चों हालो सक्षम हालो पीटा है यहीजा कैसे हैं अभी अभी एवी नौट लांट ठीक है बहुत इसी सी पौम है जो हम लोग करेंगे बेगर चाप् श्राइब किया उसने जो एक लेडी ने उसे ट्रांस्वाँ मोश्राय नी बिकेम गूद पर्सन टेकर हाँ विट हुआ कंछ यहां पर हैं अवी आवी इंट नाथ नाइड विटर नाइट है यहां फर्सक्राइब हो तो यहां में फराफ अपको बिता देते हूं कि आ नाथ ल सर्दियों में होता है दिन चोटे और लाते रंबी वहां राती इतनी लंबे लंबी होती है कि आप पूरा सो कर उसे नहीं गुजार सकते हो ठीक है क्योंकि ऐसा दुनिया कि पांच बज़े अंदेरा हो जागो तो पांच बज़े सो जाओगे तो ऐसा है आपको पता है बहुत पांच बच्चों वाली ये पॉम है तो बड़ी क्या बोलती है जहां पर वो हार्नेस करते हैं हार्नेस यानि होल्ड करते हैं होल्ड करते हैं वो डडाते हैं स्विफ्ट रेंडियर्स को ठीक है ये रेंडियर्स है उन्हें हार्नेस करते हैं ये हार्नेस होता है ठीक हार्नेस होती है उनकी जो रोप होती है जहां वो खीचते हैं ड्राग करते हैं उन स्विफ्ट रेंडियर्स को वो जो रेंडियर्स ऐ होते हैं और जहां पर sledges जो हैं वह मूव होती है जब स्नू होता है तो बिटा ये sled जो जिसके ऊपर संटा क्रॉस बैटकर आता है जो एक्चली में जहां बहुत बरफ गिरती है वहाँ पर sludges move करते हैं और बच्चे कैसे लगते हैं बालू के बच्चों की तरह जैसे देख रहो कि ते क्यूट बच्चे हैं बालू के बच्चों की तरह यह लग रहे हैं अपने funny-furry clothes में बच्चों का ऐसे कपड़े बिना दो तो बिल्कुल बालू जैसे लगते हैं they tell them a curious story I don't believe it's true and yet you may learn a lesson if I tell the tale to you Phoebe कहती है वहाँ एक बड़ी ही curious बड़ी एक अजीब सी कहानी सुनाई जाती है वो कहते हैं कि मुझे नहीं लगता यह सच है Phoebe कह रही है कि मुझे नहीं लगता यह सच है पर फिर भी हो सकता है कि तुम इसे एक lesson सीखो तो मैं तुम्हें जरूर यह कहानी सुनाऊंगी एक बार once when the good saint peter lived in the world below and walked about it preaching just as he did you know वो कहते है एक बार good saint peter जो है जो world below world below यानि कि यहां हमारी earth पर रहते थे earth पर रहकर लोगों को preach करते थे preach कहते थे यानि कि religious teachings देते थे लोगों को religious teachings दिया करते थे lessons दिया करते थे तो वहाँ पर ठीके जैसे good saint peter का काम ही था he came to the door of a cottage and traveling round the earth where a little woman was making cakes and baking them on the heart वो कहते है एक दिन ऐसे ही वो एक cottage के दरवाजे पर गए जब वो earth का round ले रहे थे hello बेटा, hello रेहान तो वहाँ पर एक छोटी सी और जो है वो cakes बना रही थी और उन्हें हार्थ पर जो है वो कुक करे थी हार्थ होते है बिटा भट्टी ठीके बट्टी ठीके ठीके ब्रेजियर ब्रेजियर भी बोल सकते तो यहाँ ऐसे बट्टी पर जो है वो उसे कुक करे थी this is your heart and being filled with fasting for the day was almost done he asked her from her store of cakes to give him a single one क्योंकि वो बेहोश हो रहे थे fasting उन्हें सुबह से कुछ नहीं खाया था उन्हें बहुत टेस्ट भूक लग रही थी तो उन्होंने क्योंकि दिन खतम होने वाला था वो उस लेडी की पास जाते हैं और कहते हैं कि मुझे थोड़ा सा केक दोगी प्लीज मुझे थोड़ा सा केक दे दो ठीक है तो अब so she made a very little cake but as it bakingly she looked at it and thought it seemed to last to give it away अब यहाँ पर हम लेडी को देखते हैं लेडी थोड़े से कंजोस है भाई लेडी जो है सोचती है कि मैं छोटा सा केक बनाओंगे लेकिन जब वो पक रहा था तो उसे लगा कि अरे ये तो बहुत बड़ा है इस केक को मैं उसे नहीं दे सकते हूँ अलो बेटा, therefore she needed another one इसले उसने एक और बनाया ठीक है उसने एक और गूंधा ठीक है लेकिन इस बार और बी छोटा और बी छोटा पर जब उसने उसे पल्टा उसने क्या देखा ठीक है उसने उसने तरन ओवर करा उसने देखा ये तो पिछले जितना ही बड़ा है ये तो पिछले जितना ही बड़ा है उसने अपने डो का आटे का इतना सा पीस उसने लिया और वो उसे रूल करती गई उसने बिल्कुल उसको पापड की तरह बिल्कुल वेफर की तरह चिप्स की तरह उसने उसे थिन कर दिया लेकिन वो उसे भी नहीं दे पारी थी यानि कि वो उसे भी खुझ से अलग नहीं कर पारी थी और शी सेड़ माई केक्स आट सीम टू स्मॉल वेना इट वर देमसेल्स आर ये टू लाश्ट गिववे सो शी पुट देम ऑन दे शेल्फ वो केवते थी अरे ये मेरे जो केक्स हैं जब मैं खुद खाती हूँ तब अ मुझे बड़े छोटे लगते हैं ब मठाश अ popular किसी को डे रही हूँ तो आ noting लगaient उन्हें आपनीika on जे रकती रहती हैं तो वह जोआं देखे हूंगे न बहुत ज़्धा इं juo होते हैं किसी कुछ दें नहीं पाते हैं ठीके कई बार रियल लाइफ में भी हमें ऐसे लोग जो हैं वह मिल जाते हैं उसके बाद पिर जो गुट सेंट पीटर है उन्हें बहुत गुसा आजाता है क्योंकि उन्हें बहुत भूख भी लगी थे और वो बिहोश हो रहे थे और उन्हें पक्का पता था कि यह जो आरत है वो ऐसी आरत थी जिसने एक सेंट को गुसा दिला दिया था एक साधू को गुसा दिलबा have both food and shelter and fire to keep you warm अब सेंट पीटर को गुस्सा आ गया और आपको पते हैं जो सेंट्स होते हैं वो कर्स दे सकते हैं ठीक है वो कहता है और तुम बहुत ज्यादा मसलने के लायक नहीं है क्योंकि human body before tum to भuna pass forward के तुमन एक चीज तुमन ही करती हो नौ ई शाय बीलड़ आज बोड़ दो मैने जो गपनेалत जो अगिए अब उसे यह कर्स दे देते हैं क्या श्राप मिलता है यहां लेडी को वो कहते हैं आउ यूशल बिल्ट असब बर्ज तू अब तुम जो है ऐसे घर बनाओगे जैसे पक्षी घर बनाते हैं पक्षियों की तरह तुम घर बनाओगे तुम्हें तुम्हारा स्कैंटी फूड होगी पूरे दिन लकडी में ठीक है और हलो शाथ बिटा ताकि जो है महनत करकर के महनत करकर के तुम ऐसे करोगी दिन अप्षी वें चुद चिमनी नेवर स्पीकिंग अवर्ड और आउट अट अब टॉप फ्लू अवेट वूट पेकर फोर शी बोसेंज तो अबर्ड तु ठीक है वो एक बार्ड में चेंज होगी थी बेटा ठीक है वो उसके सिर पर ही रही वो बिल्कुल सेम रही लेकिन उसके जो सारे कपड़े है वो बन हो गये थे black as coal in the flame जैसे कि होता है न कि उसके कपड़े जो है वो बिल्कुल कोईली की तरह वह थे और उसकी जो cap है ये इसकी scarlet cap जो है वो बैसे की बैसे ही रही और एक woodpecker की body ऐसी ही होती है and every country school boy has seen her in the wood where she lives in the trees till this very day boring and boring for food वो कहते हैं कि और अब ऐसा ही है आज भी सारी country school boy country यानि की जारे सारी के सारे जो school के लड़कों ने उसे जंगल में देखा है आज भी उसे लड़के जंगल में देखते हैं और आज तक अभी तक वो खानी के लिए जो है वो drill करके ही बिचारी खाना खा रही है ठीक है ऐसे उसका बिचारी का बुरा हाल हो गया है उसका इतना ज्यादा जो है उसे लॉस हुआ है ठीक है अच्छा मैंने एक पोल स्टार्ट नहीं किया पोल स्टार्ट कर रहते हूं वह सेंट पीटर फिलिंग विए रिच लिटल वुमन्स कॉटज ताइड अंगरी हेल अंगरी हाथी हपी अंफ्रेशन च्रंबलिंग वेग ओल्ड आंद फीवर तो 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 करेंट अंफर एस ही वह उस टाइड अंगरी ए टाइड एंगरी तो 99 पर सेंट बच्छों ने करेंट आंसर दिया वेरी गुड शृती अंचू विधी दिवयांचू आजे देवगन भाई वेरी गूड तो यहां पर बिटा लेंट आपको सब्सक्राइब करते हैं चीजों के बीश में आज तो चीजों के बीश में आज और लुक लॉक लाइक बीएर कप्स चिल्ड्रन को बच्चों को बीयर कप्स के साथ कम्पेर किया बेग देट थिन अज वेफ़ टिक है थिन जो बनलब उसके के के की थिननेस थी उसे वेफर के साथ कंपेयर किया है यूशाइ बिल्ड आज दी बर्स डू तो यहां पर बर्स के साथ उसे कंपेयर किया है ब्लाक आज अ कोल इन दर फ्लेम तो उसके ब्लाकनेस को कोल की फ्लेम से जो है वो कंपेयर किया है अलेटरिशन आपको पता है repetition of the consonant sounds, यहां पर द, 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 रिपीट हुआ है, that they cannot sleep them through, यहां पर ऐसे सब कर रिपीट हुआ है, स्लेज़ स्नो यहां पर फ़ फानी फ़री दा दे टेल देम येट यू यह रिपीट हुआ है और यहां पर टेल टो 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 यहां पर रिपीट हुआ है तो यहां पर कॉंसोनेंट साउंड रिपीट होती है तो यहां पर दा यहां पर सा की साउंड जो है वो बेटा रिपीटिशन उती है जब कोई चीज भीट होती है हेलो रिहान ठीक है अवे-आभी इंधा नॉट LAND रोड र में रोल रपीट हुआ है Boring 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 WP2 है इससे've Effect बूलते हैं यह KC डालने के लिए किसी बात के उपर जोड डालने के लिए इस को यूज किया जाता है बच्चो अब हम लोग जो पॉम परेंगे उसका नाम है no man are foreign क्या हुआ बिटा क्या हुआ क्या हुआ क्या हुआ बताओ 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 ग्रामर के सेशन बिटा हम लोग कल लेंगे हलो दिव्यांच हलो अब दो तीन चोटी-चोटी से पॉम तीन चोटी-चोटी से पॉम जो है बुज़ रहे गई है राइम स्कीम क्या है ठीक है मैं बता देते हूं आपको एक बार राइम स्कीम बहुत सिंपल है जाननी ठीक है लेट मी टेल यू हाँ तो यहां पर हम इसको क् असवर्ड को हम लोग कर लेते हैं हेड सेम बांट फ्लेम तो हैड को हम लोग यह दे देंगे क्या हैड और स म राइम इंग है हैं हैद और बांट राइंगे नहीं तो इसे हम सी दे देंगे लिकिन से dalा को एक बीडी इस ए कि टीक है एडी क् 59 ठीके माम repeat four time चार बर repeat करो किसको चार बर repeat करो बेटा school boy, wood, day और food तो school boy को A देंगे school boy क्या wood के साथ rhyming है नहीं, तो उसे B देंगे अब ये दोनों इसके साथ rhyming है तो इसे C देंगे, wood और food जो है rhyming है, तो B, B तो that is A, B, C, B सारे के सारे यहां पर है A, B C, B हलो जबना, हलो बेटा, बेटा grammar का कल होगा, ठीक है अब ये no man और foreign देख लेता है This poem by James Kirkup is all about human beings also it tells us that every human being that lives on the earth are brothers and are same, यहां पर बोला जाता है कि ये poem लिखी है James Kirkup ने, ये human beings के बारे में है कि हर एक human being same होता है Indians are my brothers and sisters यहां वो क्या कह रहे है, not only all Indians are your brothers and sisters but all the people living in this world are your brothers and sisters सब लोग हमारे brothers and sisters है सब लोग इसी और्थ पर रहते हैं हम सब सेम है, we all are same, हम लोग जो एक दूसरे से अलग बिलकुल भी नहीं है तो यहां वो क्या बोलते हैं Remember no men are strange, no countries foreign, beneath all uniforms a single body breeds like ours वो कहते हैं, याद रखना कोई भी men strange नहीं होते कोई भी countries foreign नहीं होते foreign यहनी बहार की नहीं होते ठीक है, beneath all uniforms सबी uniforms के नीचे यहां ही uniform का मिलब skin भी हो गया हम सबी के skin के नीचे एक single body है जो ब्रीद करते है we all have single, you know, same body we have all same organs that is what the poet is trying to say like ours, the land our brothers walk upon is earth like this and we all चला है, वो कहते हैं कि जो earth है, जिस पर हम लोग सब walk करे it is same, वो उसके लिए भी same है हमारे लिए भी same है और यह जो है, वही earth जो है, हम सब की same है और इसी earth में हम लोग दफन हो जाएंगे, जिस धरती पर हम लोग चलते हैं, उसे में हम लोग दफन हो जाएंगे they too aware of sun and air and water are fed by peaceful harvest by wars, long winter start their hands are ours and in their lines we eat, a labor not different from our own अब वो फिर बताते हैं कि यह लोग, जो हमारे आसपास रहते हैं यह भी sun, air and water यानि कि यह use करते हैं they are aware of it sun, air and water सब लोग use करते हैं हम भी use करते हैं आप लोग भी use करते हो हमें भी peaceful harvest जब कोई peaceful harvest होती है तो हमें उसे खाना मिलता है अगर बहुत ज़्यादा long winter होती है war में आपको पता है war में क्या होता है आपने पता है पुराने जमाने में क्या होता है world war 1 और world war 2 की time पर जो farmers थे उन्हें भी बुला लिया गया था soldiers बना दिया गया था उन्हें कहा था कि आप soldiers हो आपको war में fight करना है तो आपको पता है कितने साल farms में खेती नहीं होई थी बहुत सारी लोग भूके मर गए थे war में ठीक है वो star हो गए थे और जब winter होती है तब भी क्या होता है सारी की सारी फसल सूप जाते है तो वो कहते हैं कि अगर harvest अच्छी होते है तो उनका भी पेट भरता है हमारा भी भरता है अगर winter में कभी अगर भी डिस्ट्रॉय हो जाते है क्रॉप तो उनका भी पेट नहीं भरता हमारा भी ठीक है उनके हैं में हमारी तरह ही है उनकी लाइन्स जो हमारी हैं की लाइन्स है यानि कि हम लोग सब पढ़ते हैं ठीक हमारी destiny जो है हम लोग सब जो है हमारा body structure सेम है और हमारा labor उनी की तरह है यानि कि हम भी hard work करते हैं और वो भी hard work करते हैं वो कहते हैं कि ऐसा ही देश है मेरा जैसा देश है तेरा हो जैसा देश है तेरा कहते हैं कि हमारा और आपका देश एकदम सेम है क्या चीज़े हैं we all have same body स्ञेंध यह आद रिखना उनकी आखी हमारी जैसी है हमारी आंखे उठती है हमारी आखे बिष्टेंट हैट से जीता जा सकता है by lapa क THIS is किशे को भी जीता जा सकता है उन्हें भी जीता जा सकता है और हमें भी हमारी जो life है वो common है that all can recognize and understand हम लोग इसको पहचान सकते हैं हम लोग इससे समझ सकते हैं we all are same basically what the poet is trying to say is कि हम जो है strength को जीच सकते हैं प्यार से he is basically trying to say कि यह जो countries के भीच में borders हैं वो नहीं होने चाहिए हम प्यार से एक दूसरे को जो है वो जीच सकते हैं in every land जो life है वो एकदम common है हम सब के लिए जो हम पहचानते हैं जिसमें हम लोग रहते हैं जिसे हम लोग let us remember whenever we are told to hate our brothers it is ourselves that we shall dispossess, betray, condemn, remember we who take arms against each other वो basically यह बोलने की कोशिश करे हैं कि याद रखना जब हमें कोई कहता है you should hate our brothers क्योंकि आपको बता है communal hatred communal hatred जो है वो फैलाया जाता है और यह इसे फैलाने वाले भी कुछ तरह के लोग होते हैं जो लोगों को कहते हैं कि उससे help उससे नफरत करो this country is not good आपस में इसको कोई तो उनका brainwash कर रहा है तो वो कह रहे है कि आपको यह याद रखना शगया आपको अपना brainwash नहीं होने देना शगया है यह रंडेंडर कि हम खुदी को disposes करें यानि कि हम कुदी को डिप्राई जान करें हम खुदी के साथ धोका करें हम खुद को धोixo qa दिले कारें कब अपने यह तरफ हत्यार है अगर हम नैजी तरफ हतियार उठा रहे हैं अगल हम सार नहीं स्क्यार्टा कर दो कहते दोका दोका बिट्रे मींज दोका इट इस अ यूमन ओर्थ डाट वी डिफाइल आर हैल्स ओ फाइर डास आउट्रेज नहीं उसेंस वो कहते हैं यह हम अगर खोन खराबा करते हैं तो हम अपनी अर्थ को गंदा कर रहे हैं हमें यह नहीं सोचना चाहिए कि नहीं इंडिया में ब्लडशेट नहीं हो रहा हम कहीं और जाके ब्लडशेट करें कहीं और जाके खून बहार हैं नहीं भाई यह सारे के सारे लांड हमारी ही है हम उसी को पॉल्यूट कर रहे हैं हमारे hells of fire and dust है जिसे हम आउट्रेज करें वह लेक्ड़ प्योरिटी ओफ वह कहते ना प्योरिटी वह कहते हैं कि जब वार होती है तो बच्चे बूड़े सब बर जाते हैं ठीक है no man or foreign and no country strange फिर से लाइन रिपीट करी गई है पोयत ने फिर से इस लाइन को रिपीट किया है to put emphasis कि याद रखो भई कि कोई भी country foreign नहीं है कोई भी country बाहर की नहीं है कोई भी country strange नहीं है सब हम एक है मैंने आपको बोला ना सुबह सुबह जबह में assembly में बोलती है all Indians are our brothers and sisters वो कह रहे है all the people in this world are our brothers and sisters ठीक है भई सभी एक जैसे हैं सभी के human body है हम सब को equality रखनी चाहिए हम सब जो है वो ध्यान उसका रखना चाहिए हमें ठीक है भई तो यह बहुत ही beautiful से poem है what does the title of the poem convey यहाँ पर question है बिटा title क्या बता रहा है इस poem का all the people belong to the same earth people belong to one country all people should live in one country या फिन नन Angie क्या कहने की कुशुश कर रहा है what is the message that the person is trying to say James Kirk up जो है वो क्या message दे रहे हैं आपको मैंने आपको बहुत अच्छे तरीके से बताया okay all the people belong to the same earth हम लोग same earth से ही बिलॉंग करते हैं यह जो borders है basically he's trying to say that there should be no borders कोई भी border नहीं हो नहीं हो नहीं है 88% बच्छोने का रिक्ता अच्छित प्रशांसा जपलीन सम्या इंद्व्यांशू very good बिटा now poetic devices बहुत क्लियर है यहां पर मेटफर है बिटा अलो आशीज बिटा मेटफर है यहां पर इन दपॉन्द पोईट कंपेर्स अवार विट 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 वार को यहां विटर के साथ कंपेर किया इस तांजा 2 में और हैल के साथ कंपेर किया है because of its dread effects on humanity क्योंकि war के hell के बहुत dread effects होते हैं humanity में ठीके तो वार को किससे कंपेर किया गया है winter से हेल से क्योंकि उसके बहुत बुरे effect होते हैं humanity पे another example of metaphor in the poem is poet calls people living in foreign lands as our brothers हमें जो लोग है दूसरी countries में जो है पर हलो परबिंदर बेटा तो हमें क्या बोला है कि वो सब हमारे भाई बहन है वो सब हमारे भाई है alliteration बिटा आपको पता है repetition of same letter basically consonant consonant की sound जो है repeat होती है यहां पर क्या है body breeds में बह विच वी में वह वर विंटर में वह लैंड लाइवर वी में वह वह sound जो है repeat हो रहे है polysidentan यहां पर polysidentan भी there is a poetic device polysidentan basically means it is a literary technique in which conjunctions and but or are used repeatedly आपको पता है पाली सिदेंटन हमें बता है Shivam and Sunny and Sachin and Ketan are responding to the messages ठीक है नहीं हम लोग and and को बार बार नहीं बोलते हैं तो लेकिन जब हम पॉम होती है पॉम में हम अगर and and को repeat कर रहे हैं क्योंकि poet कर सकता है poet के बहुत सरी liberties होती है तो यहां उसने बोले न aware of sun and air and water यहां उसने and को दो बार repeat किया है जो कि grammatically correct नहीं है त enjambment होता है continuation of a sentence without a pause तो stanza 6 में यहां the last line sorry last line of stanza continues to stanza 5 stanza 4 से stanza 5 में line continue हो रही है without the use of punctuation mark जब एक line दूसरी line तक continue होती है without the use of punctuation mark तो उसे बच्चों लोग हम लोग enjambment कहते हैं एक line दूसरी line में continue हो रही है कोई जो है आपके क्या नहीं है कोई भी punctuation mark नहीं है तो उसे हम लोग enjambment कहेंगे नाव लेट उस रीड दिस पोर्म बाई जीव पतेल आन किलिंग अच्री एंजी हालो साइब तक बिटा हलो चलो ठीक है बच्चे कहरें कि माम आप एक बाद देखलो डाउट देखलें लेती हूं मैं वाइडोंट यू वाड़ी पुरानी पोटो है मेरी दो साल पेले की मैं प्लीज प्लीज प्रवाइड शॉट न लुई स्कूल जो आपकी स्कूल की टीचर ने आपसे कहा है बिटा ठीक है बही जीव पुरेसे माम बाध को बोल रहे तो इसी बाते बोलतीए आपको डाटने के लिए तो इसी बाते बोलते आपको डाटने के लिए क्योंकि वकूर रियलाईस कराना चाहते है तो the same thing is happening with Jeev Patel, Jeev Patel कहता भाई पेड़ को काट क्यो रहे हो उसे जान से मार दो, ठीक है भाई, it takes much time to kill a tree, वो कहते है पेड़ को मारनी में ज्यादा टाइम लगता है, आप पेड़ को काटो मात पेड़ को जान से मार दो, not a simple jab of knife will do it, it has grown slowly consuming the earth, वो कहते है एक simple jab of knife से कुछ नहीं होगा, jab का मदलब होता है जटका, sudden rough flow, एक बर चाकू, एक बर चाकू माणने से कुछ नहीं होगा, jab यानि blow, एक बर ब्लो करने से, एक बर ज़र से मानने से कुछ नहीं होगा, क्योंकि वो धीरे धीरे बड़ा हुआ है, earth को consume करते हुए, पेड़ कैसे बड़ा होता है ठीक है, rising out of it upon its crust absorbing years of sunlight, air and water, बहुत सालों से air, sunlight, water ये सब resources को use करके पेड़ बढ़ा हुआ, एक दिन में बढ़ा नहीं हुआ, बहुत टाइम लगा उसे बढ़े होने में, out of its lepris hide, अपने lepris hide होता है discolored bark, ये होती है बेटा lepris hide, hide का मतलब होता है बेटा, hide का मतलब होता है skin, और lepris का मतलब हो गया, discolored, discolored bark, अपने discolored bark में से जो है, वो निकला है, sprouting leaves, जिसमें से leaves जो है, वो अंकुरित हो है, leaves जो है, वो निकलते हैं न इसे, वो कहता है, कि so hack and chop, but this alone won't do it, वो कहते हैं, अरे hack और chop ऐसे, roughly जोर जोर से मानने से कुछ नहीं होगा भाई, जोर से कुछ नहीं होगा, यह alone नहीं कर पाएगा, not so much pain will do it, now he is making, एक मिन क्या हो गया है, पैन को पैन चलना बंद हो गया, now he is making the readers sensitive, अब वो readers को sensitive करने की कोशिश कर रहे, वो readers को क्या बोल रहे है, वो बोल रहे है कि सिरफ डर्द, इतने दर्द से कुछ नहीं होगा, इतने दर से कुछ नहीं होगा, because the bleeding bark will heal, आपने देखा हो अगर ना जब हम किसे हैं, इनसान को मारते हैं, तो उसका blood निकलता है, पर अगर हम लोग ट्री को हिट करते हैं, तो उसमें से sap निकलता है, ठीक है, कुछ वाइटिश सा, कुछ colorless सा liquid बहार आता है, वो कहते हैं, and from close to the ground, will rise cold green twigs, अगर आप उससे काट दोगे, इतना काटोगे ना उससे, तो एक दिन rise हो जाएंगी, मुड़ी हुई, ऐसे twigs जो हैं उसमें से बाहर आ जाएंगे, क्यारे कि एक दिन, अगर आप इसको सर्फ इतना ही काटोगे, तो ऐसे ऐसे उसमें से टहनिया बाहर आजाएंगी, miniature b हुआ है बच्चे दिख रहे आपको फोटो में वो किया रहे मिनियेचर बाउस छोटा सा पेड़ उसमें से आजएगा चोटा सा पौधा बाहर निकल आएगा विच इफ उन्चेक्ट भी लग स्पान अगें अगर अगर आप नुमने उसे दुबारा चेक नहीं गया वह फिर स कर नहीं तो यह से उप जाएगा नो से फॉ पूल्ड आउट आउट esh toutes ऑबयाँर दयुल्स कोuses करना हो नीकाल दो एंकरेंगा ओर्स्सी मिनाठ मैंने जने पक्रा रोड साहने कि जसने जइन जकडा हो एं रह प्विए में ईसकड हो औरको कि बूल्ड निकाल दो अने मेरे जड़ों को आपने देखा है कभी आप पेड़ को बाहर निकालोगे तो क्या कहते हैं जड़ों समय तुसे बाहर निकाल दो एंड पुल्डाउट स्नाप डाउट उसे बाहर निकालो पूरी तरीके से एंटारली आउट फॉम दो अर्थ केव वो कहते हैं फिर अर्थ के केव में से फिर उस अर्थ में से क्या निकलेगा वो ट्री निकलेगा उसके रियल स्ष्रेंथ बाहर निकलेगे रियल स्ष्रेंथ क्या होती है बेटा पेड की रियल स्ष्रेंथ क्या होती है उसके रूट्स वो कहते है फिर जब तो अंदर से रूट वो गिली-गिली roots निकलेंगे आप पेड की roots को निकालोगे आप इरान हो जोगे औरे पेड उपर से तो बड़ा बेकार सा लग रहा है brown brown सा अंदर से वो बिल्कुल हरा-bhara उसकी roots होती है बिल्कुल fresh white सी बड़ी sensitive जो बड़ी सालों से अंदर छुपी होई होती है ऐसा होते जैना कि जैसे उनका कलर ही नहीं उतरता वो बिल्कुल गोरी चिट्टी रहती है क्योंकि वो अर्थ के अंदर जो है वो बिल्कुल है ठीक है बिल्कुल the strength of the tree is exposed what do these words mean अच्छा बताओ strength of the tree is exposed का मतलब क्या है बच्छो पड़ाबच से बताएंगे मुझे root of the tree taken out of the earth roots are withered trees withered all hello Amrita, hello beta strength of the tree is exposed का मतलब क्या होगा तरफ एक यांसर आपका एक्सेप्ट होगा तो you only have to write one answer roots of the tree strength का मतलब होता है tree यह जो root है वो उसके strength होती है तो इसका मतलब roots को बहार निकालना 63% बचो ने का रेक्टा आँसर दिया Amrita, Nidhi, Mishika, Shilpi and Sharia very good then the matter of scorching and choking in sun and air browning, hardening, twisting, withering and then it is done वो कहते हैं उसके बाद फिर उसके बाद शुरू होगा scorching and choking the drying up of the tree after being uprooted scorching यानि कि उसका सूखना उसका सडना शुरू होगा उसके बाद वो सूखेगा sun and air में वो पहले brown होंगी ठीक है जो roots है वो पहले brown होंगी फिर hard होंगी फिर मुडेंगी फिर wither होंगी विदर होंगी यानि withering means मुर्जाएंगी ठीक है मुर्जाएंगी उसके बाद वो मुर्जाएंगी and then it is done और फिर यह होगा तो पेड को मारना है तो बच्चर मेहनत करनी पड़ेगी पेड को काटो नहीं पेड को मार डालो पेड को मारोगे तभी तो पेड खतम होगा नहीं तो अगर पेड को सिरफ आप काट दोगे अगरोगे तो वो काटने के बाद फिर से उख सकता है तो वो आपको है को सैंसेटाइस करना करने की कुशिश कर रहा है तो है जो कि बच्क़र को सरह, ट्री कि बाक यहां पर हम एक बाक को जो है वह लेख सइब कर कि bleeding bark bleeding bark यानि bleed करते हुए पेड को bleeding bark से compare किया है allocation यहाँ पर टॉट टॉट और repeat हुआ है takes time tree bleeding back में बा विच अंचेक में वा और white weight में व लेप्रेस बिटा लेप्रेस वैसे लेप्रेस का मदलब होता है अच्छा लेप्रेस का मदलब आपको पता है लेप्रेसी क्या होती है लेप्रेस से लेप्रेसी होती है मेंट कोड जो कोड रोग नोल Traff choix जाता है जिसके skin जो है ने ऐreated इसे बौटी पर सेसे निशान हो जाते अजीब हो पेडू आप कही से दो क्पशन है कि मिलीएम वर्थ भी घोटोश वर्थ तौक अपाउग टेlement ऑ्ठीद ऑफ आफ अव आवेडुस से विलेंव फ हुन57 के बारे में बात करता हैं लूची के देथ के बारे में बात करता हैं लूची कौन है लूची जो है वह ओठरकी बिलावट है ठीक है Lucy जो है वो कौन है author की beloved है a slumber did my spirit seal I had no human fears she seemed a thing that could not feel the touch of earthly ears अब देखो यहां पर वो Lucy आपको पता है William Wordsworth ने five Lucy poems लिखे थी Lucy के बार में वो बहुत clearly नहीं लिखते कि वो Lucy कौन थी उनके पर ऐसा माना जाता है that Lucy was his wife और वो कहते हैं William Wordsworth says a slumber पहले slumber समझो पीटा slumber क्या होता है slumber का मतलब होता है deep sleep वो कहते हैं एक गहरी नीन ने मेरी आत्मा को चुरा लिया ठीक है मेरी आत्मा को दबा दिया seal कर दिया seal कर दिया a slumber did my spirit seal मेरी जो spirit थी ठीक है उसे seal कर दिया पहले इस से पहले Lucy के मैंड़ने से पहले मुझे कोई human fears नहीं थे मुझे इस दुनिया की कोई चिंता नहीं थी मुझे दुनिया की कोई परवानी थी मरना जीना I didn't care about all these things happiness sadness I didn't care about all these things अब she seemed a thing that could not feel the touch of earthly years वो ऐसे लगती थी जो feel नहीं कर सकती थी the touch of earthly years कहते ना कि अब ऐसा लग रहा था कि वो earthly years समय भड़ता जाएगा पर उसका जो है ना उसकी age नहीं भड़ेगी दो meanings है इसके सबसे पहले तो Lucy जो है ना Lucy ऐसी थी जिसकी skin बहुत यांग थी वो ऐसे लगती थी जैसे उसको earthly years टच नहीं कर सकते जैसे कई लोग होते ना जो बहुत एज होने के बाद भी बहुत अच्छे लगते हैं बहुत यंग लगते हैं साथी साथ अब तो Lucy के साथ ऐसा हो गा ही नहीं क्योंकि Lucy की अपडेथ हो चुकि है ठर्ट के थी बारे में कहता है कि पहले वो लाइफ को फॉर्रांटेडली लिया करता था उससे रेलाइज़ेशन तब ही हिट हुई जब उसने अपने किसी बिलाविट की डेथ देख देख बेटा slumber का मतलब मैंने आपको बिताए है deep sleep गहरी नींद गहरी नींद बेटा what is the poem a slumber did my spirit seal about किसके बारे में है यह poem बेटा the death of a loved one the birth of a loved one the wedding of a loved one या फिर all of the above मैं light कम कर दो आप नजर नहीं आ रहे बेटा आप class खतम होने वाली अपनी नजर आरे हो तुझे तो बिल्कुल ही खतम हो गया तो जल्दी बता दो बेटा लाइट कम कर दो अब तो लास्ट में आ चकी है लास्ट लास्ट ओम कर रहे हैं अंशी शॉरी अंशी शॉरी अंशी the death of a loved one the death of a loved one is the correct answer 97% बचों ने correct answer दिया दिव्यांशु अभू सॉम्या मिशिका इशु वेरी गूट अलिट्रेशन है यहाँ पे it is a repetition of a letter मैंने आपको बताया SS is repeated in spirit seal enjambment यानि कि जब line continue होते है without the change of without the use of punctuation mark hello divyansh she seemed a thing that she could not feel the touch of earthly ears यहाँ पर no punctuation mark कोई punctuation mark नहीं है and the line is being repeated from one line to another resonance यहाँ पर wobble resonance होते है जब wobble sound repeat होते है यहाँ यह repeat हो रहा है she seemed a thing that could not feel यहाँ पर e e e e e repeat हो रहा है earthly ears का मतलब होता है प्रगती बेटा earthly ears का मतलब होता है age जैसे जैसे अर्थ पर आप होते हो और आपकी उम्र भढ़ती रहती है तो आपके body पर effect नजर आता रहता आप 14 साल में जैसे दिखते हो आप 24 साल में वैसे नहीं दिखोगे आपकी ठीके मुझे पता है बेटा एक पारग्राफ लेफ्ट है ठीक है वो एक पहले सांजा का जो है पॉलिटिक दिवाइस था नो मोशन है पूरा का पूरा पारग्राफ ये death का metaphor है death के बारे में यहां बताया हुआ है no motion अब वो कह रहे है कि death का मतलब क्या होता है अब Lucy में कोई motion नहीं है She has no force, उसमें कोई force नहीं है She neither hears nor sees मरने के बाद क्या होता है, ना उसे दिखाई देता है, ना सुनाई देता है अब वो घूम रही है घूम रही है In the earth's diurnal course Earth's diurnal course का मतलब है rotation ठीक है? Earth's diurnal course का मतलब होता है Earth की rotation Diurnal का मतलब होता है जो चीज Everyday जो हर रोज होती है जो होती रहती है, जो constant होती है ठीक है? वो कहारी है कि अब वो घूमती रहेगी जैसे जैसे earth rotate करेगी Lucy की body भी rotate करेगी Lucy की body कहा है? दफनादी गई है अंदर उसकी dead body उसकी buried body move करेगी ऐसे Earth के साथ ही चक्कर लगाएगी With rocks and stones and trees बिलकुली पत्थरों के साथ stones के साथ और trees के साथ क्योंकि rocks, stones, trees ये सारे के सारे क्या है बेटा? ये सारे के सारे stationary objects है क्या है बेटा? stationary objects stationary objects यानि की immovable है ये सारे के सारे क्या है? ये सारे के सारे इम्मोविबल है यह सारे के सारे हिल नहीं सकते और अब Lucy की dead body भी हिल नहीं सकती भूत है कौन है भूत भाई ठीक है पोईट की जो soul है वो deep sleep में चली गई है deep slumber में चली गई है क्योंकि Lucy की death हो गई है उसे पहले realize नहीं होता कुछ समझ नहीं आता he had taken life for granted the poet finally accept the truth that Lucy is dead and she will never come back इस paragraph में वो बताता है कि मैंने finally Lucy की death को realize कर लिया मुझे पता है Lucy अब कुछ नहीं कर सकते Lucy अब भूमती रहेगे और्थ के साथ साथी चीज motionless अब वो motionless है वो lifeless है वो ना ही सुन सकती है ना ही देख सकती है अब वो अर्थ के अंदर bury हो गई है और वो अर्थ के साथी अर्थ की rotation के साथी rotate करती रहेगी I hope आपको यह समझ में आ गया लास्ट आपका यह मैं करवाऊंगी MCQ तो मैं आपको बता दूँगी leaderboard ठीक है हम डाउट भी देखती हूँ पहले poetic device कर लेते हैं यहां पर आपका बिटा consonant repeated है roll, rolled round में आरा repeated है enjambment में rolled round in earth's diagonal course with rocks and stones and trees यहां पर आपका enjambment है इस line से इस line में continue हो रहे है without the use of punctuation mark imagery है, the poet has been successful in creating an image in your mind poet में आपके मन में एक image बना दिये एक visual image बनाई है last two lines of the stanza में हम actually में earth की rotation को देखने लग जाते हैं हाँ, earth rotate करी है उसके साथ loosey की dead body भी move कर रही है तो that is basically imagery, हमारे मन में image बन जाती है resonance यहां पर आपका sorry यह क्या केते है, wobble sound repeat हो रहा है E E ठीक है, यहां पर O repeat हो रहा है rolled round course O O O metaphor, मैंने आपको बताया ना जो last पूरा stanza है वो किसका metaphor है बेटा, death का ठीक है, death का जो है वो क्या है, metaphor है ठीक है बहिया, तो अब आपका last MC क्यों है मेरा बच्छे क्यों है, who is the poet of the poem anaphora क्या होता है बेटा very good, anaphora मैं आपको बता देती हूँ अभी बताती हूँ, पहले पोल में participate करो, फिर बताती हूँ anaphora क्यों होता है William words, William James, William Hudson, William Shakespeare is the poet of this poem, 94% बच्छो ने correct answer दिया अंशिका, कमरन, हमजा, निदी, अमृता 100 students ने correct answer दिया leaderboard चेकर लेते है बिटा let us see, leaderboard अंशिका, यादव very good, अंशिका, यादव पुषकर, श्रीजी सेंग क्या बात है, rank डप, वो rank अप हो गई है शाड्या, legend boy नेत्रपाल, अन्या, ईशू, अनूप श्रिवासव, प्रशंसा येवले, सवदार इक्बाल, अमृता, आक्षित जोशी, बेबी तेविल, जपलीन कौर, नूरु जमन, मैं फर्स्ट्वेंटी का नाम लोंगी, सौरब तिवारी, पंटु भाई, निरश कुमार न कर जी, ठीक है, माम, प्लीज गिव स्टिप्स ऑन हेंड राइटिंग, अच्छा बच्चे, इशू, हेंड राइटिंग मेरी भी अच्छी नहीं है, बहुत जदा बड़ा बड़ा लिखती हूं मैं भी, तो जिसके हेंड राइटिंग बहुत अच्छी नहीं होती, उसे क्या अच्छी नहीं होती है, सब लोगों के अब आप बिदा नाइन क्लास में हो गयो, टाइम नहीं है हमारे पास इंप्रूब्मेंट करने का, बट आप अपनी हेंड राइटिंग को कैसे कर सकते हैं, पेपर को नीट बना सकते हो, पेपर को नीट और क्लीन बनाओ, अप्योरेंस उसकी बहुत सुन्दर होनी चाहिए, साफ सुत्रा लिको, और बाकी बेटा, बाकी की सारी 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 टिप्स में आपको कल दूँगी, ठीक है भाई, कल मैंने आपको बूला, फॉर्स्ट और सेक सब्सक्राइब सेक्ट बेटा नाब बिलूगी, अच्छा, आणा फूरा बताना भूल गयी, आनाफोरा क्या होता है बता देती हूं ठीक है आनाफोरा क्या होता है अब यहां पर आनाफोरा मुझे याद नहीं आ रहा पर मैं ऐसी बता देती हूं डिड यू गो, डिड यू मीट, और एक ऐसे पॉम है, जहाएं यहाँ पर ऐसे लिखा है, डिड यू गो, डिड यू मीट, ऐसी पोयम है, अब जो पॉम के स्टार्टिंग में, कंजिक्यूटिव लाइन्स में कोई वर्ड या फिर फ्रेज रिपीट हो रहा होता है, तो उसे आनफोरा कहते हैं, समझे की नहीं, समझ गए, बहुत बढ़िया, कहते हैं, ठीक है बच्चो, थांक्यू सो मच, कल मिलेंगे, इसी समय, इसी जगा, सेम जगा, सेम प्लेस, ठीक है, सेम जगा, सेम प्लेस, टेक यूर अल दो बेस, गुट नाइट बीटा, कल-कल बताओंगी बाकी की टिप्स, चा-ता-ता-ता-ता